अल्ग्योजा, भोला महतो ने पहली स्त्री के मर जाने बाद दूसरी सगाई की, तो उसके लड़के रग्धू के लिए बुरे दिन आ गए। रग्धू की उम्रोस समय केवल दस वर्ष की थी। चैने से गाउं में गुली डंडा खेलता फिरता था। मां के आते ही चक्की में जुतना पड़ा। पन्ना रुपवती स्त्री थी और रूप और गर्ब में चोली दामन का नाता है। वह अपने हाथों से कोई काम न करती। गोबर रग्धू निकालता, बेलों को सानी रग्धू देता। रग्धू ही जूठे बरतन मांचता। बोला की आँखे कुछ ऐस हुआ का। रग्धू ने शिकायत करना ही छोड़ दिया। किसके सामने रोए। बाप ही नहीं, सारा गाउं उसका दुश्मन था। बड़ा जिद्धी लड़का है, पन्ना को तो कुछ समझता ही नहीं, बेचारी उसका दुलार करती है, खिलाती पिलाती हैं यह उसी का फल ह दूसरी औरत होती, तो निबाह न होता। वह तो कहा पन्ना इतनी सीठी साधी है कि निबाह होता जाता है। सा, बल की शिकायते सब सुनते हैं, निर्बल की फरियाद भी कोई नहीं सुनता। रग्धू का रिदय मा की और से दिन दिन फटता जाता था। यहां तक की आठ सा और कमाने वाला कोई नहीं। रग्धू अब क्यूं बात पूछने लग। यह मानी हुई बात थी। अपनी स्त्री लाएगा और अलग रहेगा। स्त्री आकर और भी आग लगाएगी। पन्ना को चारों और अंधेरा ही दिखाई देता था, पर कुछ भी हो, वह रग्धू जवानी अपनी पूरी बहार पर थी। क्या वह कोई दूसरा घर नहीं कर सकती। यहीं न होगा, लोग हसेंगे। बहला से, उसकी बिरादरी में क्या ऐसा होता नहीं। ब्राहमन, ठाकर थोड़ी ही थी कि नाप कर जाएगी। यह तो उन्हीं उंची जातों में होता है कि घ घर में चाहे जो कुछ करो, बाहर परदा ढखा रहे। वह तो संसार को द, खाकर दूसरा घर कर सकती है, फिर वह रग्धू की दबैल बनकर क्यू रहे। बोला को मरे एक महीना गुजर चुका था, संध्या हो गई थी, पन्ना इसी चिंता में पढ़ हुई थी कि सहसा उसे ख्याल आया, लड़के घर में नहीं हैं, यह बैलों के लोटने की बेला है, कहीं कोई लड़का उनके नीचे न आ जाए, अब द्वार पर कौन है, जो उनकी देखपाल करेगा, रग्धू को मेरे लड़के फूटी ओखो नहीं भाते, कभी असकर नहीं बोलता, घर से बाहर निकली, तो देखा, रग्धू सामने जूपडे में बैठा उख की गंडेरिया बना रहा है, लड़के उसे घेरे खड़े हैं और छोटी लड़की उसकी गर्दन में हाथ टाले उसकी पीट पर सवार होने की चेश्टा कर रही है, पन्ना को अपनी ओखों पर विश्वास न आया, आज तो यह नहीं, बात है, शायद दुनिया को दिखाता है कि मैं अपने भाईयों को कितना चाहता हूँ और मन में छुरी रखी हुई है, खात मिले तो जान ही ले ले, काला सांप है, काला सांप, कठोर स्वर में बोली तुम सब के सब वहां क्या करते हो, घर में आओ सौज की बेला है, गुरु आते होंगे। रग्गु ने विनीत नेत्रों से देख कर कहा, मैं तो हूँ यी काकी, डर किस बात का है। बड़ा लड़का के दार बोला काकी, रग्गु दादा ने हमारे लिए दो गाडियां बना दी हैं। यह देख एक पर हम और खुनु बैठने के लिए तकते और रोप के लिए दोनु तरफ बाजू थे। पन्ना ने आश्चर्य से पूछा ये गाड़ियां किसने बनाई। केदार ने चिड़कर कहा रग्गु दादा ने बनाई हैं और किसने। भगत के घर से बसूला और रुखानी मांग लाए और रग्गु ने जुनिया को भी गाड़ी में बिठा दिया और गाड़ी खीचता हुआ दोड़ा। कीनो लड़के तालियां बजाने लगे। पन्ना चकित नेतरों से यह द्रिश्य देख रही थी और सोच रही थी कि यह वही रग्गु है या कोई और। थोड़ी देर के बा काकी सब पेर दोर रहे थे। लचमन और बिच्छियां कैसी भागी सब की सब दोरी। केदार काकी, रग्गु दादा दोनों गाड़ियां एक साथ खीच ले जाते हैं। चुनिया सबसे छूटी थी। उसकी व्यंजना शक्ती उचल कूद और नेतरों तक परिमित थी तालि सेर दूद देती है काकी। खूब दूद पीएंगे। इतने में रग्गु भी अंदर आ गया। पन्ना ने अवहेलना की दृष्टी से देखकर पूछा क्यूं रग्गु तुमने गिर्थारी से कोई गाए मागी है। रग्गु ने क्षमा प्रार्थना के भाव से कहा हां मागी तो है कर लाएगा। पन्ना रुपिय किसके घर से आएंगे यह भी सोचा है। रग्गु सब सोच लिया है काकी। मेरी यह मुहर नहीं है। इसके पच्चीस रुपिय मिल रहे हैं। पांच रुपिय बच्चया के मुझाह दे दूँगा। बस गाय अपनी हो जाएग पन्ना सनाटे में आ गई। अब उसका अविश्वासी मन भी रग्गु के प्रेम और सज्जनता को अस्वीकार न कर सका। बोली मुहर को क्यूं बेचे देते हो। गाय की अभी कौन जल्दी है। हाथ में पैसे हो जाएं तो ले लेना। सूना सूना गला अच्छा न लगे इतने दिनों गाय नहीं रही तो क्या लड़के नहीं जिये। रग्गु दार्शनिक भाव से बोला बच्चों के खाने पीने के यही दिन है काकी। इस उम्र में न खाया तो फिर क्या खाएंगे। मुहर पहनना मुझे अच्छा भी नहीं मालूम होता। लोग समझते इसे मुहर पहनने की सूजी है। बोला महतो गाय की चिंता ही में चल बसे। न रुपिय आये और न गाय मिली। मजबूर थे। रग्गु ने यह समस्या कितनी सुगमता से हल कर दी। आज जीवन में पहली बार पन्ना को रग्गु पर विश्वास आया। बोली जब गहना नहीं बेचना है तो अपनी मुहर क्यों बेचोगे। मेरी हंसुली ले लेना। रग्गु नहीं काकी। वह तुम्हारे गले में बहुत अच्छी लगती है। मर्दों को क्या मुहर पहने या न पहने। पन्ना चल मैं बूरी हुई। अब हंसुली पहन कर क्या करना है। उसके रूखे मुर्चाइमुक पर प्रसन्नता की लाली दोड़ गई। तो पांच साल गुजर गए। रग्गु का सा मेहनती, इमानदार, बात का धनी दूसरा किसान गाउं में न था। पन्ना की इच्छा के बिना कोई काम न करता। उसकी उम्र अपतेई साल की हो गई थ पन्ना बार बार कहती, भाईया, बहु को बिदा करा लाओ, कब तक नहमे पड़ी रहीगी। सब लोग मुझी को बदनाम करते हैं कि यही बहु को नहीं आने देती, मगर रग्गु टाल देता था। कहता कि अभी जल्दी क्या है। उसे अपनी स्त्री के रंग-धंग का कु कह दिया कि अभी कोई जल्दी नहीं, तुम्हारे लिए जल्दी नहोगी, मेरे लिए तो जल्दी है, मैं आज आदमी भेजती हूँ, पच्चताओगी काकी, उसका मिजाज अच्छा नहीं है, तुम्हारी बला से, जब मैं उससे बोलूँगी ही नहीं, तो क्या हवा से लड करता, उसका गुलाम हो गया, न कहूंगी, जाकर दो साडियां और मिठाई ले आ, तीसरे दिन मुलिया मैं के से आ गई, दरवाजे पर नगाड़े बजे, शेहनाईयों की मधूर ध्वनी आकाश में गूंजने लगी, उन दिखावे की रसम दा हुई, वह स्मरुभूमी में निर्मल जलधारा थी, गेहुआ रंग था, बड़ी बड़ी नोखीली पलके, कपोलों पर हलकी सुर्खी, ओकों में प्रबलाकर्शन, रग्गू, उसे देखते ही मंत्र मुग्ध हो गया, प्रातह काल पानी का घड़ा लेकर चलती, तब उसका गेहुआ रंग प्रभात की स नहरी किरनों से कुंदन हो जाता, मानो उशा अपनी सारी सुगंध, सारा विकास और उनमाद लिये मुस्कराती चली जाती हो, तीन मुलिया मैके से ही जली भुनी आई थी, मेरा शोहर छाती फार कर काम करे, और पन्ना रानी बनी बैठी रहे, उसके लड़े रई सजादे ब फेरे हुए हैं, जोही जरा सयाने हुए पर जार कर निकल जाएंगे, बात भी न पूछेंगे, एक दिन उसने रग्धु से कहा, तुम्हें इस तरह गुलामी करनी हो, तो करो, मुझसे न होगी, रग्धु, तो फिर क्या करूँ, तू ही बता, लड़के तो अभी घर का काम करने लायक भी नहीं है, बुलिया, लड़के रावत के हैं, कुछ तुम्हारे नहीं है, यही पन्ना है, जो तुम्हें दाने दाने को तरसाती थी, सब सुन चुकी हूँ, मैं लोडी बन कर न रहूंगी, रुप्ये पैसे का मुझे हिसाब नहीं मिलता, ना जाने तुम क्या लाते हो और वह क्या करती है, तुम समझते हो, रुप्ये घर ही में तो, हैं, मगर देख लेना, तुम्हें जो एक फूटी कौडी भी मिले, रग्गु, रुप्ये पैसे तेरे हाथ में देने लगूं तो दुनिया कया कहीगी, यह तो सोच, मुलिया, दुनिया जो जाहिक कह दुनिया के हाथों बिकी नहीं ही, देख लेना, भाड लीपकर हाथ काला ही रहेगा, फिर तुम अपने भाईयों के लिए मरो, मैं क्यूं मरूं, रग्गु, ने कुछ जवाब न दिया, उसे जिस बात का भै था, वह इतनी जल्द से रा पड़ी, अब अगर उसने बहुत सत्थो थंभो किया, तो साल शह महीने और काम चलेगा, बस आगे एह डोंगा चलता नजर नहीं आता, पकरे की मा कब तक खेर मनाईगी, एक दिन पन्ना ने महुए का सुखावन डाला, बरसाल शुरू हो गई थी, बकार में अनाज गीला हो रहा था, मुलिया से बोली बहु जरा देखती रहना, मैं तालाब से नहा आँँ, मुलिया ने लापरवाही से कहा मुझे नीमदा रही है, तुम बैट कर देखो, एक दिन नहाओगी तो क्या होगा, पन्ना ने साड़ी उतार कर रखती, नहाने न गई, मुलिया का वार खाली गया, कई दिन के बाद एक शाम था, और बच्चे मारे भूख के तड़प रहे थे, मुलिया से आहिस्ता से पूछा आज भी चूलहा, नहीं जला, केदार ने कहा, आज दो पहर को भी चूलहा नहीं जला काकी, खाभी ने कुछ बनाया ही नहीं, पन्ना तो तुम लोगों ने खाया क्या, केदार कुछ नही रात की रोटियां थी, खुन्नू और लच्चमन ने खाई, मैंने सत्तु खा लिया, पन्ना और बहू, केदार वह पड़ी सो रहे है, कुछ नहीं खाया, पन्ना ने उसी वक्त चूलहा जलाया और खाना बनाने बेट गई, आटा गुंदती थी और रोती थी, क्या नसीब है दिन भर खेत में जली, घर आई तो चूलहे के सामने जलना पड़ा, केदार का चौदवा साल था, भाभी के रंग धंग देखकर सारी स्थित समझ रहा था, बोला काकी, भाभी अब तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहती, पन्ना ने चौक कर पूछा क्या कुछ कहती थी, आतों से जीब दबा कर कहा, चुप मरे सामने ऐसी बात भूल कर भी न कहना, रग्गु तुम्हारा भाई नहीं, तुम्हारा बाप है, मुलिया से कभी बोलोगे तो समझ लेना, जहर खालूंगी, चार, तशहरे का ध्योहार आया, इस गाउं से कोस भर एक पुर्वे में मेल लगता था, गाउं के सब लड़के मेला देखने चले, पन्ना भी लड़कों के साथ चलने को तैयार हुई, मगर पैसे कहां से आये, कुमजी तो मुलिया के पास थी, रग्गु ने आकर मुलिया से कहा, लड़के मेले जा रहे हैं, सबों को दो-दो पैसे दे दो, मुलिया पैसे घर में नहीं है। रग्गु अभी तो तेल हन्विका था क्या इतनी जल्दी रुप्य उठ गए। बुलिया हाँ उठ गए। रग्गु कहा उठ गए। जरा सुनून आज त्योहार के दिन लड़के मेला देखने न जाएंगे। मुलिया अपनी काखी से कहो पैसे निकाले गाड़ कर क्या करेगी। खुंटी पर कुंजी हाथ पकड़ लिया और बोली कुंजी मुझे दे दो नहीं तो ठीक न होगा। खाने पहने को भी चाहिए, कागज किताब को भी चाहिए, उस पर मेला देखने को भी चाहिए। हमारी क पिड़क कर कहा मेला देखने क्यों न जाएंगे सारा गाउं जा रहा है हमारे ही लड़के न जाएंगे यह कहकर रग्धू ने अपना हाथ छुड़ा लिया और पैसे निकाल कर लड़कों को दे दिये मगर कुझी जब मुलिया को देने लगा तब उसने उसे आंगन में फेग यार और मुम लपेट कर लेट गई लड़के मेला देखने न गए इसके बाद दो दिन गुजर गए मुलिया ने कुछ नहीं खाया और पन्ना भी भूखी रही रग्धू कभी इसे मनाता कभी उसे पर न यह उठती न वह आखिर रग्धू ने हैरान होकर मुलिया से पूछ कुछ मुम से तो कैक चाहती क्या है? मुलिया ने धर्ती को सμ्बोधित करके कहा मैं कुछ नहीं चाहती, मुझे मेरे घर पहुचा दो. रग्धू अच्छा उठ पनाखा, पहुचा दूंगा. मुलिया ने रग्धू की और आखें उठाई. रग्धू उसकी सूरत देखकर दर गया, वह मधूरिय, वह मोहत्ता, वह लावन्य गायब हो गया था, तौत निकल आये थे, आखे फट गई थी और नतुने फड़क रहे थे, अंगारे की सी, लाल ओखों से देखकर बोली अच्छा, तो काकी ने यह सलाह दी है, यह मंत्र पढ़ाया है, तो यहां ऐसी नहीं ही, तुम दोनों की छाती पर मूंग दिलूंगी, हो किस फेर में, रग्गु अच्छा, तो मूंगी दल लेना, कुछ खा पी लेगी, तभी तो मूंग दल सकेगी, मुलिया अब तो तभी मूंग में पानी डालूंगी, जब घर अलग हो जाएगा, बहुत जेल चुकी अब नहीं जेला जाता, रग्गु सनाटे में आ गया, एक दिन तक उसके मूं से आवाज ही न निकली, अलग होने की उसने स्वपन में भी कल्पना न की थी, उसने गाउं में दो-चार परिवारों को अलग होते देखा था, वह खूब जानता था, रोटी के साथ लोगों के हृदे, भी अलग हो जाते हैं, अपने हमेशा के लिए गैर हो जाते हैं, फिर उन में वही नाता रह जाता है, जो गाउं के आदमियों में, रग्गु ने मन में ठान लिया था कि इस विपत्ती को घर में न आने दूंगा, मगर हुनहार के सामने उसकी एक न चली, आह, मेरे मूम में कालिक लगेगी, दुनिया यही कहेगी कि बाप के मर जाने पर दस साल भी एक में निबाह न हो सका, फिर किस से अलग हो जाओं, जिनको गोद में खिलाया, जिनको बच्चों की तरह पाला, जिनके लिए तरह तरह के कश्ट छेले, उनहीं से अलग हो जाओं, अपने सोच तो कहीं मूम दिखाने लायक रहूंगा, बुलिया तो मेरा इन लोगों के साथ निबाह न होगा, रग्गु तो तू अलग हो जा, मुझे अपने साथ क्यों गिसीती है, बुलिया तो मुझे क्या तुम्हारे घर में मिठाई मिलती है, मेरे लिए क्या संसार में जगह रग्गु तेरी जैसी मरजी, जहां चाहे रहे, मैं अपने घर वालों से अलग नहीं हो सकता, जिस दिन इस घर में दो चूले जलेंगे, उस दिन मेरे कलेजे के दो टुकडे हो जाएंगे, मैं यह चोट नहीं सह सकता, तुझे जो तकलीफ हो, वह मैं दूर कर सकता हूं, मा असबाब की माल किंतु है, यह अनाजपानी तेरे ही हाथ है, अब रहे क्या गया है, अगर कुछ काम धंधा करना नहीं चाहती, मत कर, भगवान ने मुझे समाई दी होती, तो मैं तुझे तिनका तक उठाने न देता, तेरे यह सुकुमार हाथ पाउं मेहनत मजदूरी करने के लिए बनाए, ही नहीं गए है, मगर क्या करूँ अपना कुछ बस ही नहीं है, फिर भी तेरा जी कोई काम करने को न चाहे, मत कर, मगर मुझे से अलग होने को न कह, तेरे पैरों पढ़ता हूं, मुलिया ने सिर से अंचल खिसकाया और जरा समी पाकर बोली, मैं काम करने से नहीं डरती, न बैठे-बैठे खाना चाहती हूं, मगर मुझ से किसी की धौन्स नहीं सही जाती, हारी ही काकी घर का काम काज करती हैं, तो अपने लिए करती हैं, अपने बाल बच्चों के लिए करती हैं, मुझ पर कुछ एहसान नहीं करती, फिर मुझ पर धौन्स क्यूं जमाती हैं उन्हें अपने बच्चे प्यारे होंगे मुझे तो तुम्हारा आसरा है मैं अपनी ओखों से यह नहीं देख सकती की सारा घर तो चैन करे जरा जरा से बच्चे तो दूद पिये और जिसके बल बूते पर ग्रहस्ती बनी हुई है वह मठे को तरसे कोई उसका जाओगे बैठ जाओ खड़े क्यूं हो क्या मार कर भागोगे मैं तुम्हें जबरदस्ती न बौद लूँगी यह मालकिन का हुक्म नहीं है सच कहूं तुम बड़े कट कलेजी हो मैं जानती ऐसे निर्मोहिये से पाला पड़ेगा तो इस घर में भूल से न आती आती भी त जसीली बाते रग्धू पर कोई असर न डाल सकी वह उसी रुखाई से बोला मुलिया मुझसे यह न होगा अलग होने का ध्यान करते ही मेरा मन न जाने कैसा हो जाता है यह चोट मुझसे न सही जाएगी मुलिया ने परिहास करके कहा तो चूडियां पहन कर अंदर बैठो न लाओ मैं मूंचे लगा लूँ मैं तो समझती थी कि तुम में भी कुछ कल बल है अब देखती हूँ तो निरे मिटी के लौंदे हो पन्ना दालान में खड़ी दोनों की बातचीत सुन नहीं थी अब उससे न रहा गया सामने आकर रग्गु से बोली जब वह अलग होने पर तुली हुई है फिर तुम क्यूं उसे जबरदस्ती मिलाए रखना चाहते हो तुम उसे लेकर रहो हमारे भगवान ने निवा दिया तो अब क्या डर अब तो भगवान की दया से तीनों लड़के सयाने हो गए हैं अब कोई चिंता नहीं रग्गु ने औसु भरी ओखो से पन्ना को देखकर कहा काकी तू भी पागल हो गई है क्या जानती नहीं दो रोटिया होते ही दो मन हो जाते हैं पन्ना जब वह मानती ही नहीं तब तुम क्या करोगे भगवान की मर्जी होगी तो कोई क्या करेगा भूल नहीं सकती तुमने इनके सी रहात न रखा होता तो आज इनकी न जाने क्या गती होती न जाने किसके द्वार पर ठोकरे खाते होते न जाने कहा कहा भीख मांगते फिरते तुम्हारा जस मरते दम तक गाउंगी अगर मेरी खाल तुम्हारे जूते बनाने के काम आते त तुमसे अलग होकर मैं तुम्हारा बुरा चेतूंगी। जिस दिन तुम्हारा अन्भल मेरे मन में आएगा, उसी दिन विश्खा कर मर जाओंगी। भगवान करे तुम दूधों नहाओं, पूतों फलों। मरते दम तक यही असीस मेरे रुए-रुए से निकलती रहीगी और अ आसमान की ओर टक-टकी लगी थी और ओखों से ओसु बह रहे थे। आच, पन्ना की बाते सुनकर मुलिया समझ गई की अपने पौबारह हैं। चटपट उठी, घर में जाडू लगाई, चूलहा जलाया और कुए से पानी लाने चली। उसकी टेक पूरी हो गई थी। गाउ अनों की पंचायते अलग होती हैं। मुलिया को कुए पर दो-तीन बहुए मिल गई। एक से पूछा आज तो तुम्हारी बुरिया बहुत रोध हो रही थी। मुलिया ने विजय के गर से कहा इतने दिनों से घर की मालकिन बनी हुई है, राजपाट छोड़ते किसे अच्छ लगता है। पहन, मैं उनका बुरा नहीं चाहती, लेकिन एक आदमी की कमाई में कहां तक बरकत होगी। मेरे भी तो यही खाने पीने पहनने औरने के दिन हैं। अभी उनके पीछे मरो, फिर बाल बच्चे हो जाएं उनके पीछे मरो। सारी जिनगी, रोते ही कट जाएगी एक बहु बुडिया यही चाहती है कि यह सब जन भर लोडी बनी रहें। मोटा जोटा खाएं और पड़ी रहें। दूसरी बहु, किस भरोसे पर कोई मरे, अपने लड़के तो बात नहीं पूछे पराए लड़कों का क्या भरोसा। कल इनके हाथ पैर हो जाएंगे, फिर क रगु से बोली, जाओ, नहा आओ, रोटी तयार है। रगु ने मानू सुना ही नहीं। सिर पर हाथ रखकर द्वार की तरफ ताकता रहा। मुलिया क्या कहती हूँ, कुछ सुनाई देता है, रोटी तयार है, जाओ नहा आओ। रगु सुनतो रहा हूँ, क्या बहरा मुझे भूख नहीं है। मुलिया ने फिर नहीं कहा। जाकर चूलह बुझा दिया, रोटिया उठाकर चीके पर रख दी और मूँ धाक कर लेट रही। जरा देर में पन्ना आकर बोली, खाना तयार है, नह। धोकर खालो, बहु भी भूखी होगी। रगु ने जुन्चला कर कहा, का की तुँ घर में रहने देगी की मुँ में कालिक लगा कर कहीं निकल जाओं। खाना तो खाना ही है, आज न खांगा, कल खांगा, लेकिन अभी मुझ से न खाया जाएगा। केदार क्या अभी मदरसे से नहीं आया। पन्ना अभी तो नहीं आया, आता ही होगा। पन्ना समझ गई कि जब तक वह खाना बनाकर लड़कों को न खिलाएगी और खुद न खाएगी रग्धू न खाएगा। इतना ही नहीं, उसे रग्धू से लड़ाई करनी पड़ेगी, उसे जली कटी सुनानी पड़ेगी। उसे यह दिखाना पड़ेगा कि मैं ही उससे अलग होना चाहती हूँ नहीं तो वह इसी चिंता में घुल घुल कर प्रान दे देगा। यह सोचकर उसने अलग चूलहा जलाया और खाना बनाने लगी। इतने में केदार और खुन्नू मदर्से से आ गए। पन्ना ने कहा आओ बेटा, खालो, रोटी तैयार है। केदार ने पूछा, भाईया को भी बुलालून ना। पन्ना, तुम आकर खालो। उसकी रोटी बहुने अलग बनाई है। खुन्नू, जाकर भाईया से पूछना आओ। पन्ना, जब उनका जी चाहेगा, खाएंगे। तू बेक्ट कर खा, तुझे इन बातों से क्या मतलब जिसका जी चाहेगा, जिसका जी न चाहेगा, न खाएगा। जब वह और उसकी बीवी अलग रहने पर तुले हैं, तो कौन मनाएं। केदार तो क्यूं अम्मा जी, क्या हम अलग घर में रहेंगे। पन्ना, उनका जी चाहे एक घर में रहें, जी चाहे ओंगन में दिवार दाल लें. कुन्नू ने दर्वाजे पर आकर जोका, सामने फूसकी जूप ली थी, वहीं खाट पर पड़ा रग्धु नारियल पी रहा था. कुन्नू भाया तो अभी नारियल लिये बैठे हैं. पन्ना, जब जी चाहेगा, खाएंगे. केदार, भाया ने भाभी को डौटा नहीं. मुलिया अपनी कोठरी में पड़ी सुन रही थी. बाहर आकर बोली, भाया ने तो नहीं डौटा, अब तुम आकर डौटूं. केदार के चहरे पर रंगूर गया. फिर जबान न खोली. इनो लड़कों ने खाना खाया और बाहर निकले. लू चलने लगी थी. आम के बाग में गाउं के लड़के लड़कियां हवा से गिरे हुए आम चुन रहे थे. केदार ने कहा, आज हम भी आम चुनने चले, खुब आम गिर हैं. कुन्नू, दादा जो बैठे हैं. लचमन, मैं न जाउंगा, दादा घुड़केंगे. केदार, वह तो अब अलग हो गए. लक्षमन, तो अब हमको कोई मारेगा, तब भी दादा न बोलेंगे. केदार, वह तब क्यों न बोलेंगे? रग्गू ने तीनों लड़कों को दर्वाजे पर खड़े देखा, पर कुछ बोला नहीं. पहले तो वह घर के बाहर निकलते ही उन्हें डॉट बैठता था, पर आज वह मूर्ती के समान निश्चल बैठा रहा. अब लड़कों को कुछ साहस हुआ. कुछ दूर और आगे बढ़ें. रग्गू अब भी न बो कारा और बहन आई तो. मैं उनको मार पीट तो न सकूंगा. यूं में सब मारे मारे फिरेंगे. कहीं बीमार न पड़ जाएं. उसका दिल मसोस कर रहे जाता था, लेकिन मूम से कुछ कहना सकता था. लड़कों ने देखा कि यह बिलकुल नहीं बोलते, तो निर्भय होकर चल पड़ें. सहसा मुलिया ने आकर कहा, अब तो उठूगे की अब भी नहीं. जिनके नाम पर फाका कर रहे हो, उन्होंने मजे से लड़कों को खिलाया और आप खाया, अब आराम से सो रही है. मोर पिया बात न पूछे, मोर सुहागे नौ. एक बार भी तो मूम से न फूटा की चलो भाईया, खालो. रग्गु को इस समय मर्मान तक पीडा हो रह थी. मुलिया के इन कठोर शब्दों ने घाव पर नमक छिड़क दिया. तू, खित नेत्रों से देखकर बोला, तेरी जो मर्जी थी, वही तो हुआ. अब जाट ढोल बजा. मुलिया, नहीं, तुम्हार लिए थाली परो से बैठी है. रग्गु, मुझे चिडा मत. तेरे पीछे में भी बदनाम हो रहा हूँ. जब तू किसी की होकर नहीं रहना चाहती, तो दूसरे को क्या गरज है, जो मेरी खुशामत करे? जाकर काकी से पूछ, लड़के आम चुनने गए हैं, उन्हें पकर लाओं. मुलिया अंगुठा दिखा कर बोली, यह जाता है. तुम्हें सो बार गरज हो, जाकर पूछो. इतने में पन्ना भी भीतर से निकल आई. रग्गु ने पूछा, लड़के बगीचे में चले गए काखी, लू चल रही है. पन्ना, अब उनका कौन पुछतर है? बग क्यों कहूं? तुम्हें रोकना होता, तो रोक न देते. तुम्हारे सामने ही तो गए होंगे. पन्ना की बात पूरी भी न हुई थी कि रग्गु ने नारियल कोने में रख दिया और बाग की तरफ चला. श. रग्गु लड़कों को लेकर बाग से लोटा, तो देखा मुलि पेट में पहुंची गया होगा. रग्गु ने दौत पीसकर कहा, मुझे जला मत मुलिया, नहीं अच्छा न होगा. खाना कहीं भागा नहीं जाता. एक बिला न खांगा, तो मर न जांगा. क्या तु समझती हैं, घर में आज कोई बात हो गई है. तुने घर में चूलहा नह परालग्द की बात है. मुलिया तिंट कर बोली, सारा मोह छो तुम ही को है की और किसी को है. मैं तो किसी को तुम्हारी तरह बिसूरते नहीं देखती. रग्गु ने ठंडी सो स्खीच कर कहा, मुलिया खाव पर नोन न छिड़क. तेरे ही कारण मेरी पीठ में धूल लग र होंगे. जिन बच्चों को मैं डॉटता था, उन्हें आज कड़ी ओखों से भी नहीं देख सकता. मैं उनके भले के लिए भी कोई बात करूँ, तो दुनिया यहीं कहेगी कि यह अपने भाईयों को लूटे लेता है. जा मुझे छोड़ दे, अभी मुझसे कुछ न खाया ज है. रग्गु ने कानों पर हाथ रख कर कहा, यह तुने क्या किया मुलिया? मैं तो उठी रहा था. चल खालूँ. नहाने धोने कौन जाए, लेकिन इतनी कहे देता हूं कि चाहे चार की जगह छ रोटियां खा जाऊं, चाहे तु मुझे घी के मटके ही में डुबा देप पर यह दाग मेरे दिल से न मिटेगा. मुलिया, दाग साग सब मिट जाएगा. पहले सब को ऐसा ही लगता है. देखते नहीं हो, उधर कैसी चैन की वंशी बज रही है, वह तो मना. ही रही की कि किसी तरह यह सब अलग हो जाएं. अब वह पहले किसी चौदी तो नहीं है कि जो क कुछ घर में आवे, सब गायब. अब क्यूं हमारे साथ रहने लगी? रग्गु ने आहत स्वर में कहा, इसी बात का तो मुझे गम है. काकी ने मुझे ऐसी आशा न थी. रग्गु खाने बैठा, तो कौर विश के घूंट सा लगता था. जान पढ़ता था, रोटियां भू रात का भूजन भी उसने इसी तरह किया. भूजन क्या किया? कसम पूरी की. रात भर उसका चित उद्विग्म रहा. एक अज्यात शंका उसके मन पर च्छाई हुई थी, जैसे भूला महतो द्वार पर बैठा रो रहा हो. वह कई बार चौक कर उठा. ऐसा जान पढ़ा, उनो जून भूजन करता था पर जैसे शत्रू के घर. भूला की शोक में मूर्ती ओखों से न उतरती थी. रात को उसे नींग न आती. वह गाउं में निकलता तो इस तरह मूम चुराए, सिर जुकाए मानो गो हत्या की हो. साथ, पांच साल गुजर गए. रगू अब दो इसकी हो गई थी. उसने पढ़ना छोड़ दिया था और खेती का काम करता था. खुन्नू गाय चराता था. केवल लचमन अब तक मदर से जाता था. पन्ना और मुलिया दोनों एक दूसरे की सूरत से जलती थी. मुलिया के दोनों लड़के बहुधा पन्ना ही के पास रहते. वही उन्हें उप्टन मलती, वही काजल लगाती, वही गोध में लिये फिरती, मगर मुलिया के मुम से अनुगरह का एक शब्द भी न निकलता. ना पन्ना ही इसकी ये चुप थी. वह जो कुछ करती निर्व्याज भाव से करती थी. उसके दो दो लड़के अब कमाओ हो ग अभी आयू तीस वर्ष से अधिक न थी, लेकिन बाल खिचडी हो गए थे. कमर भी जुक चली थी. खांसी ने जीरूं कर रखा था. देखकर दया आती थी. और खेती पसीने की वस्तू है. खेती की जैसी सेवा होनी चाहिए, वह उससे न हो पाती. फिर अच्ची फसल कहां स आती. कुछ रिंग भी हो गया था. वह चिंता और भी मारे डालती थी. चाहिए तो यह था कि अब उसे कुछ आराम मिलता. इतने दिनों के निरंतर परिश्रम के बाद सिर का बोज कुछ हलका होता, लेकिन मुलिया की स्वार्थ परता और अदूर दर्शिता ने लहराती हु अगर सब एक साथ रहते तो वह अब तक पेंशन पा जाता, मजे में द्वार पर बैठा हूँ. आनारियल पीता. हाई काम करते वह सलाह देता. वह तो बना फिरता. कहीं किसी के जगरे चुकाता, कहीं साधू संतों की सेवा करता, वह अफसर हाथ से निकल गया. अब तो चिं तक कड़ा परिश्रम और अभाव का यही पुरसकार है. पहले कुछ परवानकी. समझा, पही आप अच्छा हो जाएगा, मगर कमजोरी बढ़ने लगी, तो दवा की फिक्र हुई. जिसने जो बता दिया, खालिया, डाक्टरों और वैदियों के पास जाने की सामर्थे कहां? और सामर्थे भी होती, तो रुपिये खर्च कर देने के सिवा और नतीजा ही क्या था? जीर्ण जवर की ओष्ठी आराम और पुष्टकारक भोजन है. न वह बसंत मालती का सेवन कर सकता था और न आराम से बैटकर बलबुर्धक भोजन कर सकता था. कमजोरी बढ़ती ही तो वह आकर उसे तसली देती, लेकिन उसके लड़के अब रग्धू से बात भी न करते थे. तवा दारू तो क्या करते उसका और मजाक उडाते? भाया समझते थे कि हम लोगों से अलग होकर सोने और इट रख लेंगे. भाभी भी समझती थी, सोने से लग जांगी. अब द कौन पूछता है? सिस्क सिस्क करना मरें तो कह देना. बहुत हाई, हाई, भी अच्छी नहीं होती. आदमी उतना काम करे, जितना हो सके. यह नहीं की रुपिये के लिए जान दे दे. पन्ना कहती, रग्धू बेचारे का कौन दोश है? केदार कहता, चल, मैं खूब समझता ह ही. भाया की जगह में होता, तो डंडे से बात करता. मजाक्ती की औरत यूँ जित करती. यह सब भाया की चाल थी. सब सधी बधी बात थी. आखिर एक दिन रग्धू का टिम्टिमाता हुआ जीवन दीपक बुझ गया. मौत ने सारी चिंताओं का अंत कर दिया. अंत समय उस जिस भूमी पर उसने मनसुबों की दिवार खड़ी की थी. वह नीचे से खिसक गई थी. जिस खूंटे के बल पर वहो उचल रही थी. वहो खड़ गया था. गाउवालों ने कहना शुरू किया ईश्वर ने कैसा ततकाल दा दिया. बेचारी मारे लाज के अपने दोनों खाने का साहस न होता. प्रतियक प्रानी उससे यह कहता हुआ मालूम होता था. मारे घमंट के धर्ती पर पाउण न रखती थी. आखिर सजा मिल गई की नहीं. अब इस घर में कैसे निर्वाह होगा? वह किसके सहारे रहेगी? किसके बल पर खेती होगी? बेचारा रग्धू बीमार था. दुर्बल था पर जब तक जीता रहा अपना काम करता रहा. मारे कमजोरी के कभी कभी सिर्पकड़ कर बेच जाता और जरा दम लेकर फिर हाथ चलाने लगता था. सारी खेती तहस नहस हो रही थी. उसे कौन संभालेगा? अनाज की डोटे खले हान में पड़ी थ ही कितने. आदमियों के लिए खीचा तानी हो रही थी. क्या करे क्या न करे? इस तरह 13 दिन बीट गए. प्रिया कर्म से चुटी मिली. दूसरे ही दिन सवेरे मुलिया ने दोनु बालकों को गोद में उठाया और अनाज मानगने चली. खलेहान में पहुँचकर उसने एक को पेड के नीचे घास के नर्म बिस्तर पर सुला दिया और दूसरे को वही बैठा कर अनाज मानगने लगी. बैलों को हाकती थी और रोती थी. क्या इसी लिए भगवान ने उसको जन दिया था. देखते देखते क्या वे क्या हो गया? इन्हीं दिनों पिछले साल भी अनाज म पिछतावा न था. एका एक छोटे बच्चे का रोना सुनकर उसने उधर ताका, तो बड़ा लड़का उसे चुमकार कर कह रहा था, बैया तुप रहो तुप रहो. धीरे धीरे उसके मूम पर हाथ फेरता था और चुप कराने के लिए विकल था. जब बच्चा किसी तरह न चुप न हुआ तो वह खुद उसके पास लेग गया और उसे च्छाती से लगा कर प्यार करने लगा. मगर जब यह प्रयतन भी सफल न हुआ, तो वह रोने लगा. उसी समय पन्ना दोड़ी आई और छोटे बालक को गोद में उठा कर प्यार करती हुई बोली, लड़कों को मुझे क्यों न दे आई बहूँ. हाए, हाए, बेचारा धर्ती पर पड़ा लोट रहा है. जब मैं मर जाओं तो जो चाहे करना, अभी तो जीती हूँ, अलग हो जाने से बच्चे तो नहीं अलग हो गए. मुलिया ने कहा, तुम्हें भी तो छुटी नहीं थी, अम्मा, क्य करती. पन्ना, तो तुझे यहां आने की ऐसी क्या जल्दी थी? डार्ट मानर न जाती. इन तीन लड़के तो हैं, और किसी दिन काम आएंगे. केदार तो कल ही मानर ने को कह रहा था, पर मैंने कहा, पहले उख में पानी दे लो, फिर आज मौर ना, मनराई तो दस दिन बाद भहो सकती है, उख की. सिंचाइन हुई तो सूख जाएगी. कल से पानी चड़ा हुआ है, परसों तक खेत पुर जाएगा. तब मनराई हो जाएगी. तुझे विश्वास न आएगा, जब से भाया मरे हैं, केदार को बड़ी चिंता हो गई है. दिन में सो सो बार पूछता है भा भी बहुत रूती तो नहीं है. देख लड़के भूखे तो नहीं है. कोई लड़का रूता है, तो दोड़ा आता है, देख अम्मा, क्या हुआ, बच्चा क्यों रूता है? कल रोकर बोला, अम्मा, मैं जानता की भाया इतनी जल्दी चले जाएंगे, तो उनकी कुछ कर लेता. कहां जगाए जगाए उठता था, अब देखती हो, पहर रात से उठकर काम में लग जाता है. खुन्नु कल जरा सा बोला, पहले हम आप नी उख में पानी दे लेंगे, तब भाया की उख में देंगे. इस पर केदार ने ऐसा डॉटा की खुन्नु के मुझ से फिर बात न निकली. बोला, कैसी तुम्हारी और कैसी हमारी उख? भया ने जिला न लिया होता, तो आज या तो मर गए होते या कहीं भीख मांगते होते. आज तुम बड़े उख वाले बने हो. यह उन्ही का पुन परताप है कि आज भले आदमी बने बैठे हो. परसो रोटी खा क्या थी? यह उस वक्त न सूझा, नहीं उनसे क्यों बिगार करते. यह कहकर पन्ना ने मुलिया की ओर संकेत्पूर्ण द्रिष्टी से देख कर कहा, तुम्हे वह अलग न रहने देगा बहु, कहता है, भया हमारे लिए मर गए तो हम भी उनके बाल बच्चों के लिए मर जा था, जिनसे उसे व्यंगय और प्रतिकार का भय था, वे इतने दयालू, इतने शुभेच्च्चू हो गए थे. आज पहली बार उसे अपनी स्वार्थपरता पर लज्जा आई, पहली बार आत्मा ने अलगयोजे पर धिक्कारा, नौ, इस खटना को हुए पांच साल गुज कहता है, मैं विवाह न करूंगा, कई जगहूं, से बातचीत हुई, कई सगाई आई, पर उसे हामी न भरी, पन्ना ने कंपे लगाए, जाल फैलाए, पर वन अफंसा, कहता औरतों से कौन सुख, महरिया घर में आई और आदमी का मिजाज बदला, फिर जो कुछ है, वह महरि के भगवान के दिये हैं और क्या चाहिए, बिना ब्याग कि ये दो बेटे मिल गए, इससे बढ़ कर और क्या होगा, जिसे अपना समझो, वह अपना है, जिसे गैर समझो, वह गैर है, एक दिन पन्ना ने कहा, तेरा वंच कैसे चलेगा, केदार, मेरा वंच तो चल रहा है, पन्ना गाली कैसी तेरी भाभी ही तो है केदार मेरे जैसे लटगवार को वह क्यूं पूछने लगी पन्ना तू करने को कह तो मैं उससे पूछूँ केदार नहीं मेरी अम्मा कहीं रोने गाने न लगे पन्ना किदार के मन की बात समझ गई मन की लालसा मन में ही रह जाती है किदार का घर भी बस जाता तो मैं निस्चिंत हो जाती मुल्या वह तो करने को ही नहीं कहते पन्ना कहता है ऐसी औरत मिले जो घर में मेल से रहे तो कर लूँ बुलिया ऐसी औरत कहां मिलेगी कहीं धूंधूँ पन्ना मैंने तो धूंध लिया है बुलिया सच किस गाउं की है पन्ना अभी नबताओंगी मुदा यह जानती हूँ की उससे केदार की सگाई हो जाए तो घर बन जाए और केदार की जिंगी भी सुफल हो जाए न जाने लड़की मانेगी की नहीं बुलिया मानेगी क्यों नहीं अम्मा ऐसा सुन्दर कमायों, सुशील वर और कहां मिला जाता है। उस चनम का कोई साधू महात्मा है, नहीं तो लड़ाई जगडे के डर से कौन बिन व्याहा रहता है। कहां रहती है, मैं जाकर उसे मना लाँगी। पन्ना, तू चाहे, तो उसे मना ले। तेरे ही उपर है, मुलिया, मैं आज ही चली जाँगी, अम्मा, उसके पैरों पढ़कर मना लाँगी। पन्ना, बता दू, वह तू ही है। मुलिया लजाकर बोली, तुम तो अम्मा जी, गाली देती हो। पन्ना, गाली कैसी, देवर ही तो है। मुलिया, मुझ जैसी बुडिया को वह क्यूं पूछेंगे। पन्ना, वह तुझी पर दांत लगाए बैठा है। तेरे सिवा कोई और उसे भाती ही नहीं। दर के मारे कहता नहीं, पर उसके मन की बात में जानती हूं। वैधव्य के शौक से मुर्चाया हुआ मुलिया का पीत वदन कमल की भौती अरुम हो उठा। दस वर्षों में जो कुछ खुया था, वही सी एक क्षण में मानूं। व्याज के साथ मिल गया। वही लवन्य, वही विकास, वही आकर्षन, वही लोच। इदगा, प्रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद इद आई है, कितना मनोहर, कितना सुहावना प्रभाव है, रिक्षों पर अजीब हरियाली है, खेतों में कुछ हजीब रौनक है, आसमान पर कुछ हजीब लालिमा है, आज का सूर्य देखो, कितना प्यारा, कितना शीतल है, यानि संसार को ईद की बढ़ाई दे रहा है, गौहों में कितनी हलचल है, इदगा जाने की तैयारिय हो रही है, किसी के कुर्ते में बटन नहीं है, पर उसके घर में सुई धागा लेने दोड़ा जा रहा है, किसी के जूते कड़े हो गए हैं, उनमें तेल डालने के को सानी पानी दे दें, इदगा से लोटते लोटते दोपहर हो जाएगी, इन को उसका पेदल रास्ता, फिर सैकरों आदमियों से मिलन, भेटना, दोपहर के पहले लोटना असंभव है, लड़के सबसे ज्यादा प्रसन है, किसी ने एक रोजा रखा है, बह भी दोपहर तक, किसी ने वह भी नहीं, लेकिन इदगा जाने की खुशी उनके हिस्से की चीज है, रोजे बड़े बूरों के लिए होंगे, इनके लिए तो इद है, रोज इद का नाम रखते थे, आज वह आ गई, अब जल्दी पड़ी है कि लोग इदगा हो क्यों, नहीं चलते, इन्हें रहस्ती चिंताओं से क्या प्रयोजन, सेवयों के लिए दूर धोर शक्कर घर में है या नहीं, इनकी बला से, ये तो सेवयां खाएंगे, वह क्या जानी की अब बाजान क्यूं बधवास चौदरी कायमली के घर दोड़े जा रहे हैं, उन्हें क्या खबर की चौदरी ओखे बदल ले, तो यह सारी इब मुहरम हो जाए, उनकी अपनी जेवों में, तो कुबेर काधन भरा हुआ है, बार बार जेव से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं और खुश होकर फिर रख लेते हैं, महमूद गिनता है, एक दूर दस बारह, उसके पास बारह पैसे हैं, मोहन और सबसे ज्यादा प्रसन है हामिद, वह चार पॉच साल का गरीट सूरत दुबला पतला लड़का, जिसका बाप गत वर्ष है जेकी बीट हो गया और मान जाने क्यूं पीली होती होती एक दिन मर गई, किसी को पता क्या बीमारी है, कहती तो कौन सुनने वाला था, दिल पर उसके अब बाजान रूपे कमाने गए हैं, बहुत सी थेलिया लेकर आएंगे, अमीजान अलहामिया के घर से उसके लिए बड़ी अच्छी अच्छी चीजे लाने गई हैं, इ, सलिये हामिद प्रसन है, आशा तो बड़ी चीज है और फिर बच्चों की आशा, उनकी कल्पन तो राई का परवत बना लेती है, हामिद के पोव में जूते नहीं है, सिर्पर एक पुरानी धुरानी टूपी है, जिसका गोटा काला पड़ गया है, फिर भी वह प्रसन है, जब उसके अब बाजान थेलिया और अमीजान नियमते लेकर आएंगी, तो वह दिल से अर्मान ललेगा, तब देखेगा, मोसन, नूरे और सम्मी कहां से उतने पैसे निकालेंगे, अभागिन अमीना अपनी कोटरी में बैठी रो रही है, आज ईद का दिन उसके घर में दाना नहीं, आज आबिद होता, तो क्या इसी तरह ही दाती और चली जाती, इस अंतकार और प्रकाश है, बाहराशा, विपत्ती अपना सारा दलबल लेकर आये, हामिद की आनंद भरी चित्पन उसका विद्विसम कर देगी, हामिद भीतर जाकर दादी से कहता है, तुम दरना नहीं मा, मैं सबसे पहले आऊंगा, बिलकुल न दरना, अमीना का दिल कचोट रहा है, ग क्या हो, नहीं अमीना उसे यो न जाने देगी, ननहीं सी जान, इन कोस चलेगा कैसे, पैर में छाले पर जाएंगे, जूते भी तो नहीं है, वह थोड़ी थोड़ी दूर पर उसे गोद में ले लेती, लेकिन यहां सेवया कोन पकाएगा, पैसे होते तो लोटते लोटते सामगरी जमा करके चटपट बना लेती, यहां तो घंटों चीजे जमा करते लगेंगे, मौंगे का ही तो भरोसा ठहरा, उस दिन फहीमन के कपड़े सिले थे, आठान, पैसे मिले थे, उस उठनी को इमान की तरह बचाती चली आती थी इसी इद के लिए, लेकिन कल ग्वालन सिर पर सवार हो गई तो क्या करती, हामिद के लिए कुछ नहीं है, तो दो पैसे का दूप तो चाहिए ही, अब तो कुल दो आने पैसे बच रही हैं, तीन पैसे हामिद की जेब में, पांच अमीना के बटुवे में, यही तो बिसात है और इद का त्योहार अल, लाही बेड पर लगाए, धूबन और नाइनोर महितरानी और चुड़िहरिन सभी तो आएंगी, सभी को सेवे हां चाहिए और थोड़ा किसी को ओखो नहीं लगता, किस किस से मूँ चुराएगी, और मूँ क्यूं चुराए, साल भर का त्योहार हैं, जिनगी खेरियत से रहें, उनकी त पर आगे निकल जाते, फिर किसी पेड के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते, यह लोग क्यूं इतना धीरे धीरे चल रही हैं, हामिद के पेरों में तो जैसे पर लग गए हैं, वह कभी ठक सकता है, शहर का दामन आ गया, सड़क के दोनों और अमीरों के बग चान लगाता है, माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है, लड़के वहां से एक फलोन पर हैं, खूब हस रही हैं, माली को कैसा उल्लू बनाया है, बड़ी बड़ी इमारते आने लगी, यह अदालत है, यह कालेज है, यह कलब घर है, इतने बड़े कालेज में कितने चाने कब तक पढ़ेंगे और क्या करेंगे इतना पढ़कर, हामिद के मदरसे में दो-तीन बड़े-बड़े लड़के हैं, बिल्कुल तीन कोडी के, रोज मार खाते हैं, काम से जी चुराने वाले, इस जगे भी उसी तरह के लोग होंगे और क्या, कलब घर में जादू होत सुना है, यहां मुर्दों की खोपड़ियां दोड़ती हैं, और बड़े-बड़े तमाशे होते हैं, पर किसी को अंदर नहीं जाने देते, और वहां शामकुसा, ब लोग खेलते हैं, बड़े-बड़े आदमी खेलते हैं, मूँचो दाड़ी वाले, और मेमे भी खेलती हैं सच, हमारी अम्मा को यह दे दो क्या नाम है, बैट तो उसे पकड़ ही न सके, कुमाते ही लुड़क जाए, महमूर ने कहा, हमारी अम्मी जान का तो हाथ कौपने लगे, अल्ला कसम, मोसन बोल, चलो, मनो आटा पीस डालती है, जरा सा बैट पकड़ लेगी, तो हाथ कौपने लगेंगे, सौकरों घड़े पानी रोज निकालती है, पॉच घड़े तो तेरी भेंस पी जाती है, किसी मेम को एक घड़ा पानी भरना पड़े, तो ओखो तक अंधिरी आ जाए, महमूर लेकिन दोड़ती तो नहीं, उचल को उटतो नहीं सकती, मोसन, हाँ, उचल को उटत हुई, आज खूब सजी हुई थी, इतनी मिठाया कौन खाता, देखो न एक एक दूकान पर मनो होंगी, सुना है, रात को जिन्नात आकर खरीद ले जाते हैं, अबबा कहते थी कि आधी रात को एक आदमी हर दूकान पर जाता है, और जितना माल बचा होता है, बह तुलवा लेता है और सच मुच के रूपे देता है, बिलकुल है, सेही रूपे, हामिद को यकीन ना आया, ऐसे रूपे जिन्नात को कहां से मिल जाएंगी, मोसिन ने कहा, जिन्नात को रूपे की क्या कमी, जिस खजाने में चाहें चले जाए, लोहे के दर्वाजे तक उन्हें नहीं रोक सकते जनाब आप हैं किस फेर में हीरे जवाहरात तक उनके पास रहते हैं जिससे खुश हो गए उसे टोकरों जवाहरात दे दिये अभी यहीं बैठे हैं पौच मिनिट में कलकत्ता पहुंच जाए हामिद ने फिर पूछा जिन्नात बहुत बड़े-बड़े होते हैं मु कोई मुझे यह मंतर बता दे तो एक जिनन को खुश कर लूँ मुसिन अब यह तो न जानता लेकिन चौदरी साहब के काबू में बहुत से जिन्नात हैं कोई चीज चोरी जाए चौदरी साहब उसका पता लगा देंगे और चोर का नाम बता देंगे चुमराती का बच्छव उस दिन खो गया था इन दिन हैरान हुए कही न मिला तब जख मार कर चौदरी के पास गए चौदरी ने तुरंद बता दिया मवेशी खाने में है और वही मिला जिन्नात आकर उन्हें सारे जहान की खबर दे जाते हैं अब उसकी समझ में आ गया कि चौदरी के पास क्यूं इतना धन है और क्यूं उनका इतना सम्मान है आगे चले यह पुलिस लाइन है यही सब कानिसिटबिल कवायद करते हैं रेटन फाइफ फो रात को बेचारे घूंगूं कर पहरा देते हैं नहीं चोडियां हो जाए मोसिन ने प्रतिवाद किया यह कानिसिटबिल पहरा देते हैं तभी तुम बहुत जानते हो अजी हचरत यह चोडि करते हैं शहर के जितने चोड डाकू हैं सब इनसे मुहले में जाकर जागते रहो जाते रहो पुकारते हैं तभी इन लोगों के पास इतने रूपे आते हैं मेरे मामू एक थाने में कानिसिटबिल हैं बरस रूपया म पेटा अल्ह देता है, फिर आप ही बोले, हम लोग चाहें तो एक दिन में लाखो मार लाए, हम तो इतना ही लेते हैं, जिसमें अपनी बदनामी न हो और नौकरी न चली जाए, हामिद ने पूछा, यह लोग चोरी करवाते हैं, तो कोई इन्हें पकड़ता नहीं, मोसिन उसक माल हराम में जाता है, फोड़े ही दिन हुए, मामू के घर में आग लग गई, सारी लेई पूंजी जल गई, एक बरतन तक न बचा, कई दिन पेड के नीचे सोए, आल्ला कसम पेड के न, फिरन जाने कहां से एक सो करज लाए तो बरतन भोड़े आए, हामिद एक सो तो पच हनी होने लगी, एगा जाने वालों की टोलिया नजर आने लगी, एक से एक भड़कीले वस्तर पहने हुए, कोई इतके तौंगे पर सवार, कोई मोटर पर, सभी इतर में बसे, सभी के दिलों में उमन, प्रामीनों का यह छूटा सा दल अपनी विपननता से बेखबर, और धेरिया में मगन चला जा रहा था, बच्चों के लिए नगर की सभी चीजे अनुखी थी, जिस चीज की ओर ताक्ते ताक्ते ही रह जाते और पीछे से आन की आवाज होने पर भी न चेते, हामिद तो मोटर के नीचे जाते जाते, बच्चा, सहसा इगाह न जराई, उप पकी जगत के नीचे तक जहां जाजम भी नहीं है, नए आने वाले आकर पीछे की कतार में खड़े हो जाते हैं, आगे जगह नहीं है, यहां कोई धन और पद नहीं देखता, इसलाम की निगाह में सब बराबर हैं, इंग रामीनों ने भी वजू किया और पिछली पंक्ती म खड़े हो गए, कितना सुन्दर संचालन है, कितनी सुन्दर व्यवस्था, लाखो सिर एक साथ सिजदे में जुग जाते हैं, फिर सबके सब एक साथ खड़े हो जाते हैं, एक साथ खड़े हो जाते हैं, एक साथ खड़े हो जाते हैं, कई बार यही ख्रिया होती है, जैसे विजली की लाखों बत्तियां एक साथ प्रदीप्थों और एक साथ बुझ जाये, और यही ग्रम चलता रहे। कितना अपूर्ग द्रिश्य था, जिसकी सामूविक क्रियाय, विस्तार और अनंत्ता हृदय को श्रद्धा, गर्व और आत्मानंद से भर देती थी, मानो प्रात्रत्व। का एक सूत्रिन समस्त आत्माओं को एक लड़ी में पिरुए हुए हैं। तो, नमाज खत्म हो गई, लोग आपस में गले मिल रहे हैं, तब मिठाई और खिलोने की दूकान पर धावा होता है। करों का मजालो, महमूद और मोसन और नूरे और सम्मी इंगोडों और उंटों पर बैठते हैं। हामिद दूर खड़ा है, इन ही पैसे तो उसके पास हैं, अपने कोश का एक तिहाई जरा सा चक कर खाने के लिए नहीं दे सकत। सब चर्खियों से उतरते हैं, अब खिलोने लेंगे। अधर दूकानों की कतार लगी हुई है, तरह तरह के खिलोने हैं, सिपाही और गुजरिया, राज और वकी, भिष्टी और धूबिन और साधू। वह, कते सुंदर खिलोने हैं, अब बोला ही चाहते हैं, महमूद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला, कंधे पर बंदूक रखे हुए, मालूम होता है अब, कवायद किये चला आ रहा है, मोसिन को भिष्टी पसंद आया, कमर जुकी हुई है, उपर मशक का मूँ एक हाथ से पकड़े हुए है, कितना प्रसन है, शायद कोई गीत का रहा है, बस मशक से पानी अडेला ही चाहता है, नूरे को वकील से प्रेम है, कैसी विदवतता है उसके मुख पर, काला चोगा, नीचे सफेद अचकन, अचकन के सामने की जेव में घड़ी, स अचकन के लिए, इतने महेंगे खिलोन वह के से ले, खिलोना कहीं हाथ से छूट पड़े तो चूर चूर हो जाए, जरा पानी पड़े तो सारा रंग घुल जाए, ऐसे खिलोने लेकर वह क्या करेगा, किस काम के, मोसिन कहता है, मेरा बिष्टी रोज पानी दे जाएगा, कोई चोर आएगा, तो फोरण बंदूक से फैर कर देगा, नूरे और मेरा वकील खूब मुकदमा लड़ेगा, सम्मी और मेरी धूबिन रोज कपड़े धुएगी, हामिद खिलोनों की निंदा करता है, मिट्टी ही के तो हैं, गिरे तो चकनाचूर हो जाए, लेकिन ललचा हुई ओखो से खिलोनों को देख रहा है और चाहता है कि जरा देर के लिए उन्हें हाथ मे ले सकता, उसके हाथ हनायास ही लपकते हैं, लेकिन लड़के इतने त्यागी नहीं होते हैं, विशेश कर जब अभी नया शौक है, हामिद ललचता रह जाता है, खिलोने के बाद मि कैसे हैं, क्यों नहीं कुछ लेकर खाता, ललचाए उखों से सबक और देखता है, मोसिन कहता है, हामिद रेवडी ले जा कितनी खुशबूदार है, हामिद को सदे हुआ, ये केवल क्रूर बिनोधे मोसिन इतना उदार नहीं है, लेकिन यह जानकर भी वह उसके पास जाता ह है, मोसिन दोने से एक रेवडी निकाल कर हामिद की ओर बढ़ाता है, हामिद हात फैलाता है, मोसिन रेवडी अपने मूह में रख लेता है, महमूद नूरे और सम्मी खुब तालियां बजा बजा कर हसते हैं, हामिद खिसिया जाता है, मोसिन अच्छा अपकी जरूर देंग हामिद आला कसम ले जा, हामिद रखे रहो, क्या मेरे पास पैसे नहीं है, सम्मी तीन ही पैसे तो हैं, तीन पैसे में क्या क्या लोगे, महमूद हम से गुलाव जामुन ले जाओ हामिद, मोहमिन बदमाश है, हामिद मिठाई कौन बड़ी नेमत है, किताब में इसकी कितनी बुरायां लिखी हैं। मोसिन लेकिन दिन में कह रहे होगे की मिले तो खा लें। अपने पैसे क्यूं नहीं निकालते। महमूद इस समझते हैं इसकी चाला की। जब हमारे सारे पैसे खर्च हो जाएंगे तो हमें लल्चा लल्चा कर खाएगा। मिठायों के बाद कुछ जोहे की दुकान पर रुप जा थे। कई चिम्टे रखे हुए थे। उसे ख्याल आए। दादी के पास चिम्टा नहीं है। तबे से रोटियां उतारती हैं तो हाथ जल जाता है। अगर वह चिम्टा ले जाकर दादी को दे दे तो वह कितना प्रसन होगी। फिर उनकी कोई औख उठाकर नहीं देखता। यह तो घर पहुचते पहुचते टूट फूट बराबर हो जाएंगे। चिम्टा कितने काम की चीज है। रोटियां तबे से उतार लोग चूलहे में सेंट लो। कोई आग मागने आये तो चटपट चूलहे से आग निकाल कर उसे दे दो अमा बेचारी को का हा फुरसत हे की बजार आये और इतने पैसे ही कहां मिलते हैं। रोज हाथ जला लीती हैं। हामिद के साथ ही आगे बढ़ गए हैं। सबील पर सबके सब शर्बत पी रहे हैं। देखो सब कतने लालची हैं। इतनी मिठाया ली मुझे किसी ने एक भी न दी। उस पर कहते हैं मेरे साथ खेलो, मेरा यह काम करों। अब अगर किसी ने कोई काम करने को कहा तो उच्छूंगा। खाय मिठाया आप मुम सड़ेगा, फोड़े फुनसियों निकलेंगी, आप ही जबान चटोरी हो जाएगी। तब घर से पैसे चुराएंगे और मार ख इम्टा लाया है कि तना अच्छा लड़का है, इन लोगों के खिलोने पर कौन इन्ही दुआय देगा। बड़ों का दुआय सीधे अल्ला के दरबार में पहुँचती हैं और तुरंद सुनी जाती हैं। मैं भी इनसे मिजाज क्यों सहूं। मैं गरीब सही, किसी से कुछ म दून और दिखा हूं की दोस्तों के साथ इस तरह का सलूप किया जात है। यह नहीं कि एक पैसे की रेविडिया ली, तो चिरा चिरा कर खाने लगे। सबके सब हसिंगे की हामिद में चिम्टा लिया है। हसें, मेरी बला से। उसने दुकानदार से पूछा, यह चिम्टा क दुकानदार ने उसकी ओर देखा और कोई आदमी साथ न देखकर कहा, तुम्हारे काम का नहीं है जी, विकाव है की नहीं, विकाव क्यूं नहीं है, और यहां क्यूं लादलाए हैं, उद्धरन, तो बताते क्यूं नहीं, के पैसे का है, चाव पैसे लगेंगे, हामिद का दिल बैठ गया। ठीक ठीक पॉच पेसे लगेंगे। लेना हो लो, नहीं चलते बनो। हामिद ने कलेजा मजबूत करके कहा तीन पैसे लोगे। यह कहता हुआ वर आगे बढ़ गया कि दुकांदार की घुर्किया न सुने। लेकिन दुकांदार ने घुर्किया नहीं दी। बुलाकर चिम्टा दे दिया। हामिद ने उसे इस तरहें कंदे पर रखा, मानू बंदूख है और शान से अकृता हुआ संगियों के पास आया। जरा सुने, सबके सब क्या-क्या आलुचनाय करते हैं। मोसिन ने हसकर कहा, यह चिम्टा क्यूं लाया पगले, इसे क्या करेगा। हामिद ने चिम्टे को जमीन पर पट कर कहा, जरा अपना भिष्टी जमीन पर गिरा दो। सारी पसलियां चूर-चूर हो जाये बचा की। महमूद बोला, तो यह चिम्टा कोई खिलोना है। हामिद खिलोना क्यूं नहीं है। अभी कंदे पर रखा, बंदूख हो गई। हाथ में ले लिया, फकीरों का चिम्टा हो गया। चाहूं तो इससे मजीरे का काम ले सकता हूँ। एक चिम्टा जमा दूँ। तो तुम लो मेरी खंजरी से बदलोगे। तो आने की है। हामिद ने खंजरी की और उपेक्षा से देखा मेरा चिम्टा चाहे तो तुम्हारी खौजरी का पेट फार डाले। बस एक चमडे की जिल्ली लगा दी, धब-धब बोलने लगी। जरा सा पानी लग जाए तो खत्म हो जाए। मेरा बहादुर चिम्टा आग में, पानी में, आंधी में, तूफान में बराबर डटा खड़ा रहेगा। चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया, अब पैसे किसके पास धरे हैं। फिर मेले से दूर निकल आए हैं, नौकप के बज गए, धूप तेज हो रही है। घर के दो दल हो गए हैं। मोसिन, महमद, समी और नूरे एक तरफ हैं, हामिद अकेला दूसरी तरफ शास्त्रर्थ हो रहा है। समी तो विधर्मी हा गया। दूसरे पक्ष से जा मिला, लेकिन मोहनी, महमूद और नूरे भी हामिद से एक एक तो दो साल बड़े होने पर भी हाम का बल है और मीती की शक्ती, एक और मिटी है, दूसरी और लोहा, जो इस वक्त अपने को फॉलाग कह रहा है। वह जे यह खातक है। अगर कोई शेरा जाए मिया भिष्टी के छक्के छूट जाए, जो मिया सिपाही मिटी की बंदूप छूड कर भागे, विकीर साहब की ना ही निकाल लेगा। मोसिन ने एरी, चोटी का जारे लगा कर कहा, अच्छा, पानी तो नहीं भर सकता। हामिद ने चिम्टे को सीधा खड़ा करके कहा, बिष्टी को एक डांट बताएगा, तो दोड़ा हुआ पानी लाकर उसके द्वार पर छिड़िकने लगेगा। मोसिन इस प्रबल तर्क का जवाब न दे सका। उसने पूछा, हमें पकड़ने कौने आएगा। नूरे ने अकड़कर कहा, यह सिपाही बंदुक वाला। हामिद ने मूँ चिड़ा कर कहा, यह बेचारे हम बहादुर रूस्त में हिंद को पकड़ेगे। अच्छा लाओ, अभी जरा कुष्टी हो जाए। इसकी सूरत देखकर दूर से भागेंगे। पकड़ेगे क्या बेचारे, मोसिन को एक नई चोट सूज गई, तुम्हारे चिम्टे का मूँ रोज आग में जिलेगा। उसने समझा था कि हामिद लाजवाब हो जाएगा, लेकिन यह बात न हामिद ने तुरंट जवाब दिया, आग में बहादुरी कूटते हैं जनाब, तुम्हारे यह वकीर, सिपाही और भिष्टी लेडियों की तरह घर में घुस जाएंगे। आग में वह काम है, जो यह रूस्त में हिंधी करसा। पता है, महमूद ने एक जोड लगाया, वकीर साहब कुरसी, मेज पर बैठेगे, तुम्हारा चिम्टा तो बावर्ची खाने में जमीन पर पड़ा रहने के सिवा और क्या कर सकता है। इस तर्पने सम्मी और नूरे को भी सजी कर दिया, कितने ठिकाने की बात कही है पठे ने, चिम्टा बावर्ची खाने में पड़ा र पैठेगे, तो जाकर उन्हें जमीन पर पटक देगा और उनका कानून उनके पेट में डाल देगा। बात कुछ बनी नहीं, खाल गाली गलोज थी, लेकिन कानून को पेट में डालने वाली बात च्छा गई। ऐसी च्छा गई की तीनों सूर्मा मूम ताकते रहे गए मानो कोई देशा कानकोई किसी गंडे वाले कनकोई को काट गया हो। कानून मूम से बाहर निकलने वाली चीज है, उसको पेट के अंदर डाल दिया जाना बेतुकी सी बात होने पर भी कुछ नयापन रखती है। हामिद ने मैदान मार लिया, उसका चिम्टा रूस्त में हिंद है अब इसमें मोसिन, महमूद नूरे, सम्मी किसी को भी आपत्ती नहीं हो सकती। विजेता को हारने वालों से जो सतकार मिलना स्वाभविक है, वह हामिद को भी मिल। और उने तीन-तीन, चार-चार आने पैसे खर्च किये, पर कोई काम की चीज न ले सके। हामिद ने तीन प मोसिन ने कहा, जरा अपना चिम्टा दो, हम भी देखें। तुम हमार भिष्टी लेकर देखो। महमूद और नूरे ने भी अपने-पने खिलोने पेश किये। हामिद को इन शर्तों को मानने में कोई अपत्ती न थी। चिम्टा बारी-बारी से सब के हाथ में गया और उनक खिलोने। बारी-बारी से हामिद के हाथ में आए। कितने खूबसूरत खिलोने हैं। हामिद ने हारने वालों के ओसु पूंचे, मैं तुम ही चिडा रहा था, सच। यह चिम्टा भला, इन खिलोनों की क्या बराबर करेगा, मालूम होता है, अब बोले, अब बोले। लेक लेकिन इन खिलोनों के लिए कोई हमें दूआ तो न देगा। महमूर, दूआ को लिया फिरते हो, उल्टे मार न पड़े, अम्मा जरूर कहेंगी की मेले में यही मिटी के खिलोने मिले। हामिद को स्वीकार करना पड़ा की खिलोनों को देखकर किसी की मा इतनी खुश न हो जितनी दादी चिम्टे को देखकर होंगी। टीन पैसों ही में तो उसे सब कुछ करना था और उन पैसों के इस उप्यों पर पच्टावे की बिल्कुल जरूरत न थी। फिर अब तो चिम्टा रूस्त में हिंधे और सभी खिलोनों का बादशा। रास्ते में महमूर को प्रसाद था। कीम्ट ग्यारह बजे गौओं में हलचल मच गई। मेले वाले आ गए। मोसिन की छोटी बेहन दोड़कर भिष्टी उसके हाथ से चीन लिया और मारे खुशी के जा उचली तो मियो भिष। की मीचे आ रहे और सुर्लोक सिधारे। इस पर भाई बेहन में मा पीठ हुई। दानों खुब रोए। उसकी अम्मा यह शोर सुनकर बिगडी और दोनों को उपर से दो दो चोटे और लगाए। मिया नूरे के वकील का अंतुन के प्रतिष्ठा नुकूल इससे ज्यादा गौरव में हुआ। वकील जमीन पर या ताक पर हो नहीं बेट सकत उसकी मर्यादा का विचार तो करना ही होगा। दीवार में खूंटियां गाडी गई। उन पर लकडी का एक पट्रा रखा गया। पट्रे पर कागस का कालीन विदाया गया। पकील साहब राजा भोज की भाती सिंगासन पर विराजे। नूरे ने उन्हें पंखा जलना पंखे की हवा से या पंखे की चोट से वकील साहब स्वर्गलोक से मृत्योलोक में आ रहे और उनका माटी का चोला माटी में मिल गया। फिर बड़े जोर शोर से मातम हुआ और वकील साहब की अस्थी गूरे पर डाल दी गई। अब रहा महमूद का सिपाही। उसे चटप रंग के फटे पुराने चितरे बिचाए गए जिसमें सिपाह। ही साहब आराम से लेटे। नूरे ने यह टोकरी उठाई और अपने द्वार का चक्कर लगाने लगे। उनके दोनों छोटे भाई सिपाही की तरह छोने वाले जागते लहूं पुकारते चलते हैं। मगर र टॉंग में विकार आ जाता है। महमूर को आज ग्यात हुआ कि वह अच्छा डॉक्टर है। उसको ऐसा मरहम मिला गया है जिससे वह टूटी टॉंग को आनन फानन जोड सकता है। केवल गूल का दूद चाहिए। गूल का दूद हाता है। टांग जावब दे देती है। श अब वह सिपाही सन्यासी हो गया है। अपनी जगह पर बैठा बैठा पहरा देता है। कभी कभी देवता भी बन जाता है। उसके सिर का जालरतार साफा खुर्च दिया गया है। अब उसका जितना रुपांतर चाहूप कर सकते हो। कभी कभी तो उससे बाट का काम भी लिय अब मिया हामिद का हाल सुनिये, अमीना उसकी आवाज सुनते ही दोड़ी और उसे गोद में उठाकर प्यार करने लगी, सहसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वह चौंकी, यह चिम्टा कहो था, मैंने मोल लिया है, कै पैसे में, तीन पैसे दिये, अमीना ने च्छाती पीठ यह कैसा बेसमज लड़का है कि दोपहर हुआ, कुछ खाया ना पिया। लाया क्या, चिम्टा। सारे मेले में तुझे और कोई चीज न मिली, जो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया। हामिद ने अपराधी भाव से कहा, तुम्हारी उंगलियां तवे से जल जाती थी, इसलिए मैंने इसे लिया। बुडिया का क्रोध तुरंट स्नेह में बदल गया, और स्नेह भी वह नहीं, जो प्रगल्ब होता है और अपनी सारी कसक शब्दों में बिखेर देता है। यह मूक्स ने था खूब छोस्ट रस और स्वाद से भरा हुआ। बच्चे में कितना व्याग, कितना सदभाव और कितना विवेक है। बुढिया अमी ना बालिका अमी, ना बन गई, वह रोने लगी। दामन फैलाकर हामिद को दुआय देती जाती थी और आंसुम की बड़ी-बड़ी बूंदे गिराती जाती थी। हामिद इसका रहस्य क्या समझता। मा, आज बंदी छूटकर घर आ रहा है। करुना ने एक दिन पहले ही घर लिपपोत रखा था। इन तीन वर्षों में उसने कठिन तपस्या करके जो दस पौच रूपे जमा कर रखे थे, वह सब पती के सतकार और स्वागत की तैयारियों में खर्च कर दिये। पती के लिए धोतियों का नया जोडा लाई थी, नए कुर्ते बनवाए थे, बच्चे के लिए नए कोट और टोपी की आयों। जना की थी, बार-बार बच्चे को गले लगाती और प्रसन होती। अगर इस बच्चे ने सूर्य की भौती उदेह होकर उसके अंधिरे जीवन को प्रदीप्त न कर दिया होता, तो कदाचित ठोकरों ने उसके जीवन का अंत कर दिया होता। पती के कारावास दंड के तीन ही महीने बाद इस बालक का जन हुआ। उसी का मुह देख देखकर करूना ने यह तीन साल काट दिये थे। वह सोचती, जब मैं बालक को उनके सामने ले जाऊंगी तो वह कितने प्रसन होंगे। उसे देखकर पहले तो चकित हो जाएंगे, फिर गोद में उठा लेंगे और कहेंगे, करूना, तुमने यह रत्म देकर मुझे निहाल कर दिया। कैद के सारे कश्ट बालक की तोतली बातों में भूल जाएंगे, उनकी एक सरल, पवित्र, मोहग द्रिष्टी द्रिदे की सारी व्यवस्था। उनको धो डालेगी। इस कल्पना का आननद लेकर वह फूली न समाती थी। वह सोच रही थी, आदित्य के साथ बहुत से आदमी होंगे। जिस समय वह द्वार पर पहुंचेगे, जय, जयकार की ध्वनी से आकाश गूंज उठेगा। वह कितना स्वर्गिय द्रिष्य होगा। उन आदमियों के बैठने के लिए करूना ने एक फटा सा टाट बिछा दिया था, कुछ पान बना दिये थे और बार बार आशा में नीतरों से द्वार की और ताकती थी। पती की वह सुद्रिड उदार तेजपूर्ण मुद्रा बार बार आखों में फिर जाती थी। उनकी वे बाते बार बार याद आती थी, जो चलते समय उनके मुख से निकलती थी, उनका वह धैरिय, वह आत्म बल्चो, पुलिस के प्रहारों के सामने भी अटल रहा था, वह मुसकराहर जो उस समय भी उनके अधरों पर खेल रही थी, वह आत्म भिमान, जो उस समय भी उन इसने इन तीन वर्शों की घर, रायातनाओं में भी उसके हृदे को आश्वासन दिया था, कितनी ही राते फाकों से गुजरी, बहुधा घर में दीपक जलने की नौबत भी न आती थी, पर दीनता के आशु कभी उसकी ओखों से न गिरे, आज उन सारी विपत्तियों का अंत ह जाएगा, पती के प्रगार आलिंगन में वह सब कुछ हंसकर झेल लेगी, वह अनंत निधी पाकर फिर उसे कोई अभिलाशा न रहे, गगन पत का चिरगामी लपका हुआ विश्राम की ओर चला जाता था, जहां संध्या ने सुनेहरा फर्ष सजाया था और उजवल पुश् कर खासने लगता थी, उसका सिर झुका हुआ था करना उसका चहरा नद खा सकती थी, लेकिन चाल धाल से कोई बूरा आदमी मालूम होता था, पर एक खशन में जब वह समी पा गया, तो करूना पहचान गई, वह उसका प्यारा पती ही था किंतु शोक, उसकी सूरत कितनी थी, न यार, न दोस्त, करूना उसे पहचानते ही बाहर निकल आई, पर आलिंगन की कामना हृदय में दबा कर रह गई, सारे मनसुबे धूल में मिल गए, सारा मनोलास औसुओं के प्रवाह में बह गया, विलीन हो गया, आदित्या ने घर में कदम रखते ही मुसकरा कर करू जोना ऐसी शितिल हो गई, मा, नोहृदय का स्पंदन रूप गया हो, वह फटी हुई आँखों से स्वामी की और टक्टकी बॉंदे खडी थी, मानो उसे अपनी आँखों पर अभी विश्वास न आता हो, स्वागत या दूख्ख का एक शब्द भी उसके मुह से न निकला, बालक भी गोद में बैठा हुआ सहमी ओखे से इस कंकाल को देख रहा था और माता की गोद में चिप्टा जाता था, आखिर उसने कातर स्वर में, कहा, यह तुम्हारी क्या दशा है, बिल्कुल पहचाने नहीं जाते, आदित्य ने उसकी चिंता को शान्त करने के लिए मुस भरपेग भोजन नहीं मिलात, तुम कहते थे, राजनैतिक आदमियों के साथ बड़ा अच्छा व्यवहार किया जाता है और बह तुम्हारे साथी क्या हो गए जो तुम्हें आठों पहर घेरे रहते थे और तुम्हारे पसीने की जगह खून बहाने को तयार रहते थे, आद पस्ट्र के नाम पर मिटने वालों का यही पुरसकार है, यह मुझे न मालूम था, जन्ता अपने सेवकों को बहुत जल्द भूल जाती है, यह तो में जानता था, लेकिन अपने सहयोगी और सहाय कितने बेवफा होते हैं, इसका मुझे यह पहला ही अनुभव हुआ, लेकि यह न पूछो करूना, बड़ी करून कता है, बस यही गनीमत समझो की जीता लोटाया, तुम्हारे दर्शन बदे थे, नहीं कश्ट तो ऐसे ऐसे उठाई की अब तक मुझे प्रस्थान कर जाना चाहिए था, मैं जरा लेटनगा, खड़ा नहीं रहा जाता, दिन भर में इत प्यार करेंगे, आदित्या ने औसु भरी ओखों से बालक को देखा और उनका एक-एक रोम उनका तिरस्कार करने लगा, अपनी जीर्म दशा पर उन्हें कभी इतना दूप्खा न हुआ था, इश्वर की असीन दया से यदि उनकी द शा संबल जाती, तो वह फिर कभी पासना करेंगे और अपना क्षुद्र जीवन बच्चे के लालन पालन के लिए अपिर्थ कर देंगे, उन्हें इस समय ऐसा ग्यात हुआ की बालक उन्हें उपेक्षा की, दृष्टी से देख रहा है, मानो कह रहा है, मेरे साथ आपने कौन सा कर्तव्य पालन किया, उनकी सा पारी कामना, सारा प्यार बालक को रिदै से लगा देने के लिए अधीर हो उठा पर हाथ फैल न सके, हाथों में शक्ती ही न थी, करूना बालक को लिए हुए उठी और थाली में कुछ भूजन निकल कर लाई, आदित्यन एक शुधपूर्ण, नेत्रों से थाली की, और दे सका, थाली पर तूप पड़ा और देखते देखते थाली साफ कर दी, करूना सशंख हो गई, उसने दोबारा किसी चीज के लिए न पूछा, थाली उठा कर चल, गई, पर उसका दिल कह रहा था इतना तो कभी न खाते थे, करूना बच्चे को कुछ खिला रही थी, कि कानों में आवाज आई करूना, करूना ने आकर पूछा, क्या तुमने मुझे पुकारा है, आदित्य का चेहरा पीला पड़ गया था और सौंस जोर जोर से चल रही थी, हाथों के सहारे वही टाट पर लेग गय थे, करूना उनकी यह हालत देखकर घबर गई, बोल, जाकर क किसी वैद्य को बुला लाऊं, आदित्य ने हाथ के इशारे से उसे मना करके कहा, व्यर्थ है करूना, अब तुमसे चिपाना व्यर्थ है, मुझे तपेदिक हो गया है, कई बार मरते मरते बच गया हूं, तुम लोगों के दर्शन बदे थे, इसलिए प्रान न निकलते थे देखो प्रिये, रोओ मत, करूना ने सिस्कियों को दबाते हुए कहा, मैं वैद्य को लेकर भी आती हूं, आदित्य ने फिर सिर हिलाया, नहीं करूना, केवल मेरे पास बैठी रहो, अब किसी से कोई आशा नहीं है, डाक्टरों ने जवाब दे दिया है, मुझे तो यह तुम्हारे साथ बड़ा अन्याय किया, इसका मुझे हमेशा दूख खर रहेगा, मैं तुम्हें कोई आराम न दे सका, तुम्हारे लिए कुछ न कर सका, केवल सोहाग का दाग लगाकर और एक बालक के पालन का भार छोड़ कर चला जा रहा हूं, आह, करूना ने रिदै को रिद करके कहा, तुम्हें कहीं दर्द तो नहीं है, आग बना लाओं, कुछ बताते क्यूं नहीं, आदित्या ने करवट बदल कर कहा, कुछ करने की जरूरत नहीं प्रिये, कहीं दर्द नहीं, बस ऐसा मालूम हो रहा है कि दिल बैठा जाता है, जैसे पानी में डूबा जा जीवन की लीला समाप्त हो रही है, दीपक को बुझते हुए देख रहा हूं, कह नहीं सकता, कब आवाज बंद हो जाए, जो कुछ कहना है, वह कह, डालना चाहता हूं, क्यूं वह लालसा ले जाओं, मेरे एक प्रश्म का जवाब दोगी, पूछून, करूना के मन की सारी द निजटित मकमली म्यान में जैसे तेज तलवार छिपी रहती है, जल के कोमल, प्रवाह में जैसे असीन शक्ती छिपी रहती है, वैसे ही रमनी का कोमल रिदय साहस और धहर्य को अपनी गोध में छिपाए रहता है, प्रोध जैसे तलवार को बाहर खीच लेता है, विज्ञा आदित्य ने करूना के हाथों के कोमल स्पर्ष का अनुभव करते हुए कहा, तुम्हारे विचार में मेरा जीवन कैसा था? बधाई के योग्य, देखो, तुमने मुझसे कभी परदा नहीं रखा. इस समय भी स्पष्ट कहना, तुम्हारे विचार में मुझे अपनी जीवन प सा जीवन था, नी, स्वार्थ, निरलिप्त और आदर्श. विग्न बाधाउं से तंग आकर मैंने तुम्हें कितनी ही बार संसार की और खींचनी की चेश्टा की है. पर उस समय भी में मन में जानती थी कि मैं तुम्हें उंचे आसन से गिरा रही हूं. अगर तुम माया दे सकती हूं, तो वह यही होगा कि उसका जीवन तुम्हारे. जैसा हो, यह कहते कहते करूना का आभाहीन मुखमंडल जयोतिर में हो गया, मानो उसकी आत्मा दिव्य हो गई हो. आदित्या ने सगब नेत्रों से करूना को देखकर कहा बस अब मुझे संतोश हो गया, करूना इस बच्चे की और से मुझे कोई शंका नहीं है, मैं उसे इससे अधिक कुशल हाथों में नहीं छोड़ सकता. मुझे विश्वास है कि जीवन भर्य हूंचा, और पवित्र आदर्श सदैव तुम्हारे सामने रहेगा. अब मैं मरने को तैयार हूं. तो, सात वर्ष बीत ग बलिष्ट प्रसनमुक कुमार था, बल का तेज साहसी और मनस्वी. है तो उसे चुभी नहीं गया था. करूना का संतप्थरिदे उसे देखकर शीतल हो जाता. संसार करूना को अभागिनी और दीन समझे. वह कभी भाग्य का रोना नहीं रोती. उसने उन आभुशनों को बे व्यवसाय न था. इसी को उसने अपनी जीविका का साधन बनाया. विशुद्ध दूद कहां मैस्सर होता है. सब दूद हाथों हाथ बिग जाता. करूना को पहर रात से पहर रात तक काम में लगा रहना पड़ता पर वह प्रसंधी. उसके मुख पर निराशा या दीनता की चाया नहीं, संकल्प और साहस का तेज है. उसके एक-एक अंग से आत्मगौरव की जियोती सी निकल रही है. ओको में एक दिव्य प्रकाश है, गंभीर, अथाह और असीन. सारी वेदनाय, वैदव्य का शोक और विधी का निर्मम प्रहार, सब उस प्रकाश की गहराई में बिलीन हो गया है. प्रकाश पर वह जान देती है. उसका आनंद, उसकी अभिलाशा, उसका संसार, उसका स्वर्ग सब प्रकाश पर न्योच्छावर है. पर यह मजाल नहीं कि प्रकाश कोई शरारत करे और करूना ओखे बंद कर ले. नहीं, वह उसके चरित्र की बड़ी कठ से देख फाल करती है. वह प्रकाश की मा नहीं, मा बाप दोनों हैं. उसके पुत्र स्नेह में माता की ममता के साथ पिता की कठोरता भी मिली हुई है. पती के अंतिम शब्द अभी तक उसके कानों में गूंज रहे हैं. वह आत्मोल, लास्ट जो उनके चेहरे पर जलकने लग था, बहगर्व में लाली, जो उनकी ओखों में च्छा गई थी, अभी तक उसकी ओखों में फिर रही है. निरंतर पती चिंतन ने आदित्य को उसकी ओखों में प्रत्यक्ष कर दिया है. वह सदैव उनकी उपस्थिती का अनुभव किया करती है. उसे ऐसा जान पढ़ता है क आदित्य की आत्मा सदैव उसकी रक्षा करती रहती है. उसकी, यही हार्दे का भिलाशा है कि प्रकाश जवान होकर पिता का पतकामी हो. संध्या हो गई थी, एक भिखारिन द्वार पर आकर भीख मांगने लगी. करूना उस समय गउओं को पानी दे रही थी. प्रकाश बा शने भूसा उसकी जूली में डाल दिया और जोर-जोर से तालिया बजाता हुआ भागा. पिखारिन ने अगनी में नीत्रों से देखकर कहा, बाहरे लाड़ ले. मुझसे हंसी करने चला है. यही मा बापने सिखाया है. तब तो खूब कुल का नाम जगाओगे. करूना उसक की बोली सुनकर बाहर निकल आई और पूछा क्या है माता? किसे कह रही हो? पिखारिन ने प्रकाश की तरफ इशारा करके कहा, वह तुम्हारा लड़का है न? देखो, कटोरे में भूसा भरकर मेरी जूली में डाल गया है. चुटकी भराटा था, वह भी मिटी में मिल गया. कोई इस तरह दुखियों को सताता है. सबके दिन एक से नहीं रहते. आदमी को घनमर न करना चाहिए. करूना ने कठोर स्वर में पुकारा प्रकाश. प्रकाश लजजित न हुआ. अभिमान से सिर उठाए हुए आया और बोला, वह हमारे घर भी क्यूं मागने आई है. तुम रोज भीक मागने आती है. हमारे यहां क्या कोई चीज मुफ्ताती है. करूना, तुम्हें कुछ न देना था तो सीधे से कह देते. जाओ, तुमने यह शरारत क्यूं की? प्रकाश उनकी आदत कैसे चूटती? करूना ने बिगर कर कहा, तुम अब पिटूंगे मेरे हा करूना, जो अपन है, वह कैसे काम करे? प्रकाश तो जाकर डूब मरे, जिन्दा क्यूं रहती है? करूना निरूत्तर हो गई. बुडिया को तो उसने आटा दाल देकर विदा किया, किन्तु प्रकाश का कुतर कुस के हृदय में फोड़े के समान टी सता रहा. उसने यह धृ यह विने कहां सीखी? रात को भी उसे बार-बार यही ख्याल सताता रहा. आदी रात के समी पे काईक प्रकाश की मीम तूटी. लालतिन जल रही है और करूना बैठी रो रही है. उट बैठा और बोला, अमा, अभी तुम सोई नहीं. करूना ने मूम फेर कर कहा, मीम नहीं आ करूना ने उसके मुख की और स्ने के नेत्रों से देखा. प्रकाश्ट मैंने आज बुडिया के साथ बड़ी नटखट की. मुझे एक शमा करो, फिर कभी ऐसी शरारत न करूंगा. यह कहकर रोने लगा. करूना ने स्नेहार्द्र होकर उसे गले लगा लिया और उसके कपोलो का चुम्बन करके बोली, बेटा, मुझे खुश करने के लिए यह कह रहे हो या तुम्हारे मन में सच-मुच बचतावा हो रहा है. प्रकाश्ट ने सिसिकते हुए कहा, नहीं, अम्मा, मुझे दिल से अफसोस हो रहा है. अबकी वह बुडिया आएगी, तो मैं उसे बहुत स पैसे दूंगा. करूना का हृदय मतवाला हो गया. ऐसा जान पड़ा, आदित्य सामने खड़े बच्चे को आर्शिवाद दे रहे हैं और कह रहे हैं, करूना, शोग मत कर, प्रकाश अपने पिता का नाम रोशन करेगा. तेरी संपूर्न कामना पूरी हो जाएंगी. कीम, ल उसकी यथेश्ट सहायता करती थी, फिर भी उसका खर्च पूरा न पड़ता था. वह मित्वयता और सरल जीवन पर विदवत्ता से भरे हुए व्याख्यान दे सकता था, पर उसका रह. हन सहन फैशन के अंधभक्तों से जो भर घटकर न था. प्रदर्शन की धून उसे प्रदर्शा सवार रहती थी. उसके मन और बुद्धी में निरंतर द्वंद्व होता रहता था. मन जाती की ओर था, बुद्धी अपनी ओर. बुद्धी मन को दबाए रहती थी. उसके सामने मन की एक न चलती थी. जाती सेवा उसर की खेती है, वहां बड़े से बड़ा फार जो मिल सकता है, वह है. गौरव और यश्क पर वह भी स्थाई नहीं, इतना अस्थिर की क्षण में जीवन भर की कमाई पर पानी फिर सकता है. अतैव उसका अंतकरन अनिवार्य वेग के साथ विलासमे जीवन की ओर जुकता था. यहां तक की धीरे धीरे उसे त्याग और निग्रह से ग्रिना होने लगी. वह दुर्वस्था और दरिद्रता को हय समझता था. उसके रिदय न था, भाव न थे, केवल मस्तिश का था. मस्तिश्ट में दर्द कहां? वहां तो तर्क हैं, मनसूबे हैं. सिंद में बाढ़ आई, हजारों आदमी तबाह हो गए. वि चलते समय उसने बीमारी का बहाना कर दिया. करूना ने लिखा, तुम सिंद न गए, इसका मुझे दुख है. तुम बीमार रहते हुए भी वहां जा सकते थे. समिती में चिकित सब भी तो थे. प्रकाश ने पत्र का उत्तर न दिया. उडीसा में अकाल पड़ा. प्रजा मक् करूना ने प्रकाश को लिखा, तुम उडीसा जाओ. किन्तु प्रकाश लंका जाने को लालायत था. वह कई दिन इसी दुविधा में रहा. अंत को सीलोन ने उडीसा पर विजय पाई. करूना ने अबकी उसे कुछ न लिखा. चुपचा प्रोती रही. सीलोन से लोटकर प् यह निश्चे करके वह विध्यालय लोटा. लेकिन यहां आते ही फिर परीक्षा की फिक्र सवार हो गई. यहां तक की परीक्षा के दिन आ गए. मगर इमतहान से फुरसत पाकर भी प्रकाश खर न गया. विध्यालय के एक अध्यापक काश्मीर सेर करने जा रहे थे. प्रका माता को प्रसंद करने के लिए उसने दो-चार शब तजाती सेवा के विशय में भी लिखे अब मैं आपकी आग्या का पालन करने को तैयार हूँ. मैंने शिक्षा संबंधी कार्य करने का निश्चक किया है इसी विचार से मैंने वह विशिष्ट स्थान प्राप्त किया है. ह हमारे नीता भी तो विद्यालें के आचारियों ही का सम्मान करते हैं. अभी वकिन उपाधियों के मोह से वे मुक्त नहीं हुए है. हमारे नीता भी योग्यता, सदुत्सा, लगन का उतना सम्मान नहीं करते जितना उपाधियों का. अब मेरी इज़्जत करेंगे और जिम्म काम सौपेंगे जो पहले मौंगे भी न मिलता। करूना की आस्फिर बंधी चार, विद्याले खुलते ही प्रकाश के नाम रजिस्ट्रार का पत्र पहुंचा। उन्होंने प्रकाश का इंगलेंट जाकर विद्याभ्यास करने के लिए सा रकारी वजीफे की मंजूरी की सूच ना दी थी। प्रकाश पत्र हाथ में लिए हर्ष के उन्माद में जाकर मा से बोला, अमा, मुझे इंगलेंट जाकर पढ़ने के लिए सरकारी वजीफा मिल गया। करूना ने उदासीन भाव से पूछा, तो तुम्हारा क्या इरादा है। प्रकाश मेरा इरादा, ऐसा अफ तो सेवा कार्य कर सकता हूं और अमा, सच पूछो, तो एक मजिस्ट्रेट अपने देश का जितना उपकार कर सकता है, उतना एक हजार स, वयम सेवक मिलकर भी नहीं कर सकते, मैं तो सिविल सर्विस की परीक्षा में बैठूंगा और मुझे विश्वास है कि सफल हो जाओंग अकबारों में उसकी लंबी-लंबी तारीफ, न चपेंगी, उसकी वक्तरिताओं पर तालिया न बजेंगी, जनता उसके जलूस की गाड़ी न खीचेगी और न विद्यालेयों के छातर उसको अभिनंदन पत्र देंगे, पर सच्ची सेवा मजिस्ट्रेट ही कर सकता है करूना ने आपत्ती के भाव से कहा, लेकिन यहीं मजिस्ट्रेट तो जाती के सेवकों को सजाय देते हैं, उन पर गोलियां चलाते हैं प्रकाश अगर मजिस्ट्रेट के हृदय में परोपकार का भाव है, तो वह नर्मी से वही काम करता है, जो दूसरे गोलियां चला कर भी नहीं कर सकते करूना, मैं यहें नहीं मानूंगी, सरकार अपने नौकरों को इतनी स्वाधिंता नहीं देती, वह एक नीती बना देती है और हर एक सरकारी नौकर को उसका पालन करना पड़ता है सरकार की पहली नीती यह है कि वह दिन-दिन अधिक संगठित और द्रिड हूँ, इसके लिए स्वाधिंता के भावों का दमन करना जरूरी है, अगर कोई मजिस्ट्रेट इस नीती के विरूद्ध काम करता है, तो वह मजिस्ट्रेट न रहेगा वह हिंदुस्तानी था, जिसने तुम्हारे बाबुजी को जरा सी बात पर तीन साल की सजा दे दी इसी सजा ने उनके प्राण लिये बेटा, मेरी इतनी बात मानो सरकारी, पदूं पर न गिरो, मुझे यह मंजूर है कि तुम मोटा खाकर और मोटा पहन कर देश की कुछ सेवा करो, इसके बदले की तुम हाकिम बन जाओ और शान से जीवन बिताओ यह समझ लो कि जिस दिन तुम हाकिम की कुर्सी पर बैठूगे, उस दिन से तुम्हारा दिमाग हाकिमों का सा हो जाएगा तुम यही चाहिगे कि अफसरों में तुम्हारी निकनामी और तरक्की हो एक, कवारू मिसाल लो, लड़की जब तक मेके में खौरी रहती है, वह अपने को उसी घर की समझती है, लेकिन जिस दिन ससुराल चली जाती है, वह अपने घर को दूसरों का घर समझने लगती है माँ बाप, भाई बंद सब वही रहते हैं, लेकिन वह घर अपना नहीं रहता यही दुनिया का दस्तूर है प्रकाश ने खीच कर कहा, तो क्या आप यही चाहती है कि मैं जिन्दगी भर चारों तरफ ठोकरे खाता फिरूँ करुणा कठोर नेत्रों से देखकर बोली, अगर ठोकर खाकर आत्मा स्वाधीन रह सकती है, तो मैं कहूंगी, ठोकर खाना अच्छा है प्रकाश ने निश्चयात्मक भाव से पूछा, तो आपकी यही इच्छा है करुणा ने उसी स्वर में उत्तर दिया, हाँ, मेरी यही इच्छा है प्रकाश ने कुछ जवाब न दिया उतकर बाहर चला गया और तुरंत रजिस्ट्रार को इंकारी पत्र लिख भेजा, मगर उसी क्षन से मानू उसके सिर पर विपत्ती ने आसन जमा लिया विरक्त और विमन अपने कमरे में पड़ा रहता, न कहीं घूंबने जाता, न किसी से मिलता उन लटकाए भीतर, आता और फिर बाहर चला जाता, यहां तक महीना गुजर गया न चहरे पर वहलाली रही, न वहोज, ओक्य अनाथों के मुख की भादी याचना से भरी हुई, ओठ हसना भूल गए मानू उन इंकारी पत्र के साथ उसकी सारी सजीवता, और चपलता, सारी सरलता बिदा हो गई करूना उसके मनुभाव समझती थी और उसके शोप को भुलाने की चेश्टा करती थी, पर रूच देवता प्रसन न होते थे, आखिर एक दिन उसने प्रकाश से कहा, बेटा अगर तुमने विलायत जाने की ठान ही ली है, तो चले जाओ मना न करूंगी, मुझे खेद है की मैंने तुम्हें रोका, अगर मैं जानती की तुम्हें इतना आघात पहुंचेगा, तो कभी न रोकती मैंने तो केवल इस विचार से रोका था की तुम्हें जाती सेवा में मगन देख कर तोंग रे बाबुजी की आत्मा प्रसन होगी, उन्होंने चलते समय यही वसियत की थी, प्रकाश ने रूखाई से जवाब दिया अब क्या जांगा, इंकारी खत लिख चुका, मेरे लिए कोई अब तक बैठा थोड़े ही होगा, कोई दूसरा लड़का चुन लिया होगा और फिर करना ही क्या है, जब आपकी मर्जी है कि गौव गौव की खाक छांता फिरू, तो वही सही, करूना का गर्व चूर चूर हो गया, इस अनुमती से उसने बाधा का काम लेना चाहा था, पर सफल न हुई, बोली अभी कोई न चुना गया होगा, लिख दो, मैं जानी को तैयार हूँ, प्रकाश ने जुनजला कर कहा, अब कुछ नहीं हो सकता, लोग हंसी उड़ाएंगे, मैंने तै कर लिया है कि जीवन को आपकी इच्छा के अनुकूल बनांगा, करूना, तुमने अगर शुध मन से यह इरादा किया होता, तो यो न रहते, तुम मुझ से सत्यागरह क रहे हो, अगर मन को दबा कर, मुझे अपनी राह का कांटा समझ कर तुमने मेरी इच्छा पूरी भी की, तो क्या, मैं तो जब जानती की तुम्हारे मन में आप ही आप सेवा का भाव उत्पन होता, तुम आप ही रजिस्ट्रार साहब को पत्र लिख दो, प्रकाश अब मैं लिख सकता, तो इसी शोक में तने बैठे रहोगे, लाचारी है, करूना ने और कुछ न कहा, जरा देर में प्रकाश ने देखा कि वह कहीं जा रही है, मगर वह कुछ बोला नहीं, करूना के लिए बाहर आना जाना कोई असाधारन बात न थी, लेकिन जब संध्या हो गई औ प्रकाश को चिंता होने लगी, अम्मा कहा गई, यह प्रश्न बार-बार उसके मन में उठने लगा, प्रकाश सारी रात द्वार पर बैठा रहा, भोती-भोती की शिंकाय मन में उठने लगी, उसे अब याद आया, चलते समय करूना कितनी उदास थी, उसकी आँखे कितनी लाल थी, यह बाते प्रकाश को उस समय क्यों न नजर आई, वह क्यों स्वार्थ में अंधा हो गया था, हाँ अब प्रकाश को याद आया, माता ने साफ सुथरे कपड़े पहने थे, उनके हाथ में छतरी भी थी, तो क्या वह कहीं बहुत दूर गई हैं, किस से पूछे, अन प्रकाश की ओर देखता था, मानो करूना उन्ही मेगमालाओं में छिपी बैठी है, उसने निश्चे किया, सवेरा होते ही मा को खोजने चलूंगा और अगर, डॉट डॉट डॉट, किसी ने द्वार खट खटाया, प्रकाश ने दॉड कर खोल, तो देखा, करूना खड़ी देख रही है और कुछ कर नहीं सकती, प्रकाश ने अधीर होकर पूछा, अमा कहां चली गई थी, बहुत देर लगाई, करूना ने भूमी की ओर ताक्ते हुए जवाब दिया, एक काम से गई थी, देर हो गई, यह कहते हुए उसने प्रकाश के सामने एक बंद लिफाफा फ पूछा, यह तुम्हें कहां मिल गया, आमा, करूना, तुम्हारे रजिस्ट्रार के पास से लाए हुए, क्या तुम वहां चली गई थी, और क्या करती, कल तो गाड़ी का समय न था, मोटर ले ली थी, प्रकाश एक शन तक मौन खड़ा रहा, फिर कुंठित स्वर में बोला जब तुम्हारी इच्छा नहीं है, तो मुझे क्यूं भेज रही, हो, करूना ने विरक्भाव से कहा, इसलिए कि तुम्हारी जाने की इच्छा है, तुम्हारा यह मलिन वेश नहीं देखा जाता, अपने जीवन के 20 वर्ष तुम्हारी हितकामना पर अर्पित कर दिये, इन से यात्रा की तैयारियां करने लगा, करूना के पास जो कुछ था, वह सब खर्च हो गया, कुछ रिन भी लेना पड़ा, नए सूट बने, सूटकेस लिए गए, प्रकाश अपनी धुन में मस्त था, कभी किसी चीज की फर्माईश लेकर आता, कभी किसी चीज का, करूना इस एक सप्ताह में इतनी दुर्बल हो गई है, उसके बालों पर कितनी सफेदी आ गई है, चेहरे पर कितनी जुर्यां पड़ गई है, यह उसे कुछ न नजर आता, उसकी ओखों में इंगलेंड के दृश्य समाई हुए थे, महत्वा कांक्षा ओखों पर परदा डाल देती है, प्रस्थान का दिन आया, आज कई दिनों के बाद धूप निकली थी, करूना स्वामी के पुराने कपड़ों को बाहर निकाल रही थी, उनकी गाड़े की चादरी, खदर के कुर्ते, पाजा में और लिहाफ अभी तक संदूप में संचित थे, प्रतिवर्ष वे धूप म नाराज है, वह लुटिया, दोर और घडी, जो आदित्य की चिरसंगिनी थी और जिनकी 20 वर्ष से करूना ने उपासना की थी, आज निकाल कर ओंगन में फेक दी गई, वह जूली जो बरसों आदित्य के कंधू पर आरूब रह चुकी थी, आप कूरे में डाल दी गई, वह अंतकरंट शोक और निराशा से विदीर्म हो गया है और पती के सिवा वह किस पर क्रूद उतारे, कौन उसका अपना है, वह किस से अपनी व्यथा कहे, किस से अपनी छाती चीर कर दिखाए, वह होते तो क्या आप प्रकाश दास्ता की जंजीर गले में डाल कर फूला न समात उसे कौन समझाई की आदित्य भी इस अफसर पर पच्चताने के सिवा और कुछ न कर सकते प्रकाश के मित्रों ने आज उसे विदाई का भूज दिया था, वहां से वह संध्या समय कई मित्रों के साथ मोटर पर लोटा सफर का सामान मोटर पर रख दिया गया, तब वह अंदर आकर मा से बोला, अम्मा, जाता हूँ बंबई पहुंच कर पत्र लिखूंगा, तुम्हें मेरी कसम, रोना मत और मेरे खतों का जवाब बराबर देना जैसे किसी लाश को बाहर निकालते समय संबंधियों का धैर्य छूट जाता है, रुके हुए ओसु निकल पढ़ते हैं और शोक की तरंगे उठने लगती हैं, वही दशा करूना की हुई कलेजे में एक हाहकार हुआ, जिसने उसकी दुर्बल आत्मा के एक एक अनू को कमपा दिया मालूम हुआ, पोव पानी में फिसल गया है और वह लेहरों में बही जा रही है उसके मुख से शोक्या आर्शिवाद का एक शब्ग भी न निकला प्रकाश ने उसके चरन चुए, इश्रू जल से माता के चरनों को पखारा, फिर बाहर चला करूना पाशान मूर्ती की भौती खड़ी थी सहसा ग्वाले ने आकर कहा, बहुजी, भाया चले गए बहुत रोते थे, तब करूना की समाधी तूटी देखा, सामने कोई नहीं है, घर में मृत्यू का सा सन्नाटा चाया हुआ है और मानो हृदे की गती बंध हो गई है सहसा करूना की दृष्टी उपर उठ गई, उसने देखा की आदित्य अपनी गोद में प्रकाश की निर्जीव देह लिए खड़े हो रहे हैं करूना पच्छाड खाकर गिर पड़ी 6. करूना जीवित थी, पर संसार से उसका कोई नाता न था उसका छोटा सा संसार, जिसे उसने अपनी कलपनाओं के रिदे में रचा था स्वपन की भौती अनंत में विलीन हो गया था जिस प्रकाश को सामने देखकर वह जीवन की अंधिरी रात में भी रिदे में आशाओं की संपत्ती लिए जी रही थी, वह बुझ गया और संपत्ती लुट गई अब न कोई आश, रया था और न उसकी जरूरत जिन गउओं को वह दोनु वक्त अपने हाथों से दानाचारा देती और सहलाती थी वे अब खूंटे पर बंधी निराशनेत्रों से द्वार की और ताक्ती रहती थी पच्छडों को गले लगा कर पुछकारने वाला अब कोई न था जिसके लिए दुद्ध दुहे, मुठा निकाले खाने वाला कौन था? करूना ने अपने छूटे से संसार को अपने ही अंदर समेट लिया था किंतु एक ही सपताह में करूना के जीवन ने फिर रंग बदला उसका छोटा सा संसार फैलते फैलते विश्वव्यापी हो गया जिस लंगर ने नौक को तच से एक केंद्र पर बौध रखा था, बहो खड़ गया अब नौक सागर के अशेश विस्तार में ब्रह्मन करीगी, चाहे वह उद्दाम तरंगों के वक्ष में ही क्यों न विलीन हो जाए करूना द्वार पर आ बैठती और मुहले भर के लड़कों को जमा करके दूद पिलाती तो पहर तक मकखन निकालती और वह मकखन मुहले के लड़के खाते फिर भोती भोती के पकवान बनाती और कुत्तों को खिलाती अब यही उसका नित्य का नियम हो गया. चिडिया, कुत्ते, बिल्लिया, चीटी-चीटिया सब अपने हो गए. प्रेम का वह द्वार अब किसी के लिए बंद न था. उस अंगुल भर जगह में, जो प्रकाश के लिए भी काफी न थी, अब समस्थ संसार समा गया था. एक दिन योगिनी ने अपनी धुनी जलाई और वेदनाय उससे वर्दान मागने के लिए विकल हो होकर चली, तो करूना की मिनुवेदना भी सजग हो उठी, प्रकाश का पत्र पढ़ने के लिए उसका मन व्याकुल हो उठा. उसने सोचा, प्रकाश मेरा कौन है? मेरा उससे क्या प् वन्चित हो गई. वह तेरे प्राण है, तेरे जीवन दीपक का प्रकाश, तेरी वन्चित कामनाओं का माधूर्य तेरे अश्रुजल में विहार करने वाला करने वह. लाहंस, करूना उस पत्र के टुकडों को जमा करने लगी, माना उसके प्राण बिखर गए हूँ. एक-ए रिदय प्रेम के टूटे हुए तारों को जोड रहा हो. हाई रीममता, वह भागिन सारी रात उन पुर्जों को जोडने में लगी रही. पत्र दोनों और लिखा था, इसलिए पुर्जों को ठीक स्थान पर रखना और भी कठिन था. कोई शब्द, कोई वाक्य बीच में गा प्रकाश का जहाज कहीं से कहीं जा रहा है. उसके रिदय में कुछ उठा हुआ है. क्या उठा हुआ है, यह करूना न सोच सकी. करूना पुत्र की लेखनी से निकले हुए एक-एक शब्द को पढ़ना और उसे हृदय पर अंकित कर लेना चाहती थी. इस भती तीन दिन गूजर गए. संध्या हो गई थी. तीन दिन की जागी ओखे जरा जपक गई. करूना न ने देखा एक लंबा चोड़ा कमरा है. उसमें मीजे और कुरसिया लगी हुई है. बीच में उंचे मंच पर कोई आदमी बैठा हुआ है. करूना ने ध्यान से देखा प्रकाश था. एक क्षन में एक कैदी उसके सामने लाया गया. उसके हाथ पों में जंजीर थी. कमर चु की के सिवा वहां कुछ न रहा, जो उसके हृदय में विदीर्म किये डालती. ही, इसी एक चुटकी राख में उसका गुडियों वाला बचपन, उसका संतप्त योवन और उसका त्रिशना में वैधिव्य सब समा गया. प्रातह काल लोगों ने देखा, पक्षी पिंजडे मे उड़ चुका था. आदित्य का चित्र अभी उसके शुन्य हृदय से चिप्टा हुआ था. अग्रिदे पती की स्ने स्मृती में विश्राम कर रहा था और प्रकाश का जहाज योरप चला जा रहा था. बेटों वाली विद्वा, पंडित अयोध्यानात का देहांत हुआ तो पक्का मकान, दो बगीचे, कई हजार के गहने और बीस हजार नकद. विद्वा फूलमती को शोक तो हुआ और कई दिन तक बेहाल पड़ी रही, लेकिन जवान बेटों को सामने देखकर उसे धाडस हुआ. चारों लड़के एक से एक सुशीर, चारों बहुए एक से एक बड़ा लड़का कामता एक दफ्टर में पचास रूप. पर नौकर था, छोटा उमानात डाक्टरी पास कर चुका था और कहीं औशधाले खोलने की फिक्र में था तीसरा दयानात भी. ए, में फेल हो गया था और पत्रिकाओं में लेख लिख कर कुछ न कुछ कमा लेता था, चौथा सितानात चारों में सबसे कुशागर बुध्धी और हुनहार था और अब की साल भी. ए, प्रथम श्रेनी में पास कर केम, ए, की तैयारी में लगा हुआ था. किसी लड़के में वह दुर्व्यसन, वह छहलापन, वह लुटाउपन न था, जो माता पिता को जलाता और कुल मर्यादा को डुबाता है. फूलमती घर की माल किन थी. को की कुंजियां बड़ी बहु के पास रहती थी, बुढियां में वह अधिकार प्रेम न था, जो बृध्ध जिनों को कटू और कलह शीलबा ना दिया करता है, किन्तु उसकी इच्छा के बिना कोई बालक मिठाई तक न मंगा सकता था. संध्या हो गई थी, पंडित को मरे आज बारहवा दिन था, कल तेरी है, ब्रम्भोज होगा, बिरादरी के लोग निमंतरित होंगे, उसी की तैयारियां हो रही थी, फूलमती अपनी कोटरी में बैठी देख रही थी, पल्लेदार बोरे में आटा लाकर रख रही हैं. खीका, टिन आ रही हैं, शाक भाजी के टोकरे, शक्कर की बोरियां, दही के मटके चले आ रही हैं. महापात्र के लिए दान की चीजे लाई गई बर्तन, कपड़े, पलंग, बिचावन, छाते, जूते, छडियां, लालते ने आदी, किंतु फूलमती को कोई चीज नहीं दिखाई गई. नियमा नुसार ये सब सामान उसके पास आने चाहिए थे. वह प्रत्येक वस्तो को देखती उसे पा, संद करती, उसकी मात्रा में कमी बेशी का फैसला करती, तब इन चीजों को भंदारे में रखा जाता. क्यूं उसे दिखाने और उसकी राय लेने की जरूरत नहीं समझी अच्छा वह आटा तीन ही बोरा क्यूं आया? उसने तो पांच बोरों के लिए कहा था. ही भी पांच ही कनस्तर है. उसने तो दस कनस्तर मंगवाए थे. इसी तरह शाक भाजी, शक्कर, दहियादी में भी कमी की गई होगी. किसने उसके हुक्म में हस्तक शिप किया? जब उस इसने सौ कहा तो सौ खर्च किये गए, एक कहा तो एक. किसी ने मीन मेख न की. यहां तक की पम, अयोध्यानाद भी उसकी इच्छा के विरूद्ध कुछ न करते थे, पर आज उसकी आँखों के सामने प्रत्यक्ष रूप से उसके हुक्म की उपेक्षा की जा रही है. इसे वह क्यों कर स्वीकार कर सकती. कुछ देर तक तो वह जबत किये बैठी रही, पर अंत में न रहा गया. स्वायत शासन उसका स्वभाव हो गया था. वह प्रोध में भरी हुई आई और कामतानात से वह. ली क्या आटा तीन ही बोरे लाए. मैंने तो पांच बोरों के लिए कह था. और घीवी पांच ही तिन मनवाया. तुम्हें याद है, मैंने दस कनस्तर कहा था. किफायत को मैं बुरा नहीं समझती, लेकिन जिसने यह कुआ खोदा, उसी की आत्मा पानी को तरसे, यह कितनी लजजा की बात है. कामतानातनिक शमा याचना नकी, अपनी भूल भी हाउ से खड़ा रहा, फिर बोला हम लोगों की सलाह तीन ही बोरों की हुई और तीन बोरे के लिए पांच तिन ही काफी था. इसी हिसाब से और चीजे भी कम कर दी गई है. फूलमती उग्र होकर बोली किसकी राय से आटा कम किया गया. हम लोगों की राय से. तो मेरी राय अजमिन आया. अपना हानी लाब. अपने घर में हानी लाब की जिम्मेदार वहा आप है. दूसरों को चाहे वे उसके पेट के जनमे पुत्र ही क्यों नहों, उसके कामों में हस्तक्षिप करने का क्या अधिकार? यह लॉंडा तो इस टिठाई से जवाब दे रहा है. मानो घ घर उसी का है. उसीने मर मर कर ग्रहस्ती जोडी है. मैं तो गैर हूँ. जरा इसकी हेकडी तो देखो. उसने तमतमाई हुए मुख से कहा मेरे हानी लाब के जिम्मेदार तुम नहीं हो. मुझे अक्तियार है, जो उचित समझून, वह करून. अभी जाकर दो बोरे आटा और पांच्टिंगी और लाओ और आगे के लिए खबरदार जो किसीने मेरी बात काटी. अपने विचार में उसने काफी तंबीह कर दी थी. शायद इतनी कठोरता अनावश्यक थी. उसे अपनी उगरता पर खेद हुआ. लड़के ही तो हैं, समझे होंगे कुछ किफायत करनी च करने का साहस न होता. यद्यपी कामताना थब भी उसी जगह खड़ा था और उसकी भावभंगी से ऐसा ग्यात होता था कि इस आग्या का पालन करने के लिए वह बहुत उत्सुक नहीं, पर फूलमती निश्चिंध होकर अपनी कोटरी में चली गई. इतनी तंबीह पर भी कि की वह हैसियत नहीं रही, जो दस बारह दिन पहले थी. संबंधियों के यहां के नेविते में शक्कर, मिठाई दही, अचार आदी आ रहे थे. बड़ी बहु इन वस्तुओं को स्वामिनी भाव से सभाल सभाल कर रख रही थी. कोई भी उससे पूछने नहीं आता. विरादर के लोग जो कुछ पूछते हैं कामतानात से या बड़ी बहु से. कामतानात कहां का बड़ा इंतिजामकार है, रात दिन भंग ये पड़ा रहता है, किसी तरह रोड धूकर दफ्तर चला जाता है. उसमें भी महीने में 15 नागू से कम नहीं होते. वह तो कहो, साहब पंदित का लेहाज करता है, नहीं अब तक कभी का निकाल देता. और बड़ी बहु जैसी फूहरो, रत भला इन सब बातों को क्या समझेगी? अपने कपड़े लत्ते तक तो जतन से रख नहीं सकती, चलिए ग्रहस्ती चलाने. भद होगी और क्या? सब मिलकर कुल की नाप कटवाएं की किसी पत, लपर पहुंचेगी, किसी पर नहीं. आखिर इन सबों को हो क्या गया है? अच्छा, बहु तिजोरी क्यों खोल रही है? वह मेरी आग्या के बिना तिजोरी खोलने वाली कौन होती है? कुझी उसके पास है अवश्यक लेकिन जब तक में रूपे ना निकलवाउ तिजोरी नहीं खोलती. आज तो इस तरहें खोल रही है, मानो मैं कुछ हूँ ही नहीं. यह मुझसे न बरदाश्ट हो. का, वह जमत कर उठी और बहु के पास जाकर कठोर स्वर में बोली तिजोरी क्यों खोलती हो बहु, मैंने तो खोलने को नहीं कहा. बड़ी बहु ने न जब तक हिसाब किताब न हो जाए, रूपे कैसे दिये जाया? हिसाब किताब सब हो गया है. किसने किया? अब मैं क्या जानू किसने किया? जाकर मर्दों से पूछो. मुझे हुक्म मिला, रूपे लाकर दे दो, रूपे लिए जाती हूँ. उद्धरन, फूलमती खूम का कर रह गई इस वक्त बिगढने का अफसर न था घर में महमान स्त्री पुरूश भरे हुए थे अगर इस वक्त उसने लड़कों को डाटा तो लोग यही कहेंगे कि इनके घर में पंडित जी के मरते ही फूट पड़ गई दिल पर पत्थर रखकर फिर अपनी कोठरी में चली ग किन्तु कोठरी के एकांत में भी वह निश्चिंत न बैठी थी सारी परिस्थिती को गिध्ध द्रिष्टी से देख रही थी कहां सतकार का कौनसा नियम भंग होता है कहां मर्यादाओं की उपेक्षा की जाती है वो जारंभ हो गया सारी बिरादरी एक साथ पंगत में बैठ सकते हैं यह 500 आदमी इतनी सी जगह में कैसे बैठ जाएंगे क्या आदमी के उपर आदमी बिठाए जाएंगे तो पंगतों में लोग बिठाए जाते तो क्या बुराई हो जाती यही तो होता कि 12 बजे की जगह भोज 2 बजे समाप्त होता मगर यहां तो सब को सोने की जल्द पूरियां ठंडी हो गई, लोग गरम गरम मांग रहे हैं, मैदे की पूरियां ठंडी होकर चिमरी हो जाती हैं, इन्हें कौन खाएगा, रिसो ये को कडाव पर से न जानी क्यूं उठा दिया गया, यही सब बाते नाक काटने की हैं, सहसा शोर मचा, तरकारियों में नमक नहीं बड़ी बहु जल्दी जल्दी नमक पीसने लगी, फूलमती क्रूद के मारे ओच चबा रही थी, पर इस अफसर पर मूम न खोल सकती थी, नमक पिसा और पत्तलों पर डाला गया, इतने में फिर शोर मचा पानी गरम है, ठंडा पा, नी लाओ, ठंडे पानी का कोई प्रबं का गरम पानी पीना पड़ा, फूलमती का बस चलता तो लड़कों का मूम नोच लेती, ऐसी चीछालेदर उसके घर में कभी न हुई थी, उस पर सब मालिक बनने के लिए, मरते हैं, बर्फ जैसी जरूरी चीज मनवाने की भी किसी को सुधी न थी, सुधी कहां से रहे जब क किसी को गप लड़ाने से फुरसत मिले, महमान अपने दिल में क्या कहिंगे की चले हैं बिरादरी को भूज देने और घर में बर्फ तक नहीं, अच्छा, फिर यह हलशल क्यों मच गई, अरे, लोग पंगत से उठे जा रहे हैं, क्या मामला है, फूर्मती उदासीन न रह सक कोटरी से निकल कर बरामदे में आई और कामतानात से पूछा क्या बात हो गई लल्ला, लोग उठे किम जा रहे हैं, कामता ने कोई जवाब न दिया, वहां से खिसक गया, फूर्मती जुनजला कर रह गई, सहसा कहारिन मिल गई, फूर्मती ने उससे भी यह प्रश्न किया, बालू हुआ, किसी के शोर्बे में मरी हुई चुहिया निकल आई, फूर्मती चित्रलिखित सी वही खड़ी रह गई, भीतर ऐसा उबाल उठा की दिवार से सिर टक्रा ले, अब भागे भोज का प्रबंद करने चले थे, इस फूहरपन की कोई हद है, कितने आदमियों का ध फिर गया, बदनामी हुई वहा लग, महमन उठ चुके थे, पत्तलों पर खाना जियों का त्यूं पड़ा हुआ था, चारो लड़के आंगन में लजजित खड़े थे, एक दूसरे को इलजाम दे रहा था, बड़ी बहु अपनी देवरानियों पर बिगड रही थी, देवर मरो, सब के सब जाकर चिल्लू भर पानी में, शहर में कहीं मूं दिखाने लायग भी नहीं रहे, किसी लड़के ने जवाब न दिया, फूल मती और भी प्रचंड होकर बोली, तुम लोगों को क्या, किसी को शर्म हया तो है नहीं, आत्मा तो उनकी रो रही है, जिन्होंने अपनी जिन्गी घर की मरजाद बनाने में खराब कर दी, उनकी पवित्र आत्मा को तुमने यों कलंकित किया, शहर में थुडी थुडी हो रही है, अब कोई तुम्हारे द्वार पर पेशाप करने तो आएगा नहीं, उद्धरन, कामतानात कुछ देर तक तो चुप-चाप खड़ा सुनता रहा, आखे जुन्जला कर बोला अच्छा, अब चुप रहो आमा, भूल हुई, हम सब मानते हैं, बड़ी भयन कर भूल हुई, लेकिन अब क्या उसके लिए घर के प्रानियों को हलाल कर डालोगी, सभी से भूले होती हैं, आदमी पच्चता कर रह जाता है, किसी की जान तो नहीं मारी जाती, बड़ी बहु ने अपनी सफाई दी, हम क्या जानते थे की बीबी कुमुद से इतना सा काम भी न होगा, इन्हें चाहिए था की देखकर तरकारी कडाव में डालती, टोकरी उठाकर कडाव में डाल दी, हमारा क्या दोश, काम तानाथ ने पत्नी को डांटा इसमें न कुमुद का कसूर है, न तुम्हारा, न मेरा, सैयोग की बात है, बदनामी भाग में लिखी थी, वह हुई, इतने बड़े भोज में एक-एक मुठी तरकारी कडाव में नहीं डाली जाती, टोकरे के टोकरे उडेल दिये जाते हैं, कभी-कभी ऐ कैसी दुरखटना होती है, पर इसमें कैसी जग हसाई और कैसी नककटाई, तुम खामखा जले पर नमक छिड़िकती हो, उद्धरन, फूलमती ने दांग पीसकर कहा, शर्माते तो नहीं, उल्टे और बेहयाई की बाते करते हो, कामतानाथ ने नी, संकोच होकर कहा, शर्मां क्यों, किसी की चोरी की है, चीनी में चीटे और आटे में घुन, यह नहीं देखे जाते, पहले हमारी निगाह न पड़ी, बस यहीं बात बिगड़ गई, नहीं, चुपके से चुहिया निकाल कर फेक देते, किसी को खबर, पीन होती, फूलमती ने चकत होकर कहा, क्या कहता ह मरी चुहिया खिला कर सबका धर्म बिगार देता, कामता हसकर बोला, क्या पुराने जमाने की बाते करती हो, अम्मा, इन बातों से धर्म नहीं जाता, यह धर्मात्मा लोग जो पत्तल पर से उठ गए हैं, इन में से कौन है, जो भेर बकरी का मांस न खाता हो, तालाब के कच हुए और घूंगे तक तो किसी से बचते नहीं, जरा सी चुहिया में क्या रखा था, फूर्मती को ऐसा प्रतीत हुआ कि अब प्रलय आने में बहुत देर नहीं है, जब पड़े लिखे आदमियों के मन में ऐसे अधार्मिक भा आने लगे तो फिर धर्म की भगवान ही रक् कर रहे हैं, बड़ी बहु भी शड्यंतर में शरीक है, कुमुद के विवाह का प्रश्न छिडा हुआ है, कामतानाथ ने मसनद पर टेक लगाते हुए कहा, दादा की बात दादा के साथ गई, पंडित विद्वान भी है और कुलीन भी होंगे, लेकिन जो आदमी अपनी कादा, और किसी दूसरे वर की तलाश करो, हमारे पास कुल 20 हजार ही तो हैं, एक-एक के हिस्से में 5-5 हजार आते हैं, 5 हजार दहेज में दे दें, और 5 हजार नेग मियचावर, बाजे-काजे में उड़ा दें, तो फिर हमारी बधिया ही बैट जाएगी, उमानाथ बोले फिर खुलते ही आमदनी तो होगी नहीं। कम से कम साल भर घर से खाना पड़ेगा। गयाना थे एक समाचार पत्र देख रहे थे। आखों से एनक उतारते हुए बोले मेरा विचार भी एक पत्र निकालने का है। राम भजो, सेंक में कोई लेक छापता नहीं, रूपे कौन देता है। गयानाथ ने प्रतिवाद किया, नहीं, यह बात तो नहीं है। मैं तो कहीं भी बिना पेशगी पुरसकार लिए नहीं लिखता। कामता ने जैसे अपने शब्द वापस लिए तुम्हारी बात मैं नहीं उत्तो राजा के घर में भी रोएगी। यह सब नसीबों का खेल है। कामतानाथ ने स्त्री की और प्रशंसा भाव से देखा, फिर इसी साल हमें सीता का विवाह भी तो करना है। सितानाथ सबसे छोटा था, सिर जुकाए भाईयों की स्वार्ग भरी बाते सुन-सुनकर कु सच पूछिये तो मैं विवाह करना ही नहीं चाहता। देश को इस समय बालकों की जरूरत नहीं, काम करने वालों की जरूरत है। मेरे हिस्से के रूपे आपको मुद के विवाह में खर्च कर दें। सारी बाते तेह हो जाने के बाद यह उचित नहीं है कि पंडित मुरारिल से संबंध तोड़ लिया जाए। उमा ने तीवर स्वर में कहा दस हजार कहां से आएंगे। सीता ने डरते हुए कहा मैं तो अपने हिस्से के रूपे देने को कहता हूँ। और शेश मुरारिलाल से कहा जाए कि दहेज में कुछ कमी कर दें। वे इतने स्वार्थांद नही हैं कि इस अफसर पर कुछ बल खाने को तयार न हो जाएं अगर बह तीन हजार में संतुष्ट हो जाएं तो आँच हजार में विवा हो सकता है। उमा ने कामतानात से कहा सुनते हैं भाई साहब इसकी बातें। दयानात बोल उठे तो इसमें आप लोगों का क्या नुकसान ह हैं। मुझे तो इस बात से खुशी हो रही है कि भला हमें कोई तो त्याग करने योग्य है। इन्हें ततकाल रूपे की जरूरत नहीं है। सरकार से वजीफा पाते ही हैं। पास होने पर कहीं, न कहीं जगह मिल जाएगी। हम लोगों की हालत तो ऐसी नहीं है। कामतानात इसने दूरदर्शिता का परिचे दिया नुकसान की एक ही कही। हमें से एक को कश्ट हो तो क्या और लोग बैठे देखेंगे। यह अभी लड़के हैं। इन्हें क्या मालूम समय पर एक रूपया एक लाख का काम करता है। कौन जानता है कल इन्हें विलायत जाकर पढ़न दहेज के पीछे इनकी जिंगी नश्ट हो जाए। इस तर्पने सितानात को भी तोड़ लिया। सकुचाता हुआ बोला हां यदि ऐसा हुआ तो बेशक मुझे रूपे की जरूरत होगी। क्या ऐसा होना असंभव है। ऐसा भावत तो मैं नहीं समझता लेकिन कठिन अवश है। वजीफे उन्हें मिलते हैं जिनके पास सिफारिशें होती हैं। मुझे कौन पूछता है। कभी कभी सिफारिशें धरी रह जाती हैं और बिना सिफारिश वाले बाजी मार ले जाते हैं। तो आप जैसा उचित समझें। मुझे यहां तक मनजूर है कि चाहे मैं बिला का खेल है। मैं तो चाहता हूं कि मुरारिलाल को जवाब दे दिया जाए और कोई ऐसा घर खुजा जाए जो था। अडे में राजी हो जाए। इस विवाह में मैं एक हजार से ज्यादा नहीं खर्च कर सकता। पंडित दीन दयाल कैसे हैं। उमा ने प्रसन होकर कहा बहुत अच्छे। एम, ए, बी, ए, न सही, यजमानों से अच्छी आमदनी है। दयानात ने आपत्ती की अम्मा से भी पूछ तो लेना चाहिए। कामतानात को इसकी कोई जरूरत न मालूं हुई। बोले उनकी तो जैसे बुद्धी ही ब्रश्ट हो गई। वही पुराने युग क बातें। मुरारिलाल के नाम पर उधार खाए बैठी हैं। यह नहीं समझती की वह जमाना नहीं रहा। उनको तो बस कुमुद मुरारी पंडित के घर जाए, चाहे हम लोग तबाह हो जाएं। उमा ने एक शंका उपस्थित की अम्मा अपने सब गहने कुमुद को दे दें उमा ने कहा स्त्रीधन है तो क्या वह उसे लुटा देंगी। आखिर वह भी तो दादाही की कमाई है। किसी की कमाई हो। स्त्रीधन पर उनका पुरा अधिकार है। यह कानूमी गोरक थंदे हैं। 20,000 में तो चार हिस्सेदार हो और 10,000 के गहने अम्मा के पास रह देख लेना इन्ही के बल पर वह कुमुद का विवाह मुरारी पंडित के घर करीगी उमानात इतनी बड़ी रकम को इतनी आसानी से नहीं छोड़ सकता वह कपट मीती में कुशल है कोई कौशल रचकर माता से सारे गहने ले लेगा उस वक्त तक कुमुद के विवाह की चर्चा करके फूल मती को भड़काना उचित नहीं कामतानात ने सिरहिला कर कहा भाई, मैं इन चालों को पसंद नहीं करता उमानात ने खिसिया कर कहा गहने दस हजार से कम के नहुंगे कामता विचलित स्वर में बोले कितने ही के हूँ, मैं अनीती में हाथ नहीं डालना चाहता तो आप अलग बैखिये हाँ, बीच में भांजी न मारियेगा मैं अलग रहूंगा और तुम सीता अलग रहूंगा लेकिन जब दयानात से यही प्रश्न किया गया तो वह उमानात से सहयोग करने को तैयार हो गया दस हजार में अराई हजार तो उसके होंगे ही इतनी बड़ी रकम के लिए यदि कुछ कौशल भी करना पड़े तो क्षम्य है पूलमती रात को भोजन करके लेटी थी कि उमा और दया उसके पास जाकर बैठ गए दोनों ऐसा मूम बनाए हुए थे, मानों कोई भारी विपत्ती आपड़ी है फूलमती ने सशन खोकर पूछा तुम दोनों घबड़ाए हुए मालूम होते हो उमा ने सिर्ख हुजलाते हुए कहा समाचार पत्रों में लेख लिखना बड़े जोखिम का काम है अमा कितना ही बचकर लिखो, लेकिन कहीं न कहीं पकड हो ही जाती है दयानाथ ने एक लेख लिखा था, उस पर पांच हजार की जमानत मागी गई है अगर कल तक जमा न कर दी गई, तो गिरफतार हो जाएंगे और दस साल की सजा ठुक जाएगी फूलमती ने सिरपीट कर कहा ऐसी बाते किम लिखते हो बेटा जानते नहीं हो, आजकल हमारे अदिन आये हुए हैं जमानत किसी तरह टल नहीं सकती दयानाथ ने अपराधी भाव से उत्तर दिया, मैंने तो अमा ऐसी कोई बात नहीं लिखी थी लेकिन किस्मत को क्या करूँ हाकिम जिला इतना कड़ा है कि जरा भी रियायत नहीं करता मैंने जितनी दौर धूप हो सकती थी, वह सब कर ली तो तुमने कामता से रूपे का प्रबंद करने को नहीं कहा उमा ने मुह बनाया आंका स्वभाव तो तुम जानती हो अमा, उन्हें रूपे प्राणों से प्यारे हैं इन्हें चाहे काला पानी ही हो, जाएप वह एक पाई न देंगे दयानाथ ने समर्थन किया मैंने तो उनसे इसका जिक्र ही नहीं किया फूर्मती ने चार पाई से उटते हुए कहा चलो, मैं कहती हूँ, देगा कैसे नहीं रूपे इसी दिन के लिए होते हैं कि गार कर रखने के लिए उमानाथ ने माता को रोक कर कहा नहीं अमा, उनसे कुछ न कहो रूपे तो न देंगे, उल्टे और हाय हाय मचाएंगे उनको अपनी नौकरी की खेरियत मनानी है, इन्हें घर में रहने भी न देंगे अफसरों में जाकर खबर दे दें तो आश्चर्य नहीं फूर्मती ने लाचार होकर कहा तो फिर जमानत का क्या प्रबंद करोगे मेरे पास तो कुछ नहीं है, हाँ, मेरे गहने हैं इन्हें ले जाओ, कहीं गिरों रखकर जमानत दे दो और आज से कान पकड़ों की किसी पत्र में एक शब्द भी न लिखोगे तयानात कानों पर हाथ रखकर बोला यह तो नहीं हो सकता माग की तुम्हारे जेवर लेकर मैं अपनी जान बचाऊं दस-पांच साल की कैधी तो होगी, छेल लूंगा यहीं बैठा-बैठा क्या कर रहा हूं फूर्मती छाती पीटते हुए बोली कैसी बाते मूम से निकालते हो बेटा मेरे जीते जी तुम्हें कौन गिरफतार कर सकता है उसका मूम जुलस दूंगी गहने इसी दिन के लिए हैं या और किसी दिन के लिए जब तुम ही न रहूगे तो गहने लेकर क्या आग में जूकूंगी उसने पिटारी लाकर उसके सामने रखती दया ने उमा की ओर जैसे फरियाद की आँखों से देखा और बोला आपकी क्या राय है भाई साहब इसी मारे में कहता था अमा को बताने की जरूरत नहीं जेल ही तो हो जाती या और कुछ उमा ने जैसे सिफारिश करते हुए कहा यह कैसे हो सकता था कि इतनी बड़ी वारदात हो जाती और अमा को खबर न होती मुझसे यह नहीं हो सकता था कि सुनकर पेट में डाल लेता मगर अब करना क्या चाहिए यह मैं खुद निर्नए नहीं कर सकता न तो यही अच्छा लगता है कि तुम जेल जाओ और न यही अच्छा लगता है कि अम्मा के गहने गिरों रखे जाएं फूर्मती ने व्यथित कंट से पूछा क्या तुम समझते हो मुझे गहने तुमसे ज्यादा प्यारे हैं मैं तो प्राण तक तुम्हारे उपर नियोचावर कर दूँ गहनों की विसाथ ही क्या है तया ने दृर्टा से कहा अम्मा तुम्हारे गहने तो न लूँगा चाहि मुझ पर कुछ ही क्यों न आपड़े जब आज तक तुम्हारी कुछ सेवा न कर सका तो किस मुह से तुम्हारे गहने उठा ले जाओं मुझ जैसे कपूत को तो तुम्हारी कोक से जन्म ही न लेना चाहिए था सदा तुम्हें कश्ठी देता रहा फूलमती ने भी उतनी ही दृता से कहा अगर यो न लोगे तो मैं खुद जाकर इन्ही गिरों रख दूंगी और खुद हाकिम जिला के पास जाकर जमानत जमा कर आउंगी अगर इच्छा हो तो यह परीक्षा भी ले लो आखे बंध हो जाने के बाद क्या होगा भगवान जाने लेकिन जब तक जीती हूं तुम्हारी और कोई तिर्शी आँखो से देख नहीं सकता उमानत ने मानू माता पर एहसान रखकर कहा अब तो तुम्हारे लिए कोई रास्ता नहीं रहा दयानात क्या हरज है, ले लो, मगर याद रखो, जियों ही हाथ में रूपे आ जाएं, गहने छुडाने पड़ेंगे सच कहते हैं, मातरित्व दीर्ग तपस्या है, माता के सिवाए इतना स्निह और कौन कर सकता है हम बड़े अभागे हैं कि माता के प्रती जितनी रखनी चाहिए, उसका शतांज भी नहीं रखते दोनों ने जैसे बड़े धर्म सकत में पड़कर गहनों की पिटारी सभाली और चलते बने माता वातसल्य भरी आँखों से उनकी ओर देख रही थी और उसकी संपून आत्मा का आशिरवाद जैसे उन्हें अपनी गोद में समेट लेने के लिए व्याकुल हो रहा था आज कई महीने के बाद उसके भग्मात्र रिदय को अपना सर्वस्वरपन करके जैसे आनन्द की विभूत मिली उसकी स्वामिनी कलपना इसी त्याग के लिए इसी आत्मसमरपन के लिए जैसे कोई मार्ग ढूंबती रहती थी अधिकार या लोभ्या ममता की वहां गंध तक न थी त्याग ही उसका आनन्द और त्याग ही उसका अधिकार है आज अपना खोया हुआ अधिकार पाकर अपनी सिर्जी हुई प्रतिमा पर अपने प्रानों की भीट करके वह निहाल हो गई चार, तीन महीने और गुजर गए मा के गहनों पर हाथ साफ करके चारों भाई उसकी दिल जोई करने लगे थे अपनी स्त्रियों को भी समझाते थे कि उसका दिल न दुखाएं अगर थोड़े से शिष्टाचार से उसकी आत्मा को शांती मिलती है तो इसमें क्या हानी है चारों करते अपने मन की पर माता से सलाह ले लेते या ऐसा जाल फैलाते की वह सरलाओ नकी बातों में आ जाती और हर एक काम में सहमत हो जाती बाग को बेचना उसे बहुत बुरा लगता था लेकिन चारों ने ऐसी माया रची की वह उसे बेचने पर राजी हो गई किंतु कुमुद के विवाग के विशय में मतैक्य न हो सका मा पाम मुरारिलाल पर जमी हुई थी लड़के दीन दयाल पर अड़े हुए थे एक दिन आपस में कलह हो गई फूर्मती ने कहा मा बाप की कमाई में बेटी का हिस्सा भी है तुम्हें 16,000 का एक बाग मिला 25,000 का एक मकान 20,000 नकद में क्या 5,000 भी कुमुद का हिस्सा नहीं है कामता ने नमर्टा से कहा मा कुमुद आपकी लड़की है तो हमारी बेहन है आप दो-चार साल में प्रस्थान कर जाएंगी पर हमारा और उसका बहुत दिनों तक संबंध रहेगा तब हम यथाशक्ती कोई ऐसी बात न करेंगे जिससे उसका अमंगल हो लेकिन हिससे की बात कहती हो तो कुमुद का हिससा कुछ नहीं तादा जीवित थे तब और बात थी वह उसके विवाह में जितना चाहते खर्च करते कोई उनका हाथ न पकड़ सकता था लेकिन अब तो हमें एक-एक पैसे की किफायत करनी पड़ेगी जो काम हजार में हो जाए उसके लिए पांच हजार खर्च करना कहां की बुद्धिमानी है उमानात से सुधारा पांच हजार क्यों दस हजार कहिए कामता ने भवे से कोड़ कर कहा नहीं मैं पांच हजार ही कहूंगा एक विवाह में पांच हजार खर्च करने की हमारी हैसियत नहीं है फूलमती ने जिद पकड़ कर कहा विवाह तो मुरारीलाल के पुत्र से ही होगा पांच हजार खर्च हों चाहे दस हजार मेरे पती की कमाई है मैंने मरमर कर जोड़ा है अपनी इच्छा से खर्च करूंगी तुम ही ने मेरी कोक से नहीं जन लिया है कुमुद भी उसी कोक से आई है मेरी आखों में तुम सब बराबर हो मैं किसी से कुछ मांगती नहीं तुम बैठे तमाशा देखो मैं सब कुछ कर लूँगी बीस हजार में पांच हजार कुमुद का है कामतानात को अब करवे सत्य की शरन लेने के सिवा और मार्ग न रहा बोला अमा तुम बर्बस बात बढ़ाती हो जिन रूपियों को तुम अपना समझती हो वह तुम्हारे नहीं है तुम हमारी अनुमती के बिना उन में से कुछ नहीं खर्च कर सकती फूर्मती को जैसे सर्पने डस लिया क्या कहा फिर तो कहना मैं अपने ही संचे रूपे अपनी इच्छा से नहीं खर्च कर सकती वह रूपे तुम्हारे नहीं रहे हमारे हो गए तुम्हारे होंगे, लेकिन मेरे मरने के पीछे नहीं, दादा के मरते ही हमारे हो गए उध्धरन उमानात ने बेहयाई से कहा अमा, कानून काईदा तो जानती नहीं, नाह को चलती है फूलमती क्रोध विवल रोकर बोली भाड में जाये तुम्हारा कानून मैं ऐसे कानून को नहीं जानती तुम्हारे दादा ऐसे कोई धनासेक नहीं थे मैंने ही पेट और तन काटकर यह ग्रहस्ती जोड़ी है नहीं आज बैठने की चाह न मिलती मेरे जीते जी तुम मेरे रूपे नहीं चू सकते मैंने तीन भाईयों के विवाह में दस दस हजार खर्च किये हैं पही में कुमुत के विवाह में भी खर्च करूंगी कामतानात भी गर्म पड़ा आपको कुछ भी खर्च करने का अधिकार नहीं है मुरारिलाल को पत्र लिख दीजे कि तुम्हारे यहां कुमुत का विवाह न होगा पस छुट्टी हुई काइदा कानून तो जानती नहीं व्यर्च की बहस करती है फूनमती ने सैयमित स्वर में कहा अच्छा क्या कानून है जरा मैं भी सुनून उमा ने निरीव भाव से कहा कानून यही है कि बाप के मरने के बाद जायदाद बेटों की हो जाती है मा का हक केवल रोटी कपड़े का है फूनमती ने तडप कर पूछा किसने यह कानून बनाया है उमा शांत स्थिर स्वर में बोला हमारे रिशियों ने, महराज मनूने और किसने फूनमती एक क्षण अवाक रहकर आहत कंट से बोली तो इस घर में मैं तुम्हारे टुकड़ों पर पड़ी हुई हूँ उमानात ने न्यायाधीश की निर्मता से कहा तुम जैसा समझो फूनमती की संपूर्न आत्मा मानो इस वजरपात से चीतकार करने लगी उसके मुख से जलती हुई चिनगारियों की भाती यह शब्द निकल पड़ी मैंने घर बनवाया मैंने संपत्ती जोड़ी मैंने तुम्हें जन दिया पाला और आज मैं इस घर में गेर हूँ मनु का यही कानून है और तुम उसी कानून पर चलना चाहते हो अच्छी बात है अपना घर लो मुझे तुम्हारी आश्रिता बनकर रहता स्वीकार नहीं इससे कहीं अच्छा है की मर जाओं वाहरे अंधेर मैंने पेड लगाया और मैं ही उसकी चाह में खड़ी नहीं हो सकती अगर यही कानून है तो इसमें आग लग जाए चारों युगकों पर माता के इस्क्रोध और आतन का कोई असर न हुआ कानून का फॉलादी कवच उनकी रक्षा कर रहा था इन कांटों का उन पर क्या असर हो सकता था जरा देर में फूल मती उठकर चली गई आज जीवन में पहली बार उसका वातसल्य मगन मात्रित्व अभिशाप बनकर उसे धिकार ने लगा जिस मा त्रित्व को उसने जीवन की विभूती समझा था जिसके चरणों पर वह सदैव अपनी समस्त अभिलाशाओं और कामनाओं को अरपित करके अपने को धन्य मानती थी वही मात्रित्व आज उसे अग्निकुंट सा जान पड़ा जिसमें उसका जीवन जलकर भस्म हो गया संध्या हो गई थी द्वार पर नीम का व्रिक्ष सिर जुकाई, मिस्तब्ध खड़ा था, मानो संसार की गती पर क्षुब्ध हो रहा हो अस्ताचल की और प्रकाश और जीवन का देवता फूलवती के मात्रित्व ही की भाती अपनी चिता में जल रहा था आज, फूलमती अपने कमरे में जाकर लेटी, तो उसे मालूम हुआ, उसकी कमर तूट गई है पती के मरते ही अपने पेट के लड़के उसके शत्रू हो जाएंगे, उसको स्वपन में भी अनुमान न था जिन लड़कों को उसने अपना हृदय रक्त पिला पिला कर पाला, वही आज उसके हृदय पर यूँ आघात कर रहे हैं अब वह घर उसे काटों की सेज हो रहा था जहां उसकी कुछ कद्र नहीं, कुछ किंती नहीं, वहां अनाथों की भाती पड़ी रोटियां खाई यह उसकी अभिमानी प्रकृती के लिए असहय था पर उपाई ही क्या था वह लड़कों से अलग होकर रहे भी तो नाप किसकी कटेगी संसार उसे थूके तो क्या और लड़कों को थूके तो क्या, बदमानी तो उसी की है दुनिया यही तो कहेगी की चार जवान बेटों के होते बुडिया अलग पड़ी हुई मजूरी करके पेट पाल रही है जिन्हें उसने हमेशा नीच समझा, वही उस पर हसेंगे नहीं, वह अप माने सनादर से कहीं ज्यादा हृदेविदारिक था अब अपना और घर का परदा धका रखने मा, ही कुशल है हाँ, अब उसे अपने को नहीं परिस्थितियों के अनुकूल बनाना पड़ेगा समय बदल गया है, अब तक स्वामिनी बनकर रही, अब लोडी बनकर रहना पड़ेगा इश्वर की यही इच्छा है अपने बेटों की बाते और लाते गैरों की बातों और लातों की अपेक्षा फिर भी गनीमत है वह बड़ी देर तक मूम धापे अपनी दशा पर रोती रही सारी रात इसी आत्म वेदना में कट गई शरद का प्रभाव दर्ता डर्ता उशा की गोज से निकला जैसे कोई कैदी छिपकर जेल से भागाया हो फूर्मती अपने नियम के विरूर धाज तड़के ही उठी रात भर में उसका मानसिक परिवर्तन हो चुका था सारा घर सो रहा था और बहांगन में ज्जाडू लगा रही ही रात भरोस में भीगी हुई उसकी पत की जमीन उसके नंगे पैरों में काटों की तरहे चुब रही थी पंधित्री उसे कभी इतने सवेरे उठने न देते थे शीत उसके लिए बहुत हानिकारक था पर अब बहुत दिन नहीं रहे प्रकृती उसको भी समय के साथ बदल देने का प्रयतन कर रही थी ज्जाडू से फुरसत पाकर उसने आग जलाई और चावल दाल की कंकडिया चुनने लगी कुछ देर में लड़के जागे बहुए मुखीन सभी ने बुढिया को सर्दी से सिकुडे हुए काम करते देखा पर किसी ने यह न कहा कि अम्मा क्यूं हलकान होती हो शायद सब के सब बुढिया के इसमान मर्दन पर प्रसंद थे आज से फूलमती का यही नियम हो गया कि जी तोड़कर घर का काम करना और अंतरंग नीती से अलग रहना उसके मुख पर जो एक आत्मे गौरब जहलकता रहता था उसकी जगह अब गहरी वेदना चाही हुई नजर आती थी जहां बिजली जलती थी वहाँ आप तेल का दिया टिम्टिमा रहा था जिसे बुझा देने के लिए हवा का एक हलका सा जोका काफी है मुरारिलाल को इंकारी पत्र लिखने की बात पक्की हो चकी थी दूसरे दिन पत्र लिख दिया गया तींदयाल से कुमुद का विवाह निश्चित हो गया तींदयाल की उम्र 40 से कुछ हधिक थी मर्यादा में भी कुछ हेखे थे पर रोटी दाल से खुश थे बिना किसी ठहराव के विवाह करने पर राजी हो गए तिती नियत हुई, बारात आई, विवाह हुआ और कुमद बिदा कर दी गई फूलमती के दिल पर क्या गुजर रही थी इसे कौन जान सकता है, पर चारों भाई बहुत प्रसंथे मानो उनके हृदय का काटा निकल गया हो उन्चे कुल की कन्या, मून कैसे खोलती भाग्य में सुक भोगना लिखा होगा, सुक भोगेगी दुख भोगना लिखा होगा, दुख शेलेगी हरी इच्छा बेकसों का अंतिम अवलंभ है घरवालों ने जिससे विवाह कर दिया, उसमें हजार एभों तो भीवह उसका उपास्य, उसका स्वामी है प्रतिरोध उसकी कल्पना से परे था फूर्मती ने किसी काम में दखल न दिया कुमुद को क्या दिया गया, महमानों का कैसा सतकार किया गया, किसके यहां से नेव ए में क्या आया, किसी बात से भी उसे सरुकार न था उससे कोई सलाह भी ली गई तो यही कहा बेटा, तुम लोग जो करते हो अच्छा ही करते हो मुझसे क्या पूछते हो जब कुमुद के लिए द्वार पर डोली आ गई और कुमुद मा के गले लिप्ट कर रोने लगी तो वह बेटी को अपनी कोटरी में ले गई और जो कुछ 150 रूपे और 24 मामूली गहने उसके पास बच रहे थे, बेटी की अंचल में डाल कर बोली बेटी, मेरी तो मन की मन में रहे गई, नहीं तो क्या आज तुम्हारा विवाह इस तरह होता और तुम इस तरह विदा की जाती आज तक फूलमती ने अपने गहनों की बात किसी से न कही थी लड़कों ने उसके साथ जो कपट व्यवहार किया था, इसे चाहे अब तक न समझी हो, लेकिन इतना जानती था की गहने फिर न मिलेंगे और मनोमालिन्य बढ़ने के सिवा कुछ हाथ न लगेगा, लेकिन इस अफसर पर उसे अपनी सफाई देने की जरूरत मालूम हुई कुमुद यह भावमन में लेकर जाए कि अम्मा ने अपने गहने बहुओं के लिए रख छोड़े, इसे वह किसी तरह न सह सकती थी, इसलिए वह उसे अपनी कोटरी में ले गई थी लेकिन कुमुद को पहले ही इस कोशल की जोह मिल चुकी थी, उसने गहने और रूपे आचल से निकाल कर माता के चरनों में रख दिये और बोली अम्मा, मेरे लिए तुम्हारा आशिरवाद लाखो रूपियों के बराबर है तुम इन चीजों को अपने पास रखो, न जाने अभी तुम ही किन विपत्तियों का सामना करना पड़े फूर्मती कुछ कहना ही चाहती थी कि उमानाथ ने आकर कहा क्या कर रही है कुमुद चल, जल्दी कर, साइट टली जाती है, वह लोग हाई हाई कर रहे हैं, फिर तो दो-चार महीने में आईगी ही, जो कुछ लेना देना हो, ले लेना फूर्मती के घाव पर जैसे मनो नमक पड़ गया, बोली मेरे पास अब क्या है भाईया, जो इसे मैं दूंगी जाओ बेटी, भगवान तुम्हारा सोहाग अमर करें, कुमुद विदा हो गई, फूर्मती पचार खाकर गिर पड़ी, जीवन की लालसा नश्ट हो गई, छै, एक साल बीट गया, फूर्मती का कमरा घर में सब कमरों से बड़ा और हवादार था, कई महीनों से उसने बड़ घर की लोडी थी, घर के किसी प्रानी, किसी वस्तु, किसी प्रसंग से उसे प्रयोजन न था, वह केवल इसलिए जीती थी की मौत न आती थी, सुख्या दूख खका अब उसे लेशमातर भी ज्यान न था, उमानात का और शधाले खुला, मित्रों की दावत हुई, नाच तम माशा हुआ, तयानात का प्रैस खुला, फिर जा, लसा हुआ, सितानात को वजीफा मिला और बिलायत गया, फिर उत्सव हुआ, कामतानात के बड़े लड़के का यग्योपवीत संसकार हुआ, फिर धून धाम हुई, लेकिन फूलमती के मुख पर आनंद की छाया तक न आई कामता प्रसाद टाइफाइड में महीने भर बीमार रहा और मर कर उठा, दयानात ने अबकी अपने पत्र का प्रचार बढ़ाने के लिए वास्तव में एक आपत्तिजन का लेक लिखा और चह महीने की सजा पाई, उमानात ने एक फूजतारी के मामले में रिश्वत लेकर ग काम करना और खाना यही उसकी जिनगी के दो काम थे, जानवर मारने से काम करता है पर खाता है मन से, फूर्मती बेकहे काम करती थी पर खाती थी विश्के कौर की तरह, महीनों सिर में तेल न पढ़ता, महीनों कपड़े न धूलते कुछ परवा नहीं, चैतना शुन्य हो रश्वास का वित्रं करती फिर्ती थी, घर की महरी बीमार पढ़ गई, फूर्मती ने घर के सारे बरतन मांजिक पानी में भीग भीग कर सारा काम किया, फिराग जलाई और चूलहे पर पतीलिया चड़ा दी, लड़कों को समय पर भोजन मिलना चाहिए, सहसा उसे याद आय कामतानाथ नलका पानी नहीं पीते, उसी वर्षा में गंगाजल लाने चली, कामतानाथ ने पलंग पर लेटे लेटे कहा रहने दो अमा, मैं पानी भर लाँगा, आज महरी खूब बैठ रही, फूर्मती ने मिटियाले आकाश की ओर देखकर कहा तुम भीग जाओगे बेट उमानाथ भी वही बैठा हुआ था, उसके औशधाले में कुछ आमदनी नहोती थी, इसलिए बहुत चिंतित था, हाई भावज की मुह देखी करता रहता था, बोला जाने भी दो भाईया, बहुत दिनों बहु उपर राज कर चुकी हैं, उसका प्रायश्चित तो करने दो, गंगा बढ़ी हुई थी, जैसे समुद्र हो, शितेज के सामने के कूल से मिला हुआ था, किनारों के व्रिक्षों की केवल फुंडिया पानी के उपर रह गई थी, खाट उपर तक पानी में डूब गए थे, फूरमती कलसा लिये नीचे उतरी, पानी भरा और उपर जा रही थी की पाँफिसला, सभल न सकी, पानी में गिर पड़ी, पल भर हाथ पाँफ चलाए, फिर लहरे उसे नीचे खीच ले गई, किनारे पर दो-चार पंडे चिलाए, अरे दोडों, बुडिया डुबी जाती है, दो-चार आदमी दोडे भी लेकिन फूलमती लहरों में समा ग प्यानात तो बड़े आदमी थे, हाँ थे तो पर इसके भाग्य में ठोकर खाना लिखा था, उनके तो कई लड़के बड़े-बड़े हैं और सब कमाते हैं, हाँ, सब हैं भाई, मगर भाग्य भी तो कोई वस्तू है, बड़े भाई साहब, एक, मेरे भाई साहब मुझ से प इस भवन की बुनियाद खूब मजबूत दालना चाहते थे जिस पर आलिशान महल बन सके, एक साल का कामद, साल में करते थे, कभी कभी तीन साल भी लग जाते थे, बुनियाद ही पुखता न हो तो मकान कैसे पायदार बने, मैं छोटा था, वह बड़े थे, मेरी उम्र नौ उनको कानून समझून, वह स्वभाव से बड़े अग्ययन शील थे, हर दम किताब खोले बैठे रहते और शायद दिमाग को आराम देने के लिए कभी कापी पर, कभी किताब के हाशियों पर चिडियों, कुत्तों, बल्लियों की तस्वीरे बनाया करते थे, कभी कभी एक ही नाम या शब्द या वाक्य दस बीस बार लिख डालते, कभी एक शेर को बार-बार सुन्दर अक्षर से नकल करते, कभी ऐस शब्द रचना करते, जिसमें न कोई अर्थ होता, न कोई सामन जस्य, मसलन एक बार उनकी कापी पर मैंने यह इबारत देखी स्पेशल, अमीना, भाईयों भाईयों, दर असल, भाई-भाई, राघेश्याम, श्रीयुत राघेश्याम, एक घंटे तक इसके बाद एक आदमी का चेहरा बना हुआ था, मैंने चेश्टा की कि इस पहिली का कोई अर्थ निकालूं, लेकिन असफल रहा और उसने पूछने का साहस न हुआ, व मौका पाते ही होस्टल से निकल कर मैदान में आ जाता और कभी कंकरियां उच्छालता, कभी कागस की तिकलियां उड़, ता और कहीं कोई साथी मिल गया तो पूछना ही क्या कभी चारदिवारी पर चक नीचे कूद रहे है, कभी फाटक पर वार, उसे आगे पीछे चलाते ह मोटरकार का आनंद उठा रहे हैं, लेकिन कमरे में आते ही भाई साहब का रौदर रूप देखकर प्राण सूख जाते, उनका पहला सवाल होता, कहां थी? हमेशा यही सवाल, इसी घवनी में पूछा जाता था और इसका जवाब मेरे पास केवल मौन था, ना जाने मौन से यह बात क्यों न निकलती की जरा बाहर खेल रहा था? मेरा मौन कह देता था कि मुझे अपना अपराद स्वीकार है और भाई साहब के लिए इसके सिवा और कोई इलाज न था कि रोश से मिले हुए शब्दों में मेरा सतकार करें. इस तरह अंग्रेजी पहोगे, तो जिनग भर पते रहुगे और एक हर्फ न आएगा. इंग्रेजी पढ़ना कोई हसी खेल नहीं है कि जो चाहे पढ़ले, नहीं, एरा गैरा नत्तु खेरा सभी इंग्रेजी की विध्धान हो जाते. यहां राद दिन आखे फोनी पती है और खूं जलाना पढ़ता है, जब कही यह व होंगा हो कि मुझे देखकर भी सबक नहीं लेते. मैं कितनी मेहनत करता हूँ, तुम अपनी आखों देखते हो, अगर नहीं देखते, जो यह तुम्हारी आखों का कसूर है, तुम्हारी गुधी का कसूर है. इतने मेले तमाशे होते हैं, मुझे तुमने कभी देखने. जात तुम कैसे आशा करते हो कि तुम यूँ खेल कुद में वक्त गवा कर पास हो जाओगे। मुझे तो दो ही तीन साल लगते हैं, तुम उम्र भर इसी दरजे में पड़े सकते रहोगे। अगर तुम्हें इस तरह उम्र गवानी है, तो बनहतर है, घर चले जाओ और मजे से गुल्ली डंडा खेलो। दादा की गाधी कमाई के रूपे क्यों बरबाद करते हो। उध्धरन, मैं यह लताड सुनकर आशु बहाने लगता। जवाब ही क्या था? अपराद तो मैंने किया, लताड कौन सहे? हाई साहब उपदेश की कला में निपुन थे. ऐसी ऐसी लगती बाते कहते, ऐसे ऐसे सुपती बान चलाते की मेरे जिगर के टुक्टे टुक्टे हो जाते और हिम्मत शूट जाती. इस तरह जान तोटकर मेहनत करने की शक्ती मैं अपने में न पाता था और उस निराशा में जरा देर के लिए मैं सोचने लगता क्यों न घर चला जाऊंग। चटपट एक टाइम टेबल बना डालता. बिना पहले से नक्षा बनाए, बिना कोई स्किम तयार किये काम कैसे शुरू करूँ. टाइम टेबल में खेल कूद की मत बिलकुल उच जाती. प्रातः का लुटना, चह बजे मूह हाथ धो, नाश्ता कर पने बैट जाना. चह से आठ तक अंग्रीजी, आठ से नौ तक हिसाब, नौ से साड़े नौ तक इतिहास, फिर भूजन ओ. रस्कूल, साड़े तीन बजे स्कूल से वापस होकर आधा घंटा आराम, चार से पांच तक भूगोल, पांच से चह तक ग्रामा, आघा घंटा होस्टल के सामने तहलना, साड़े चह से साथ तक अंग्रीजी कमपोजीशन, फिर भोजन करके आठ से नौ तक अनुवाद, ग्यारह तक विविद विशय, फिर विश्राम, मगर टाइम टेबल बना लेना एक, बात है उस पर अमल करना दूसरी बात, पहले ही दिन से उसकी अभेलना शुरू हो जाती, मैदान की वह सुखध हरियाली, हवा के वह हलके हलके जोके, फुटबाल की उचलकूद, कबड़ी के वह दाउग घात वाली बाल की वह तेजी और फुर्ती मुझे अग्यात और अनिर्वाय रूप से खीच ले जाती और वहां जाती ही मैं सब कुछ भूल जाता, वह जान लेवा टाइम टेबी, लफ वह आंख फोर पुस्तके किसी की याद न रहती, और फिर भाई साहब को नसीहत और फजीहत का अफसर मिल जाता, मैं उनके साह से भागता, उनकी आँखों से दूर रहने की चेश्टा करता, कमरे में इस तरह दबे पाउं आता कि उन्हें खबर न हो, उनकी नजर मेरी और उठी और मेरे प्रान निकले, हमेशा सिर पर नंगी तलवार सी लटकती मा कर सकता, तो, साला ना इमतहान हुआ, भाई साहब फेल हो गए, मैं पास हो गया और दरजे में प्रथम आया, मेरे और उनके बीच केवल दो साल का अंतर रह गया, जी में आया, भाई साहब को आड़े हाथ, लून आपकी वह घोर तपस्या कहा गई, मुझे देखिये, मजे स खेलता भी रहा और दरजे में अवल भी हूँ, लेकिन वह इतने दूख खी और उदास थे कि मुझे उनसे दिली हमदर्दी हुई और उनके घाव पर नमक चिकने का विचार ही लिजजास्पत जान पड़ा, हाँ, अब मुझे अपने उपर कुछ अभिमान हुआ और आत्मा मार लिया, मैं तो खेलते कूटते दरजे में अवल आ गया, जब आवसेय हेकडी जताने कासा हसन होने पर भी मेरे रंग धंग से साफ जाहिर होता था कि भाई साहब का वहातन कब मुझे पर नहीं है, भाई साहब ने इसे भाप लिया उनकी ससहसत गुद्धी बड़ी तीव ती और एक दिन जब मैं भोर का सारा समय गुली डंडे की भीट करके ठीक भोजन के समय लोटा, तो भाई साहब ने मानु तलवार खीचली और मुझे पर तूपड़े देखता हूँ, इस साल पास हो गए और दरजे में अवल आ गए, तो तुम ही दिमाग हो गया है, मगर भ तिमतहन पास कर लेना कोई चीज नहीं, असल चीज है बुद्धी का विकास, जो कुछ पढ़ो, उसका अभिप्राय समझो, रावन भूमंदल का स्वामी था, ऐसे राजों को चक्रवर्ती कहते हैं, आजकल अंग्रेजों के राजय का विस्तार बहुत बढ़ा हुआ है, पर इनहें चक्रवर्ती नहीं कह सकते, संसार में अनीको राष्ट रंग्रेजों का आधिपत्य स्वीकार नहीं करते, बिलकुल स्वाधीन है, रावन चक्रवर्ती राजा था, संसार के सभी महिप उसे कर देते थे, बड़े बड़े देवता उसकी गुलामी करते थे, आग और पानी के, देवता भी उसके दास थे, मगर उसका अंत क्या हुआ, घमंड ने उसका नाम निशान तक मिटा दिया, कोई उसे एक चल्यू पानी देने वाला भी न बचा। शाहिरून ने भी एक बार अहनकार किया था, भीक मांग मांग कर मर गया, तुमने तो अभी केवल एक दरजा पास किया है और अभी से तुम्हारा सिर्फिर गया, तब तो तुम आँ, ये बच चुके, यह समझ लो कि तुम अपनी मेहनत से नहीं पास हुए, अंदे के हाथ तेर केवल एक बार हाथ लग सकती है, बार बार नहीं, कभी कभी गुली डंडे में भी अंधा चोट निशाना पर जाता है, उससे कोई सफल खिलाडी नहीं हो जाता, सफल खिलाडी वह है, जिसका कोई निशान खाली न जाए, मेरे फेल होने पर न जाओ, मेरे दरजे में आ आठ आठ हेमरी को गुजरे हैं कौनसा कांड किस हेमरी के समय हुआ, क्या यह याद कर लेना आसान समझते हो। मुझसे पूछते तो दस लाख नाम बता देता, और जामिटरी तो बस खुदा की पना, अबज़ा की जगह अजबा लिख दिया और सारे नंबर कट गए। तो वही देखते हैं, जो पुस्तक में लिखा है। चाहते हैं की लड़के अक्षर अक्षर रख डाले। और इसी रटंत का नाम शिक्षा रख छूटा है और आखिर इन बे सिर्पैर की बातों के पढ़ने से क्या फाइदा। इस रेखा पर बह लंब किरा दूट तो आधार लंब से दुगना होगा। पूँचिये इससे प्रयोजन। दुगना नहीं चौगन हो जाए या आधा ही रहे मेरी बला से लेकिन परीक्षा में पास होना है तो यह सब खुराफात्यात करनी पड़ेगी। कह दिया समय की पाबंदी पर एक निबंद लिखो जो चार पन्नों से कम न हो। अब आप कापी सामने खोले कलम हात्मा लिए उसके नाम को रुए। कौन नहीं जानता कि समय की पाबंदी बहुत अच्छी बात है। इससे आदमी के जीवन में सैयम आ जाता है, दूसरों का उस पर स्ने होने लगता है और उसके करोबार में उन्नती होती है। जरा सी बात पर चार पन्ने कैसे लिखें। जो बात एक वाक्य में कही जा सके, उसे चार पन्ने में लिखने की जरूरत। मैं तो इसे हिमाकत समझता हूँ। यह तो समय की किफायत नहीं, बल्कि उसका दुरूपयोग है की व्यर्थ में किसी बात को ठूस दिया। हम चाहते हैं, आदमी को जो कुछ कहना हो, चटपट कह दे और अपनी राह ले। मगर नहीं, आपको चार पन्ने रंगने पडेंगे, चाहे जैसे लिख। ए और पन्ने भी पूरे फुल्स के पाकार के। यह चात्रों पर अत्याचार नहीं तो और क्या है। अनर्थ तो यह है की कहा जाता है, संक्षेप में लिखो। समय की पाबंदी पर संक्षेप में एक निबंद लिखो, जो चार पन्नों से कम न हो। हीत, संक्षेप में चार पन्ने हुए, नहीं शायद सो दो सो पन्ने लिखवाते। तेज भी दोड्ये और धीरे धीरे भी। है उल्टी बात या नहीं, बालक भी इतनी सी बात समझ सकता है, लेकिन इन अध्यापकों को इतनी तमीज भी नहीं। उस पर दावा है की हम अध्यापक है, मेरे दरजे में आओगे लाला, तो ये सारे पापा बेलने पड़ेंगे और तब आटे दाल का भाव माल। महोगा, इस दरजे में अववल आ गए हो, वो जमीन पर पाव नहीं रखते इसलिए मेरा कहना मानिये। लाख फेल हो गया हूँ, लेकिन तुमसे बड़ा हूँ, संसार का मुझे तुमसे ज्यादा अनुभव है। उसने मुझे भैबीत कर दिया। कैसे स्कूल छोटकर घर नहीं भागा, यही ताजजुब है, लेकिन इतने तिरसकार पर भी पुस्तकों में मेरी अरूची जयोकीतियों बनी रही। हेल कूद का कोई अफसर हाथ से न जाने देता, पढ़ता भी था, मगर बहुत कम, बस इतना की रोज का टास्क पूरा हो जाए और दरजे में जलील न होना पाएं। अपने उपर जो विश्वास पैदा हुआ था, वह फिर लुप्त हो गया और फिर चोरों का साज जीवन कटने लगा। फिर साला ना इमतहन हुआ और कुछ ऐसा सयोग हुआ कि मैं फर पास हुआ और भाई साहब फिर फेल हो गये। मैंने बहुत मेहनत न की पर न जाने कैसे दरजे में अववल आ गया। मुझे खुद अच्रज हुआ। हाई साहब ने प्रानान तक परिश्रम किया था। सका एक-एक शब्द चाट गये थे, दस बजे रात तक इधर, चार बजे भोर से उभर, छह से साड़े नौ तक मुद्रा कांतिहीन हो गई थी, मगर बेचारे फेल हो गए। मुझे उन पर दया आती थी। नतीजा सुनाया गया, तो वह रो पड़े और मैं भी रोने लगा। अपने पास होने वाली खुश्याधी हो गई। मैं भी फेल हो गया होता, तो भाई साहब को इतना दूख खन ह होता, लेकिन विधी की बात कौन टाले। मेरे और भाई साहब के बीच में अब केवल एक दरजे का अंतर और रह गया। मेरे मन में एक कुटल भावना उदह हुई की कहीं भाई साहब एक साल और फेल हो जाएं, तो मैं उनके बराबर हो जाऊं, फर वह किस आधार पर मेरी फजीहत कर सकेगे, लेकिन मैंने इस कमीने विचार को दिल से बल्क अवक निकाल डाला, आखिर वह मुझे मेरे हित के विचार से ही तो डांटे हैं, मुझे उस वक्त अप्रिय लगता है अवश्य, मगर यह शायद उनके उपदेशों का ही असर हो की मैं दनान पास होता जात हूँ और इतने अच्छे नंबरों से, अबकी भाई साहब बहुत कुछ नर्म पड़ गए थे, कई बार मुझे डांटने का अफसर पाकर भी उन्होंने धीरज से काम लिया, शायद अब वह खुद समझने लगे थे कि मुझे डांटने का अधिकार उन्हें नहीं रहा, या रहा तो बहुत कम, मेरी स्वचंदता भी बढ़ी, मैं उनकी सहिशनुता का अनुचित लाब उठाने लगा, मुझे कुछ ऐसी धारना हुई कि मैं तो पास ही, वो जांगा पउया ना पउंग मेरी तकदीर बलवान है, इसलिए भाई साहब के डर से जो थोड़ा बहुत चाकर कनकोय उड़ाता था, बांज़ा देना, कन्ने बांधना, पतंग टूर्नामेंट की तैयारियां आदी समस्याएं अब गुप्त रूप से हल की जाती थी, हाई साहब को यह संदेह न करने देना चाहता था कि उनका सम्मान और लिहाज मेरी निच्रो से कम हो गया है, एक मंद गती से जूनता पतं की ओर चला जा रहा था, मानो कोई आत्मा स्वर्ग से निकल कर विरक्त मन से नए संसकार ब्रहन करने जा रही हो, बालकों की एक पूरी सेना लगगे और ज़ड़दार बांस लिए उनका स्वागत करने को दोड़ी आ रही थी, किसी को अपने आगे पीछे की खबर न थी, सभी मानो उस पतं के साथ ही आकाश में उड़ रहे थे, जहो, सब कुछ समतल है, न मोटर कारे है, न ट्राम, न गाडिया, सहसा भाई साहब से मेरी मुटभैड हो गई, जो शायद बजार से लोट रहे थे, उन्होंने वही मेरा हाथ पकलिया और उग की आठवी जमात में आ गए हो और मुझसे केवल एक दरजा नीचे हो, आखिर आदमी को कुछ तो अपनी पोजीशन का ख्याल करना चाहिए, एक जमाना था की की लोग आठवा दरजा पास करके नायब तहसीलदार हो जाते थे, मैं कितने ही मिडलशियों को जानता हूँ, ज की मातहती में काम करते हैं और तुम उसी आठवे दरजे में आकर बाजारी लॉंडो के साथ कनकोई के लिए दौर रहे हो, मुझे तुम्हारी इस कमकली पर दूखख होता है, तुम जहीन हो इसमें शक नहीं, लेकिन वह जेहन किस कामका जो हमारे आत्मगौरब की हत्या कर तुम अपने दिन में समझते होगे, मैं भाई साहब से महज एक दरजा नीचे हूँ और अब उन्हें मुझको कुछ कहने का हक नहीं है, लेकिन यह तुम्हारी गलती है, मैं तुम से पांच साल बड़ा हूँ और चाहे आज तुम मेरी ही जमात में आ जाओ और परीक्षकों का यही हाल है, तो नी, संदेह अगले साल तुम मेरे समकक्ष हो जाओगे और शायद एक साल बाद तुम मुझसे आगे निकल जाओ लेकिन मुझ में और जो पांच साल का अंतर है, उसे तुम क्या खुदा भी नहीं मिटा सकता, मैं तुम से पांच साल बड़ा हूँ और हमे से नहीं आती है, हमारी अम्मा ने कोई दर्जा पास नहीं किया, और दादा भी शायद पांचवी जमारत के आगे नहीं गए, लेकिन हम दोनों चाहे सारी दुनिया की विधा पडले, अम्मा और दादा को हमें समझाने और सुधारने का अधिकार हमेशा रहेगा, केवल इस और आकाश में कितने नक्षत्र है, यह बाते चाहे उन्हें न मालूम हो, लेकिन हजारों ऐसी आते हैं, जिनका ग्यान उन्हें हमसे और तुमसे ज्यादा है, तैव न करें, आज में बीमार हो आउं, तो तुम्हारे हाथ पाउं फूल जाएगे, दादा को तार देने के तुम्हे और कुछ न सूचेंगा, लेकिन तुम्हारी जगह पर दादा हो, तो किसी को तार न दी, न घबराएं, न बधवास हों, पहले खुद मरज पहचान कर इलाज करेंगे, उसमें सफल न हुए, तो किसी डांक्ट को बुलाएगे, बीमारी तो खेर बड़ी चीज है, हम तुम तो इतना भी नहीं जानते की महीने भर का महीने भर कैसे चले, जो कुछ दादा भेजते हैं, उसे हम 20-22 तक अखच कर डालते हैं और पैसे-पैसे को मोहताज हो जाते हैं, नाश्ता बंध हो जाता है, धूबी और नाई से मूम चुराने लगते हैं, लेकिन जितना आज हम और तुम अखच कर रहे हैं, उसके आदे में दादा ने अपनी उम्र का बड़ा भाग इजजत और नेकनामी के साथ निभाया है और एक कुटुम्प का पालन किया है, जिसमें सब मिलाकर नौ आदमी थे, अपने हेड़मास्टर साहब ही को देखो, M, A, हैं की नहीं और यहां के M, A, नहीं, आख्य फोड के, एक हजार रूपे पाते हैं, लेकिन उनके घर इंतजाम कौन करता है, उनकी वुई मा, हैड़मास्टर साहब की डिगरी यहां वेकार हो गई, पहले खुद घर का इंतजाम करते थे, खर्च पूरा न पढ़ता था, करजदार रहते जिबसे उनकी माताजी ने प्रबंध अपने हाथ में ले लिया है, जैसे घर में, लक्ष्मी आ गई है, तो भाईजान, यह जरूर दिल से निकाल डालो कि तुम मेरे समीप आ गए हो और अब स्वतंत्र हो, मेरे देखते तुम बेराह नहीं चल पाओगे, अगर तुम यो न मानोगे, तो मैं थपपद दिखाकर इसका प्रयोग भी कर सकता हूँ, मैं जानता हूँ, तुम्हें मेरी बाते जहर लग रही है, मैं उनकी इस नहीं युक्ती से नतमस्तक हो गया, मुझे आज सच मुच अपनी लगुता का अनुभव हुआ और भाई साहब के प्रती मेरे में श्रद्धा उत्पन हुई, मैंने सजल आँखों से कहा हरगेज नहीं, आप जो कुछ फर्मा रहे है, वह बिलकुल सच है और आपको कहने का अधिकार है, हाई साहब ने मुझे गले लगा लिया और बाल कनकाय उडान को मना नहीं करता, मेरा जी भी ललचाता है, लेकिन क क्या करूं, खुद बेरा चलूं तो तुम्हारी रक्षा कैसे करूं, यह करतव्य भी तो मेरे सिर पर है, सयोग से उसी वक्त एक कटा हुआ कंकोआ हमारे उपर से गुजरा, उसकी डोर लटक रही थी, लड़कों का एक गोल पीछे-पीछे दोडा चला, ता था, हाई साहब लंबे हैं ही, उचल कर उसकी डोर पकड़ ली और बेतहाशा होटल की तरफ दोड़ें, मैं पीछे-पीछे दोड़ रहा था, शांती, एक, स्वर्गिय देवनात मेरे अभिन मित्रों में थे, आज भी जब उनकी याद आती है, तो वह रंग्रेलिया आँखों में फिर जात हो की हम आपस में ना मिल पाते हूँ, वह स्वचंत प्रकती के विनोद्प्रिय, सहरिदे, उदार और मित्रों पर प्रान देने वाला आदमी थे, जिन्होंने अपने और पराय में कभी भेद नहीं किया, संसार क्या है और यहां लौकिक व्यवहार का कैसा निर्वाह होता है यह उस व्यक्ती ने कभी न जानने की चेश, ताकि उनकी जीवन में ऐसे कई अफसर आए, जब उन्हें आगे के लिए होशियार हो जाना चाहिए था। जिसमें संदेह, चालाकी और कपट के लिए स्थान न था, सब अपने थे, कोई गेर न था। मैंने बार-बार उन्हें सचेत करना चाहा, पर इसका परिनाम आशा के विरूद्ध हुआ। ब्रेक का काम करती है, उससे वह वन्चित थी। यहां तक की वस्त्रा भूशन में भी उसे विशेश रूची न थी। अतैव जब मुझे देवनात के स्वर्गा रोहन का समाचार मिला, और मैं भागा हुआ दिली गया, तो घर में बरतन भांडे और मकान के सिवा और कोई संपती न थी। और अभी उनकी उम्र ही क्या थी, जो संचय की चिंता करते 40 भी तो पूरे न हुए थे। यो तो लड़ेपन उनके स्वभाव में ही था, लेकिन इस उम्र में प्रायह सभी लोग कुछ बेफरिक रहते हैं। पहले एक लड़की हुई थी, इसके बाद दो लड़के हुए, दोनों लड़के तो बचपन में ही दगा दे गए थे, लड़की बच रही थी और यही इस नाटक का सबसे करून दश्य था, जिस तरह का इंका जीवन था उसको देखते इस छोटे से परिवार के लिए 200 रू पहले एक लड़की का विवाह भी करना होगा, कैसे क्या होगा, मेरी बुद्धी कुछ काम न करती थी, इस अफसर पर मुझे यह बहुमूल्य अनुभव हुआ कि जो लोग सेवा भाव रखते हैं और जो स्वार्ट सिध्धी को जीवन का लक्षय नहीं बनाते, उनके उनके बाल बच्चे की किसी ने बात तक न पूछी, लेकिन चाहे कुछ हो, देवनात के मित्रों ने प्रशंसनिय ओधार्य से काम लिया और गोपा के निर्वाह के लिए स्थाई धन जमा करने का प्रस्ताव किया, दो एक सजजन जो रंडुवे थे, उससे विवाह करने को तैयार थे, किन्तु गोपा ने भी उसी स्वाभिमान का परिचय दिया, जो महारी देवियों का जोहर है और इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया, मकान बहुत बढ़ा था, उसका एक भाग किराय पर उठा दिया, इस तरह उसको पचास रू महावार मिलने लगे, वह इतन ने बाद मुझे कारुबार के सिलसिले में विदेश जाना पड़ा और वहां मेरे अनुमान से कहीं अधिक दो साल लग गए, गोपा के पत्र बराबर जाते रहते थे, जिससे मालूम होता था, वे आराम से हैं, कोई चिंता की बात नहीं है, मुझे पीछे ग्यात हुआ कि ग गोपा ने मुझे भी गेर समझा और वास्तविक स्थिती छिपाती रही, विदेश से लोटकर मैं सीधा दिली पहुँचा, द्वार पर पहुँचते ही मुझे भी रोना आ गया, बृत्यू की प्रती द्वनीसी च्छाई हुई थी, जिस कमरे में मित्रों के जमघट रहते उनके द्वार बन थे, मकयोंने चारों और जाले तान रखे थे, देवनात के साथ वह श्री लुप्त हो गई थी, पहली नजर में मुझे तो ऐसा भ्रम हुआ की देवनात द्वार, पर खड़े मेरी ओर देखकर मुस्करा रहे हैं, मैं मित्यवादी नहीं हूँ और आत्मा क की दहिकता में मुझे संदे है, लेकिन उस वक्त एक बार में चौंक चरूर पड़ा, रिदय में एक कमपन सा उठा, लेकिन दूसरी नजर में प्रतिमा मिच चुकी थी, द्वार खुला, गोपा के सिवा खोलने वाला ही कौन था, मैंने उसे देखकर दिल थाम लिया, उसे म मेरे आने की सूचना थी और मेरे स्वागत की प्रतिक्षा में उसने नई साड़ी पहन ली थी और शायद बाल भी गुन्था लिये थे, पर इन दो वर्षों के समय ने उस पर जो आघात किये थे, उन्हें क्या करती? नारियों के जीवन में यह वह अवस्था है, जब रूप लावन्य अपने पूरे विकास पर होता है, जब उसमें अलहरपन चंचलता और अभिमान की जगहा कर्शन, माधूरय और रिसिक्ता आ जाती है, लेकिन गोपा का योवन बीत चुका था उसके मुख पर जुर्यां और विशाद की रेखाय अंकित थी, जिन्हें उसकी प्रयतनशील प्रसन्नता भी न मिटा सकती थी, केशों पर सफेदी दौड चली थी और एक-एक अंग भूठा हो रहा था, मैंने करून स्वर में पूछा क्या तुम बीमार थी गोपा, गोपा ने आसु पीकर कहा नहीं तो मुझे कभी सिर दर्द भी नहीं हुआ, तो तुम्हारी यह क्या दशा है, बिल्कुल बूई हो गई हो, तो जवानी लेकर करना ही क्या है, मेरी उम्र तो 35 के उपर हो गई, 35 की उम्र तो बहुत नहीं होती, हाँ उनके लिए जो बहुत दिन जीना चाहते हैं, मैं तो चा जो सजजन इस मकान में किराइदार हुए थे, वह थोड़े दिनों के बाद तब्दील होकर चले गए और तब से कोई दूसरा किराइदार ना आया। मेरे रिदय में बर्ची सी चुब गई। इतने दिनों इन बेचारों का निर्वाह कैसे हुआ, यह कल्पना ही दूप खदगी। मैंने विरक्त मन से कहा, लेकिन तुमने मुझे सूचना क्यूं न दी। क्या मैं बिलकुल गेर हूँ। गोपा ने लजजित होकर कहा नहीं नहीं यह बात नहीं है। तुम्हें गेर समझूंगी तो अपना किसे समझूंगी। मैंने समझा परदेश में तुम खुद अपने जमेले में पड़े होगे, तुम्हें क्यूं सताओं। किसी न किसी तरह दिन कठी गए। घर में और कुछ न था तो थोडेट से गहने तो थे ही। अब सुनीता के विवाह की चिंता है। पहले मैंने सोचा था इस मकान को निकाल दूंगी, 20-22 हजार मिल जाएंगे। विवाह भी हो जाएगा और कुछ मेरे लिए बचा भी रहेगा। लेकिन बाद को मालूम हुआ कि मकान पहले ही रेहन हो चुका है और सूद मिलाकर उस पर 20-22 हजार हो गए है। महाजन ने इतनी ही दया क्या कमकिक की मुझे घर से निकाल न दिया। इधर से तो अब कोई आशा नहीं है। बहुत हाथ पाउँ जोडने पर संभव है, महाजन से 2,5 हजार मिल जाए। इतने में क्या होगा। इसी फिक्र में गुली जा रही हूँ। लेकिन मैं भी इतनी म मतलबी हूँ, न तुम्हें हाथ मूँ धोने को पानी दिया, न कुछ जलपान लाई और अपना दुखडा ले बैठी। अब आप कप्टे उतारिये और आराम से बैठिये। कुछ खाने को लाऊं, खा लीजिये, तब बाते हूँ। घर पर तो सब कोशल है। मैंने कहा, मैं तो सीधे बंबई से यहां आ रहा हूँ। घर कहा गया। गोपा ने मुझे तिरसकार भरी आखों से देखा, पर उस तिरसकार की आड में घनिश्ठ आत्मियता बैठी जहांक रही थी। मुझे ऐसा जान पड़ा, उसके मुख की जुरिया मिट गई है। पीचे मुख पर हल की, सी लाली दोड़ गई। उसने कहा, इसका फ़ा यह होगा कि तुम्हारी देवी जी, तुम्हें कभी यहां न आने देंगी। मैं किसी का गुलाम नहीं हूँ। किसी को अपना गुलाम बनाने के लिए पहले खुद भी उसका गुलाम बनना पड़ता है। शीतकाल की संध देखते ही देखते दीपक जलाने लगी। सुनी लालतिन लेकर कमरे में आई। दो साल पहले की अबोध और प्रिशतनु बालिका रूपवती युवती हो गई थी, जिसकी हर एक चित्वन हर एक बात उसकी गौरविशील प्रकती का पता दे रही थी। जिसे मैं गोध में उठा कर प्यार करता था, उसकी तरफ आज आँखें न उठा सका और वह जो मेरे गले से लिप्ट कर प्रसन होती थी, आज मेरे सामने खडी भी न रह सकी। जैसे मुझसे वस्तु छिपाना चाहती है और जैसे मैं उस वस्तु को छिपाने का अफसर दे रहा हूँ। मैंने पूछा अब तुम किस दरजे में पहुंची सुन्नी। उसने सिर जुकाई हुए जवाब दियत दस्वे में हूँ। घर का भग कुछ काम काज करती हो। अम्मा जब करने भी दे। गोपा बोली मैं नहीं करने देती या खुद किसी काम के नगीच नहीं जाती। सुन्नी लड़की को कोई काम न करने देती थी मगर सबसे शिकायत करती थी कि वह कोई काम नहीं करती। यह शिकायत भी उसके प्यार का ही एक करिश्मा था। हमारी मर्यादा हमारे बाद भी जीवी। तर रहती है। मैं तो भोजन करके लेटा तो गोपा ने फिर सुन्नी के अगर क्यूं मिले की दादा होते हुए तो शायद मेरे लिए इससे अच्छा घर बर ढूंबते। फिर गोपा ने डरत, डरते लाला मदारिलाल के लड़के का जिक्र किया। मैंने चकित होकर उसकी तरफ देखा। मदारिलाल पहले इंजिनियर थे, अब पैंशन पाते को रूपया जमा कर लिये थे पर अब तक उनके लोब की भूप न बुजी थी। कोपा ने घर भी वह छाटा जहां उसकी रिसाई कठिन थी। मैंने आपती की, मदारिलाल तो बड़ा दुर्जन मनुश्य है। कोपा ने दांतों तले जीब दबा कर कहा, अरे नहीं भाया, तुमने उन्हें पहचाना न होगा। मेरे उपा बड़े दयालू हैं। कभी कभी आकर कुशल, समाचार पूछ जाते हैं। लड़का ऐसा हुनहार है कि मैं तुमसे क्या कहूं। फिर उनके यहां कमी किस बात की है। यह ठीक है कि पहले वह खूब रिश्वत लेते थे, ले उनके मन में बैठ गई है। मुझे गोपा की सरलता पर दया आई, लेकिन मैंने सोचा क्यूं इसके मन में किसी के प्रती अविश्वा सुथपन करूं। संभव है मदारी लाल वह न रहे हूं, शित का भावनाएं बदलती भी रहती हैं। मैंने अर्ठ सहमत होकर कहा, मगर य तो सोचो, उनमें और तुम में कितना अंतर है। शायद अपना सर्वस वरपन करके भी उनका मून नीचा न कर सको। लेकिन गोपा के मन में बात जम गई थी। सुन्नी को वह ऐसे घर में चाहती थी, जहां वह रानी वर कर रहे। दूसरे दिन प्रातह काल में मदारी लाल क के पास गया और उनसे मेरी जो बात चीत हुई, उसने मुझे मुझे मुगद कर दिया। किसी समय बहलो भी रहे होंगे, इस समय तो मैंने उन्हें बहुत ही सहरिदे उदार और विनीशील पाया। बोले भाई साहब मा, देवनात जी से परिचित हूँ, आदमियों में रत्म थे, उनकी लड़की मेरे घर आई, यह मेरा सौभाग्या है, आप उनकी मा से कह दे, मदारिलाल उनसे किसी चीज की इच्छा नहीं रखता, इश्वर का दिया हुआ मेरे घर में सब कुछ है, मैं उन्हें जेर बार नहीं करना चाहता, कीम, यह चार महीने गोपा ने आदर्श अपने सामने रख लिया था, पगली इस ब्रम में पड़ी हुई थी कि उसका उत्साह नगर में अपनी यादगार छोड़ता जाएगा, यह न जानती थी कि, यहां ऐसे तमाशे रोज होते हैं और आये दिन भुला दिये जाते हैं, शायद बह संसार से यह श्रे ल और तब रोती, मदारिलाल सज्जन है, यह सत्य है, लेकिन गोपा का अपनी कन्या के प्रती भी कुछ धर्म है, कौन उसके दस-पांच लड़कियां बैटी हुई हैं, वह तो दिल खोलकर अर्मान निकालेगी, सुननी के लिए उसने जितने गहने और जोड़े बनवाए थे उन्हीं देखकर मुझे आश्चर्य होता था, जब देखो कुछ न कुछ सी रही है, कभी सुनारों की दुकान पर बैट हुई है, कभी महमानों के आदर सतकार का आयोजन कर रही है, मुहले में ऐसा विर्ला ही कोई संपन्न मनुष्य होगा, जिससे उसने कुछ कर्ज न लिय वह इसे कर्ज समझती थी, पर देने वाले दान समझ कर देते थे, सारा मुहला उसका सहायक था, सुन्नी अब मुहले की लड़की थी, गोपा की इज़्जत सबकी इज़्जत है और गोपा के, ये तो नींद और आराम हराम था, तर्ज से सिर्फ फटा जा रहा है, आधी रा पन कर देती थी, अकेली और वह भी आधी जान की, क्या क्या करे, जो काम दूसरों पर छूट दे, ती है, उसी में कुछ न कुछ कसर रह जाती है, पर उसकी हिम्मत है कि किसी तरह हार नहीं मानती, पिछली बार उसकी दशा देखकर मुझ से रहा न गया, बोला, गोपा प्रमुदित हो उठा, बोली उसकी चिंता न करो भाया विध्वा की आयू बहुत लंबी होती है, तुमने सुना नहीं, रॉन्ग मरे न खंडहर ठहे, लेकिन मेरी कामना यही है कि सुननी का ठिकाना लगा कर मैं भी चल दूँ, अब और जीकर क्या करूंगी, सोचो, क्या कर अगर किसी तरह का विग्न पढ़ गया तो किसकी बदनामी होगी, इन चार महीनों में मुश्किल से घंटा भर सोती होंगी, नींद ही नहीं आती, पर मेरा चित प्रसन है, मैं मरूं या जीऊं मुझे यह संतोश तो होगा कि सुननी के लिए उसका बाप जो कर सकता था, वह म मैंने कर दिया, मदारिलाल ने अपन सज्जनता दिखाय तो मुझे भी तो अपनी नाक रखनी है, एक देवी ने आकर कहा बेहन, जरा चल कर देख चाशनी ठीक हो गई है, या नहीं, गोपा उसके साथ चाशनी की परीक्षा करने गई और एक क्षण के बाद आकर बोली जी सिर्पीठ लूँ, तुमसे जरा बात करने लगी, उधर चाशनी इतनी कडी हो गई की लड़ू दोतों से लडेंगे, किस से क्या कहूं, मैंने चिड़कर कहा तुम व्यर्थ का जहन जट कर रही हो, क्यों नहीं किसी हलवाई को बुलाकर मिठायां का ठेका दे देती, फिर त आलोचना उसे बुर लग, इन देनों उसे बात-बात पर फ्रोधा जाता था, बोली भाईया, तुम ये बाते न समझोगे, तुम्हें न मा बनने का अफसर मिला, न पत्मी बनने का, सुन्नी के पिता का कितना नाम था, कितने आदमी उनके दम से जीते थे, क्या यह तुम न रहे हैं, वह कर रहे हैं, मैं मन्द बुधी स्त्री भला अकेली क्या कर देती, वही मेरे सहायक है, वही मेरे प्रकाश है, यह समझ लो की यह देह मेरी है, पर इसके अंदर जो आत्मा है, वह उनकी है, जो कुछ हो रहा है, उनके पुन्या आदेश से हो रहा है, तुम उनके म मुह लेकर रह गया चार, जून में विवा हो गया गोपा ने बहुत कुछ दिया और अपनी हैसियत से बहुत ज्यादा दिया लेकिन फिर भी उसे संतोश न हुआ आज सुनी के पिता होते तो न जाने क्या करते बराबर रोती रही जाडों में मैं फिर दिल ली गया मैंने समझा कि अब गोपा सुखी होगी लड़की का घर और बर दोनु आदर्श हैं गोपा को इसके सिवा और क्या चाहिए लेकिन सुख उसके भाग्य में ही न था अभी कप्टे भी न उतारने पाया था कि उसने अपना दुखा शुरूप कर दिया भाईय घर दुआर सब अच्छा है सास ससुर भी अच्छे हैं लेकिन जमाईनी कम्मा निकला सुन्नी बेचारी रो रोकर दिन काट रही है तुम उसे देखो तो पहचान न सको उसकी परच्छाई मात्र रह गई है अभी कई दिन हुए आए हुई थी उसकी दशा देखकर छाती फट्ती थी जैसे जीवन में अपना पत्खो बैठी हो न तन बदन की सुध है न कपड़े लते की मेरी सुन्नी की दुर्गत होगी यह तो स्वप्न में भी न सोचा था बिलकुल गुमसुम हो गई है कितना पूछा बेटी तुमसे वह क्यूं नहीं बोलता किस बात पर नाराज है लेकिन कुछ जवाब ही नहीं देती बस आखों से आशु बहते हैं मेरी सुन्न कोई में गिर गई मैंने कहा तुमने उसके घर वालों से पता नहीं लगाया लगाया क्यूं नहीं भाईया सब हाल मालूम हो गया लॉंडा चाहता है मैं चाहे जिस राह जाऊं सुन्नी मेरी पूरा करती रहे सुननी भला इसे खिम सहने लगी उसे तो तुम जानते हो कितनी अभिमानी है वह उन स्त्रियों में नहीं है जो पती को देवता समझती है और उसका दुर्व्यवहार सहती रहती है उसने सदैव दुलार और प्यार पाया है बाप भी उस पर जान देता था मैं आँख की पुतली समझती थी पती मिला चहला जो आधी आधी रात तक मारा मारा फिरता है दोनों में क्या बात हुई है कौन जान सकता है लेकिन दोनों में कोई गांट पड़ गई है न सुननी की परवा करता है न सुनन उसकी परवा करती है मगर बह तो अपने रंग में मस्त है, सुन्न प्रान दिये देती है उसके लिए सुन्नी की जगह मुन्नी है, सुन्न के लिए उसकी अपेक्षा है और रूदन है मैंने कहा, लेकिन तुमने सुन्नी को समझाया नहीं उस लॉंडे का क्या बिगएगा, इसकी तो जिंगी खराब हो जाएगी गोपा की आँखों में आशु भर आये, बोली, भाईया किस दिल से समझाऊं सुन्नी को देख कर तो मेर छाती फटने लगती है बस यहीं जी चाहता है कि इसे अपने कलेजे में ऐसे रख यूँ कि इसे कोई कड़ी आँख से देख भी न सके सुन्नी फूहर होती, कटू भाशनी होती, आरामतलब होती, तो समझती भी क्या यह समझाऊं की तेरा पती गली-गली मूम काला करता फिरे फिर भी तू उसकी पूजा किया कर मैं तो खुद यह अपमान न सह सकती स्ट्री पुरूश में विवाह की पहली शर्थ यह है कि दोनू सोलहों आने एक दूसरे के हो जाएं ऐसे पुरूश तो कम है, जो स्ट्री को जो घर विचलित होते देखकर शांत रह सके पर ऐसी स्ट्रियां बहुत हैं, जो पती को स्वच्छन समझती है सुनन उन स्ट्रियों में नहीं है वह अगर आत्मसमर्पन करती है तो आत्मसमर्पन चाहती भी है और यदि पती में यह बात न हुई, तो वह उसमें कोई संपर्पन रखेगी चाहे उसका सारा जीवन रोते कर जाए यह कहकर गोपा भीतर गई और एक सिंगारदान लाकर उसके अंदर के आभुशन दिखाती हुई बोली सुननी से अब की यहीं छोड़ गई इसी लिए आई थी, ये वे गहने हैं जो मैंने न जाने कितना कश्ट सहकर बनवाए थे इसके पीछे महीनों मारी मारी फिरी थी, यों कहो की भीख मान कर जमा किये थे सुनी अब इसकी और आँख उठा कर भी नहीं देखती, पहने तो किस के लिए, सिंगार करे तो किस पर पाँच संदूप कपडों के दिये थे, कपडे सीते सीते मेरी आँखे फूट गई, यह सब कपडे उठाती लाई, इन चीजों से उसे ग्रिना हो गई है बस कलाई में दो चूडिया और एक उजली साड़ी, यही उसका सिंगार है मैंने गोपा को सांथ बना दी, मैं जाकर केदारनात से मिलूंगा देखूं तो, वह किस रंग धंग का आदमी है गोपा ने हाथ जोड कर कहा, नहीं भरेया, भूल कर भी न जाना, सुननी सुनेगी तो प्राण ही दे देगी अभिमान की पुतली ही समझो उसे, प्रसी समझ लो, जिसके जल जाने पर भी बल नहीं जाते जिन पैरों से उसे ठुकरा दिया है, उन्हें, वह कभी न सहलाईगी उसे अपना बना कर कोई चाहे तो लोडी बना ले, लेकिन शासन तो उसने मेरा न सहा, दूसरों का क्या सहेगी मैंने गोपा से उस वक्त कुछ न कहा, लेकिन अफसर पाते ही लाला मदारी लाल से मिला मैं रहस्य का पता लगाना चाहता था, सैयोग से पिता और पुत्र दोनों ही एक जगह पर मिल गए मुझे देखते ही केदार नहीं, सत अरह जुक कर मेरे चरण चुए कि मैं उसकी शालींता पर मुगद हो गया तुरंद भीतर गया और चायक मुरब्बा और मिठाई अलाया, इतना सौम्य, इतना सुशील, इतना विनम्र युवक मैंने न देखा था यह भावना ही न हो सकती थी कि इसके भीतर और बाहर में कोई अंतर हो सकता है जब तक रहा सिर जुकाए बैठा रहा, उच्रिंग खलता तो उसे चुबी न है गई थी, जब केदार टैनिस खेलने गया, तो मैंने मदारिलाल से कहा केदार बाबू तो बहुत सचरितर जान पड़ती हैं, फिर स्ट्री पुरुष में इतना मनोमालिम्यकिम हो गया है मदारिलाल ने एक क्षण विचार करके कहा इसका कारण इसके सिवा और क्या बताउं की दोनों अपने माँ बाप के लाड़ ले हैं, और प्यार लड़कों को अपने मन का बना देता है मेरा सारा जीवन संघर्ष में कटा, अब जाकर जरा शांती मिली है, भोग बिलास का कभी अफसर ही न मिला, दिन भर परिश्रम करता था, संध्या को पढ़ कर सो जाता था, स्वास्थ्य भी अच्छान था, इसलिए बार-बार यह चिंता सवार रहती थी की संचय कर लूँ खेलने का शौक हुआ, धन की कमी थी ही नहीं, उस पर मा बाप अकेले बेटे, उनकी प्रसन्नता ही हमारे जीवन को स्वर्थ था, पढ़ना लिखना तो दूर रहा, विलास की इच्छा बढ़ती गई, रंग और गहरा हुआ, अपने जीवन का ड्रामा खेलने लगे, मैंने यह रंग देख, तो मुझे चिंता हुई, सोचा, ब्याह कर बूंध ठीक हो जाएगा, गोपा देवी का पैगाम आया, तो मैंने तुरंट स्विकार कर लिया, मैं सुन्नी को देख चुका था, सोचा ऐसा रूपवती पत्नी पाकर इनका मन स्थिर हो जाएगा, पर वह भी ल पाडली लड़की थी, हठीली अबोध आदर्श्वादिनी, सहिशनुता तो उसने सीखी ही न थी, समझोते का जीवन में का, या मूल्य है, इसको से खबर ही नहीं, लोहा लोहे से लड़ गया, वह अभन से पराजित करना चाहती है, या उपेक्षा से, यही रहस्य है, और स उसमें ये गुन है नहीं, डोंगा कैसे पार, होगा इश्वर ही जाने, सहसा सुननी अंदर से आ गई, बिलकुल अपने चित्र की रेखासी, मानो मनोहर संगीत की प्रतीदवनी हो, कुंदन तपकर भस्म हो गया था, मिटी हुई आशाओं का इससे अच्छा चित्र नहीं हो सकता, उलाहना देती हुई बोली, आप जाने कब से बैठे हुए हैं, मुझे खबर तक नहीं और शायद आप बाहर ही बाहर चले भी जाते, मैंने आसुओं के वेग को रोपते हुए कहा नहीं सुननी, यह कैसे हो सकता था, तुम्हारे पासा ही रहा था कि तुम स्वयम आ ग अपनी यह क्या आगत बना रखी है, मैं अच्छी तरह से हूँ, यह बात क्या है, तुम लोगों में यह क्या अनबन है, गोपा देवी प्रान दिये डालती हैं, तुम खुद मरने की तयारी कर रही हो, कुछ तो विचार से काम लो, सुननी के माथे पर बल पढ़ गए आपन नहक्या विशय छेर दिया चाचा जी, मैंने तो यह सोचकर अपने मन को समझा लिया कि मैं अभागिन हूँ, बस उसका निवारन मेरे बूते से बाहर है, मैं उस जीवन से मृत्यू को कहीं अच्छा समझती हूँ, जहां अपनी कदर न हो, मैं व्रत के बदले में व्रत चाह जीवन का कोई दूसरा रूप मेरी समझमा, नहीं आता, इस विशय में किसी तरह का समझोता करना मेरे लिए असंभव है, नतीजे मी मैं परवा नहीं करती, लेकिन, नहीं चाचा जी, इस विशय में अब कुछ न कहिए, नहीं तो मैं चली जांगी, आखिर सोच उतो, मैं सोच चुकी और तै कर चुकी, पशुको मनुश्य बनाना मेरी शक्ती से बाहर है, इसके बाद मेरे लिए अपना मूँ बंद करने के सिवा और क्या रह गया था, आच, मई का महीना था, मैं मनसूर गया हुआ था कि गोपा का तार पहुचा तुरंत आओ, जरूरी काम है, मैं प्रान, जैसे तपेदिक की रोगी हो, मैंने पूछा कुशल तो है, मैं तो घबरा उठा, उसने बुझी हुई आँखों से देखा और बोल सच, सुन्नी तो कुशल से है, हाँ अच्छी तरह है, और केदारनात, वह भी अच्छी तरह है, तो फिर माजरा क्या है, कुछ तो तुमने तार दिया और कहती हो कुछ तो नहीं, दिल तो घबरा रहा था, इससे तुम्हें बुला लिया, सुन्नी को किसी तरह समझा कर यहां लाना है, मैं तो सब कुछ करके हार गई, क्या इधर कोई नई बात हो गई, नई तो नहीं है, लेकिन एक तरह में नई ही समझू, केदार एक एक्ट्रेस के साथ कहीं भाग गया, एक सप्ताह से उसका कहीं पता नहीं है, सुन्नी से कह गया है, जब तक तुम रहोगी घर में नहीं आँगा, सारा घर सुन्नी का शत्रू हो रहा है, लेकिन वह वहां से टलने का नाम नहीं लेता, सुना है केदार अपने लेती, वहां घुट घुट कर मर जाएगी, मैं उन्हीं पैरों लाला मदारिलाल के घर चला, हाला कि मैं जानता था कि सुन्नी किसी तरह न आएगी, मगर वहां पहुचा तो देखा कोहराम मचा हूँ, आहे, मेरा कलेजा धक से रह गया, वहां तो अर्थी सज रही थी, मुह लिप्ट गए और बोले, हाई साहब, मैं तो लुट गया, लड़का भी गया, बहु भी गई, जिंगी ही गारत हो गई, मालूम हुआ कि जब से केदार गायब हो गया था, सुन्नी और भी ज्यादा उदास रहने लगी थी, उसने उसी दिन अपनी चूडियां तोड डाली थ सास ने जब आपत्ती की, तो उनको अपशब कहे, मदारिलाल ने समझाना चाहा तो, उन्हें भी जली कटी सुनाई, ऐसा अनुमान होता था, उमाध हो गया है, लोगों ने उससे बोलना छोड़ दिया था, आज प्रातह काल यमुना सनान करने गई, अन्देरा था, सारा घर सो रहा था, किसी को नहीं जगाया, जब दिन चड़ गया और बहु घर में ना मिली, तो उसकी तलाश होने लगी, दो पहर को पता लगा की यमुना गई है, लोग उधर भागे, वहां उस, की लाश मिली, पुलिस आई, शव की परीक्षा हुई, अब जाकर शव मिला है, मैं थो लिया और वहां से लोटा, तो रात के दस बज गय थे, मेरे पाउ काम प्रहे थे, मालून नहीं, यह खबर पाकर गोपा, कि क्या दशा होगी, प्रानांत न हो जाए, मुझे यही भै हो रहा था, सुन्नी उसकी प्रान थी, उसकी जीवन का केंद्र थी, उस दुखिया के उद्यान में यही पौधा बच रहा था, उसे वह रिदय रक्ट से सींच सींच कर पाल रही थी, उसके वसंत का सुनहरा स्वपन ही उसका जीवन था, उसमें कोपले निकलेंगी, फूल खिलेंगे, फाल लगेंगे, चिडियाओ, सकी डाली पर बैठ कर अपने सुहाने राग गाएंगी, किन्तु आज निश्टुर नियती ने उस जीवन सूत्र को उखाड कर फेग दिया, और अब उसके जीवन का कोई आधार न था, वह बिंदू ही मिट गया था, जिस पर जीवन की सारी रेखाएं आकर एकत्र हो जाती थी, दिल को दोनों हाथों से थामे, मैंने ज पकतलिया और बोली आज तो तुम्हारा सारा दिन रोते ही कटा, अर्ती के साथ बहुत से आदमी रहे होंगे, मेरे जी में भी आया की चल कर सुननी के अंतिम दर्शन कर लूँ, लेकिन मैंने सोचा, जब सुनन ही न रही, तो उसकी लाश में क्या रखा है, न गई, मैं विस और क्या, रोई यहां भी, लेकिन तुमसे सचव कहती हूँ, दिल से नहीं रोई, न जाने कैसे आंसू निकलाए, मुझे तो सुननी की मौत से प्रसन्नता हुई, दुख्या अपनी मान मर्यादालिये संसार से विदा हो गई, नहीं तो न जाने क्या-क्या देखना पड़ता इसलिए और भी प्रसन हूँ की उ, सने अपनी आननिभा दी, स्त्री के जीवन में प्यार न मिले तो उसका अंथो जाना ही अच्छा तुमने सुननी की मुध्रा देखी थी, लोग कहते हैं, ऐसा जान पड़ता था, मुस्करा रही है मेरी सुननी सच-मुच देवी थी, भाईया आदमी इसलिए थोड़े ही जीना चाहता है की रोता रहे जब मालूम हो गया की जीवन में दूप खके सिवा कुछ नहीं है, तो आदमी जीकर क्या करे, किसलिए जीए, खाने और सोने और मर जाने के लिए यह मैं नहीं चाहती की मुझे सुननी की याद ना आएगी और मैं उसे याद करके रोऊंगी नहीं लेकिन वह शोप के आंसु न होंगे बहादुर बेटे की माँ उसकी वीरगती पर प्रसन होती है सुननी की मौत में क्या कुछ कम गौरव है मैं आसु बहाकर उस गौरव का अनादर कैसे करूँ वह जानती है और चाहे सारा संसार उसकी निंदा करे उसकी माता सराहना ही करेगी उसकी आत्मा से यह आनंद भी छीन लूँ लेकिन अब रात ज्यादा हो गई है उपर जाकर सो रहो मैंने तुम्हारी चार पाई बिच्छा दी है मगर देखे अकेले पड़े पड़े रोना नहीं सुन्नी ने वही किया जो उसे करना चाहिए था उसके पिता होते तो आज सुन्नी की प्रतिमा बना कर पूझते मैं उपर जाकर लेटा तो मेरे दिल का बोज बहुत हलका हो गया था किन्तु रहे रहे कर यह संदे हो जाता था कि गोपा की यह शांती उसकी अपार व्यथा का ही रूप तो नहीं है नाशा एक इश्वरे एक बड़े जमीनदार का लड़का था और मैं गरीद खलरका जिसके पास मेहनत मजूरी के सिवा और कोई जायदाद न थी हम दोनों में परस पर बहसे होती रहती थी मैं जमीनदारी की बुराई करता उन्हें हिंसक पशू और खूं चूसने वाली जोंक और व्रिक्षों की चोटी पर फूलने वाला बंजा कहता वह जमीनदारों का पक्ष लेता पर प्रस्वभावत उसका पहलू कुछ कमजोर होता था क्यूंकि उसके पास जमीनदारों के अनुकूल कोई दलील न थी वह कहता कि सभी मनुश्य बराबर नहीं हाते छोटे बड़े हमेशा होते रहेंगे लचद दलील थी किसी मानुशिय या नैतिक नियम से इस व्यवस्था का औरचत्य सिद्ध करना कठिन था मैं इस वाद विवाद की गर्मी गर्मी में अक्सर तेज हो जाता और लगने वाली बात कह जाता लेकिन ईश्वरी हारकर भी मुसकराता रहता था मैंने उसे कभी गर्म होते नहीं देखा शायद इसका कारण यह था कि वह अपने पक्ष की कमजोरी समझता था नौकरों से वह सीधे मुह बात नहीं करता था अमीरों में जो एक बेदर्दी और उद्दंता होती है इसमें उसे भी प्रचुर भाग मिला था नौकर ने बिस्तर लगाने में जरा भी देर की तूट जरूरत से ज्यादा गर्म या ठंडा हुआ साइकल अच्छी तरह साफ नहीं हुई तो वह आपे से बाहर हो जाता सुस्ती या बद्तमी जी उसे जरा भी बरदाश्ट न थी पर दोस्तों से और विशेशकर मुझसे उसका व्यवहार सोहार्थ और नम्र्टा से भरा हुआ होता था शायद उसकी जगह में होता तो मुझसे भी वहीं कठोरता है पैदा हो जाती जो उसमें थी क्यूंकि मेरा लोग प्रिम सिध्धानतों पर नहीं निजी दशाओं पर तिका हुआ था लेकिन वह मेरी जगह होकर भी शायद अमीर ही रहता क्यूंकि वह प्रकृती से ही विलासी और एश्वर्य प्रिय था अबकी दशहरे की छुटियों में मैंने निश्चे किया कि घर न जाँगा मेरे पास किराय के लिए रूपे न थे और न घरवालों को तकलीव देना चाहता था मैं जानता हूँ वे मुझे जो कुछ देते हैं वह उनकी हैसियत से बहुत ज्यादा है उसके साथ ही परीक्षा का ख्याल था अभी बहुत कुछ पढ़ना है बोडिग हाउस में भूत की तरह अकेले पड़े रहने को भी जीना चाहता था इसलिए जब इश्वरी ने मुझे अपने घर का नेवता दिया तो मैं बिना आगरह के रह जी हो गया इश्वरी के साथ परीक्षा की तैयारी खूब हो जाएगी वहाँ मीर होकर भी मेहनती और जहीन है उसने उसके साथ ही कहा लेकिन भाई एक बात का ख्याल रखना बहो अगर जमींदारों की निंदा की तो मुआ मिला बिगड जाएगा और मेरे घरवालों को बुरा लगेगा वह लोग तो आसामियों पर इसी दावे से शासन करते हैं कि इश्वर ने असाम योंको उनकी सेवा के लिए ही पैदा किया है असामी में कोई मौलिक भेद नहीं है तो जमींदारों का कहीं पता न लगे मैंने कहा तो क्या तुम समझते हूँ कि मैं वहाँ जाकर कुछ और हो जाँगा हो, मैं तो यही समझता हूँ तुम गलत समझते हो इश्वरी ने इसका कोई जवाब न दिया कादाचे तुसने इस मूँ अमले को मरे विवेक पर छोड़ और बहुत अच्छा किया अगर वह अपनी बात पर अर्ताक्तों में भी जिद पकड़ लेता तो, सेकंड क्लास तो क्या, मैंने कभी इंटर क्लास में भी सफर न किया था अगकी सेकंड क्लास में सफर का सौभाग्य प्राइज हुआ काड़ी तो नौ बजे रात को आती थी, पर यातरा के हर्ष में हम शाम को स्टेशन जा पहुँचे कुछ देर इधर उधर, सेर करने के बाद रिफ्रेश्मेंट रूम में जाकर हम लोगों ने भेजिन किया मेरी वेश भूशा और रंग धंग से पार्की खांसामों को यह पहचानने में देर न लगी की मालिक कौन है और पिछलगो कौन लेकिन न जाने क्यूं मुझे उनकी गुस्ताखी बुरी लग रही थी पैसे इश्वरी की जेब से गए शायद मेरे पिता को जो वेतन मिलता है उससे ज्यादा इन खांसामों को इनाम इक्राम में मिल जाता हो एक अठनी तो चलते समय इश्वरी ही ने दी फिर भी मैं उन सभों से उसी ततपरता और विने की अपेक्षा करता था जिससे वे इश्वरी की सेवा कर रहे थे क्यूं इश्वरी के होकुम पर सब के सब दौते हैं लेकिन मैं कोई चीज मांगता हूं तो उतना उत्साह नहीं दिखाते मुझे भूजन में कुछ स्वाद न मिला यह भेद मेरे ध्यान को संपूर्ण रूप से अपनी और खीजे हुए था कादी आई हम दोनों सवार हुए खांसामों ने इश्वरी को सलाम किया मेरी और देखा भी नहीं इश्वरी ने कहा कितने तमीजदार हैं ये सब एक हमारे नौकर हैं कि कोई काम करने का धंग नहीं मैंने खटे मन से कहा इसी तरह अगर तुम अपने नौकरों को भी आठाने रोज इनाम दिया करो तो शायद इनसे ज्यादा तमीजदार हो जाएं तो क्या तुम समझते हो ये सब केवल इनाम के लालच से इतना अदब करते हैं जी नहीं कदापित नहीं तमीज और अदब तो इनके रक्त में मिल गया है काडी चली टाक थी प्रयास से चली तो प्रताप का जाकर रूखी एक आदमी ने हमारा कमरा खोला मैं तुरंत चिल्ला उठा दूसरा दरजा है सेकंड क्लास है उस मुसाफिर ने डिब्बे के अंदर आकर मेरी और एक विचित रुपेक्षा की दृष्टी से देख कर कहा जी हाँ सेवक इतना समझता है और भी चवाले बर्थ्टे पर बैठ गया मुझे कितनी लजजा आई कह नहीं सकता भोर होते होते हम लोग मुरादाबाद पहुचे स्टेशन पर कई आदमी हमारा स्वागत करने के लिए खड़े थे पांच बेगार बेगारों ने हमारा लगेज उठाया दोनों भद्र पुरूश पीछे पीछे चले एक मुसल्मान था रियासत अली दूसरा ब्राहमन था रामहर्क दोनों ने मेरी और परी चितने इत्रों से देखा मानों कह रहे हैं तुम कौवे होकर हंस के साथ कैसे रियासत अली ने इश्वरी से पूछा यह बाबु साहब क्या आपके साथ पढ़ते हैं इश्वरी ने जवाब दिया हाँ साथ पढ़ते भी हैं और साथ रहते भी हैं यों कहिए कि आप ही की बदौलत में इलाहबाद पढ़ा हुआ हूँ नहीं कब का लखनव चला आया होता अब की मैं इन खसीत लाया इनके घर से कई तारा चुके थे मगर मैंने इनकारी जवाब दिलवा दिये आखिरी तार तो अजेंट था जिसकी फीस चार आने प्रती शब्द है पर यहां से उनका भी जवाब इनकारी ही था दोनों सजजनों ने मेरी और चकित नीत्रों से देखा आतंकित हो जाने की चेश्टा करते जान पड़े रियासत अली ने अर्धिशंका के स्वर में कहा लेकिन आप बड़े सादे लिबास में रहते हैं इश्वरी ने शंका निवारन की महात्मा गांदी के भक्त है साहब खद्दर के सिवा कुछ पहने ही नहीं पुराने सारे कपड़े जला डाले यों कहा की राजा है थाई लाक सालाना की रियासत है पर आपकी सूरत देखो तो मालूम होता है अभी अनाथालय से पकड़ कर आए है प्रामहर्ट बोले अमीरों का ऐसा स्वभाव बहुत कम देखने में आता है कोई भौम भी नहीं सकता रियासत अली ने समर्थन किया आपने महाराजा चॉंगली को देखा होता तो दो तो तले उंगली दबाते एक गाड़े की मिर्जुई और चमरोंदे जूते पहने बाजारों में घूमा करते थे सुनते हैं एक बार बेगाड में पकड़े गए थे और उन्हीं ने दस लाख से कालेच खोल दिया मैं मा नमे कटा जा रहा था पर न जाने क्या बात थी कि यह सफेद जूट उस वक्त मुझे हास्यासपद न जान पड़ा उसके प्रत्येक वाक्य के साथ मानों में उस कल्पित वैभव के समीपतर आता जाता था मैं शहस्वार नहीं हूँ हाँ, लड़कपन में कई बार लद्दू घोड़ों पर सवार हुआ हूँ यहां देखा तो दो कलो रास खोड़े हमारे लिए तयार खड़े हे, मेरी तो जान ही निकल गई सवार तो हुआ, पर बोटियों कौम प्रहीं थी मैंने चहरे पर शिकर न पढ़ने दिया खोड़े को इश्वरी के पीछे डाल दिया हेरियत यह हुई कि इश्वरी ने घोड़े को तेज न किया वरना शायद में हाथ पौर तुरवा कर लोटता संभव है, इश्वरी ने समझ लिया हूँ कि यह किपने पानी में है इम, इश्वरी का घर क्या था, किला था इमाम बाड़े का साफाटक द्वार पर पहरेदार तहलता हुआ नौकरों का कोई सिसाब नहीं, एक हाथी बौंधा हुआ इश्वरी ने अपने पिता, चाचा, तावादी सबसे मेरा परिचय कराया और उसी अतिश्योक्ती के साथ ऐसी हवा बौंधी का कुछ न पूछिए नौकर चाकर ही नहीं, घर के लोग भी मेरा सम्मान करने लग हे, देहाद के जमीनदार, लाखों का मुनाफा मगर पुलिस कांस्टेबल को अफसर समझने वाले कई महाशे तो मुझे हुजूर हुजूर कहने लगे जब जरा एकांथ हुआ, तो मैंने इश्वरी से कहा तुम बड़े शैतान हो यार, मेरी मिटी क्यूं प्लीद कर रहे हो इश्वरी ने द्रेर मुस्कान के साथ कहा इंगधूं के सामने यही चाल जरूरी थी वरना सीधे मुन बोलते भी नहीं जरा देर के बाद नाए हमारे पाउं दबाने आया कुवर लोग स्टेशन से आई हैं, ठक गए होंगे इश्वरी ने मेरी और इशारा करके कहा पहले कुवर साहब के पाउं दबा मैं चार पाई पर लेटा हुआ था मेरे जीवन में ऐसा शायद ही कभी हुआ हो कि किसी ने मेरे पाउं दबाय हूँ मैं इसे अमीरों के चोचले, रईसों का गधापन और बड़े आदमियों की मुटमर्दी और जाने क्या-क्या कहकर इश्वरी का परहास किया करता और आज मैं पोतरों का रईस बनने का स्वान भर रहा था इतने में दस बज गए पुरानी सभ्यता के लोग थे नई रोशनी अभी केवल पहाड की चोटी तक पहुंच पाय थी, अंदर से भोजन का बुलावा आया हम स्नान करने चले मैं हमेंशा अपनी धूती खुद छाट लिया करता हूँ मगर यहां मैंने इश्वरी की ही भाती अपनी धूती भी छोड़ दी अपने हाथों अपनी धूती छाटते शर्म आ रही थी अंदर भोजन करने चले होस्टल में जूते पहले मेज पर जाड़ते थे यहोँ पोध होना आवश्यक था कहार पानी ये खड़ा था इश्वरी ने पोव बढ़ा दिये कहार ने उसके पोव धोए मैंने भी पोव बढ़ा दिये कहार ने मेरे पोव भी धोए मेरा वह विचार न जाने कहो चला गया था चार सोचा था वहाँ देहात में एक आग्र होकर खूब पढ़ेंगे पर यह हो सारा दिन सेर सपाटे में कड़ जाता था कहीं नदी में बिजरे पर सेर कर रहे हैं, कहीं मच्छियों या चिडियों का शिकार खेल रहे हैं, कहीं पहलवानों की कुष्टी देख रहे हैं, कहीं शत्रंज पर जमे हैं। इश्वरी खू बंडे मंगवाता और कम्रे में स्टोव पर ओमलेड बनते। नौकरों का एक जथा हमेशा घेरे रहता। अपने हौंत पो हिलाने की कोई जरूरत नहीं। केवल जबान हिला देना काफी है। नहाने बेठो तो आदमी नहलाने को हाजिर पला, तो तो आदमी पंखा जहलने को खड़ें। महात्मा गांधी का कुवर चेला मशहूर था। भीतर से बाहर तक मेरी धाक थी। नाश्टे में जरा भी देर न होने पाएक कहीं कुवर साहब नाराज न हो जाये, बिच्छावन ठीक समय पर लग जाये, कुवर साहब के सोने का समय आ गया। मैं इश्वरी से भी ज्यादा नाजुक दिमाग बन गया था या बनने पर मजबूर किया गया। हाँ, इश्वरी अपने हाथ से बिस्तर बिच्छा ले लेकिन कुवर महमान अपने हाथों कैसे टपना बिच्छावन बिच्छा सकते हैं, उनकी महानता में बट्टा लग जाएगा, एक दिन सच्मुच यही बात हो गई, इश्वरी घर में था, शायद अपनी माता से कुछ बात चीत करने में देर हो गई, यहो दस बज गए, मेरी ओखी मींद से झापक रही थी, मगर बिस्तर कैसे ट लगाउ उबर जो ठेहरा, कोई साड़े ग्यारह बजे महरा आया, बड़ा मूम लगा नौकर था, घर के धंधू में मेरा बिस्तर लगाने की उसे सुधी ही न रही, अब जो याद आई तो भागा हुआ आया, मैंने ऐसी डॉट बताई की उसने भी याद किया होगा, इश्वरी मेरी डॉट सुनकर बाहर निकल आया और बोला, तुमने बहुत अच्छा किया, यह सब हराम खोर इसी व्यवाहार, के योग्या हैं, इसी तरह इश्वरी एक दिन एक जगह दावत में गया हुआ था, शाम हो गई, मगर लेंप मेज पर रखा हुआ था, दिया सलाई भी थी, लेक नदारद, तैवयोग से उसी वक्त मा, रियासत अलिया निकले, मैं उन्हीं पर उबल पड़ा, ऐसी फटकार बताई की बेचारा उल्लू हो गया, तुम लोगों को इतनी फिक्र भी नहीं की लेंप तो जलवा दो, मालूम नहीं, ऐसे कामचोर आदमियों का यहो कैसे गुज मुझे महातमाजी का चेला समझकर मेरा बड़ा लेहाज करता था, पर मुझसे कुछ पूछते संकोच करता था, एक दिन मुझे अकेला देखकर आया और हात बांद कर बोला, सरकार तो गांधी बाबा के चेले है न, लोग कहते हैं कि यह सुराज हो जाएगा तो जमीनदार न रहेंगे, मैंने शान जमाई जमीनदारों के रहने की जरूरत ही क्या है, यह लोग गरीबों का खुंच उसने के सिवा और क्या करते हैं, थाकुर ने पिर पूछा तो क्यूं, सरकार, सब जमीनदारों की जमीन छीम ली जाएगी, मैंने कहा बहुत से लोग तो खुशी से दे देंगे, जो लोग खुशी से न देंग, उनकी जमीन छीमनी ही पड़ेगी, हम लोग तो तयार बैटे हुए हैं, ज्योई स्वराज्य हुआ, अपने इलाके असामियों के नाम हिवा कर देंगे, मैं कुरसी पर पूछ लटकाए बैठा था, ठाकुर मेरे पूछ दबाने मैंने कहा, अभी तो मेरा कोई अक्तियार नहीं है भाई, लेकिन ज्यों ही अक्तियार मिला, मैं सबसे पहले तुम्हें बुलाँगा, तुम्हें मोटर और ड्राइवरी सिखा कर अपना ड्राइवर बना लूँगा, सुना, उस दिन ठाकुर ने खुब भंग दी और अपनी स ठाकुर तो हमारे साथ स्टेशन तक आया, मैंने भी अपना पाठ खुब सफाई से खेला और अपनी कुबेरोचित विनय और देवित्व की मुहर हरेक रिदय पर लगा दी, जी तो चाहता था, हरेक नौकर को अच्छाए नाम दून, लेकिन वह सामर्थ्य कहां थी, वापस यू क्लास की हालत उससे भी बत्तर, यह आखिरी गाड़ी थी, किसी तरहें रूप न सकते था, बड़ी मुश्किल से तीसरे दरजे में जगह मिली, हमारे ऐश्वरिय ने वहो अपना रंग जमा लिया, मगर मुझे उसमें बैठना बुरा लग रहा था, आये थे आराम से ल अन्याय तो किसी राजय में नहीं देखा, छोटे बड़े सब बराबर, राजा भी किसी पर अन्याय करे तो अदालत उसकी गर्दन दबा देती है, दूसरे सज्जन ने समर्थन किया, अरे साहब आप खुद बादशा पर दावा कर सकते हैं, अदालत में बादशा पर डिग अदे हुए था, इससे बेचैन होकर बार-बार द्वार पर खड़ा हो जाता, मैं द्वार के पास ही बैठा हुआ था, उसका बार-बार आकर मेरे मूं को अपनी गठरी से रगड़ना मुझे बहुत बुरा लग रहा था, एक तो हवा यूंही कम थी त, सरे उस गवार का आक अगर मेरे मूं पर खड़ा हो जाना, मानू मेरा गला दबाना था, मैं कुछ देर तक जबत किये बैठा रहा, एक आएक मुझे प्रोधा गया, मैंने उसे पकड़ कर पीछे ठेल दिया और दो तमाचे जोर-जोर से लगाए, उसने ओखे निकाल कर कहा, क्यूं मारते हो तो अववल दरजे में खिम नहीं बैठे, कोई बड़ा आदमी होगा, तो अपने घर का होगा, मुझे इस तरह मारते तो दिखा देता, क्या कसूर किया था बेचारे ने, काड़ी में सांस लेने की जगह नहीं की, इड़की पर जरा सौस लेने खड़ा हो गया, तो उस पर अमीर होकर क्या आदमी अपनी इंसानियत बिलकुल खो देता है, यह भी अंग्रेजी राज है, जिसका आप बखान कर रहे थे। उसका काम करने वाला तो कोई चाहिए, एक हल तोर दून, तो गुजारा न होगा, मेरे ही कुकरम से भगवान का यह को पाया है, और मैं ही अपने माथे पर उसे लूँगा, बिर्जु का हल अब मैं ही संभा लूँगा, अब घर की देख रेक करने वाला, धरने उठाने वाल तुम्हारे सिवा दूसरा कौन है, रो मत बेटा, भगवान की जो इच्छा थी, वह हुआ, और जो इच्छा होगी वह होगा, हमारा तुम्हारा क्या बस है, मेरे जीते जी तुम्हे कोई तेरी आंक से देख भी न सकेगा, तुम किसी बात का सोच मत किया करो, विर्जु गय तो अभी बैठा ही हुआ हुँ, रामप्यारी और रामदुलारी दो सगी बहने थी, दोनों का विवाह मतुरा और बिर्जु दो सगे भाईयों से हुआ, दोनों बहने नहर की तरह ससुराल में भी प्रेम और आनंद से रहने लगी, शिवदास को पैंशन मिली, दिन भर पर गप शप करते, भरा पूरा परिवार देखकर प्रसन होते और अधिकतर धर्म चर्चा में लगे रहते थे, लेकिन दैब गती से बड़ा लड़का बिर्जु बिमार पड़ा और आज उसे मरे हुए 15 दिन बीट गए, आज प्रिया कर्म से फुरसत मिली और शिवदास न सच्चे कर्मवीर की भाती फिर जीवन संग्राम के लिए कमर कसली, मन में उसे चाहे कितना ही दूख हुआ हो, उसे किसी ने रोते नहीं देखा, आज अपनी बहु को देखकर एक शन के लिए उसकी आँखे सजलह गई, लेकिन उसने मन को संभाला और रूप कंट से उसे दि किंदारे की कुंजी बहु के सामने फेग दी थी, वैदविय की व्यता को स्वामित्व के गर्व से दवा देना चाहता था, रामप्यारी ने पुलकित कंट से कहा यह कैसे हो सकता है दादा की तुम मेहनत मजदूरी करो और मैं मालकिन बनकर बैठूं, काम धंदे में लगी रहूंगी तो मन बदला रहेगा, बैठे बैठे तो रोने के सिवा और कुछ न होगा, शिवदास ने समझाया बेटा, दैबगती में तो किसी का बस नहीं, रोने धोने से हलकानी के सिवा और क्या हाथ आएगा, घर में भी तो बीसों काम है, कोई साधू संत आ जाया, कोई पहुना ही आ पहुचे तो उनके सेवा सतकार के लिए किसी को घर पर रहना ही पड़ेगा, बहु ने बहुत से हीले किये पर शिवदास ने एक न सुनी, तो शिवदास के बाहर चले जाने पर रामप्यारी ने कुझी उठाई तो उसे मन में अपूर गौरव और उत्तरदाय इस वक्त वह निश्चित होकर भंडारे को खोल सकती है, उसमें क्या-क्या सामान है, क्या-क्या विभूती है, यह देखने के लिए उसका मन लालाय थो था, इस घर में वह कभी न आई थी, जब कभी किसी को कुछ देना या किसी से कुछ लेना होता था, तभी शिवदास आक इस कोठरी को खोला करता था, फिर उसे बंद कर वह ताली अपनी कमर में रख लेता था, राम प्यारी कभी कभी द्वार की दरारों से भीतर छांकती थी, पर अंधीरे में कुछ न दिखाई देता, सारे घर के लिए वह कोठरी तिलिस्म या रहस्य था, जिसके विशय में भ खंडार खोलते न देख ले, नहीं सोचेगा, बेजरूरत उसने क्यूं खोला, तब आकर कांपते हुए हाथों से ताला खोला, उसकी छाती धड़क रही थी कि कोई द्वार न खिखटाने लगे, अंदर पांग रखा तो उसे कुछ उसी प्रकार का, लेकिन, उससे कहीं ती ब्याह के अफसर पर निकाले जाते थे, या मांगे दिये जाते थे, एक आले पर माल गुजारी की रसीदे और लेन देन के पुर्जे बंदे हुए रखे थे, को, ठरी में एक विभूती सी च्छाई थी, मानो लक्षमी अज्यात रूप से विराज रही हूँ, उस विभूत की च्छाया में राम प्यारी आधे घंटे तक बैटी अपनी आत्मा को त्रिप्त करती रही, प्रतिक्षन उसके हृदय पर ममत्व का नशासा च्छाया जा रहा था, जब वह उसको फ्री से निकली, तो उसके मन के संसकार बदल गए थे, मानो किसी ने उस पर मंत्र डाल दि उसने तुरंत भंडारे का द्वार बंद किया और जाकर सदर दर्वाजा खोल दिया, देखा तो पडोसिन जुनिया खड़ी है और एक रूपया उधार मांग रही है, राम प्यारी ने रूखाई से कहा अभी तो एक पैसा घर में नहीं है, जी जी, क्रिया कर्म में सब खर् कर सकता, अगर शिवदास ने बहाना किया होता, तो उसे आश्चर्यन होता, प्यारी तो अपने सरल स्वभाव के लिए गाउं में मशहूर थी, अक्सर शिवदास की आँखे बिचाक, राम पडोसियों को इच्छित बस्तुएं दे दिया करती थी, अभी कल ही उसने जानकी क को सेर भर दूब दिया, यहां तक की अपने गहने तक मांगे दे देती थी, क्रिपन्ट शिवदास के घर में ऐसी सखरज बहू का आना गाउं वाले अपने सौभाग्य की बात समझते थे, चुनिया ने चकत होकर कहा ऐसा न कहो जी जी, बड़े गाडे में पढ़कर आई नहीं तुम जानती हो, मेरी आदत ऐसी नहीं है, बाकी का एक रूपया देना है, प्यादा द्वार पर खड़ा बक्षक कर रहा है, रूपया दे दोट तो किसी तरह यह विपत्ति टले, मैं आज के आठवे दिन आकर दे जाउंगी, गाउं में और कौन घर है, जहां मांगन प्यारी टस से मज न हुई, उसके जाते ही प्यारी सांच के लिए रसोई पानी का इंतजाम करने लगी, पहले चावल दाल बिनना अपार लगता था और रसोई में जाना तो सूली पर चड़ने से कम न था, कुछ देर बहनों में जहांग जहांब होती, तब शिबदास आकर कहते क्या आज रसोई न बनेगी, तो दो में से एक उठती और मोटे मोटे टिकर लगा कर रख देती, मानो बैलों का राते भो, आज प्यारी तन मन से रसोई के प्रबंद में लगी हुई है, अब बह घर की स्वामिनी है, तब उसने बाहर निकल कर देखा, कितना कूरा पड़ा हुआ है, बुडू दिन भर मक्खी मारा करते हैं, इतना भी नहीं होता कि जरा जाडू ही लगा दे, अब क्या इनसे इतना भी न होगा, द्वार चिकना होना चाहिए कि देखकर आदमी का मन प्रसन हो जाए, यह नहीं की उबकाई आने लगे, अभी कह दून, तो त पानी ही नहीं बदला गया, इस तरह तो गाय रहे चुकी, अपना पेट भर लिया, छुटी हुई, और किसी से क्या मतलब, हांक दूड सबको अच्छा लगता है, दादा द्वार पर बैठे चिलंपी रहे हैं, मगर इतना नहीं होता कि चार घड़ा पानी नांद में डाल द आदमी बहुत मिलेंगे, चारों और तो लोग मारे मारे फिर रहे हैं, आखिर उससे न रहा गया, खड़ा उठा कर पानी लाने चली, शिबदास ने पुकारा पानी क्या होगा बहु, इसमें पानी भरा हुआ है, प्यारी ने कहा नांद का पानी सड़ गया है, मुनी भूसे में मुम नहीं डालती, देखते नहीं हो, कोस भर पर खड़ी है, शिबदास मारमिक भाव से मुसक्राय और आकर बहु के हाथ से घड़ा ले लिया, कीम, कई महीने बीट गए, प्यारी के अधिकार में आते ही उस घर में जैसे वसंत आ गया, भीतर बाहर जहां देखिये, किस पुजन पहले से अच्छा मिलता है और समय पर मिलता है, तूज ज्यादा हो, ता है, घी ज्यादा होता है, और काम ज्यादा होता है, प्यारी न खुद विश्राम लेती है, न दूसरों को विश्राम लेने देती है, घर में ऐसी वरकत आ गई है कि जो चीज मांगो, घर ही मे निकल आती है। आदमी से लेकर जानवर तक सभी स्वास्थ दिखाई देते हैं। अब वह पहले किसी दशा नहीं है कि कोई चित्रे लपेटे घूम रहा है, किसी को गहने की धुन सवार है। हाँ अगर कोई रूगन और चिंतित तथा मलिन वेश में है तो वह प्यारी है, फि भी जी चुराते हैं। फिर भी यह सब मानते हैं कि प्यारी न हो तो घर का काम न चले। और ता, और दोनु बहनों में भी अब उतना अपना पन नहीं। प्रातः काल का समय था। गुलारी ने हाथों के कड़े लाकर प्यारी के सामने पटक दिये और घुनाई हुई बोली लेकर इसे भी भंदारे में बंद कर दे। प्यारी ने कड़े उठा लिये और कोमल स्वर से कहा के तो दिया हाथ में रूपे आने दे बनवा दूंगी। अभी ऐसा घिस नहीं गया है कि आज हा। उतार कर फेक दिया जाए। दुलारी लड़ने को तयार होकर आई थी। बो और बैठा हुआ है कि मैं सबसे ज्यादा खा पहन लेती हूँ। मेरा आनंद कप काटा। टापड़ा है। दुलारी तुम न खाओ न पहनो, जस तो पाती हो। यहां खाने पहनने के सिवा और क्या है। मैं तुम्हारा हिसाब किताब नहीं जानती, मेरे कड़े आज बनने क भेज दो। प्यारी ने सरल विनूद के भाव से पूछा रूपे नहूं, तो कहां से लाऊं। उलारी ने उद्धन्ता के साथ कहा मुझे इससे कोई मतलब नहीं, मैं तो कड़े चाहती हूं। इसी तरह घर के सब आदमी अपने अपने अफसर पर प्यारी को दो-चार कर सहती थी। स्वामिनी का यह धर्म है कि सब की धौन्स सुन ले और करे वही, जिसमें घर का कल्यान हो। स्वामित्व के कावच पर धौन्स ताने धंकी किसी का असर न होता। उसकी स्वामिनी की कल्पना इन आगहतों से और भी स्वस्थ होती थी। वह ग्रहस्ती की संचा सबी अपने अपने दूख्ख उसी के सामने रोते हैं, पर जो कुछ वह करती है, वही होता है. इतना उसे प्रसंद करने के लिए काफी था. गाउं में प्यारी की सराहना होती थी. अभी उंग, रही क्या है, लेकिन सारे घर को सभाले हुए है. चाहती तो सगाई करके चैन से रहती. इस घर के पीछे अपने को मिटाय देती है. कभी किसी से हस्ती बोलती भी नहीं, जैसे काया पलट हो गई. कई दिन बाद दुलारी के कड़े बनकर आ गए. प्यारी खुद सुनार के घर दौर दौर गई. संध्या हो गई थी. दुलारी और मतुरा हाट से लोटे. प प्यारी बरोटे के द्वार पर छिपी खड़ी एह द्रिश्य देखने लगी. उसकी आँखे सजल हो गई. दुलारी उससे कुल तीन ही साल तो छूटी है. पर दोनों में कितना अंतर है. उसकी आँखे मानों उस द्रिश्य पर जम गई. दंपती का वह सरल आनंद, उनका प् लगी. सहसा शिवदास ने पुकारा बड़ी बहू. एक पैसा दो. तमाखु मौंगवाउं. प्यारी की समाधी तूट गई. आसु पोचती हुई भंडारे में पैसा लेने चली गई. चार. एक-एक करके प्यारी के गहने उसके हाथ से निकलते जाते थे. वह चाहती थी, मे कभी नातेदारों के व्यवहारों के लिए, कभी बीमारों की दवादारू के लिए रूपे की जरूरत पढ़ती रहती थी, और जब बहुत कत्रब्योंत करने पर भी काम न चलता तो वह अपनी कोई न कोई चीज निकाल देती. और चीज एक बार हाथ से निकल कर फिर न लो लोग उसी का नाम तो धरेंगे. दुलारी के पास भी गहने थे. दो एक चीजे मतुरा के पास भी थी, लेकिन प्यारी उनकी चीजे न चुती. उनके खाने पहनने के दिन हैं. वे इस जंजाल में क्यूं फौसे? दुलारी को लड़का हुआ, तो प्यारी ने धून से जनमो सब मनाने का प्रस्ताव किया. शिवदास ने विरोध किया क्या फाइदा? जब भगवान की दया से सगाई ब्याह के दिन आएंगे, तो धून धाम कर लेना. प्यारी का होसलों से भरा दिल भला क्यूं मानता? बोली कैसी बात कहते हो दादा? पहलोठे लड़के के लिए भी धून धाम न हुई तो कब होगी? मन तो नहीं मानता. फिर दुनिया क्या कहेगी? नाम बड़े दर्शन थोड़े. मैं तुमसे कुछ नहीं मानती. अपना सारा सरंजाम कर लूँगी. कहनों के माथे जाएगी, और क्या? शिवदास ने चिंते थोकर कहा इस तरह एक दिन धा भगा भी न बचेगा. कितना समझाया, बेटा, भाई भोजाई किसी के नहीं होते. अपने पास दो चीजे रहेंगी, तो सब मूम जो हेंगे, नहीं कोई सीधे बात भी न करेगा. प्यारी ने ऐसा मूम बनाया, मानो वहैसी बूरी बाते बहुत सुन चुकी है, और बोली ज भाम से जनमोट सब मनाया गया. बरही के दिन सारी बिरादरी का भोज हुआ. लोग खा पीकर चले गए, प्यारी दिन भर की थकी मांदी आंगन में एक टाट का टुकड़ा बिचा कर कमर सीधी करने लगी. आखें चापक गई. मतुरा उसी वक्त, घर में आया. नबजात मुख पर चाई हुई थी. सौर के सैयम और पॉष्टिक भोजन ने देह को चिकना कर दिया था. मतुरा उसे आंगन में देखते ही समीप आगा. या और एक बार प्यारी की ओर ताक कर उसके निद्रमग्न होने का निश्चय करके उसने शिशु को गोद में ले लिया और उसक गले लगाते और उसके मुख का निहारते थे. कितना स्वर्गिय आनंद था. प्यारी की त्रिशित लालसा एक क्षण के लिए स्वामिनी को भूल गई. जैसे लगाम से मुखपद, बोज से लदा हुआ, हाकने वाले के चाबुक से पीरित, दौरते दौरते बेदम हिनहिनाने की आवाज सुनकर कनौतियां खड़ी कर लेता है और परिस्थिती को भूल कर एक दबी हुई हिनहिनाहच से उसका जवाब देता. है, कुछ वही दशा प्यारी की हुई. उसका मातृत्व जो पिंज्रे में बंध, मूख, निश्चेश्ट पड़ा हुआ था, समी तुम्ही ने तो नौ महीने पेट में रखा है, सांसत तो मेरी हुई, बाप कहलाने के लिए तुम कूट पड़े. मत्रा मेरा लड़का न होता, तो मेरी सूरत का क्यों होता? चहरा मोहरा, रंगरूप सब मेरा ही सा है की नहीं? दुलारी इससे क्या होता है? बीज बनिये के घर से आता है. खेत किसान का होता है. उपज बनिये की नहीं होती, किसान की होती है. मत्रा बातों में तुम से कोई न जीतेगा. मेरा लड़का बड़ा हो जाएगा, तो मैं द्वार पर बैटकर मजे से हुखका पिया करूंगा. दुलारी मेरा लड़का पड़े लिखेगा, कोई बड़ा हुद्धा पाएगा तुम्हारी तरहें दिन भर बैल के पीछे न चलेगा मालकिन से कहना है कल एक पालना बनवा दे मतुरा अब बहुत सबेरे न उठा करना और छाती फाड़ कर काम भी न करना उलारी यह महारानी जीने देंगी मतुरा मुझे तो बेचारी पर दया आती है उसके कौन बैठा हुआ है हमी लोगों के लिए मरती है भया होते तो अब तक दो तीन बच्चों की मा हो गई होती प्यारी के कंट में आंसुओं का ऐसा वेग उठा की उसे रोखने में सारी देह काप उठी अपना वंचित जीवन उसे मरूस्थलसा लगा जिसकी सूखी रेत पर वह हरा भरा बाग लगाने की निशव लचेश्टा कर रही थी आँच, कुछ दिनों के बाद शिवदास भी मर गया उधर दुलारी के दो बच्चे और हुए वह भी अधिकतर बच्चों के लालन पालन में व्यस्त रहने लगी हेती का काम मजदूर उपर आ पड़ा मत्रा मजदूर तो अच्छा था, संचालक अच्छा न था उसे स्वतंत्र रूप से काम लेने का कभी अफसर न मिला खुद पहले भाई की निग्रानी में काम करता रहा बाद को बाप की निग्रानी में काम करने लगा हेती का तार भी न जानता था वही मजदूर उसके यहां टिकते थे जो मेहनत नहीं, खुशामत करने में कुशल होते थे इसलिए प्यारी को अब दिन में दो-चार चक्कर हार के भी लगाना पड़ता। कहने को वह अब भी मालकिन थी, पर वास्तव में घर भर की सेविका थी। मजूर भी उससे थियोरियां वह, तलते, जमींदार का प्यादा भी उसी पर धौन्स जमाता। भूजन में भी किफायत करनी पड़ती, लड़कों को तो जितनी बार मांगे, उतनी बार कुछ न कुछ चाहिए। उलारी तो लड़कोरी थी, उसे भरपूर भूजन चाहिए। मथुरा घर का सरदार था, उसके इस अधिकार को कौन शीन सकता था। मजूर भला क्यूं रियायत करने लगे थे। सारी कसर प्यारी पर निकलती थी। वही एक फाल्तू चीज थी, अगर आधा पेट खायत तो किसी को हानी न हो सकती थी। तीस वर्ष की अवस्था में उसके बाल पग गए, कमर छुप गई, आँखों की जोत कम हो गई। मगर वह प्रसं थी। स्वामित्व का गौरव इन सारे जखमों पर मरहम का काम करता था। एक दिन मतुरा ने कहा भाभी, अब तो कहीं परदेश जाने का जी होता है। लड़कों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे। हमारी तो किसी तरह कट गई, लड़कों को तो आदमी बनाना है। प्यारी यह प्रस्ताव सुनकर अवाक रह गई। उनका मूँ ताकने लगी। इसके पहले इस तरह की बातचीत कभी न हुई थी। यह धुन कैसे सवार हो गई। उसे संदेह हुआ, शायद मेरे कारण यह भावना उत्पन हुई। बोली मैं तो जाने को न कहूंगी, आगे जैसी इच्छा हो। लड़कों को पढ़ाने लिखाने के लिए यहां भी तो मदर्सा है। फिर क्या नित्य यही द न बने रहेंगे। दो-तीन साल भी खेती बन गई, तो सब कुछ हो जाएगा। मतरा इतने दिन खेती करते हो गए, जब अब तक न बनी, तो अब क्या बन जाएगी। इस तरह एक दिन चल देंगे, मन की मन में रह जाएगी। फिर अब पौरूक भी तो ठक रहा है। यह खेती कौन संभालेगा। लड़कों को मैं चक्की में जोतकर उनकी जिन्दगी न धावना चाहिए, अगर मेरी और से कोई बात हो, तो अपना घर बार अपने हाथ में करो, मुझे एक चुकड़ा दे देना, पड़ी रहूंगी। मतरा आर्द्र कंठ होकर बोला भाभी, यह तुम क्या कहती हो। तुम्हारे ही संभाले यह घर अब तक चला है, नहीं रसातल में चल, गया होता, इस गिरिस्ती के पीछे तुमने अपने को मिटी में मिला दिया, अपनी दे घुला डाली, मैं अंधा नहीं हूं, सब कुछ समझता हूं, हम लोगों को जाने दो, भगवान ने चाहा तो घर फिर संभल जाएगा, तुम्हारे लिए हम बराबर खर्च बर के क्या पड़े लिखेंगे, बच्चों के बिना इनका जी भी वहां न लगेगा, दौर दौर कर घर आएंगे और सारी कमाई रेल खा जाएगी, परदेश में अकेले जितना खर्चा होगा, उतने में सारा घर आ, राम से रहेगा, प्यारी बोली तो मैं ही यहां रहकर क्या क बोली बहन, तुम चलती तो क्या बात थी, लेकिन फिर यहां का कारुबार तो चौपट हो जाएगा, तुम तो कह, छनक कुछ देखभाल करती ही रहोगी, प्रस्थान की तिथी के एक दिन पहले ही राम प्यारी ने रात भर जागकर हलूआ और पूरियां पकाई, जब से इ एक दिन के लिए अकेले रहने का अफसर नहीं आया, दोनों बहने सदा साथ रही, आज उस भयनकर अफसर को सामने आते देखकर प्यारी का दिल बैठा जाता था, वह देखती थी, मतुरा प्रसन, नहें, बाल ब्रिंद यातरा के आनंद में खाना पीना तक भूले हुए हैं उसे अपने सामने से हटाय जाते देखकर खुब्ध होने से न रुपती थी, तुलारी तो इस तरह निश्चन्त होकर बेखी थी, मान, कोई मिला देखने जा रही है, नहीं नहीं चीजों को देखने, नहीं दुनिया में विचरने की उत्सुकता ने उसे क्रियाशून्यसा क प्यारी के सिरे सारे प्रबंद का भार था, थूबी के घर से सब कपड़े आए हैं, या नहीं, कौन-कौन से बरतन साथ जाएंगे, सफर खर्च के लिए कितने रूपे की जरूरत होगी, एक बच्चे को खांसी आ रही थी, दूसरे को कई दिन से दस ता रहे थे, उन दोनो की उष्ठियों को पीसना कूपना आदी सेकरूं ही काम व्यस्त किये हुए थे, लिर्कोरी न होकर भी वह बच्चों के लालन पोशन में दुलारी से कुशल थी, देखो, बच्चों को बहुत मारना पीतना मत, मारने से बच्चे जिद्धी या बिहया हो जाते हैं, बच्चो स्वभाव के चंचल होते हैं, उन्हें किसी न किसी काम में फॉर्साय रखो, खेले का खिलोना हजार घुड़कियों से बढ़कर होता है, दुलारी इनुक देशों को इस तरह बेमन होकर सुनती थी, मानो कोई संपकर बख रहा हो, विदाई का दिन प्यारी के लिए किस से होसेगी बोलेगी, यह सोचकर उसका हृदय काम जाता था, जियों जियों समय निकट आता था, उसकी वृत्तियां शिथिल होती जाती थी, वह कोई काम करते करते जैसे खो जाती थी और अपलक नीत्रों से किसी वस्तु को ताकने लगती, कभी अफसर पाकर एकांत में जाकर थोड़ा सा रो आती थी, मन को समझा रही थी, यह लोग अपने होते तो क्या इस तरह चले जाते, यह तो मानने का नाता है, किसी पर कोई जबर्दस्ती है, दूसरों के लिए कितना ही मरोट तो भी अपने नहीं होते, पानी तेल में कितना ही मिले पिर भी अलग ही रह बच्चे नए नए कुर्ते पहने, नवाब बने घूम रहे थे, प्यारी उन्हीं प्यार करने के लिए गोद लेना चाहती, तो रोने का सा मूम बना कर छुडा कर भाग जाते, वह क्या जानती थी कि ऐसे अफसर पर बहुत हा, पने बच्चे भी निश्चुर हो जाते हैं, दस बचते बचते द्वार पर बैल काड़ी आ गई, लड़के पहले ही से उस पर जा बैठे, गाओं के कितने स्त्री पुरुष मिलने आए, प्यारी को इस समय उनका आना बुरा लग रहा था, वह दुलारी से थोड़ी देर एकांत गले मिलकर रोना चाहती थी, मतुरा से हा पड़ी में जा बैठे और प्यारी द्वार पर रूती खड़ी रह गई, वह इतनी वहरिवल थी कि गाओं के बाहर तक पहुंचाने की भी उसे सुधी न रही, 6. कई दिन तक प्यारी मूर्चित सी पड़ी रही, न घर से निकली, न चूलहा जलाया, न हाथ मूँ धोया, उ इस तरहें की तसल्ली गाओं की और स्त्रियां भी देती थी, पर उनकी तसल्ली में एक प्रकार की इर्श्या का भाव छिपा हुआ जा, न पढ़ता था, जोखु के स्वर में सच्ची सहनुभूती जलकती थी, जोखु कामचोर, बातुनी और निशेवाज था, प्यारी उस से बराबर डाटती रहती थी, दो एक बार उसे निकाल भी चुकी थी, पर मतुरा के आगरह से फिर रख लिया था, आज भी जोखु की सहनुभूती भरी बाते सुनकर प्यारी जुन जलाती, यह काम करने क्यूं नहीं जाता, यहां मेरे पीछे क्यूं, पढ़ा हुआ है, वेग कम हुआ, जीवन के व्यापार होने लगे, अब खेती का सारा भार प्यारी पर था, लोगों ने सलाह दी, एक हल तोर दो और खेतों को उठा दो उपर प्यारी, का गर्व यूं ढूर बजाकर अपनी पराजस्वी कार न करना था, सारे काम पूर्ववत चलने लगे, उ उसे अगर मेरी चिंता नहीं है, तो मैं कब उसकी परवा करती हूँ, घर में तो अब विशेश काम रहा नहीं, प्यारी सारे दिन खेती बारी के कामों में लगी रहती, खर बूजे बोए थे, वह खूब फले और खूब बिके, पहले सारा दूद घर में खर्च हो जाता था अब बिकने लगा, प्यारी की मनोवरतियों में भी एक विचित्र परिवर्तन आ गया, वह अब साफ कपड़े पहंती, माम चोटी की ओर से भी उतनी उदासीन न थी, अब भुशनो, में भी रूची हुई, रूपे हाथ में आते ही उसने अपने गिर्वी गहने चुडाए और भोजन भी सैयम से करने लगी, सागर पहले खेतों को सींच कर खुद खाली हो जाता था, अब निकास की नालियां बंद हो गई थी, सागर में पानी जमा होने लगा और उसमें हलकी हलकी लहरे भी थी, किले हुए कमल भी थे, एक दिन जोखु हार से लोटा, तो अंधेरा हो गया था, प्यारी ने पूछा अब तक वहां क्या करता रहा, जोखु ने कहा चार क्यारियां बच रही थी, मैंने सोचा, दस मोट और खींच दून, कल का जंजट कौन रखे, जोखु अब कुछ दिनों से काम में मन लगाने लगा था, जब तक मालिक उसके सिर पर सवार रहते थे, वह हीले बहाने करता था, अब सब कुछ उसक, हाथ में था, प्यारी सारे दिन हार में थोड़ी ही रह सकती थी, इसलिए अब उसमें जिम्मेदारी आ गई थी, प्यारी ने लोटे का पानी रखते हुए कहा अच्छा, हाथ मूम धो डालो, आदमी जान रखकर काम करता है, हाए हाए करने से कुछ नहीं होता, हेता आज न होते कल होते क्या जल्दी थी, जोखु ने समझा प्यारी बिगड रही है, उसने तो अपनी समझ में कारगुजारी की थी और समझा था तारीफ होगी, यहां आलोचना हुई, चिरकर बोला मालकिन, दाहने बाएं दो और चलती हो, जो बात नहीं समझती हो, उसमें क्यों कूदती हो, कल के लिए तो उंच्वा के खेत पड़े सूख रहे हैं, आज बड़ी मुश्किल से कुआ खाली हुआ था, सवेरे मैं पहुचता तो कोई और आकर न छेक लेता, फिर इठवारे तक राह देखनी पड़ती, तक तक तो सारी योग विदा हो जाती, प्यारी उसकी सरलता पर हौस कर बोली अरे, तो मैं तुझे कुछ कह थोड़ी रही हूँ, पागल, मैं तो कहती हूँ की जान रख कर काम, कार, कहीं बीमार पड़ गया, तो लेने के देने पर जाएंगे, जोखु कौन बीमार पड़ जाएगा, मैं, बीस साल में कभी सिर तक तो दुखा नहीं, आगे की नहीं जानता, कहो रात भर काम करता रहूं, प्यारी मैं क्या जानूं, तुम ही अंतरे दिन बैठे रहते थे, और पूछा जाता था तो कहते थे जुरा गया था, पेट में दरद था, जोखु जहिपता ह बोला वह बाते जब खी, जब मालिक लोग चाहते थे कि इसे पीस डालें, अब तो जानता हूँ, मेरे ही माथे हैं, मैं न करूंगा तो सब चौपट हो जाएगा, प्यारी मैं क्या देख फाल नहीं करती, जोखु तुम बहुत करोगी, तू बेर चली जाओगी, सारे दिन तुम वहां बैठी नहीं रह सकती, प्यारी को उसके निश्कपट व्यवहार ने मुगद कर दिया, बोली तो इतनी राद गय चूलहा जलाओगे, कोई सगाई क्यूं नहीं कर लेते, जोखु ने मूम धोते हुए कहा तुम भी खूब कहती हो मालकिन, अपने पेट भर को तो होता नहीं, सगाई कर लूँ, सवा सेर खाता हूँ, एक जून पूरा सवा सेर, दोनों जून के लिए दो सेर चाहिए, प्यारी अच्छा, आज मेरी रसोई में खाउत दीखूं कितना खाते हो, जोखु ने पुलकित होकर कहा नहीं मालकिन, तुम बनाते बनाते ठक जाओग कभी मठे से, कभी नमक से, कभी प्यास से खा लेता हूँ और आकर पढ़ रहता हूँ, प्यारी मैं तुम्हें आज फुलके खिलाँगी, जोखु तब तो सारी रात खाते ही बीच जाएगी, प्यारी बको मत चटपट आकर बैठ जाओ, जोखु जरा बैलों को सानी पानी द दूब जाए, परखा बंध हो जाए, तो खेट सूख जाए, जुवार, बाजरा, सन, अरहर सब तो हैं, धान न सही, जोखु ने अपने विशाल कंधे पर फावडा रखते हुए कहा जब सबका होगा, तो मेरा भी होगा, सबका दूब जाएगा, तो मेरा भी दूब मैं क्यूं किसी से पीछे रहूं, बाबा के जमाने में पांच बीगा से कम नहीं रोपा जाता था, विर्जु भाया ने उसमें एक दो बीगे और बढ़ा दिये, मत्रा ने भी थोड़ा बहुत हर साल रोपा, तो मैं क्या सबसे गया, बीता हूं, मैं पांच बीगे से कम न लागांगा, तब घर में दो जवान काम करने वाले थे, मैं अकेला उन दोनों के बराबर खाता हूं, दोनों के बराबर काम क्यूं न करूंगा, चल, जूठा कहीं का, कहते थे, दो सेर खाता हूं, चार सेर खाता हूं, आज सेर में रहे गए, एक दिन तॉलो तब मालूम हो तौला है बड़े खाने वाले मैं कहे देती हूं धान न रोपो मजूर मिलेंगे नहीं अकेले हलकान होना पड़ेगा तुम्हारी बला से मैं ही हलकान हूंगा न यह दे किस दिन काम आएगी प्यारी ने उसके कंधे पर से फावडा ले लिया और बोली तुम पहर रात से पहर रात तक ताल में रहोगे अकेले मेरा जी उब जोखो को उबने का अनुभव न था कोई काम न हो तो आदमी पढ़कर सो रहे जी क्यूं उबे बोला जी उबे तो सो रहना मैं घर रहूंगा तब तो और जी उबेगा मैं खाली बैठता हूं तो बार-बार खाने की सूझती है बातों में देर हो रही है और बादल गिरे आते हैं प्यारी ने कहा अच्छा कल से जाना आज बैठो जोखु ने मानू बंधन में पढ़कर कहा अच्छा बैठ गया कहो क्या कहती हो प्यारी ने विनोद करते हुए पूछा कहना क्या है मैं तुमसे पूछती हूँ अपनी सगाई क्यूं नहीं कर लेते अकेले मरती हूँ तब एक से दो हो जाँगी जोखु शर्माता हुआ बोला तुमने फिर वही बेबात की बात शेड़ दी मालकिन किस से सगाई कर लून यहां ऐसी महरिया लेकर क्या करूंगा जो गहनों के लिए मेरी जान खाती रहे प्यारी यह तो तुमने बड़ी कड़ी शर्त लगाई ऐसी औरत कहां मिलेगी जो गहने भी न चाहे जोखु यह मैं थोड़े ही कहता हूँ कि वह गहने न चाहे हाँ मेरी जान न खाय तुमने तो कभी गहनों के लिए हट न किया बलकि अपने सारे गहने दूसरों के उपर लगा दिये प्यारी के कपोलों पर हलका सा रंग आ गया बोली अच्छा और क्या चाहते हो जोखु मैं कहने लगूंगा तो बिगर जाओगी प्यारी की आँखों में लज्जा की एक रेखा नजर आई बोली बिगरने की बात कहूगे तो जरूर बिगदूंगी जोखु तो मैं न कहूं तुर हो ऐसा ही अच्छा पकाती हो ऐसी ही किफायती हो ऐसी ही हसमुख हो बस ऐसी औरत मिलेगी तो करूंगा नहीं इसी तरह पड़ा रहूंगा प्यारी का मुख लज्जा से आरिक्त हो गया उसने पीछे हटकर कहा तुम बड़े नटखट हो हंसी हंसी में सब कुछ कह गए ठाकुर का कुवा एक जोखु ने लोटा मुव से लगाया तो पानी में सक्त बद्बू आई कंगी से बोला यह कैसा पानी है मारे बास के पिया नहीं जाता कला सूखा जा रहा है और तु सड़ा पानी पिलाए देती है कंगी प्रते दिन शाम पानी भर लिया करती थी कुवा दूर था बार बार जाना मुश्किल था कल वह पानी लाई तो उसमें बू बिल्कुल न ही आज पानी में बद्बू कैसी लोटा नाक से लगाया तो सचमुच बद्बू थी जरूर कोई जानवर कुवे में गिर कर मर गया होगा मगर दूसरा पानी आवे कहां से थाकुर के कुवे पर कौन चड़ने देगा दूर से लोग डौट बताएगे साहू का कुवो गौव के उस सिरे पर है परंतु वहो कौन पानी भरने देगा कोई कुवो गौव में नहीं है जोखु कई दिन से बीमार हैं कुछ देर तक तो प्यास रोके चुप पड़ा रहा फिर बोला अब तो मारे प्यास के रहा नहीं जाता लाग थोड़ा पानी नाक बंद करके पीलूँ गंगी ने पानी न दिया खराब पानी से बीमारी बढ़ जाएगी इतना जानती थी परंतु यह न जानती थी कि पानी को उबाल देने से उसकी खराबी ज़ ती रहती हैं बोली यह पानी कैसे पिऊंगे न जाने कौन जानवर मरा हैं कुवे से मैं दूसरा पानी लाए देती हूँ जोखु ने आश्चर्य से उसकी ओर देखा पानी कहौ से लाएगी थाकुर और साहु के दो कुवे तो हैं क्यों एक लोटा पानी न भरन देंगे हाथ पाओ तुर भी जाते हैं तो कोई दूआर पर जोकने नहीं आता कंधा देना तो बड़ी बात है ऐसे लोग को इसे पानी भरने देंगे उद्धरन इन शब्दों में करवा सत्य था गंगी क्या जवाब देती किन्तु उसने वह बदबूदार पानी पीने को न दिया तो रात के नौ पहादुरी की बाते हो रही थी कितनी होशियारी से ठाकुर ने थानेदार को एक खास मुकदमे की नकल ले आए नाजिर और मोहतिमिम सभी कहते थे नकल नहीं मिल सकती कोई पचास मौन तक कोई सो यहो बे पैसे कोडी नकल उड़ा दी काम करने अडग चाहिए इसी समय अंधली रोशनी कोई पर आ रही थी कंगी जगत की आड में बैठी मौके का इंतजार करने लगी इस कोई का पानी सारा गौव पीता हैं किसी के लिए रोका नहीं सिर्फ ये बदनसीब नहीं भर सकते कंगी का विद्रोही दिल रिवाजी पाबंदियों और मिजबूरियों पर चोटे करने लगा हम क्यों नीच हैं और ये लोग क्यों उचे हैं इसलिए कि ये लोग गले में तागा डाल लेते हैं यहो तो जितने हैं एक से एक छोटे हैं चोड़ी ये करें जाल फरेद ये करें छूटे मुकदमे ये करें अभी इस ठाकुर ने तो उस दिन बेचार गडरिये की भेर चुरा ली थी और बाद में मार कर खा गया। इन्ही पंडित के घर में तो बारहू मास जुआ होता है। यही साहू जी तो घी में तेल मिलाकर बेचते हैं, काम करा लेते हैं, मजूरी देते नानी मरती है। किस-किस बात में हमसे उंचे हैं, हम गली-गली चि अपलोटने लगता है, परंतु घमंड यह की हम उंचे हैं। कुए पर किसी के आने की आहट हुई। कंगी की छाती धग-धग करने लगी। कहीं देख ले तो गजब हो जाए। एक लाद भी तो नीचे न पड़े। उसाने घड़ा और रसी उठाली और जुपकर चलती हु इस पर ये लोग उंचे बनते हैं। कुए पर स्त्रिया पानी भरने आई थी। इनमें बात हो रही थी। खान खाने चले और हुकम हुआ की ताजा पानी भरलाओं। खड़े के लिए पैसे नहीं है। हम लोगों को आराम से बैठे देखकर जैसे मर्दों को जलन होती हैं। हाँ, यह तो नहुआ की कलसिया उठा कर भरलाते। बस हुकम चला दिया की ताजा पानी लाओ, जैसे हम लोडिया ही तो हैं। लोडिनरा नहीं तो और क्या हो तूं। रोटी का पड़ा नहीं पाती। दस पांच रुपिये भी छीन झपटकर ले ही लेती हो। और लोडियो कैसी होती हैं। मत लजाओं, दीदी। शिन भर आराम करने को ती तर्सकर रहे जाता है। इतना काम किसी दूसरे के घर कर देती, तो इससे कहीं आराम से रहती। उपर से वह हैसान मानता। यहों काम करते करते मर जाओं पर किसी का मूम ही सीधा नहीं होता। दानो पानी भर कर चली गई, तो गंगी व्रिक्ष की छाया से निकली और कुए की जगत के पास आई, बेफिकरे चले गए थे, थाकुर भी दर्वाजा बंदर कर अंदर ओंगन में सोने जा रहे थे, गंगी निक शनिक सुख की सौसली, किसी तरहे मैदान तो साफ हुआ, अमरित चुरा लाने का, ये जो राजकुमार किसी जमाने में गया था, वह भी शायद इतनी सावधानी के साथ और समझ बूच कर न गया हो, कंगी दबे पोग कुए की जगत पर चड़ी, विजय का ऐसा अनुभव उससे पहले कभी न हुआ, उसने रस्सी का फंदा घडे में डाला, ताय बाय च अन्त में देवताओं को याद करके उसने कलेजा मजबूत किया और घड़ा कुए में डाल दिया, खड़े ने पानी में गोता लगाया, बहुत ही आहिस्ता, जरा सी आवाज न हुई, कंगी ने दो-चार हाथ जल्दी-जल्दी मारे, घड़ा कुए के मूँ तक आ पहुचा कोई बढ, शेह जोर पहलवान भी एतनी तेजी से नखी सच सकता था, गंगी जुकी की घड़े को पकड़ कर जगत पर रखे की एकायक ठाकुर साहब का दरवाजा खुल गया, शेर का मूँ इससे अधिक भयानक न होगा, गंगी के हाथ रसी छूट गई, रसी के साथ धड़ाम से पानी में गिरा और कई क्षंट तक पानी में हिलकोरे की आवाजे सुनाई देती रही, ठाकुर कौन है, कौन है, उकारते हुए कुए की तरफ जा रहे थे और गंगी जगत से कूट कर भागी जा रही थी, घर पहुँचकर देखा की लोटा मूह से लगाय वही म इलागंदा पानी रहा है, घर जमाई, हरिधन जेत की दुपहरी में उख में पानी देकर आया और बाहर बैठा रहा, घर में से धुआ उपता नजर आता था, शंट शंट की आवाज भी आ रही थी, उसके दोनों साले उसके बाद आये और घर में चले गए, दोनों सालों के लड़के भी आये और उसी तरह अंदर दाखिल हो गए, पर हरिधन अंदर न जा सका, इधर एक महीने से उसके साथ यहां जो बरताव हो रहा था और विशेशकर कल उसे जैसी फटकार सुननी पड़ी थी, वह उसके पांग में बेडियां सी डाले हुए था, कल उसकी सास ही ने तो कहा था, मेरा जी तुमसे भर गया, मैं तुम्हारी जिंदगी भर का ठीका लिए बैटी हूं क्या, और सबसे बढ़कर अपनी स्त्रीकी निश्ठूरता ने उसके हृदय के टुकडे टुकडे कर दिये थे, वह बैठी यह फटकार सुनती रही, पर एक बार तो उसके मुह से ना निकला, अम्मा, तुम क्यों इनका अपमान कर रही हो, बैटी गटगट सुनती रही, शायद मेरी दुर्गती पर खुश हो रही थी, इस घर में वह कैसे जाए, क्या फिर वही गालियां खाने, वही फटकार सुनने के लिए, और आज इस घर में जीवन के दस साल गुजर जाने पर यह हाल हो रहा है, मैं किसी से कम काम करता हूं, दोनों साले मीठी नींच सो रहते हैं और मैं बैलों को सानी पानी देता हूं, शाटी काटता हूं, बहां सब लोग पल पल पर चिलम पीते हैं, मैं आखे बंद किये अपने काम में लगा रहता हूं, संध्या समय घर वाले गाने बजाने चले जाते हैं, मैं घड़ी रात तक गाई भैसे दुहता रहता हूँ, उसका यह पुरसकार मिल रहा है कि कोई खाने को भी नहीं पूछता, उल्टे गालिया मिलती हैं, उसकी स्त्री घर में से डोल लेकर निकली और बोली जरा इसे कोई से खीच ल एक बूंट पानी नहीं है, हरिधन ने डोल लिया और कोई से पानी भर लाया, उसे जोर की भूख लगी हुई थी, समझा आप खाने को बुलाने आवेगी, मगर स्त्री डोल लेकर अंदर गई तो वहीं की हो रही हरिधन थका मांदा क्शुधा से व्याकुल पड़ा-पड़ा सो गया, सहसा उसकी स्त्री गुमानी ने आकर उसे जगाया, हरिधन ने पड़े-पड़े कहा क्या है, क्या पड़ा भी न रहने देगी या और पानी चाहिए, गुमानी कटू स्वर में बोली गुराते क्या हो, खाने को तो बुलाने आई हूँ, हरिधन ने देखा, उसके दोनु साले और बड़े साले के दोनु लड़के भूजन किये चले आ रहे थे, उसकी देह में आग लग गई, मेरी अब यह नौबत पहुँच गई कि इन लोगों के साथ बैट कर खा भी नहीं सकता, ये लोग मा अदर सतकार होता था, साले गुलाम बने रहते थे, सास मूम जोती रहती थी, स्त्री पूजा करती थी, तब उसके पास रुप्ये थे, जायदाद थी, अब बह दरिद्र है, उसकी सारी जायदाद को इन्हीं लोगों ने कूरा कर दिया, अब उसे रोटियों के भी लाले हैं उसके जी में एक ज्वाला सी उठी की इसी वक्त अंदर जाकर सास को और सालों को भिगो भिगो कर लगाए, पर जबत करके रह गया, पड़े पड़े बोला मुझे भूप नहीं है, आज न खांगा, गुमानी ने कहा न खाओगे मेरी बला से, हा नहीं तो, खाओगे तुम् मुझे उलू, बनाकर यह सब अब निकाल देना चाहते हैं, वह अब कहा जाए, क्या करे, उसकी सास आकर बोली चलकर खा क्यूं नहीं लेते जी, रूठते किस पर हो, यहां तुम्हारे नकरे सहने का किसी में बूता नहीं है, जो देते हो वह मत देना और क्या करोगे, तुम मेरे पास क्या है कि तुम मेरी जिंदगी का ठीका लोगी, जब मेरे पास भी धन था तब सब कुछ आता था, अब दरिदर हूँ, तुम क्यूं बात पूछोगी, बूरी सास भी मूँ फुला कर भीतर चली गई, तो, बच्चों के लिए बाप एक फालतूसी चीज, एक विल क्या हाल होता है, पिता के दर्शन कभी-कभी शाम सबेरे हो जाते हैं, वह बच्चे को उच्छालता है, दुलारता है, कभी गोद में लेकर या उंगली पकड़कर सेर कराने ले जाता है, और बस लही उसके करतव यकियती है, वह परदेश चला जाए, बच्चे को परवा न आदमी होना चाहिए, लेकिन माता तो अपनी ही होनी चाहिए, सोलों आने अपनी, वही रूप, वही रंग, वही प्यार, वही सब कुछ, वह अगर नहीं है तो बालक के जीवन का स्रोत मानु सूख जाता है, फिर वह शिव का नंदी है, जिस पर फूई या जल चड़ाना ल ही उसे मालूम हुआ, मैं कितना निस्सहाय हूँ, जैसे उस पर उसका कोई अधिकार ही न रहा हो, पहनों के विवाह हो चुके थे, हाई कोई दूसरा न था, वेचारा अकेले घर में जाते भी दरता था, मा के लिए रोता था, पर मा की परच्छाईं से दरता था, जिस कोट करना पड़ता, बुव बार-बार पूछती बेटा, कुछ खाओगे, बाप पी अब उसे ज्यादा प्यार करता, उसके लिए अलग एक गाय मंगवा दी, कभी-कभी उसे कुछ पैसे दे देता की जैसे चाहे खर्च करे, पर इन मरहमों से वह घावन पूरा होता था, जिसने उसकी आत्मा को आहत कर दिया था, यह दुलार और प्यार उसे बार-बार मा की याद दिलाता, मा की गुड़कियों में जो मजा था, वह क्या इस दुलार में था, मा से मानकर, लड़कर, ठुनक कर, रूटकर लेने में जो आनंद था, वह क्या इस पिक्षादान में था, पह पर दुनिया बदल गई, एक नई स्त्री जिसे लोग उसकी माता कहते थे, उसके घर में आई और देखते देखते एक काली घटा की तरह उसके संकुचित भूमंडल पर छा गई सारी हरियाली, सारे प्रकाश पर अंधकार का परदा पड़ गया, हरिधन ने इस नकली मा से बात तक न की, कभी उसके पास गया तक नहीं, एक दिन घर से निकला और ससुराल चला आया, बाप ने बार बार बुलाया, पर उनके जीते जीवह फिर उस घर में न गया, जिस दिन उसके पिता के देहांत की सूचना मिली, उसे एक प्रकार का इश्या में हर्ष हुआ, उसकी भूतियों से परिपूर्ण कर दिया, मरू भूमी में हरियाली उत्पन हो गई, सालियों की चुहल में, सास के स्नेह में, सालों के वाक विलास में और स्त्री के प्रेम में उसके जीवन की सारी आकानक्शाएं पर री हो गई, सास कहती बेटा, तुम इस घर को अपना ही समझो तुम ही मेरी आँखों के तारे हो, वह उससे अपने लड़कों की, बहुओं की शिकायत करती, वह दिल में समझता था, सास ची मुझे अपने बेटों से भी ज्यादा चाहती हैं, बाप के मरते ही वह घर गया और अपने हिस्से की जायदाद को कूड़ा करके, रुपयों की थेली लिए हुए आ गया, अब उस का दूना आदर सतकार होने लगा, उसने अपनी सारी संपत्ती सास के चरणों पर अरपन करके अपने जीवन को सार्थक कर दिया, अब तक उसे कभी कभी घर की याद आ जाती थी, अब भूलकर भी उसकी याद न आती, मानो वह उसके गाओं के लोग दातों तले उंगली दबाते थे, उसके ससुर का भाग बखानते, जिसे ऐसा दामाद मिल गया, लेकिन जियों जियों दिन गुजरते गए, उसका मान सम्मान खटता गया, पहले देवता, फिर घर का आदमी अंत में घर का दास हो गया, रोटियों में भी बा पर ताब दे रहे हैं, केवल मैं ही दूद की मक्की बना दिया गया हूं, तो उसके अंतहस तल से एक लंबी ठंडियाह निकल आती, अभी उसकी उम्र पचीस ही साल की तो थी, इतनी उम्र इस घर में कैसे गुजरेगी, और तो और उसकी स्तरी ने भी आँखे फेरी, यह उस विपत्ती का सबसे क्रूर द्रिश्य था, कीम, हरिधन तो उधर भूखा प्यासा, चिंता दाह में जल रहा था, इधर घर में सास्ची और दोनु सालों में बाते हो रही थी, गुमानी भी हामे हा मिलाती जाती थी, बड़े साले ने कहा हम लोगों की बराबरी करते हैं, यह साले बोले मजूर हो तो आदमी घुड के भी, जाटे भी अब इनसे कोई क्या कहे, न जाने इनसे कभी पिंच शूटेगा भी या नहीं, अपने दिल में समझते होंगे, मैंने दो हजार रुप्ये नहीं दिये हैं, यह नहीं समझते कि उनके दो हजार कपके उड़ चुके, सावा सेर तो एक जुन को चाहिए, सास ने गंभीर भाव से कहा बड़ी भारी खोराख है, गुमानी माता के सिर से जुन निकाल रही थी, सुलगते हुए हृदय से बोली निकम में आदमी को खाने के सिवा और काम ही क्या रहता है, बड़े खाने की कोई बात नहीं है, जिसक अपनी राह लीजिये, आपका करजा नहीं खाया है, गुमानी घरवालों की ऐसी ऐसी बाते सुनकर अपने पती से द्वेश करने लगी थी, अगर वह बाहर से चार पैसे लाता, तो इस घर में उसका कितना मान समान होता, वह भी रानी बन कर रहती, ना जाने क्यूं कहीं बा अधान था, वह भी उन्हीं शब्दों में विचार करती, इस समस्या को उन्हीं आखों से देखती जैसे उसके घरवाले देखते थे, सच तो, दो हजार रुपिये में क्या किसी को मोल ले लेंगे, दस साल में दो हजार होते ही क्या हैं, दो सो ही तो साल भर के हुए, क्या द आदमी साल भर में दो सो भी न खाएंगे, फिर कप, डे लत्ते, दूग घी, सभी कुछ तो है, दस साल हो गए, एक पीतल का चल्ला नहीं बना, घर से निकलते तो जैसे इनके प्रान निकलते हैं, जानते हैं जैसे पहले पूजा होती थी वैसे ही जनम भर होती रहीगी, यह नहीं सोचते की पहले और बात की अब और बात है, बहुतो पहले ससुराल जाती है तो उसका कितना महतम होता है, उसके डोली से उत्रत, ही बाजे बचते हैं, गाउं मुहले की औरते उसका मूह देखने आती हैं और रुपिये देती हैं, महीनों उसे घर भर से अच्छा खान को मिलता है, अच्छा पहनने को कोई काम नहीं लिया जाता, लेकिन चह महीनों के बाद कोई उसकी बाद भी नहीं पूछता, वह घर भर की लोडी हो जाती है, उनके घर में मेरी भी तो वही गती होती, फिर काहिकारा, जो यह कहो कि मैं तो काम करता हूं, तो तुम्हारी यह नहीं कि जब जी में आया, कुछ काम किया, जब जी में आया, पढ़कर सो रहे। पान नहीं खोली, हमेशा गुलामों की तरह हात बाध हाजिर रहा, वहाज एकाई कितना आत्मा भिमानी हो जाए, यह उनको चौका देने के लिए काफी था। अब बड़े साले भी गर्म पड़े तुम्हें किसी ने यहाँ बाध तो नहीं रखा है। अबकी हरिधन लाजवाब हुआ, कोई बात न सूझी। बड़े ने फिर उसी धंग से कहा अगर तुम यह चाहो की जन भर पाहुने बने रहो और तुम्हारा वैसा ही आदर सतकार ह तो यह हमारे वश्की बात नहीं है। छोटे साले ने कहा अमा भी तो आई थी। तुमने कह दिया, मुझे भूफ नहीं है, तो क्या करती। सास बीतर से लपकी चली आ रही थी। यह बात सुनकर बोली कितना कहकर हार गई, कोई उठे न तो मैं क्या करूँ। हरिधन ने विश्क खून और आग से भरे हुए स्वर में कहा मैं तुम्हारे लड़कों का जूठा खाने के लिए हूँ। मैं कुट्ता हूँ की तुम लोग खाकर मेरे सामने रूखी रोटी का टुकड़ा फेक दो। बुढिया ने एक्ट कर कहा तो क्या तुम लड़कों की बराबरी करोगे। हरिधन पर आस्थ हो गया। बुढिया ने एक ही वाग प्रहार में उसका काम तमाम कर दिया। उसकी तनी हुई भवे धीली पड़ गई, आखों की आख बुझ गई, फिड़कते हुए न तुने शांत हो गए। किसी आहत मनुष्य की भाती वह जमीन पर गिर पड़ा। क्या तुम मेरे लड़कों की बराबरी करोगे। यह वाक्य एक लंबे भाले की तरह उसके हृदय में चुपता चला जाता था, न हृदय का अंत था, न उस भाले का। आज, सारे घर ने खाया, पर हरिधन न उठा। सास ने मनाया, सालियों ने मनाया, ससुर ने मनाया, दूनु साले मनाकर थक गए। हरिधन न उठा, वहीं द्वार पर एक टाट पर पड़ा था, उसे उठा कर सबसे अलग कुए पर ले गया और जगत पर बिच्छा कर पड़ा रहा, राद भीग चुकी थी, अनन्द प्रकाश में उजवल तारे बालकों की भाती क्रीडा कर रहे थे, कोई नाचता था, कोई उ जाने कहां छिप जाता था, हरिधन को अपना बच्पन याद आया, जब वह भी इसी तरह क्रीडा करता था, उसकी बाल स्मृतियां उन्हीं चमकीले तारों की भाती प्रजवलित हो गई, वह अपना छूटा सा घर, वह आम के बाग, जहां वह केरियां चुना करता था, वह म जहां वह कबर्डी खेला करता था, सब उसे याद आने लगे, फिर अपनी सनहमय माता की सदय मूर्ती उसके सामने खड़ी हो गई, उन आखों में कितनी करुना थी, कितनी दया थी, उसे ऐसा जान पड़ा मानू माता आखों में आंसु भरे, उसे च्छाती से लगा लेने के हाथ फैलाए उसकी ओर चली आ रही है, वह उस मधूर भावना में अपने को भूल गया, ऐसा जान पड़ा मानू माता ने उसे च्छाती से लगा लिया है, और उसके सिर पर हाथ फेर रही है, वह रोने लगा, फूट फूट कर रोने लगा, उसी आत्मसमोहित दशा में उसक वहां मेरे लिए जगह नहीं है, सहसा गुमानी ने आकर पुकारा क्या सो गए तुम, नौज किसी को ऐसी राक्षसी मींद आए, चलकर खा क्यूं नहीं लेते, कब तक कोई तुम्हारे लिए बैठा रहे, हरिधन उसका अपना जगत से क्रूर प्रत्यक्ष में आ गया, वही कुई की जगत थी, वही फटा हुआ टाट और गुमानी सामने खड़ी कह रही थी, कब तक कोई तुम्हारे लिए बैठा रहे, हरिधन उट बैठा और मानु तलवार म्यान से निकाल कर बोला भला तुम्हें मेरी सुद्ध तो आई, मैंने तो कह दिया था, मुझे भूफ न नहीं है, गुमानी तो कैद दिन न खाओगे, अब इस घर का पानी भी न पियूँगा, तुझे मेरे साथ चलना है या नहीं, उद्धरन, रिर संकल्प से भरे हुए इन शब्दों को सुनकर गुमानी सहम उठी, बोली कहा जा रहे हो, हरिधन ने मानो नशे में कहा तुझे इससे क्या मतलब, मेरे साथ चलेगी या नहीं, फिर पीछे से न कहना, मुझसे कहा नहीं, गुमानी आपत्ती के भाव से बोली तुम बताते क्यों नहीं, कहा जा रहे हो, तुम मेरे साथ चलेगी या नहीं, जब तक तुम बता न दोगे, मैं नहीं जाँगी, तो मालूम हो गया, तुम नहीं जाना चाहती, मुझे इतना ही पूछना था, नहीं अब तक मैं आधी दूर निकल गया होता, यह कहकर वह उठा और अपने घर की ओर चला, गुमानी पुकारती रही, सुन लो, सुन लो, पर उसने पीछे फिरकर भी न देखा, शे, तीस मील की मंजिल हरिधन पांच खंटों में तै की, जब वह अपने गाउं की अमराईयों के सामने पहुचा, तो उसकी मात्र भावना उशा की सुनहरी गोद में खेल रही थी, उन व्रिक्षों को देखकर उसका विवल हृदय नाचने लगा, मंदिर का वह सुनहरा कलश देखकर वह इस तरह मानो एक छलांग में उसके उपर जा पहुचेगा, वह वेग में दोड़ा जा रहा था, मानो उसकी माता गोद फैलाए उसे बुला रही हो, जब वह आमों के बाग में पहुचा, जहां डालियों पर बैट कर वह हाथी की सवारी का आनन पाता था, जहां की कच्ची वेरोन औ और लिसोरों में एक स्वरगिय स्वाद था, तो वह बैट गया और भूमी पर सिर जुका कर रोने लगा, मानो अपनी माता को अपनी वी, पत्ती कथा सुना रहा हो, वहां की वायू में, वहां के प्रकाश में, मानो उसकी विराट रूपिनी माता व्याप्त हो रही थी, वह उसने उसके शोकात, हृदे को बालोत साह से भर दिया, वह एक पेड़ पर चड़ गया और अधर से आम तोड़ तोड़ कर खाने लगा, सास के वह कठोर शब्द, स्त्री का वह निश्ठु राघात, वह सारा अपमान वह भूल गया, उसके पाउंग फूल गय थे, तलवों म जलन हो रही थी, पर इस आनंद में उसे किसी बात का ध्यान न था, सहसा रखवाले ने पुकारा वह कौन उपर चड़ा हुआ है रे, उतर अभी नहीं तो ऐसा पत्थर खींच कर मारूंगा की वही थंडे हो जाओगे, उसने कई गालियां भी दी, इस फटकार और इन गालि से भरी हुई हसी उसने बहुत दिन से न हसी थी, रखवाले को वह हसी परिचित सी मालूं हुई, मगर हरिधन यहां कहां, वह तो ससुराल की रोटियां तोड रहा है, कैसा हसोड़ा था, कितना चिबिला, न जाने बेचारे का क्या हाल हुआ, पेड की डाल से तालाब में कू से उतर आओ, वह गालियां देने जा रहा था कि एक गुठली आकर उसके सिर पर लगी, सिर सहलाता हुआ बोला यह कौन सैतान है, नहीं मानता ठहर तो, मैं आकर तेरी खबर लेता हूँ, उसने अपनी लकडी नीचे रख दी और बंदरों की तरह चटपट उपर चड़ गया देखा तो हरिधन बैठा मुस्किरा रहा है, चकित होकर बोला अरे हरिधन, तुम यहां कब आए, इस पेड़ पर कब से बैठे हो, दोनों बचपन सखा वहीं गले मिले, यहां कब आए, चलो घर चलो भले आदमी, क्या वहां आम भी मैस्सर न होते थे हरिधन ने मुस्किरा कर कहा मंगरू, इन आमों में जो स्वाध है, वह और कहीं के आमों में नहीं है, गाउं का क्या रंग धंग है, मंगरू सब चैन चान है भाईया, तुमने तो जैसे नाता ही तोड लिया, इस तरह कोई अपना गाउं घर छोड देता है, जबसे तुम्ह ले दे चुका, मजूरी तो मिलेगी न, तुम्हारी गया में ही चरा दिया करूंगा, मुझे खाने को दे देना, मंगरू ने अविश्वास के भाव से कहा, अरे भाईया कैसी बात करते हो, तुम्हारे लिए जान तक हाजिर है, क्या ससुराल में अब न रहोगे, कोई चिंत तुम्हे पाकर तो निहाल हो जाएगी, अच्छाक घरवाली को भी तो लाओगे, हरिधन उसका अब मूम न देखूंगा, मेरे लिए वह मर गई, मंगरू तो दूसरी सगाई हो जाएगी, अबकि ऐसी महरिया ला दूंगा कि उसके पैर धो धोकर पियोगे, लेकिन कहीं पह हरिधन वह न आईगी, साथ, हरिधन अपने घर पहुंचा तो दोनों भाईप भाया आए, भाया आए, कहकर भीतर दोड़े और मा को खबर दी, उस घर में कदम रखते ही हरिधन को ऐसी शांत महिमा का अनुभव हुआ मानू वह अपनी मा की गोद में बैठा हुआ है, इतने दिनों ठोकरे खाने से उसका रिदय कोमल हो गया था, जहां पहले अभिमान था, आगरह था, हेकडी थी, वहाँ अब निराशा थी, पराज़ थी और याचना थी, वीमारी का जोड कम हा, चाला था, अब उस पर मामूली दवा भी असर कर सकती थी, किले की दिवारे छित अश्रय पाकर मानुत्रिप्त हो गया, शाम को विमाता ने कहा बेटा, तुम घर आ गए, हमारे धनभाग, अब इन बच्चों को पालो, मा का नाता न सही, बाप का नाता तो है ही, मुझे एक रोटी दे देना, खाकर एक कोने में पड़ी रहूंगी, तुम्हारी अम्मा से म मेरा बेहन का नाता है, उस नाते से भी तो तुम मेरे लड़के होते हो, हरिधन की मात्र विवल आँखों को विमाता के रूप में अपनी माता के दर्शन हुए, घर के एक एक कोने में मात्र स्मृतियों की छेटा चांदनी की भादी छिटकी हुई थी, विमाता का प्रॉड मुख मंडल भी उसी छेटा से रंजित था, दूसरे दिन हरिधन फिर कंधे पर हल रखकर खेट को चला, उसके मुख पर उल्लास था और आँखों में गर्व, वह अब किसी का आ, श्रित नहीं, आश्रैदाता था, किसी के द्वार का भिक्षुप नहीं, घर का रक्षक था, एक दिन उसने सुना, गुमानी ने दूसरा घर कर लिया, मां से बोला तुमने सुना काकी, गुमानी ने घर कर लिया, काकी ने कहा घर क्या कर लेगी, ठटा है, विरादरी में ऐसा अंधे, पूस की राख, हल्कुने अदाब कर स्त्री से कहा, हरिधन ने काकी, बहुत महाबीर जी को लट्टी चड़ा आओ, मैं तो डर रहा था, कजहनी रगा रहे न आपड़े, पीछे फिरकर बान ने मेरे सुले हैं, मैं बहां से कंबल कहां से आवे दा, अब उसका माग न देखुँगा, उससे कह दो, फसल पर दे देंगे, अभी नहीं, हलकु एक शन अनिश चड़ दशा में खड़ा रहा, उस सिर पर आगया, कंबल के बिनाहार में रात को वह किसी तरह सो नहीं सकता, मगर सहना मानेगा नहीं, घुर्कियां जमावेगा, गालियों देगा, बला से जाड़ों में मरेंगे, बला तो सिर से टल जाएगी, यह सा, चता हुआ वह अपना दूसरा उपाई सोचूंगा, मुनी उसके पास से दूर हट गई और ओखे तरेरती हुई बोली कर चुके दूसरा उपाई, जरा सुनून तो कौन सा उपाई करोगे, कोई खेरात दे देगा कमल, ना जान कितनी बाखी है, जो किसी तरह चुपने ही नहीं आती, मैं कहती तुम क्यूं नहीं खेती छोड़ देते, मर मर काम करो, उपज हो तो बाकी दे दो, चलो चुटी हुई, बाकी चुकाने के लिए ही तो हमारा जनम हुआ है, पेट के लिए मजूरी करों, ऐसी खेती से बाज आए, मैं रुपिय न दूंगी, न दूंगी, हलकु उदास होकर बोला तो क्या गाली खाऊंग, मुनी ने तडप कर कहा गाली किम देगा, क्या उसका राज है, मगर यह कहने के साथ ही उसकी तनी हुई भोहें धीली पड़ गई, हलकु के उस वाक्य में जो कठोर सत्य था, वहमानो एक भीशन जन्तु की भोती उसे घूर रहा था, उसने ज जाकर आले पर से रुपए, निकाले और लाकर हलकु के हाथ पर रख दिये, फिर बोली तुम छोड़ दो अब की से खेती, मजूरी में सुख से एक रोटी तो खाने को मिलेगी, किसी की धौन्स तो न रहेगी, अच्छी खेती है, मजूरी करके लाओं, वह भी उसी में जों दो उस पर धौन्स, हलकु न रुपएं लिये और इस तरह बाहर चला, मानो अपना हृदय निकाल कर देने जा रहा हूं, उस ने मजूरी से एक एक पैसा काट काट कर तीन रुपएं कंबल के लिए जमा किये थे, वह आज निकले जा रहे थे, एक एक पग के साथ उसका मस्त पानी दींता के भार से दबा जा रहा था, तो, उसकी अंधीरी रात, आकाश पर तारे भी छिठूरते हुए मालूम होते थे, हलकु अपने खेत के किनारे उख के परतों की एक छतरी के नीचे बौस के खटाले पर अपनी, पुरानी गाडे की चादर ओडे पड़ा कॉप र रहा था, दो में से एक को भी मींग नहीं आ रही थी, हलकु ने घुटनियों को गर्दन में चिपकाते हुए कहा क्यूं जबरा जाड़ा लगता है, कहता तो था घर में पुआल पर लेट रह तो यहां क्या लेने आये थे, अब खाउं ठंट मैं क्या करूं, जानते थे, मैं यहां हलुआ पूरी खाने आ रहा हूं, दोड़े दोड़े आगे आगे चले आए, अब रो नानी के नाम को, जबरा ने पड़े पड़े दुम हिलाए और अपनी कुंकुं को दीर्ग बनाता हुआ कहा कल से मत आना मेरे साथ नहीं तो ठंडे हो जा, ओगे, यह रान पच्छ पान ऐसे पड़े हैं, जिनके पास जाड़ा आए तो गर्मी से घबड़ा कर भागे, मोटे मोटे गड़े, लिहाफ कंबल, मजाल है, जाड़े का गुजर हो जाए, जिकदीर की खूबी, मजूरी हम करें, मजा दूसरे लूटें, हलकु उठा, गड़े में से जरा सी आग न चलकता हुई ओखो से देखा, हलकु आज और जाड़ा खा ले, कल से में यहाँ पुआल बिच दूंगा, उसी में घुसकर बैठना तब जाड़ा न लगेगा, जबरा ने अपने पंजो उसकी घुटनियों पर रख दिये और उसके मूम के पास अपना मूम ले गया, हलकु क कभी उस करवट पर जाड़ा किसी पिशाच की भौती उसकी छाती को दबाए हुए था, जब किसी तरना रहा गया, उसने जबरा को धीरे से उठाया और उसक सिर को थप थपा कर उसे अपनी गोद में सुला लिया, कुत्ते की देह से जाने कैसी दुरगंधा रही थी, पर व वह उसे अपनी गोद में चिपटाई हुए ऐसे सुख का अनुभव कर रहा था, जो इधर महीनों से उसे ना मिला था, जबरा शायद यह समझ रहा था कि स्वर्ग यही है, और हलकु की पवित्र आत्मा में तो उस कुत्ते के प्रती ग्रिना की गंध तक न थी, अपने किसी अभिन मित्रिया भाई को भी वह एकनी ही ततपर्ता से गले लगाता, वह अपनी दीनता से आहत न था, जिसने आज उसे इस दशा को पहुचा दिया, नहीं, इस अनुखी माइथरी ने जैसे उसकी आत, मा के सब द्वार खोल दिये थे और उनका एक-एक अनू प्रकाश से चमक रहा था, सहसा जबरा ने किसी जानवर की आहट पाई, इस विशेश आत्मियता ने उसमें एक नई स्फूर्ती पैदा कर रही थी, जो हवा के ठंडे जोकों को तुच्छ समझती थी, वह जपटकर उठा और छपरी से बाहर आकर भूंगने लगा, हलकु ने उसे कई ब चुमकार कर बुलाया, पर वह उसके पास ना आया, हार में चारो तरफ दौड दौड कर भूंगता रहा, एक क्षण के लिए हाभी जाता तो तुरंथ ही फिर दौडता, करतविय उसके हृदय में अर्मान की भाती ही उच्छल रहा था, एक घंटा और गुजर गया, रात मे शीत को हवा से धतकाना शुरू किया, हलकू उट बैठा और दोनों घुटनों को च्छाती से मिला कर सिर को उसमें छिपा लिया, फिर भी ठम, तकम न हुई, ऐसा जान पड़ता था, सारा रक्त जम गया है, दिम्यों में रक्त की जगह हिम बह रही है, उसने जुपकर में आधे भी नहीं चड़े, उपर आ जाएंगे तब कहीं सबेरा होगा, अभी पहर से उपर रात हैं, हलकू के खेट से कोई एक गोली के टपे पर आमू का एक बाग था, पत्छर शुरू हो गई थी, बाग में पत्तियों को धेर लगा हुआ था, हलकू ने सोच चलकर पत् खूब तापूम, रात को कोई मुझे पत्तियों बटारते देख तो समझे कोई भूत है, कौन जाने कोई जानवर ही छिपा बैठा हो, मगर अब तो बैठे नहीं रह जाता, उसने पास के अरहर के खेट में जाकर कई पौधे उखाड लिये, और उनका एक झाडू बनाकर हा गीचे में पत्तियों बटोर कर तापें, टोटे हो जाएंगे तो फिर आकर सोएंगे, अभी तो बहुत रात है, जबरा ने कुंग कुंग करे सहमती प्रकट की और आगेबा, गीचे की ओर चला, बगीचे में खूब अंधेरा चाया हुआ था और अंधकार में निर्दय हकाई जिबरू, तुम्हारी नाक में भी तो सुगंधा रही हैं, जबरा को कहीं जमीन पर एक हड़डी पड़ी मिल गई थी, उसे चिंचोर रहा था, हलकु ने आग जमीन पर रख दी और पत्तियों बठारने लगा, जरा देर में पत्तियों का धेर लग गया था, हाथ ठि व्रिक्ष की पत्तियों को चुचु कर भागने लगी, उस अस्थिर प्रकाश में बगीचे के विशाल व्रिक्ष ऐसे मालूम होते थे, मानो उस अथा अंधकार को अपने सिरों पर सभाले हुए हूँ, अंधकार के उस अनंत सागर में यह प्रकाश एक नौक के समान हिलता, मचलता, हुआ जान पढ़ता था, हलकु अलाव के सामने बैठा आग ताप रहा था, एक शन में उसने दोहर उताकर बगल में दबा ली, दुनु पॉफ फैला दिये, मानो ठंड को ललकार रहा हो, तेरे जी में आय सोकर, ठंड की असीन शक्ती पर विजय पाकर वह विजय ग पहले से यह उपाए न सुझा, नहीं इतनी ठंड क्यों खातें, जबर ने पूंच हिलाई, अच्छा आओ, इस अलाव को कूट कर पार करें, देखें कौन निकल जाता है, अगर जल गए बचा, तो मैं दवा न करूंगा, जबर ने उस अगनी राशी की और कातर नेत्रों से देखा, मुनी से कल न कह देना, नहीं लडाई करेगी, यह कहता हुआ वह उचला और उस अलाव के उपर से साफ निकल गया, पैरों में जरा लपट लगी, पर बह कोई बात न थी, जबर आग के गिर्द घूंकर उसके पासा खड़ा हुआ, हलकु ने कहा चलो चलो इसकी सही नहीं, उपर से कूद कर आओ, वह फिर कूदा और अलाव के इस पार आ गया, चार, पत्या जल चुकी थी, बगीचे में फिर अंधेरा चा गया था, राक के नीचे कुछ कुछ आग बाकी थी, जो हवा का जूंका आ जाने पर जरा जाग उठती थी, पर एक ख्षन में फिर आखे बंद कर लेती थी, हलकु ने फिर चादरोड ली और गर्म राख के पास बैठा हुआ एक गीच गुनगुनाने लगा, उसके बदन में गर्मी आ गई थी, पर जियों जियों शीत बढ़ती जाती थी, उसे आल से दबाए लेता था, जबरा जोर से भूंट कर खेत की औ गुर्भागा, हलकु को ऐसा मालूम हुआ की जानवरों का एक जुन्ट खेत में आया है, शायद नीलगायों का जुन्ट था, उनके कूडने, तोडने की आवाजे साफ कान में आ रही थी, फिर ऐसा मालूम हुआ की खेत में चर रही है, उनके चबाने की आवाज चर-चर नोच ही डाले, मुझे ब्रम हो रहा है, कहां, अब तो कुछ नहीं सुनाई देता, मुझे भी कैसा धोखा हुआ, उसने जोर से आवाज लगाई जबरा, जबरा, जबरा भूंगता रहा, उसके पास न आया, फिर खेत के चरे जाने की आहट मिली, अबभ अपने को धोखा न जहर लग रहा था, कैसा ददाया हुआ बैठा था, इस जाड़े पाले में खेत में जाना, जानवरों के पीछे दोड़ना असर, या जान पड़ा, वह अपनी जगह से न हिला, उसने जोर से आवाज लगाई हिलो, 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 जबरा फिर भूंग उठा, जानवर खेत चर रहे थी, फसल तैयार हैं, कैसी अच्छी खेती थी, पर ये दुश्ट जानवर उसका सर्वनाश किये डालते हैं, हलकु पक का इरादा करके उठा और दो-तीन कदम जला, पर एकाएक हवा कस ऐसा थंडा, चुभने वाला, बिच्चु के डंग का, सा जूंका लगा कि वह फि के पास शांत बैठा हुआ था, अकर्मन्यता ने रिस्सियों की भौती उसे चारो तरफ से जकर रखा था, उसी राक के पस गर्म जमीन परद, वही चादर ओर कर सो गया, सबिरे जब उसकी नीम्द खुली, तब चारो तरफ धूप फैली गई थी और मुन्मी की रही थी, क् सारे खेत का सत्यनाश हो गया, भला ऐसा भी कोई सोता है, तुम्हारे यहों मनडेयार डालने से क्या हुआ, हलकु ने बहाना किया मैं मरते मरते बचा, तुझे अपने खेत की पड़ी हैं, पेट में ऐसा दरद हुआ, ऐसा दरद हुआ की मैं नहीं जानता हूँ, दोनों फि सारे खेत की दशा देख रहे थे, मुन्ही के मुख पर उदासी च्छाई थी, पर हलकु प्रसंद था, मुन्ही ने चिंचत होकर कहा, कई गन से घर में कलह मचा हुआ था, हलकु ने प्रसंद मुख से कहा रहा, सब को थन में यहों सोना पायुमें जैसे विश्भरा हुआ थ रात को भोजन नहीं बना, दिन को मैंने स्टोव पर खिचरी डाली, पार खाया किसी नहीं, बच्चों को भी आज भूठ न थी, छोटी लड़की कभी मेरे पास आकर खड़ी हो जाती, कभी माता के पास, कभी दादी के पास, पर कहीं उसके लिए प्यार की बाते न थी, किया हो, लड़का शाम को स्कूल से आया, किसी ने उसे कुछ खाने को न दिया, न उससे बोला, न कुछ पूछा, दोनों बरामदे में मन मारे बैठे हुए थे और शायद सोच रहे थे घर में आज क्यों लोगों के हृदे उनसे इतने फिर गए हैं, हाई बहिंदी, नमें क 24 खंटे गुजर जाने पर भी शांत नहीं होता, यह शायद उनकी समझ में न आता था, छगरे की जड़ कुछ न थी, अमा ने मेरी बहन के घर तीजा भेजन के लिए जिन सामानों की सूची लिखाई, वह पत्नी जी को घर की स्थिती देखते हुए अधिक मालूम हुई, अ पुराई है, खिलोने इतने क्या होंगे, इतनी मिठाई की क्या जरूरत, उनका कहा था, जब रोजगार में कुछ मिलता नहीं, देनिरक कारियों में खीच तान करनी पड़ती है, दूब खी के बजट में तकलीफ हो गई, तो फिर तीजे में क्यों इतनी उदारता की जाए, पहले घर में दिया जला कर तब मस्जिद में जलाते हैं, यह नहीं कि मस्जिद में तो दिया जला दे और घर अंधेरा पड़ा रहे, इसी बात पर सास बहु में तकरार हो गई, फिर शाखे फूट निकी, बात कहां से कहां जा पहुँची, गड़े हुए मुर्दे उखाड तो पत्मी जी रोना धोना शुरू करती हैं, अपने नसीबों को कोसने लगती हैं, पत्मी की सी कहता हुँ तो जिनमुरीद की उपाधी मिलती है, इसलिए बारी-बारी से दोनु पक्षों का समर्थन करता जाता था, पर स्वार्थवश मेरी सहनुभूती पत्मी के साथ ही खुल कर अम्मा से कुछ न कहा सकता था पर दिल में समझ रहा था कि जाती इन ही की है, दूकान का यह हाल है कि कभी-कभी बोहनी भी नहीं होती, असामियों से टका वसूल नहीं होता, तो इन पुरानी लखीरों को पीट कर क्यूं अपनी जान संकट में डाली जाए, बार-ब पार इस ग्रहस्थी के जंजाल पर तबियत जुन जलाती थी, घर में तीन तो प्रानी है और उनमें भी प्रेम भाव नहीं, ऐसी ग्रहस्थी में तो आग लगा देनी चाहिए, कभी-कभी ऐसी सनक सवार हो जाती थी कि सब को छोड़ शार कर कहीं भाग जाओं, जब अपने सिर पड़ेगा, तब इनको होश आएगा, तब मालूम होगा की ग्रहस्थी कैसे चलती है, क्या जानता था कि यह विपत्ती जेलनी पड़ेगी नहीं विवाह का नाम ही न लेता, तरह तरह के कुचसित भाव मन में आ रहे थे, कोई बात नहीं, अम्मा मुझे परिशान करना चाहती है, बहु उनके पौर नहीं दबाती, उनके सिर में तेल नहीं डालती, तो इसमें मेरा क्या दोश? मैंने उसे मना तो नहीं कर दिया है, मुझे तो सच्चा आनंद होगा, यदी सास बहु में इतना प्रेम हो जाए, लेकिन यह मेरे वश की बात नहीं की दोननों में डाल दूँ, अगर अमा ने अपनी सास की साड़ी धूई है, उनके पौर दबाए हैं, उनकी घुर्किया खाई हैं, तो आज बह पुराना हिसाब बहु से क्यूं चुकाना चाहती हैं, उन्हें क्यूं नहीं दिखाई देता की अब समय बदल गया है, बहुए अब भयविश सास की गुलामी नहीं करती, प्रेम से चाहे उनके सिर के बाल नोच लो, लेकिन जो रोग दिखा कर उन पर शासन करना चाहो, तो वह दिन लग गए, सारे शहर में जनमाश्टनी का उत्सव हो रहा था, मेरे घर में संग्राम छिड़ा हुआ था, संध्या हो गई थी, पर घर अंधेरा पड़ा, हाँ, मनुसियत चाही हुई थी, मुझे अपनी पत्नी पर ख्रोधाया, लड़ती हो, लड़ो, लेकिन घर में अंधेरा क्यों न रखा है, जाकर कहा क्या आज घर में चिराग न जलेंगे, पत्नी ने मूँ फुला कर कहा जला क्यों नहीं लेते, तुम्ह रहते थे, पत्नी जी को अम्मा की स्टिपनी ने जामे के बाहर कर दिया, बोली जलाते होंगे मिट्टी की कुप्पी, लाल्टेन तो मैंने नहीं देखी, मुझे इस घर में आये दस साल हो गए, मैंने डाटा अच्छा चुप रहो, बहुत बढ़ो नहीं, ओहो, तुम तो ऐसा डाट रहे हो, जेसे मुझे मोल लाए हो, मैं कहती हूँ, चुप रहो, क्यूं चुप रहो, अगर एक कहूगे तो दो सुनोगे, इसी सका नाम पतिवरत है, जैसा परास्थ होकर बाहर चला आया, और अंधिरी कोटरी में बैठा हुआ, उस मनहूस खड़ी को कोसने लग जब इस कुलिच शनी से मेरा विवा हुआ था, इस अंधकार में भी दस साल का जीवन सिनिमा चितरों की भोती मेरे नीतरों के सामने दोड गया, उसमें कहीं प्रकाश की जहलक न थी, कहीं स्ने की मृदुता न थी, तो, सहसा मेरे मित्र पंदित जैदेव जी ने द्वार प सवार हो गए, जैदेव से फिर पुकारा, अरे कहां हो भाई, बोलते क्यों नहीं, कोई घर में है या नहीं, कहीं से कोई जवाब न मिला, जैदेव ने द्वार को इतनी जोर से जहंचुडा की मुझे भै हुआ, कहीं दर्वाजा चौकट बाजू समेद गिर न पड़े, फ किसी के पेरों की आहत मिली और अब की टार्च के तीवर प्रकाश से मेरा सारा कमरा भर उठा, जैदेव ने मुझे बैथे देखकर कुतूहल से पुछा, तो कहां गए थे जी, खंटों चीखा, किसी ने जवाब तक न दिया, यह आज क्या मामला है, चिराग क्यों नहीं जल मेरे सिर में दर्द था, दूकान से आकर लेते, तो नींद आ गई, और सोए तो घोडा बेचकर, मुर्दों से शर्ट लगा कर, उद्धरन, हाँ यार, नींद आ गई, मगर घर में चिराग तो जलाना चाहिए था, या उसका रिट्रेंचमेंट कर दिया, आज घर में लोग रत से हैना, हाथ ना खाली होगा, खेर चलो, कहीं जोकी देखने चलते हो, सेट कुरे मल के मंदिर में ऐसी जोकी बनी है कि देखते ही बनता है, ऐसे ऐसे शीशे और बिजली के सामान सजाए हैं कि ओखे जपक उठती हैं, सिंघासन के ठीक सामने ऐसा फोहरा लगाया है कि उ उसमें से गुलाब जल की फहारे निकलती हैं, मेरा तो चोला मस्त हो गया, सीधे तुम्हारे पास दोड़ा चला आ रहा हूं, बहुत जंकियां देखी होंगी तुमने लेकिन यह और ही चीज है, आलम फटा पड़ता है, सुनते हैं दिली से कोई चतुरकारीगर आया है, उस तुम तो यार, बहुत दिख करते हो, इसी मारे में चुपचाप पड़ा था कि किसी तरह यह बलाट ले, लेकिन तुम सिर पर सवार हो गए, कहा दिया, मैं न जाँगा, और मैंने कह दिया, मैं जरूर लजाँगा, मुझ पर विजय पाने का मेरे मित्रों को बहुंत आसान नुस्खा है, यो हाथा पाइप धींगा मुश्ती, ढौल धपे में किसी से पीछे रहने वाला नहीं हूँ, लेकिन किसी ने मुझे गुद-गुदाया और परास्त हुआ, फिर मेरी कुछ नहीं चलती, मैं हाथ जोडने लगता हूँ, गिग्याने लगता हूँ, और कभी-क अभी रोने भी, लगता हूँ, जैदेव ने वही नुस्खा आजमाया और उसकी जीत हो गई, संदी की वही शर्थ ठहरी की में चुपके से जोकी देखने चला चलूँ, तीन, सेट कूरेलाल उन आदमियों में हैं, जिनका प्रातः को नाम ले लो तो दिन भर भोजन न मिल उनके मिखी चूसपने की सेकड़ों ही दन तक थाय नगर में प्रचलित हैं, कहते हैं, एक बार मारवार का एक भिखारी, उनके द्वार पर डट गया की भिख्षा लेकर ही जाँगा, सेट्ची भी अड़ गय की भिख्षा न दूंगा, चाहे कुछ हो, मारवारी उन ही के द उनका पक्का था, सारा दिन द्वार पर, बेदाना पानी पड़ा रहा और अंत में वही मर गया, तब सेट जी पसीजे और उसकी ख्रिया इतनी धूंधाम से की की बहुत कम किसी ने की होगी, पिक्षुप का सत्यागरह सेट जीने के लिए वर्दान हो गया, उनके अंत करण में भक्ती का जैसे स्रोत खुल गया, अपनी सारी संपत्ती धर्मार थरपन कर दी, हम लोग ठाकुरदारे में पहुंचेक तो दर्शकों की भीर लगी हुई थी, कंदे से कंदा चिलता था, आने और जाने के मार गलग थे, फिर हमें आग घंटे के बाद भीतर जाने का अफ हो गई है, उनकी वह प्रतनिजिटित बिजली से जगमगाती मूर्ती देखकर मेरे मन में गलानी उत्पन हुई, इस रूप में भी प्रेम का निवास हो सकता है, मैंने तो रतनों में दर्प और अहंकार ही भरा देखा है, मुझे उस वक्त यही याद न रही कि यह एक करोड पती सेक का मंदिर है और धनी मनुश्य धन में लोटने वाले इश्वर ही की कल्पना कर सकता है, धनी इश्वर मा, ही उसकी श्रध्धा हो सकती है, जिसके पास धन नहीं, वह उसकी दया का पात्र हो सकता है, श्रध्धा का कदापी नहीं, मंदिर में जैदेव को सभी जानते मंदिन के ओंगन में संगीत मंदली बैठी हुई थी। केलकर जी अपने गंधर्व विद्यालय के शिश्यों के साथ तंबूरालिये बैठे थे। गुल्था की तोप की आवाज भी न सुनाई देती, वहां जैसे माधुर्य के उस प्रवाह ने सब किसी को अपने में डुबा लिया। जो जहां था, वही मंत्र मुगद सा खड़ा था। मेरी कल्पना कभी इतनी सचित्र और संजीव न थी। मेरे सामने न वही बिजली का चक मगाहट नव भौतिक विभूतियों का समारोह। मेर, सामने वही यमुना का तठ्था, गुल्म लताओं का घुंगट मुव पर डाले हुए। वही मोहिनी गवे थी, वही गोपियों की जल्क रीडा, वही वन्शी की मधूर ध्वनी, वही शीतल चौधनी और वही प्यारा जिसके मुख छवी में प्रेम और वातसल्य की जियोती थी, जिसके दर्शनों ही से रिदय निर्मल हो जाते थे। लेकिन कंट सा, वर में कुछ ऐसा मादकता भरा लालित्य था कि प्रत्येक स्वर मुझे रोमान्चित कर देता था। कंट स्वसर में इतनी जादु शक्ती है, इसका मुझे आज कुछ हनुभव हुआ। मन में एक नए संसार की स्रिष्टी होने लगी, जहां आनन्द ही आनन्द है, प्रेम ही प्रेम, त्याग ही त्याग। ऐसा जान पड़ा, दू, ख केवल चित की एक वृत्ती है, सत्य है केवलान। न, एक स्वच करुना भरी को मलता, जैसे मन को मसोसने लगी। ऐसी भावना मन में उठी की वहां जितने सज्जन बैठे हुए थे, सब मेरे अपने हैं, अभिन हैं। फिर अतीत के गर्ब से मेरे भाई की स्मृती मूर्ती निकल आई। मेरा छोटा भाई बहुत दिन हुए, मुझसे लड़कर, घर की जमा जथा लेकर रंगून भाग गया था, और वहीं उसका देहांत हो गए। या था, उसके पाश्विक विवहारों को याद करके मैं उम्मत हो उठता था। उसे जीता पा जाता तो शयद उसका खूम पी जा जो जो कटू, नीच और ब्रिनास। पद व्यवहार किये थे, वह सब मुझे गए। मन में केवल यही भाव ना थी, मेरा भाईया कितना दूखी है। मुझे इस भाई के प्रती कभी इतनी ममता न हुई थी, फिर तो मन की वह दशा हो गई, जिसे विहवलता कह सकते हैं। श सभी जैसे मेरे गले में लिप्ट-लिप्ट कर हंस रहे थे। फिर विद्या पत्नी की मूर्ती मेरे सामनरे आ खड़ी हुई, वह मूर्ती जिसे दस साल पहले मैंने देखा था, उन ओखों में वही विकल कमपन था, वही संदिग्ध विश्वास कपोलों पर वही लज्जा ल में जाग उठी, मधूर स्मृतियों का जैसे स्रोटसा खुल गया, जी ऐसा तरिपा की इसी समय जाकर विद्या के चरणों पर सिर रगड कर रोओं और रोते रोते बेसुध हो जाओं, मेरी ओखे सजल हो गई, मेरे मुन से जो कटुश अब्दनी कले थे, वह सब जैसे ही र आज में उठाया, काना बंध हो गया, सब लोग उठुट कर जाने लगे, मैं कल्पना सागर में ही दूबा रहा, सहसा जैदेव ने पुकारा, चलते हो, या बैठे ही रहोगे गुली डंडा, हमारे अंग्रेजी दोस्त माने या न माने मैं तो यही कहूंगा कि गुली डंडा सब खेलों का राजा है अब भी कभी लड़कों को गुली डंडा खेलते देखता हूं, तो जी लोट पोट हो जाता है कि इनके साथ जाकर खेलने लगूं ना लान की जरूरत, ना कोट की, ना नेट की, ना थापी की मजे से किसी पेड से एक टहनी काटली, गुली बना ली और दो आदमी भी आ जाए, तो खेल शुरू हो गया विलायती खेलों में सबसे बड़ा एभे कि उसके सामान महंगे होते हैं जब तक कम से कम एक सैकरा न खर्च कीजिये, खिलाडियों में शुमार ही नहीं हो पाता यहां गुली डंडा है कि बना हरर फिटकरी के चोखा रंग देता है पर हम इंग्रेजी चीजों के पीछे ऐसे दिवाने हो रहे हैं कि अपनी सभी चीजों से अरूची हो गई स्कूलों में हर एक लड़के से तीन-चार रूपे सालाना केवल खेलने की फीस ली जाती है किसी को यह नहीं सूचता की भारतिय खेल खिलाएं जो बिना दाम कौडी के खेले जाते हैं इंग्रेजी खेल उनके लिए हैं जिनके पास धन है करीब लड़कों के सा रक्यू यह व्यसन मड़ते हो खीक है गुल्ली से आँख फूट जाने का भई रहता है तो क्या क्रिकेट से सिर्फ फूट जाने तिल्ली फट जाने टांटू जाने का भई नहीं रहता अगर हमारे माथे में गुल्ली का दागाज तक बना हुआ है तो हमारे कई दोस्त ऐसे भी हैं, जो थापी को बैसाखी से बदल बैठे यह अपनी अपनी रूची है, मुझे गुल्ली, ही सब खेलों से अच्छी लगती है और बच्पन की मीठी स्मृतियों में गुल्ली ही सबसे मीठी है वह प्रातह काल घर से निकल जाना, वह पेड़ पर चड़कर टेहनिया काटना और गुल्ली डंडे बनाना वह उत्सा, वह खिलाडियों के जमगटे, वह पदना और पदाना, वह लड़ाई जगले, वह सरल स्वभाव जिससे चूत चूत अमीर गरीब का बिलकुल भेद न रहता हाँ, जिसमें अमीराना चोचलों की, प्रदर्शन की अभिमान की गुनजाईश ही न थी, यह उसी वक्त भूलेगा जब जब, घरवाले बिगड रहे हैं, पिताजी चोके पर बैठे वेग से रोटियों पर अपना क्रोध उतार रहे हैं, अम्मा की दोड केवल द्वार तक है, लेकिन उनकी विचार धारा में मेरा अंधकार में भविश्य तुटी हुई नौक की तरह दगमगा रहा है, और मैं हूं की पदाने में मस्त हूं, न नहाने की सुधी है, न खाने की गुली है तो जरासी, पर उसमें दुनिया भर की मिठाईयों की मिठास और तमाशों का आनन भरा हुआ है मेरे हमजुलियों में एक लड़का गया नाम का था, मुझसे दो-तीन साल बड़ा होगा दुबला, बंदरों की सी लंबी-लंबी, पतली-पतली उंगलिया, बंदरों की सी चप लता, वही जहला हट, गुली कैसी ही हो, पर इस तरह लपकता था, जैसे चिपकली कीरों पर लपकती है मालूम नहीं, उसके माँ बाप थे या नहीं, कहां रहता था, क्या खाता था, पर था हमारे गुली क्लब का चैंपिन जिसकी तरफ वह आ जाए, उसकी जीत निश्चित थी, हम सब उसे दूर से आते देख, उसका दोड़ कर स्वागत करते थे और अपना गोईया बना लेते थे एक दिन मैं और गया दो ही खेल रहे थे, वह पदा रहा था, मैं पद रहा था, मगर कुछ विचितर बात है कि पदाने में हम दिन भर मस्त रह सकते हैं, पदना एक मिनिट का भी अखरता है मैंने गला चुडाने के लिए सब चाले चली, जो ऐसे अफसर पर शास्त्र विहित न होने पर भी क्षम्य हैं, लेकिन गया अपना दांग लिये बगेर मेरा पिन न चुड़ता था, मैं घर की ओर भागा, अनुने विने का कोई असर न हुआ था गया ने मुझे दोड कर पकड लिया और डंडा तान कर बोला मेरा दांग दे कर जाओ, पदाया तो बड़े बहादुर बनके पदने के बेर क्यूं भागे जाते हो, तुम दिन भर पदाओ तो मैं दिन भर पदता रहूं, उद्धरन, हाँ, तुम्हें दिन भर पद ना पड देते हो, उद्धरन, घर कैसे जाओगे, कोई दिल लगी है, दांग दिया है, दांग लेंगे, अच्छा कर मैंने अमरूद खिलाया था, वह लोटा दो, वह तो पेट में चला गया, निकालो पेट से, तुमने क्यूं खाया मेरा अमरूद, अमरूद तुमने दिया तब मैं खाया, मैं तुमसे मांगने न गया था, जब तक मेरा अमरूद न दोगे, मैं दांग न दूँगा, मैं समझता था, न्याय मेरी ओर है, आखिर मैंने किसी स्वार्थ से ही उसे अमरूद खिलाया होगा, कौन नी, स्वार्थ किसी के साथ सलूप करता है, भिक्षा तक तो पार्थ के लिए देते हैं, जब गया ने अमरूद खाया, तो फिर उसे मुझसे दांग लेने का क्या अधिकार है, रिश्वत देकर तो लोग खुन पचा जाते हैं, यह मेरा अमरूद योही हजम कर जाएगा, अमरूद पैसे के पांच वाले थे, जो गया के बाप को भी न पैसीब न होंगे, यह सरासर अन्याय था, गया ने मुझे अपनी और खीचते हुए कहा मेरा दांग देकर जाओ, अमरूद समरूद मैं नहीं जानता, मुझे न्याय का बल था, वह अन्याय पर डटा हुआ था, मैं हाथ छुडा कर भागना चाहता था, वह मुझे जाने न मैंने उसे गाली दी, उसने उससे कड़ी गाली दी, और गाली ही नहीं, एक चाटा जमा दिया, मैंने उसे दांत काट लिया, उसने मेरी पीट पर डंडा जमा दिया, में रोने लगा, गया मेरे इस अस्तर का मुकाबला न कर सका, मैंने तुरंत आंसु पोँच डाले, डंड मैं थानेदार का लड़का एक नीच जात के लॉंडे के हाथों पिट गया, यह मुझे उस समय भी अपमानजनक मालूम हा, लेकिन घर में किसी से शिकायत न की, तो उन्हीं दिनों पिताजी का वहां से तबादला हो गया, नई दुनिया देखने की खुशी में ऐसा फूला की अपने हम जोलियों से बिच्छुड जाने का बिलकुल दूख खन हुआ, पिताजी दूख खी थे, वह बड़ी आमदनी की जगह थी, अमानजी भी दूख खी थी, यहां सब चीज सस्ती थी, और मुहले की स्त्रियों से घरावसा हो, गया था, लेकिन मैं सारे खुशी के लड़कों को पीटे तो उसे जेहल हो जाए, मेरे मित्रों की फैली हुई आखे और चकित मुद्रा बतला रही थी कि मुझसे उनकी, निगाह में कितनी स्परखा हो रही थी, मानो कह रहे थे तू भागवान हो भाइक जाओ, हमें तो इसी उजड ग्राम में जीना भी है और म 20 साल गुजर गए, मैंने इंजिनियरी पास की और उसी जिले का दौरा करता हुआ उसी कस्पे में पहुचा और डाकबंगले में ठहरा, उस स्थान को देखते ही इतनी मधूर बाल स्मृतियां हृदय में जाग उठी, की मैंने छड़ी उठाई और कस्पे की सेर करने निकला आखे किसी प्यासे पतिकी भाती बचपन के उन ख्रीरा स्थलों को देखने के लिए व्याकुल हो रही थी, पर उस परिचित नाम के सिवा वहां और कुछ परिचित न था, जहां खंधर था, वहां पक के मकान खड़े थे, जहां बर्गत का पुराना पेर था, वहां अब ए उन पुराने मित्रों से गले मिलने को अधीर हो रही थी, मगर वह दुनिया बदल गई थी, ऐसा जी होता था कि उस धर्ती से लिप्ट कर रों और कहूं, तुम मुझे भूल गई, मैं तो अब भी तुम्हारा वही रूप देखना चाहता हूं, सहसा एक खुली जगह में मैं ने दो-तीन लड़कों को गुली डंदा खेलते देखा, एक प्शन के लिए मैं अपने को बिलकुल भूल गया, भूल गया कि मैं एक उंचा अफसर हूं, साहबी ठाट में, रॉब और अधिकार के आवरण में, जाकर एक लड़के से पूछा क्यूं बेटे, यहां कोई गया नाम का आदमी रहता है, एक लड़के ने गुली डंदा समेट कर सहमें हुए स्वर में कहा कौन गया, कया चमार, मैंने यूँ ही कहा हाँ हाँ वही, कया नाम का कोई आदमी है तो, शायद वही हो, हाँ, है तो, जरा उसे बुला सकते हो, लड़का दोड़ता हुआ गया और एक क्षण में एक पांच हाथ के काले देव को साथ लिये आता दिखाई दिया, मैं दूर से ही पहचान गया, उसकी और लपक ना चाहता था कि उसके गले लिप जाओं, पर कुछ सोचकर रह गया, बोला कहो गया, मुझे पहचानते हो, कया ने जुपकर सलाम किया हाँ मालिक भला पहचानूंगा क्यूं नहीं, आप मजे में हो, बहुत मजे में, तुम अपनी कहो, तिप्टी साहब का साइस हूं, मतई, मोहन, दुर्गा सब कहा हैं, कुछ खबर है, मतई तो मर गया, दुर्गा और मोहन दोनों डाकिया हो गये हैं, आप, उद्धरन, मैं तो जिले का इंजिनियर हूं, सरकार तो पहले ही बड़े जहीं थे, अब कभी गुली डंदा खेलते हो, कया ने मेरी ओर प्रश्न भरी ओखों से देखा, अब गुली डंदा क्या खेलूंगा सरकार, अब तो धंदे से छुटी नहीं मिलती, आओ, आज हम तुम खेलें, तुम पदाना, ह हमारे उपर है, वह आज ले लो, गया बड़ी मुश्किल से राजी हुआ, वह ठहरा टके का मजदूर, में एक बड़ा अफसर, हमारा और उसका क्या जोड, बेचारा जहेप रहा था, लेकिन मुझे भी कुछ कम जहेप न थी, इसलिए नहीं कि मैं गया के साथ खेलने जा र आखिर निश्चे हुआ की दोनों जने बस्ती से बहुत दूर खेलेंगे और बचपन की उस मिठाई को खूब रसले लेकर खाएंगे, मैं गया को लेकर डाकबंगले पर आया और मोटर में बैटकर दोनों मैदान की ओर चले, साथ में एक कुलहाडी ले ली, मैं गंभीर भा धारन किये हुए था, लेकिन गया इसे अभी तक मजाक ही समझ रहा था, फिर भी उसके मुख पर उत्सुकता या आनंद का कोई चिन्ह न था, शायद बहग हम दोनों में जो अंतर हो गया था, यही सोचने में मगन था, मैंने पूछा तुम्हें कभी हमारी याद आती थी ग साच कहना, कया जिपता हुआ बोला मैं आपको याद करता हजूर, किस लायक हूँ, भाग में आपके साथ कुछ दिन खेलना बदा था, नहीं मेरी क्या गिंती, मैंने कुछ उदास होकर कहा लेकिन मुझे तो बराबर तुम्हारी याद आती थी, तुम्हारा वह डंडा, जो से रसीली याद है, तुम्हारे उस डंडे में जो रस था, वह तो अबना आदर सम्मान में पाता हूँ, नधन में, इतनी देर में हम बस्ती से कोई तीन मील निकलाए, चारो तरफ सननाटा है, पश्चम और कोसो तक भीमताल फैला हुआ है, जहां आक, रह हम किसी समय कमल पहनी काट लाया, चटपट गुली डंडा बन गया, खेल शुरू हो गया, मैंने गुची में गुली रखकर उच्छा ली, गुली गया के सामने से निकल गई, उसने हाथ लपकाया, जैसे मचली पकड रहा हो, गुली उसके पीछे जाकर गिरी, यह वही गया है, जिसके हाथ गुली जैसे आप ही आकर बैठ जाती थी, वह दाहिने बाएं कहीं हो, गुली उसकी हतेली में ही पहुचती थी, जैसे गुलीों पर वशीकरन डाल देता हो, नई गुली, पुरानी गुली, छोटी गुली, बड़ी गुली, नोकतार गुली, सपाट गुली सब, उससे मिल ज जाती थी, जैसे उसके हाथों में कोई चुम्बक हो, गुलीों को खीच लेता हो, लेकिन आज गुली को उससे वह प्रेम नहीं रहा, फिर तो मैंने पदाना शुरू किया, मैं तरह तरह की धांदलियां कर रहा था, अभ्यास की कसर बेमानी से पूरी कर रहा था, कुछ जान कर उसे खुद उठा लेता और दोबारा टानर लगाता, कया यह सारी बे कायदगियां देख रहा था, पर कुछ न बोलता था, जैसे उसे वह सब कायदे कानून भूल गए, उसका निशाना कितना अच्छूप था, गुली उसके हाथ से निकल कर तंसे डंडे से आकर लगती उसके ह, ह से छूट कर उसका काम था डंडे से टकरा जाना, लेकिन आजबह गुली डंडे में लगती ही नहीं, कभी दाहिने जाती है, कभी बाएं, कभी आगे, कभी पीछे, आद घंटे पदाने के बाद एक गुली डंडे में आ लगी, मैंने धांधली की गुली डंडे में नहीं लगी, बिल्कुल पास से गई, लेकिन लगी नहीं, गया ने किसी प्रकार का असंतोष प्रकट नहीं किया, ना लगी होगी, डंडे में लगती तो क्या मैं बेइमानी करता, नहीं भाईया, तुम भला बेइमानी करोगे, बच्पन में मजाल था कि मैं ऐसा घपला करके जीता बच्ता, यहीं गया गर्दन पर चड़ बैठता, लेकिन आज में उसे कितनी आसानी से धोखा दिये चला जाता था, गधा है, सारी बाते भूल गया, सहसा गुली फिर डंडे से लगी और इतनी जोर से लगी, जैसे बंदूख छूटी हो, इस प्रमान के सामने अब कि इसी तरह की धांधली करने का साहस मुझे इस वक्त भी न हो सका, लेकिन क्यों न एक बार सब को जूट बताने की चा, इस्टा करूं, मेरा हरज की क्या है, मांग गया तो वाह वाह, नहीं दो-चार हाथ पदना ही तो पड़ेगा, अंधेरा का बहाना करके जल्दी से छुड फिर कौन दाउंग देने आता है, कया ने विजय के उल्लास में कहा लग गई, लग गई, टन से बोली, मैंने अंजान बननी की चेश्टा करके कहा तुमने लगते देखा, मैंने तो नहीं देखा, टन से बोली है सरकार, और जो किसी इट से टकरा गई हो, मेरे मुख से यह व गुली को डंडे में जोर से लगते देखा था, लेकिन गया ने मेरा कथन स्वीकार कर लिया, हाग किसी इट में ही लगी होगी, डंडे में लगती तो इतनी आवाज न आती, मैंने फिर पदाना शुरू कर दिया, लेकिन इतनी प्रत्यक्ष धांधली कर लेने के बाद गया क सरलता पर मुझे दया आने लगी, इसलिए जब तीसरी बार गुली डंडे में लगी, तो मैंने बड़ी उदारता से दाव देना तै कर लिया, कया ने कहा अब तो अंधेरा हो गया है भाईया, कल पर रखो, मैंने सोचा, कल बहुत सा समय होगा, यह न जाने कितनी देर पदा इसलिए इसी वक्त मुझ अमला साफ कर लेना अच्छा होगा, नहीं, नहीं, अभी बहुत तो जाला है, तुम अपना दाव ले लो, गुली सुझेगी नहीं, कुछ परवा नहीं, कया ने पदाना शुरू किया, पर उसे अब बिलकुल अभ्यास न था, उसने दो बार गाने का इरादा किया, पर दोनों ही बार हुच गया, एक मिनित से कम में वह दाव खो बैठा, मैंने अपनी हृदय की विशालता का परिचै दिया, एक दाव और खेल लो, तुम तो पहले ही हाथ में हुच गय, नहीं भाईया, अब अंधेरा हो गया, तुम्हारा अभ्यास कभी खेलते नहीं, खेलने का समय कहां मिलता है भाईया, हम दोनों मोटर पर जा बैठे और चिराग जलते जलते पड़ाव पर पहुच गया, चलते चलते बोला कर यहां गुली डंडा होगा, सभी पुराने खिलाडी खेलेंगे, तुम भी आओगे, जब तुम्हें फुरसत हो तभी खिलाडियों को बुलाऊं, मैंने शाम का समय दिया और दूसरे दिन मेच देखने गया, कोई दस-दस आदमियों की मंदली थी, कई मेरे लड़कपन के साथ ही निकले, अधिकान श्युवक थे, जिन्हें मैं पहचान न सका, खेल शुरू हुआ, मैं मोटर पर बैठ बैठा तमाशा देखने लगा, आज गया का खेल, उसका नए पुन्य देखकर, मैं चकेत हो गया, टानर लगाता, तो गुली आसमान से बाते करती, कल की सीवह जिजखक, वह हिचके चाहट, वह बेदिली आज न थी, लड़कपन में जो बात थी, आज उसने प्रौर्टा प युवक ने कुछ थांधली की, उसने अपने विचार में गुली लपक ली थी, गया का कहना था गुली जमीन में लगकर उचली थी, इस पर दोनों में ताल ठोकने की नौबत आए है, युवक दब गया, गया का तमत माया हुआ चेहरा देखकर दर गया, अगर वह दब न ज जाता, तो जरूर मार पीठ हो जाती, मैं खेल में न था, पर दूसरों के इस खेल में मुझे वही लड़कपन का आनंद आ रहा था, जब हम सब कुछ भूल कर खेल में मस्त हो जाते थे, अब मुझे मालूम हुआ कि कल गया ने मेरे साथ खेला नहीं, केवल खेलने का बहाना किया, उसने मुझे दया का पात्र समझा, मैंने धांदली की, बेइमानी की पर उसे जरा भी प्रूद न आया, इसलिए कि वह खेलना रहा था, मुझे खेला रहा था, मेरा मन रख रहा था, वह मुझे पदा कर मेरा कचुमर नहीं निकालना चाहता था, मैं अब अफसर हूँ यह अफसरी मेरे और उसके बीच में दीवार बन गई है, मैं अब उसका लिहाज पा सकता हूँ, अदब पा सकता हूँ, साहचर्य नहीं पा सकता, लड़कपन था तब मैं उसका समकक्ष था, यह पद पाकर अब मैं केवल उसकी दयाय योग्य हूँ, वह मुझे अपना नहीं समझता, वह बड़ा हो गया है, मैं छोटा हो गया हूँ, जयोती, विद्वा हो जाने के बाद बूटी का स्वभाव बहुत कटू हो गया था, जब बहुत जी जलता तो अपने मृत पती को कोस्ती आप तो सिधार गए, मेरे लिए यह जंजाल छोड़ गए, जब इतन जल्दी जाना था, तो ब्याह न जाने किसलिए किया, घर में भूनी भॉम नहीं, चले थे ब्याह करने, वह चाहती तो दूसरी सगाई कर लेती, अईरों में इसका रिवाज है, देखने सुनने में भी बुरी न थी, दो एक आदमी तयार भी थे, लेकिन बूटी पतिवरता कहलाने के मोह को न छूर सकी, और यह सारा क्रूद उतरता था, बड़े लड़के मोहन पर, जो अब 16 साल का था, सोहन अभी छोटा था और मैंना लड़की थी, ये दोनों अभी किसी लायक न थे, अगर यह तीनों न होते, तो बूटी को क्यों इतना कश्ट होता, जिसका थो के होते, इसे यह क्या सूझी, मोहन भरसक उसका भार हलका करने की चेश्टा करता, कायों भैसों की सानी पानी, तोना मथना यह सब कर लेता, लेकिन गूटी का मूह सीधा न होता था, वह रोज एक नएक खुचड निकालती रहती और मोहन ने भी उसकी घुड़कियों की पर रवा करना छोड़ दिया था, पती उसके सिर ग्रहस्थी का यह भार पटक कर खिम चला गया, उसे यही गिला था, वेचारी का सर्वनाश ही कर दिया, ना खाने का सुख मिला, ना पहनने उड़ने का, ना और की, सी बात का, इस घर में क्या आई, मानो भटी में पढ़ गई, उसकी वैधविय साधना और अत्रिप भोग लालसा में सदैव द्वंद्वसा मचा रहता था और उसकी जलन में उसके हृदे की सारी मृदुता जलकर भस्म हो गई थी, पती के पीछे और कुछ नहीं तो बूटी के पास चार पौच सो के गहने थे, लेकिन एक एक करके सब हाथ से निकल गए, उसी मो, अले में उसकी विरादरी में कितनी ही औरते थी, जो उससे जेठी होने पर भी गहने जहमका कर, आँखों में काजल लगा कर, मांग में सेंदुर की मो रेखा डाल कर मानो उसे जलाया करती थी, इसलिए अब उन में से कोई विद्वा हो जाती, त उत्सा में उसे विशेश आनंद मिलता था, उसकी वंचित लालसा, जलना पाकर उस चाट लेने में ही संतुष्ट होती थी, फिर यह कैसे संभव था कि वह मोहन के विशय में कुछ सुने और पेट में डाल ले, जो ही मोहन संध्या समय दूद बेचकर घर आया बूटी ने कह देखती हूं, तू अब सांड बनन, पर उतारू हो गया है, मोहन ने प्रश्ण के भाव से देखा कैसा सांड, बात क्या है, तू रूपिया से चिप चिप कर नहीं हसता बोलता, उस पर कहता है कैसा सांड, तुझे लाज नहीं आती, घर में पैसे-पैसे की तंगी है और वह उसके लिए पान लाए जाते हैं, कपड़े रंगाए जाते हैं, मोहन ने विद्रोह का भाव धारन किया, अगर उसने मुझ से चार पैसे के पान मांगे तो क्या करता, कहता की पैसे देख तो लाँगा, अपनी धूती रंगने को दी, उससे रंगाई मांगता, मोहले में एक भी एक पैसे का पान लाया, यहां पान किसके लिए लाता, क्या तेरे लिखे घर में सब मर गए, मैं न जानता था तुम पान खाना चाहती हो, संसार में एक रुपिया ही पान खाने जूग है, शौक सिंगार की भी तो उमिर होती है, बूटी जल उठी, उसे बुढिया कह द इन्ही लड़कों के पीछे उसने अपनी जवानी धूल में मिला दी, उसके आदमी को मरें आज पांच साल हुए, तब उसकी चर्ती जवानी थी, तीन बच्चे भगवान ने उसके गले मर दिये, नहीं अभी वह है के दिन की, चाहती तो आज वह भी उठलाल किये, पाव मे महावर लगाए, अनवत बिचुए पहने मतकती फिरती, यह सब कुछ उसने इन लड़कों के कारण त्याग दिया और आज मोहन उसे बुडिया कहता है, रुपिया उसके सामने खड़ी कर दी जाए, तो चुहिया सी लगे, फिर भी वह जवान है, आर बूटी बुडिया है, बोली हाँ और क्या, मेरे लिए तो अब फटे चीथडे पहनने के दिन है, जब तेरा बाप मरा तो में रुपिया से दो ही चार साल बड़ी थी, उस वक्त कोई घर लेती तो तुम लोगों का कहीं पता न लगता, गली गली भीख मांगते फिरते, लेकिन मैं कह देती हूँ, अगर तू फिर उससे बोला तो या तो तू ही घर में रहेगा या मैं ही रहूंगी, मोहनना, डरते डरते कहा, मैं उसे बात दे चुका हूँ, अम्मा, कैसी बात, सगाई की, अगर रुपिया मेरे घर में आई तो ज़ाडू मार कर निकाल दूंगी, यह सब उसकी मा की माया ह वह कुटनी मेरे लड़के को मुझसे चीने लेती है, प्रानर से इतना भी नहीं देखा जाता, चाहती है कि उसे सौत बनाकर छाती पर बैठा दे, मोहनने व्यथित कंठ में का, हाँ, आम्मा, ईश्वर के लिए चुप रहो, क्यूं अपना पानी आप खो रही हो, मैंने तो समझा था, चार दिन में मैंना अपने घर चली जाएगी, तुम अकेली पर जाओगी, इसलिए उसे लाने की बात सोच रहा था, अगर तुम्हें बुरा लगता है तो जाने दो, तू आज से यहीं आंगन में सोया कर, और गाएं भैंसे बाहर पड़ी रहेंगी, पड़ी रह जिन पकाया, मोहन ने कहा मुझे भूफ नहीं है, बूटी उसे मनाने न आई, मोहन का युवक रिदय माता के इस कठोर शासन को किसी तरह स्वीकार नहीं कर सकता, उसका घर है, ले-ले, अपने लिए वह कोई दूसरा ठिकाना ढूंद निकालेगा, रुपिया ने उसके रू मोहन को जीवन में एक मीठा स्वाद मिलने लगा, कोई काम करना होता, पर ध्यान रुपिया की ओर लगा रहता, सोचता उसे क्या दे-दे की वह प्रसन हो जाए, अब वह कौन मूह में लेकर उसके पास जाए, क्या उससे कहे कि अम्मा ने मुझे तुझ से मिलने को मना किया ह अभी कल ही तो बर्गत के नीचे दोनों में केसी कैसी बाते हुई थी, मोहन ने कहा था, रूपा तुम इतनी सुन्दर हो, तुम्हारे सो गाहक निकलाएंगे, मेरे घर में तुम्हारे लिए क्या रखा है, इस पर रुपिया ने जो जवाब दिया था, बहतो संगीत की तरह अभी उसके प्राण में बसा हुआ था, मैं तो तुमको चाहती हूँ मोहन, अकेले तुमको, पर्गने के चौदरी हो जाव, तब भी मोहन हो, मजूरी करो, तब भी मोहन हो, उसी रुपिया से आज बह जाकर कहे मुझे अब तुमसे कोई सरुकार नहीं है, नहीं, यह नहीं होगी, कैसे अच्छे बीडे लगाती है, कहीं मासुन पावे की वह रात को रुपिया के द्वार पर गया था, तो प्राण ही दे दे, दे प्राण, अपने भाग तो नहीं बखानती की ऐसी देवी बहु मिली जाती है, ना जाने क्यों रुपिया से इतना चिट्ती है, वह ज दरा पान खा लेती है, जरा साड़ी रंकर पहंती है, बस यहीं तो, चूडियों की जहनकार सुनाई दी, रुपिया आ रही है, हाँ, पही है, रुपिया उसके सिरहाने आकर बोली सो गए क्या मोहन, खड़ी भर से तुम्हारी राह देख रही हैं, आई क्यों नहीं, मोहन न आत्मा उनमत हो उठी, उसके प्रानमा, नो बाहर निकल कर रुपिया के चरनों में समर्पित हो जाने के लिए उच्छल पड़ें, देवी वर्दान के लिए सामने खड़ी है, सारा विश्वी जैसे नाच रहा है, उसे मालूम हुआ जैसे उसका शरीर लुप्त हो गया है, क तुम इस वक्त क्या करने आई, कहीं अम्मा देख ले, तो मुझे मार ही डालें, तुम आज आई खिम नहीं, आज अम्मा से लडाई हो गई, क्या कहती थी, कहती थी, रुपिया से बोलेगा तो मैं प्रान दे दूँगी, तुमने पूछा नहीं, रुपिया से किम चिर्थी अब उनकी बात क्या कहुन रूपा, वह किसी का खाना पहनना नहीं देख सकती, अब मुझे तुमसे दूर रहना पड़ेगा, मेरा जी तो न मानेगा, ऐसी बात करोगी तो मैं तुम्हें लेकर भाग जाऊंगा, तुम मेरे पास एक बार रो जाया करो, बस और मैं कुछ नहीं खटके, रुपिया भाग गई, तो मोहन दूसरे दिन सोकर उठा तो उसके हृदय में आनंद का सागरसा भरा हुआ था, वह सोहन को बराबर डांटता रहता था, सोहन आलसी था, घर के काम धंदे में जीना लगाता था, मोहन को देखते ही वह साबुन छिपा कर भाग जाने क अफसर खो, जने लगा, मोहन ने मुसकरा कर कहा धूती बहुत मेली हो गई है सोहन, थोभी को क्यों नहीं देते, सोहन को इन शब्दों में स्ने की गंधाई, थोबिन पैसे मांगती है, तो पैसे अम्मा से क्यों नहीं मांग लेते, अम्मा कौन पैसे दिये देती है, तो मु बुर्ता का स्वाद मिला, एकन्मी उठा ली और धूती को वहीं छोड़कर गाय को खोल कर ले चल, मोहन ने कहा रहने दो, मैं इसे लिए जाता हूं, सोहन ने पगहिया मोहन का, देकर फिर पूछा तुम्हारे लिए चिलम रखलाऊं, जीवन में आज पहली बार सोहन ने में बैठी घरोंदा बना रही थी, मोहन को देखते ही उसने घरोंदा बिगार दिया और अंचल से बाल शिपा कर, रिसो इधर में बरतन उठाने चली, मोहन ने पूछा क्या खेल रही थी मैना, मैना दरी हुई बोली कुछ नहीं तो, तू तो बहुत अच्छे घरोंदे बन उठा, जहां भय था, वहां विश्वास चमक उठा, जहां कटुता थी, वहां अपनापा चलक पड़ा, चारों और चेतनता दोड़ गई, कहीं आलस्य नहीं, कहीं खिन्नता नहीं, मोहन का रिदय आज प्रेम से भरा हुआ है, उसमें सुगंद का विकर्षन हो रहा है, मैना घरोंदा बनाने बैठ गई, मोह, हन ने उसके उलजे हुए बालों को सुलचाते हुए कहा तेरी गुडिया का ब्याव, कब होगा मैना, नेवता देख कुछ मिठाई खाने को मिले, मैना का मन आकाश में उड़ने लगा, जब भईया पानी मांगे तो वह लोटे को राक्र से खूब चमाचम करके पानी ले जाएगी, अम्मा पैसे नहीं देती, गुड़ा तो ठीक हो गया है, ठीका कैसे भेज़ू, कितने पैसे लेगी, एक पैसे के बता से लूंगी और एक पैसे का रंग, जोड़े तो रंगे जाएंगे की नहीं, तो दो पैसे में तेरा काम चल ज आएगा, हांक दो पैसे दे दो भाईया तो मेरी गुड़िया का ब्याख धूंधाम से हो जाए, मोहन ने दो पैसे हाथ में लेकर मैना को दिखाए, मैना लपकी, मोहन ने हाथ ऊपर उठाया, मैना ने हाथ पकड़ करना, चेक हींचना शुरू किया, मोहन ने उसे गोध में उठा लिया। मैना ने पैसे ले लिये और नीचे उतर कर नाचने लगी। फिर अपनी सहेलियों को विवाह का नेवता देने के लिए भागी। उसी वक्त बूटी गोबर का जहावा लिये आ पहुंची। मोहन को खड़े देखकर कठोर स्वर में बोली अभी तक मिटर गस्ती ही हो रही है। भेंस कब दुही जाएगी। आज बूटी को मोहन ने विद्रोह भरा जवाब न दिया। जैसे उसके मन में माधूरिय का कोई सोता सा खुल गया हो। माता को गोबर का बोज लिये देखकर उसने जहावा उसके सिर से उतार लिया। बूटी ने कहा रहने दे, रहने दे, जाकर भेंस दो, मैं तो गोबर लिये जाती हूँ। तुम इतना भारी बोज क्यूं उठा लेती हो, मुझे क्यूं नहीं बुजला लेती। माता का रिदय वातसल्य से गदगद हो उठा। तु जा अपना काम देखम मेरे पीछे क्यूं पढ़ता है। गोबर नि को से काम लोट जो तुम्हारा धर्म है। मेरी सुनता है कोई। आज मोहन बजार से दूद पहुचा कर लोटा, तो पान, कत्था, सुपारी, एक छोटा सा पांदान और थोड़ी सी मिठाय लाया। बूटी बिगर कर बोली आज पैसे कहीं फालतु मिल गय थे क्या। इस तर दो दो जवान बेटे हों, क्या वह इतना शौक भी न करे। बूटी के सूखे कठोर रिदय में कहीं से कुछ हरियाली निकलाई, एक ननही सी कोंपल थी, उसके अंदर कितना रस था। उसने मेना और सोहन को एक-एक मिठाई दे दी और एक मोहन को देने लगी। मिठाई तो मिठाई पाते ही गप से मूँ में डाल ली थी। वह केवल मिठाई का स्वात जीव पर छोड़कर कपकी गायब हो चुकी थी। मोहन को ललचाई आँखों से देखने लगी। मोहन ने आधा लड़ू तोड़कर मेना को दे दिया। एक मिठाई दोने में बच थी। बूटी पूटी ने उसे मोहन की तरफ बढ़ा कर कहा लाया भी तो इतनी सी मिठाई। यह ले-ले। मोहन ने आधी मिठाई मूँ में डाल कर कहा वा तुम्हारा हिस्सा है अम्मा। तुम्हें खाते देखकर मुझे जो आनंद मिलता है। उसमें मिठाई से ज्यादा स्वाद है। उ इस विभूती के लिए तरस्ती रही वह लड़के के राज में मिली पांदान में कई कुलहिया हैं और देखो तो छोटी छोटी चिमिचियां भी हैं उपर कड़ा लगा हुआ है जहां चाहो लटका कर ले जाओ उपर की तश्तरी में पान रखे जाएंगे ज्यों ही मोहन बाहर चला गया उसने पांदान को मांज धोकर उसमें चुना कथा भरा सुपारी काटी पान को भिगोकर तश्तरी में रखा तब एक बीड़ा लगा कर खाया उस बीड़े के रसनी जैसे उसके वैधिवय की कटुता को स्निग्ध कर दिया मन की प्रसन नता व्यवहार में उदारता बन जाती है अब वह घर में नहीं बैट सकती उसका मन इतना गहरा नहीं कि इतनी बड़ी विभूती उसमें जाकर गुम हो जाए एक पुराना आइना पड़ा हुआ था उसने उसमें मूह देखा उठों पर लाली है मूह लाल करने के लिए उसने थोड़े ही पान खाया है ध रसी टूट गई है तो बनवालो आज उसने धनिया को रसी निकाल कर प्रसन मुख से दे दी और सदभाव से पूछा लड़के के दस्त बंध हुए की नहीं धनिया धनिया ने उदास मन से कहा नहीं काकी आज तो दिन भर दस्त आए जाने दांत आ रहे हैं पानी भर ले तो चल जरा देखूं दांत ही है कि कुछ और फसाद है किसी की नजर वजट तो नहीं लगी अब क्या जाने काकी कौन जाने किसी की आँख फूटी हो चुंचाल लड़कों को नजर का बड़ा डर रहता है जिसने चुमकार कर बुलाया जट उसकी गोद में चला जाता है ऐसा हस कि तुमसे क्या कहूं कभी कभी मा की नजर भी लग जाया करती है ए नौज काकी भला कोई अपने लड़के को नजर लगाएगा यही तो तु समझती नहीं नजर आप ही लग जाती है धन्या पानी लेकर आई तो बुटी उसके साथ बच्चे को देखने चली तू अकेली है आजकर घर के काम धंदे में बड़ा अंज होता होगा, नहीं काकी, रुपिया आ जाती है, घर का कुछ काम कर देती है, नहीं अकेले तो मेरी मरन हो जाती, बूटी को आश्चर्य हुआ, रुपिया को उसने केवल तितल, समझ रखा था, रुपिया, हां काकी, बेचारी बड़ काजल से छुटी न मिलती होगी, यह तो अपनी अपनी रुची है काकी, मुझे तो इस मिस्सी काजल वाली ने जितना सहारा दिया, उतना किसी भक्तिन ने न दिया, बेचारी रात भर जाकती रही, मैंने कुछ दे तो नहीं दिया, हां, जब तक जीऊंगी, उसका जस किसका जी नहीं चाहता, ठाने पहनने की यही तो उमिर है, धनिया ने बच्चे को खटोले पर सुला दिया, बूटी ने बच्चे के सिर पर हाथ रखा, पेट में धीरे धीरे उंगली गड़ा कर देखा, नाभी पर हींग का लेप करने को कहा, रुपिया बेनिया, लाकर उस जलने लगी, बूटी ने कहा लाबेनिया मुझे दे दे, मैं डुला दूंगी तो क्या छूटी हो जाऊंगी, तू दिन भर यहां काम धंधा करती है, ठक गई होगी, तुम इतनी भली मानस हो, और यहां लोग कहते थे, वह बिनागाली के बात नहीं करती, मारे डर के तुम् मुझे जलाती, मुझे से एटती, इसे तो जैसे कुछ मालूम ही न हो, हो सकता है कि मोहन ने इससे कुछ कहा ही न हो, हाँ, यही बात है, आज रुपिया बूटी को बड़ी सुन्दर लगी, हीक तो है, अभी शौक सिंगार न करेगी तो कप करेगी, शौक सिंगार इसलिए बुरा लगता है कि ऐसे आदमी अपने भोग विलास में मस्त रहते हैं, किसी के घर में आग लग जाए, उनसे मतलब नहीं, उनका काम तो खाली दूसरों को रिझाना है, जैसे अपने रूप की दूकान सजाए, राह चलतों को बुलाती हूं की जरा इस दूकान की सेर भी कर दे जाए, ऐसे उपकारी प्राणियों का सिंगार बुरा नहीं लगता, नहीं बा, की और अच्छा लगता है, इससे मालूम होता है कि इसका रूप जितना सुंदर है, उतना ही मन भी सुंदर है, फिर कौन नहीं चाहता की लोग उनके रूप की बखान करें, किसे दूसरों क आखों में छुप जाने की लालसा नहीं होती, बूटी का योवन कप का विदा हो चुका, फिर भी यह लालसा उसे बनी हुई है, कोई उसे रस भरी आखों से देख लेता है, तो उसका मन कितना प्रसन हो जाता है, जमीन पर पाव नहीं पढ़ते, फिर रूपा तो अभी उस दिन से रूपा प्रायह दो एक बार नित्य बूटी के घर आती, बूटी ने मोहन से आगरह करके उसके लिए अच्छी सी साड़ी मंगवा दी, अगर रूपा कभी बिना काजल लगाए या बेरंगी साड़ी पहने आ जाती, तो बूटी कहती बहु बेटियों को यह बूटी ने मीठे तिरसकार से कहा चल, मैं तेरी मा की सौध बन कर जाओंगी, अमा तो बूडी हो गई, तो क्या तेरे दादा अभी जवान बैठे हैं, हाँ ऐसा, बड़ी अच्छी मिटी है उनकी, बूटी ने उसकी और रस भरी आँखों से ददेख कर पूछा अच्छा बता, मोहन से तेरा ब्याह कर दूएं, रूपा लजा गई, मुख पर गुलाब की आफ़र दा गई, दिल की रान, राइट अप पेश कर लौटा तो बूटी ने कहा कुछ हिपर प्रताप से इसाइड दुनिया का पहीं, रूपा से तेरी मुन का रख कर रहीं, आज दुनिया जो सौ साल पहले तुर्कों के आतंग से आहत हो रहा था, आज उनके गर्मरक्ट से अपना कलेजा ठंडा कर रहा है, और तुर्की सेनापती एक लाख सिपाहियों के साथ तेमुरी तेज के सामने अपनी किसमत का फैसला सुनने के लिए खड़ा है, तैमोर ने प्रचंट हो उठा, उसने बड़े-बड़े अभिमानियों का सिर नीचा कर दिया था, यह जबाब इस अफसर पर सुनने की उसे ताव न थी, इन्हें एक लाख आदमियों की जान उसकी मुट्थी में है, इन्हें वह एक क्षण में मसल सकता है, उस पर इतना अभिमान, इसका यही तो अर्थ है कि गरीबों का जीवन अमीरों के भोग विलास पर बलिदान किया जाए, वही शराब की मजले से, वही अर्मीनिया और काफ की परियां, नहीं, तैमोर ने खलीफा बायजीत का घमंड इसलिए नहीं तोड़ा है कि तुर्कों को फिर उसी मदांत स्व द्रिश्य सिर जुका लेता है, तैमोर हिंसक पश्य नहीं है, जो यह द्रिश्य देखने के लिए अपने जीवन की बाजी लगा दे, वह अपने शब्दों में धिकार भरकर बोला जिसे तुम इजज़त की जिंदगी कहते हो, वह गुनाह और जहनुम की जिंदगी है, यज उसे प्रकट कर दे, उसने एक बार कातर नेतरों से उस रूपवान युवक की ओर देखा, जो उसके पीछे खड़ा, जैसे अपनी जवानी की लगाम खीच रहा था, सान पर चड़े हुए, इस पात के समान उसके अंगंग से अतुर्क रोड की चिनगारिया निकल रही थी, यजदानी ने उसकी सूरत देखी और जैसे अपनी खीची हुई तलवार म्यान में कर ली और खून के घूंट पीकर बोला जहाँ पनाह इस वक्त फतह मंद हैं लेकिन अपराध क्षमा हो तो कहे दून की अपने जीवन के विशय में तुर्कों को तातारियों से उपदेश लेने की जरूरत नहीं। दुनिया से अलग तातार के उसर मैदानों में न त्याग और व्रत की उपासना की जा सकती है और न मैसर हुने वाले पदार्थों का बहिशकार किया जा सकता है। पर जहां खुदाने नीमतों की वर्शा की हो वहाँ उन नीमतों का भूबना करना नाशुक्री है। अगर तलवार ही सभ्यता की सनद होती तो गाल कॉम रोमनों से कहीं ज्यादा सभ्य होती। तैमोर जोर से हंसा और उसके सिपाहियों ने तलवारों पर हाथ रख लिए। तैमोर का ठहाका मौत का ठहाका था या गिरने वाले वज्ज का तड़ाका। ताता जो कोई कुछ करता है वह काफिर है जहन्नुमी है रसूल पाक हमारी जिन्दगी को पाक करने के लिए हमें सच्चा इंसान बनाने के लिए आये थे हमें हराम की तालीम देने नहीं तैम और दुनिया को इस कुफर से पाक कर देने का बीरा उठा चुका है रसूल पाक के कदमों की कसम मैं बेरहम नहीं हूँ जालिम नहीं हूँ खुंखवार नहीं हूँ लेकिन कुफर की सजा मेरे इमान में मौत के सिवा कुछ नहीं है उसने तातारी सिपहसालार की तरफ कातिल निज्रों से देखा और तक्षन एक देवसा आदमी तलवार सौत कर यजदानी के सिर पर आ पहुंचा। तातारी सेना भी तलवारी खीच खीच कर तुर्की सेना पर टूट पड़ी और दम के दम में कितनी ही लाशे जमीन पर फड़कने लगी। जिन्होंने इसके सिवा कोई गुनाह नहीं किया कि अपने खलीफा और मुल्त की हिमायत की। चारों तरफ सननाटा चा गया। एक युवक जिसकी अभी मसे भी न भीगी थी, तैमोर जैसे तेजस्वी बादशा का इतने खुले हुए शब्दों में तिरसकार करे और उसकी जबान तालू से नखीचवा ली जाए। सभी स्तंभित हो रहे थे और तैमोर सम्मोहित सा बैठा, उस युवक की ओर ताक रहा था। हुँ, हम काफिर सही लेकिन तेरे तो है क्या इसलाम जंजीरों में बंधे हुए कैदियों के कतल की इजाज़त देता है। खुदा ने अगर तुझे ताकत दी है, अक्तियार दिया है तो क्या इसलिए कि तु खुदा के बंदों का खून बहाए। क्या गुनाहगारों को कतल करके तु उन्ही सीधे रास्ते पर ले जाएगा। तुने कितनी बेहरमी से सत्तर हजार बहादूर तुरकों को धोखा देकर सुरंग से उर्वा दिया और उनके मासूम बच्चों और निरप्राद स्त्रियों को अनात कर दिया, तुझे कुछ अनुमान है। क्या यही कारनामे हैं, जिन पर तु अपने मुसल्मान होने का गर्व करता है? क्या इसी कतल, खून और बहते दरिया से तु दु दु दुनिया में अपना नाम रोशन करेगा? तूने तुरकों के खून बहते दरिया में अपने घूरों के सुम नहीं विगाए हैं, बलकि इ यह वीर तुर्कों का ही आत्मोत सर्ग है, जिसने यूरोप में इसलाम की तोहीद फैलेई। अभी नेक और बद की तमीज बाकी है, तो अपने दिल से पूछ। तुने यह जिहाद खुदा की राह में किया या अपनी हविस के लिए और मैं जानता हूँ, तुझे जो जवाब मिलेगा, वह तेरी गर्दन शर्म से जुका देगा। आज जीवन में पहली बार उसे निर्भीत शब्दों को सुनने का अफसर मिला। उसके सामने बड़े बड़े सेनापतियों, मंत्रियों और बादशाहों की जबान न खुलती थी। वह जो कुछ कहता था, वही कानून था, किसी को उसमें चूं करने की ताकत न थी। उनकी खुशामदों ने उसकी एहमन्यता को आसमान पर चड़ा दिया था। उसे विश्वास हो गया था कि खुदा ने इसलाम को जगाने और सुधारने के लिए ही उसे दुनिया में भेजा है। उसने पैगंबरी का दावा तो नहीं किया, पर उसके मन में यह भावना द्रिर हो गई थी। इसलिए जब आज एक युवक ने प्रानो का मुह छोड़कर उसकी कीरती का परदा खोल दिया, तो उसकी चेतना जैसे जागुठी। उसके मन में प्रोध और हिंसा की जगह श्रधा का उदे हुआ। उसकी आखों का एक इशारा इस युवक की जिंदगी का चिराग गुल कर सकता था। उसकी संसार विजैनी शक्ती के सामने यह दुध मुह बालक मानो अपने ननहे ननहे हाथों से समुद्र के प्रवाह को रोपने के लिए खड़ा हो। कितना हास्यासपद साहस था, पर उसके साथ ही कितना आत्म विश्वास से भरा हुआ। तैमोर को ऐसा जान पड़ा कि इस नहत्य बालक के सामने वह कितना निर्वल है। मनुश्य में ऐसे साहस का एक ही स्रोत हो सकता है और वह सत्य पर अटल विश्वास है। उसकी आत्मा दोड़कर उस युवक के दामन में चिम्च जाने के लिए अधीर हो गई। वह दार्शनिक न था, जो सत्य में शंका करता है। वह सरल सैनिक था, जो असत्य को भी विश्वास के साथ सत्य बना देता है। यजदानी ने उसी स्वर में कहा जहापना, इसकी बदजबानी का खयाल न फर्मावे। तैमोर ने तुरंट तक्त से उठकर यजदानी को गले से लगा लिया और बोला काश ऐसी गुस्ताखियों और बदजबानीों के सुनने का पहने इत्तफाक होता, तो आज इतने बेगुनाहों का खून मेरी गर्दन पर न होता। मुझे इस जवान में किसी फरिष्टे की रूह का जलवा नजर आता है, जो मुझ जैसे गुमराहों को सच्चा रास्ता दिखाने के लिए भेजी गई है। और वह लटकता रह जाएगा, उसे जैसे किसी फरिष्टे ने गूद में ले लिया। वह गदगद कंट से बोला उसे हबीब कहते हैं। तैमोर ने युवक के सामने जाकर उसका हाथ पकड़ लिया और उसे आँखों से लगता हुआ बोला मेरे जवान दोस्त तुम सच्मुच खुदा के हबीब हो, मैं वह गुनाहगार हूँ, जिसने अपनी जहालत में हमेशा अपने गुनाहों को सवाब समझा, इसलिए कि मु मुझे यकीन हो गया कि तुम्हारे ही वसीले से मैं खुदा की दरगाह तक पहुँच सकता हूँ, यह कहते हुए उसने युवक के चेहरे पर नजर डाली, तो उस पर शर्म की लाली च्छाई हुई थी, उसकर ठोरता की जगह मधूर संकोच छलक रहा था, युवक ने सिर ज चुका कर कहा यह हुजूर की कदरदानी है, वरना मेरी क्या हस्ती है। तैमोर ने उसे खीच कर अपनी बगल के तक्त पर बिठा दिया और अपने सेनापती को हुपम दिया, सारे तुर्क कैदी छोड़ दिये जाए, उनके हथियार वापस कर दिये जाया और जो माल रूटा करने लगा। और जब भोजन समाप्त हो गया, तो उसने अपने जीवन की सारी कथा रो रोकर कह सुनाई, जो आदी से अंत तक मिशृत पशुता और बरबरता के खृत्यों से भरी हुई थी। और उसने यह सब कुछ इस ब्रह्म में किया कि वह इश्वरिय आदेश का पालन कर रहा है। वह खुदा को कौन मून दिखाएगा। रोते रोते उसकी हिच्कियां बंद गई। अंत में उसने हबीब से कहा मेरे जवान दोस्त अब मेरा बेरा आप ही पार लगा सकते हैं। आपने मुझे राह दिखाई है तो मंजिल पर पहुँचाए। मेरी बादशाहत को अब आप ही संभाल सकते हैं। मुझे अब मालूम हो गया कि मैं उसे तबाही के रास्ते पर लिये जाता था। मेरी आप से यही इंतजा प्रार्थना है कि आप उसकी वजारत कबूल करें। देखिए, खुदा के लिए इंकार न कीजिएगा, वरना मैं कहीं का नहीं यजदानी ने अर्च की हुजूर इतनी कदरदानी फर्माते हैं, तो आपकी इनायत है, लेकिन अभी इस लड़के की उम्र ही क्या है। वजारत की खिदमत यह क्या एंजाम दे सकेगा। अभी तो इसकी तालिम के दिन है। इधर से इंकार होता रहा और उधर तैमोर आगर करता रहा। यजदानी इनकार्तों कर रहे थे, पर छाती फूली जाती थी। मूसा आग लेने गए थे, पैगंबरी मिल गई। कहां मौत के मुह में जा रहे थे, वजारत मिल गई। लेकिन यह शंका भी थी कि ऐसे अस्थिर्चित आदमी का क्या ठिकाना। आज खुश हु वजारत देने को तयार हैं, कल नाराज हो गए तो जान की खेरियत नहीं। उन्हें हबीब की लियाकत पर भरोसा था, फिर भी जी डरता था कि बिराने देश में न जाने कैसी पड़े, कैसी न पड़े। तरबारवालों में शड्यंत्र होते ही रहते हैं। हबीब नेक है, स लड़का नहीं लड़की थी। उसका नाम उमतुल हबीब था, जिस वक्त यजदानी और उसकी पत्नी मुसल्मान हुए, तो लड़की की उम्र कुल बारह साल की थी। पर प्रकृती ने उसे बुद्धी और प्रतिभा के साथ विचार स्वातंत्रय भी प्रदान किया था। वह जब तक सत्यासत्य की परीक्षा न कर लेती, कोई बात स्वीकार न करती। माबाप के धर्म परिवर्तन से उसे अशांती तो हुई, पर जब तक इसलाम का अच्छी तरह अध्यायन न कर ले, वह केवल माबाप को खुश करने के लिए इसलाम की दीक्षा नहीं ले सकती माबाप भी उस पर किसी तरह का दबाब न डालना चाहते थे। जैसे उन्हें अपने धर्म को बदल देने का अधिकार है, वैसे ही उसे अपने धर्म पर आरूर रहने का भी अधिकार है। दो साल तक उन्हें जो शंका गेरे रहती थी, वह मिट गई। यजदानी के कोई पुत्र न था और उस युग में जबकि आदमी की तलवार ही सबसे बड़ी अधालत थी, पुत्र का न रहना संसार का सबसे बड़ा दुर भाग्य था। यजदानी बेटे का अर्मान बेटी से पूरा करने लगा, लड़कों ही की भाती उसकी शिक्षा दीक्षा होने लगी, वह बालकों के से कपड़े पहंती, खोड़े पर सवार होती, शस्त्र विद्या सीखती और अपने बाप के साथ अकसर खलीफा बाईजीद के महलों में जाती और राजकुमारी के साथ शिका में नौकर हो गई, शस्त्र विद्या और सेना संचालन कला में इतनी निपुन्थी और खलीफा बाईजीद उसके चरित्र से इतना प्रसंथा कि पहले ही पहल उसे एक हजारी मनसब मिल गया, ऐसी युवती के चाहने वालों की क्या कमी, उसके साथ के कितने ही अफसर, राज परिवार के कितने ही युवक उस पर प्रांट देते थे पर कोई उसकी निजरों में नजिचता था, नित्य ही निकाह के पैगाम आते थे पर वह हमेशा इंकार कर देती थी, वैवाहिक जीवन ही से उसे अरूची थी कि युवतिया कितने अर्मानों से ब्याह कर लाई जाती हैं और फिर कितने निरादर से महलों में बंद कर दी जाती है, उनका भाग्य पुरुशों की दया के अधीन है, अकसर उंचे घरानों की महिलाओं से उसको मिलने जुलने का अफसर मिलता था, उनके मुख से उनकी करून कथा सुनकर वह वैवाहिक पराधीनता से और भी ग्र में कुछ नहीं जानता, इसका फैसला वही करेगी. यद्यपी एक युवती का पुरूश वेश में रहना, युवकों से मिलना जुलना, समाज में आलोचना का विशय था, पर यजदानी और उसकी स्त्री दूनु ही को उसके सतीत्व पर विश्वास था, हबीद के व्यवहा और आचार में उन्हें कोई ऐसी बात नजर ना आती थी, जिससे उन्हें किसी तरह की शंका होती. योवन की आंधी और लालसाओं के तूफान में वह 24 वर्षों की वीरबाला अपने हृदय की संपती लिए अटल और एजय खड़ी थी, मानों सभी युवक उसके सगे भाई हैं. चार, कुस्तुन तुनिया में कितनी खुशिया मनाई गई, हबीद का कितना सम्मान और स्वागत हुआ, उसे कितनी वधाईया मिली, यह सब लिखने की बात नहीं. शेहर तबाह हुआ जाता था. संभव था आज उसके महलों और बाजारों से आग की लप्ते निकलती नगर को उस कल्पनातीत विपत्ती से बिचाने वाला आदमी कितने आदर. प्रेम श्रद्धा और उल्लस का पात्र होगा, इसकी तो कल्पना भी नहीं की जा सकती. उस पर कितने फूलों और कितने लाल जवाहरों की वर्षा हुई, इसका अनुमान तो कोई कभी ही कर सकता है और नगर की महिलाएं हृदय के अक्षय भंडार से असी से निकाल निकाल कर उस पर लुटाती थी और गर्व से फूली हुई उसका मूह निहार कर अपने को धन्य मानती थी. उसने देवियों का मस्तक उंचा कर दिया था. रात को तैमोर के प्रस्ताव पर विचार होने लग जो इस समय रमनी वेश में मोहिनी बनी हुई थी, ब्रमचर्य के तेज से दीट. यजदानी ने प्रस्ताव का विरूद करते हुए कहा मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कहना चाहता, लेकिन यदि मुझे सलाह देने का अधिकार है, तो मैं सपष्ट कहता हूँ कि तुम्हें इस प्रस्ताव को कभी स्विकार न करना चाहिए, तैमोर से यह बात बहुत दिन तक छिपी नहीं रह सकती कि तुम क्या हो, उस वक्त क्या परिस्थिती होगी, मैं नहीं कह सकता, और यहां इस विशय में जो कुछ ठीकाएं होंगी, वह तुम मुझ से ज़्यादा जानती हो यहां मैं मौझूद था और कोट्सा को मुझ न खोलने देता था पर वहां तुम अकेली रहोगी और कोट्सा को मनमाने आरोप करने का अफसर मिलता रहेगा, उसकी पत्नी स्वेच्छा को इतना महत्वर न देना चाहती थी, बोली मैंने सुना है, तैमोर निगाहों का अच् कोई बात हो जाए तो सारी दुनिया हसे, यो ही हसने वाले क्या कम हैं, इसी तरह स्त्री पुरूश बड़ी देर तक उचनीच सुझाते और तरह तरह की शंकाय करते रहे लेकिन हबीब मौन साधे बैठी हुई थी, यजदानी ने समझा, हबीब भी उनसे सहमत है, इंकार की सुझना देने के लिए ही था कि हबीब ने पूछा आप तई मोर से क्या कहेंगे, यही जो यहां तै हुआ, मैंने तो अभी कुछ नहीं कहा, मैंने तो समझा, तुम भी हमसे सहमत हो, जी नहीं, आप उनसे जाकर कह दे, मैं स्वीकार करती हूँ, माता ने छाती पर हाथ रख कर कहा यह क्या गजब करती है बेटी, सोच तो दुनिया क्या कहीगी, यजदानी भी सिर्थ हाम कर बैट गए, मानो हृदय में गोली लग गई हो, मूँ से एक शब भी न निकला, हबीब त्योरियों पर बल डाल कर बोली अम्मी जान, मैं आपके हुक्म से जों भर भी मूँ नहीं फेरना चाहती, आपको पूरा अक्तियार है, मुझे जाने दे या न दे लेकिन मुल्क की खिदमत का ऐसा मौका शायद मुझे जिंदगी में फिर न मिले, इस मौके को हाथ से खो देने का अफसोस मुझे उम्र भर रहेगा, मुझे यकीन है कि अमीर तैमोर को मैं अप कुछ किया है, मजactive के अंदे जोश में किया है, आज खुदाने मुझे वह मौका दिया है कि मैं उसे दिखा दून की मजभव खिदमत का नाम है, यूच और कतल का नहीं, अपने बारे में मुझे मुझे मुतलिक अंदेशा नहीं है, मैं अपनी हिवाजत आप कर सकती हूँ मुझे दावा है कि अपने फर्ज को निकनियती से अदा करके मैं दुश्मनों की जिबान भी बंद कर सकती हूँ और मान लीजिए मुझे नाकामी भी हो तो क्या सचाय और हक के लिए कुर्बान हो जाना जिंगी की सबसे शांदार फतह नहीं है अब तक मैंने जिस उसूल पर जिंदगी बसर की है उसने मुझे धोखा नहीं दिया और उसी के फैज से आज मुझे यह दरजा हासिल हुआ है जो बड़े बड़ो के लिए जिंदगी का ख्वाब है मेरे आजमाय हुए दोस्त मुझे कभी धोखा नहीं दे सकते तैमोर पर मेरी हकीकत खुल भी जाए तो क्या खौफ मेरी तलवार मेरी हिफाज़त कर सकती है शादी पर मेरे खयाल आपको मालूम है अगर मुझे कोई ऐसा आदमी मिलेगा जिसे मेरी रूह कबूल करती हो जिसकी जात अपनी हस्तीक को खोकर मैं अपनी रूह को उंचा उठा सकूँ तो मैं उसके कदमों पर गिर कर अपने को उसकी नजर कर दूगी यजदानी ने खुश होकर बेटी को गले लगा लिया उसकी स्त्री इतनी जल्द आश्वस्त न हो सकी वह किसी तरह बेटी को अकेली न छोड़ेगी उसके साथ वह भी जाएगी युवक हबीब तैमोर का वजीर है लेकिन वास्तव में वही बादशा है तैमोर उसी की आँखों से देखता है उसी के कानों से सुनता है और उसी की अक्ल से सोचता है वह चाहता है कर लिया है क्यूंकि वह इंसाफ से जोंभर भी कदम नहीं हटाता जो लोग उसके हाथों चलती हुई न्याई की चक्की में पिस जाते हैं वे भी उससे सद्भाव ही रखते हैं क्यूंकि वह न्याई को जरूरत से ज्यादा कटू नहीं होने देता संध्या हो गई थी राज्य कर्म चारी जा चुके थे शमादान में मोम की बत्तियां जल रही थी अगर की सुगंद से सारा दिवान खाना महक रहा था हबीब उठने ही को था की चोबदार ने खबर दी हुजूर जहापनाह तशरीफला रहे हैं हबीब इस खबर से कुछ प्रसन नहीं हुआ अन्यमंत्रियों की भाती वह तैमोर की सोहवत का भूखा नहीं है वह हमेशा तैमोर से दूर रहने की चेश्टा करता है ऐसा शायद ही कभी हुआ हो कि उसने शाही दिस्तर खान पर भूजन किया हो तैमोर की मिजलिसों में भी वह कभी शरीक नहीं होता उसे जब शांती मिलती है तब एकांत में अपनी माता के पास बैटकर दिन भर का माजरा उससे कहता है और वह उस पर अपनी पसंद की मुहर लगा देती है उसने दूर पर जाकर तैमोर का स्वागत किया ताइमोर ने मसनत पर बैठते हुए कहा मुझे ताज्यूब होता है कि तुम इस जवानी में जाहिदों किसी जिन्दगी कैसे बसर करते हो हबी खुदा ने तुम्हें वह हुसन दिया है कि हसीन से हसीन नाजनीन भी तुम्हारी माशुक बनकर अपने को खुशनसीब समझेगी मालूम नहीं तुम्हें खबर है या नहीं जब तुम अपने मुश्की घूडे पर सवार होकर निकलते हो तो समरकंद की खिर्कियों पर हजारों आखे तुम्हारी एक जलक देखने के लिए मुंत्रिर बैठी रहती हैं पर तुम्हें किसी तरफ आखे उठाते नहीं देखा मेरा खुदा गवा है मैं कितना चाहता हूं कि तुम्हारे कदमों के नक्षे पर चलूँ पर दुनिया मेरी गर्दन नहीं छोड़ती मैं चाहता हूं जैसे तुम दुनिया में रहकर भी दुनिया से अलग रहते हो वैसे मैं भी रहूं लेकिन मेरे पास नवह दिल है नवह देते और यह जानते हुए भी कि तुम जो कुछ करते हो उससे बहतर कोई दूसरा नहीं कर सकता, मैं अपने गुसे को काबू में नहीं कर सकता, तुम जिधर से निकलते हो, मुहबत और रोशनी फैला देते हो, जिसको तुम्हारा दुश्मन होना चाहिए, वह तुम्हारा दो यह ताज और तक्त मेरे रास्ते के रोडे है, तो खुदा की कसम, मैं आज इन पर लात मार दूँ, मैं आज तुम्हारे पास यही दर्खवास्त लेकर आया हूँ कि तुम मुझे वह रास्ता दिखाओ, जिससे मैं सच्ची खुशी पासकूँ, मैं चाहता हूँ, तुम इसी प्रिदय तैमोर की इस करून आत्मगलानी पर द्रवित हो गया, जिसके नाम से दुनिया काप्ती है, बहो उसके सामने एक दैनिया प्रानी बना हुआ उससे प्रकाश की भीक्षा मांग रहा है, तैमोर की उस कठोर विकृत शुश्क हिनसात्मक मुद्रा में उसे एक सनिग धमधुर जयोती दिखाई दी, मानो उसका जागरत विवेक भीतर से झाक रहा हो, उसे अपना स्थिर जीवन, जिसमें उपर उठने की स्मृती ही न रही थी, इस विफल उद्योग के सामने तुच्छ जान पड़ा, उसने मुगद कंट से कहा हजूर इस गुलाम की इतनी कद्र करते हैं, यह मेरी खुषनसी भी है, लेकिन मेरा शाही महल में रहना मुनासिब नहीं। मन दोहरा कर उसने कहा तुम मेरे काबू में कभी न आओगे हबी। तुम वह परिंदा हो जो आसमान में ही उर सकता है। उसे सोने के पिंजडे में भी रखना चाहो तो फरफराता रहेगा। खैर खुदा हाफिज। वह तुरंत अपने महल की उर चला, मानो उस रत्म को सुरक खबर आई है। हबीब को शंका है कि तैमोर वहां पहुँचकर कहीं कतलयाम न कर दे। वह शांति में उपायों से इस विद्रोह को ठंडा करके तैमोर को दिखाना चाहता है कि सधभावना में कितनी शक्ती है। तैमोर उसे इस मुहिम पर नहीं भेजना चाहता लेकिन हबी मेरे जैसे लुटेरे हमेशा पैदा होते रहेंगे, लेकिन खुदा न करे, तुम्हारे दुश्मनों को कुछ हो गया, तो यह सल्तनत खाक में मिल जाएगी, और तब मुझे भी सीने में खंजर चुभा लेने के सिवा और कोई रास्ता न रहेगा। कि मुझे तुमसे इश्ट है, इसे मैं आप जान पाया हूँ. मगर इसमें क्या बुराई है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूँ. हबीब ने धड़कते हुए हरिदै से कहा अगर मैं आपकी जरूरत समझूंगा तो इत्तला दूंगा। तैमोर ने दाड़ी पर हाथ रखकर कहा जैसी तुम्हारी मर्जी लेकिन रोजाना कासिद भेजते रहना, वरना शायद मैं बेचैन होकर चला आउँ. तैमोर ने कितनी मुहबबत से हबीब के सफर की तैयारियां की, तरह तरह के आराम और तकलुफ की चीज़े उसके लिए जमा की. उस कोहिस्तान में यह चीज़े कहा मिलेंगी. वह ऐसा सनलग्म था, मानो माता अपनी लड़की को ससुराल भेज रही हो. जिस वक्त हबीब फ इसाईयों का इलाका था, मुसल्मानों ने उन्हें परास्त करके वहाँ अपना अधिकार जमा लिया था और ऐसे नियम बना दिये थे. जिससे इसाईयों को पग-पग अपनी पराधिनता का स्मरण होता रहता था. पहला नियम जजिये का था, जो हर एक इसाई को देना पड जिससे मुसल्मान मुक्त थे. दूसरा नियम यह था कि गिर्जों में घंटा न वजे. तीसरा नियम मदिरा का था, जिससे मुसल्मान हराम समझते थे. इसाईयों ने इन नियमों का क्रियात्मक विरूद किया और जब मुसल्मान अधिकारियों ने शस्त्रबल से काम लेना तो इसाईयों ने बगावत कर दी, मुसल्मान सुबेदार को कैद कर लिया और किले पर सलीवी जहंडा उड़ने लगा। हबीब को यहां आज दूसरा दिन है, पर इस समस्या को कैसे हल करे। उसका उदार हृदय कहता था, इसाईयों पर इन बंदनों का कोई अर्थ नहीं। हर एक धर्म का समान रूप से आदर होना चाहिए, लेकिन मुसल्मान इन कैदों को हटा देने पर कभी राजी न होगी। और यह लोग मान भी जाएं, तो तैमोर क्यूं मानने लगा। उसके धार्मिक विचारों में कुछ उदार्ता आई है। फिर भी वह इन कैदों को उठाना कभी मनजूर न करेगा, लेकिन क्या वह इसाईयों को सजा देकी वे अपनी धार्मिक स्वाधिनता के लिए लड़ रहे हैं। जिसे वह सत्य समझता है, उसकी हत्या कैसे करें। नहीं, उसे सत्य का पालन करना होगा, चाहे इसका नतीजा कुछ भी हो। अमीर समझेगे मैं जरूरत से ज्यादा बड़ा जा रहा हूं। कोई मुझायका नहीं। दूसरे दिन हवीब ने प्रातहकाल डंके की चोट एलान कराया जजिया माफ किया गया, शराब और घंटों पर कोई कैद नहीं है। मुसल्मानों में तहलका पड़ गया। यह कुफर है, हरामपस्ती है। अमीर तैमोर ने जिस इसलाम को अपने खून से सींचा, उसकी जड़ूंही के वजीर हबीब पाशा के हाथों खुद रही है। पांसा पलट गया, शाही फौच मुसल्मानों से जा मिली। हबीब ने इस्तिखर के किले में पनाह ली। मुसल्मानों की ताकत शाही फौच के मिल जाने से बहुत बढ़ गई थी। उन्होंने किला घेर लिया और यह समझकर की हबीब ने तैमोर से बगावत की है, तैमोर क पास इसकी सूचना देने और परिस्थिती समझाने के लिए कासिद भेजा। आठ, आधी रात गुजर चुकी थी। तैमोर को दो दिनों से इस्तिखर की कोई खबर न मिली थी। तरह तरह की शनकाएं हो रही थी। मन में पच्चतावा हो रहा था कि उसने क्यूं हवीब को अकेला जाने दिया। माना कि वह बड़ा नीतिकुशल है, पर बगावत कहीं जोर पकड़ गई तो मुठी भर आदमियों से वह क्या कर सकेगा। और बगावत यकीनन जोर पकड़ेगी। वहां के इसाई बला के सरकश है। जब उन्हें मालूम होगा कि तैमोर की तलवार मे जंग लग गया और उसे अब महलों की जिंदगी पसंद है, तो उनकी हिम्मत दूनी हो जाएगी। हबीद कहीं दुश्मनों से घिर गया, तो बड़ा गजब हो जाएगा। उसने अपने जान उपर हाथ मारा और पहलू बदल कर अपने उपर जुंचलाया। वह इतना पस् का शेर नहीं। कालिंग का शेर हो गया। हबीब फरिष्टा है, जो इंसान की गुराईयों से वाकिफ नहीं। जो रहम और साफदली और बेगर जी का देवता है, वह क्या जाने इंसान कितना शैतान हो सकता है। अमन के दिनों में तो ये बाते कौम और मुल्क को तरक्की क रास्ते पर ले जाती है पर जंग में जबकी शैतानी जोश का तूफान उठता है इन खुशियों की गुंजाईश नहीं। उस वक्त तो उसी की जीत होती है, जो इंसानी खून का रंग खेले, खेतों खलेहानों को जलाए, जिंगलों को बसाए और बस्तियों को वीरान करे अमन का कानून जंग के कानून से जुदा है, सहसा चोबदार ने इस्तखर से एक कासिद के आने की खबर दी, कासिद ने जमीन चूनी और एक किनारे अदब से खड़ा हो गया, तैमोर का रोब ऐसा च्छा गया कि जो कुछ कहने आया था, वह भूल गया, तैमोर ने तियोरि जुठा क्या कहता है, जुजिया माफ कर दिया, हाँ खुदाबंद, किसने, वजीर साहब ने, किसके हुपम से, अपने हुपम से हुजूर, हुँ, और हुजूर, शराब का भी हुपम दे दिया, हुँ, गिर्जों में घंटे बजाने का भी हुपम हो गया है, हुँ, और हुजूर हमारे मालिक हैं, अगर हमारी कुछ मदद न हुई तो वहाँ एक मुसल्मान भी जिंदा न बचेगा। मुसल्मान समझते हैं, हबीब मेरा नौकर है और मैं उसका आका हूँ। यह गलत है, जूट है। इस सल्तनत का मालिक हबीब है, तैमोर उसका अधना गुलाम है। उसके फैसले में तैमोर दस्तंदाजी नहीं कर सकता। बेशक जजिया मुवाफ होना चाहिए। मुझे मजाज नहीं कि दूसरे मजहब वालों से उनके इमान का तावान लूए। कोई मजाज नहीं है। अगर मस्जिद में अजान होती है, तो कलीसा में घंटा क्यूं बजे। घंटे की आवाज में कुफर नहीं है। काफिर वह है, जा दूसरों का हक शीन ले जो गरीबों को सताय, गुदापरस्थ है, जो मस्जिद में खुदा को बंद समझते हैं। तू समझता है, मैं कुफर बख रहा हूँ। किसी को काफिर समझना ही कुफर है। हम सब खुदा के बंदे हैं, सब। बस जाओ और उन बागी मुसल्मानों से कह दे, अगर फॉरण मोहसरा न उठा लिया था। किले की तोपों ने उसका स्वागत किया। हबीब ने समझा, तैमोर इसाईयों को सजा देने आ रहा है। इसाईयों के हाथ पाँफूले हुए थे, मगर हबीब मुकाबले के लिए तैयार था। इस वपन की रक्षा में यदी जान भी जाए, तो कोई गम नहीं। इस मुवामले पर किसी तरह का समझोता नहीं हो सकता। तैमोर अगर तलवार से काम लेना चाहता है, तो उसका जवाब तलवार से दिया जाएगा। मगर यह क्या बात है। शाही फौच सफेद जहंदा दिखा रही है। तैमोर लड़ने नहीं सुलह करने आया है। उसका स्वा माथा चून लिया और बोला मैं सब सुन चुका हूँ हवीब। तुमने बहुत अच्छा किया और वही किया जो तुम्हारे सिवा दूसरा नहीं कर सकता था। मुझे जजिया लेने का या इसायों से मजहभी हक चीनने का कोई मजाज न था। मैं आज दरबार करके इन बातो की तस्दीक कर दूंगा और तब मैं एक ऐसी तजवीज बताऊंगा जो कई दिन से मेरे जेहन में आ रही है और मुझे उमीद है कि तुम उसे मंजूर कर लोगे। मंजूर करना पड़ेगा। हबीब के चेहरे का रंग उर रहा था। कहीं हकीकत खोल तो नहीं गई। वह क् तुम में फरिष्टों का दिल है तो शेरों की हिम्मत भी है लेकिन अफसोस यही है कि तुमने यह गुमान ही क्यों किया कि तैमोर तुम्हारे फैसले को मनसूख कर सकता है। यह तुम्हारी जात है जिसने मुझे बतलाया है कि सल्तनत किसी आदमी की जायदाद नहीं बलकि एक ऐसा दरक्त है जिसकी हर एक शाक और पत्ती एक सी खुराक पाती है। दोनों किले में दाखिल हुए। सूरज डूब चुका था। आनकी आन में दरबार लग गया और उसमें तैमोर ने इसाईयों के धार्मिक अधिकारों को स्विकार किया। चारों तरफ से आवाज आ में दूआ का काम नहीं कर रहा हूं। इससे कही ज्यादा मुनासिब यह है कि आप मुझे लानत दे कि मैंने इतने दिनों तक आपके हकों से आपको महरूम रखा। चारों तरफ से आवाज आई मरहबा। मरहबा। दोस्तों, उन हकों के साथ साथ में आपकी सल्तनत भी आप करता हूं क्योंकि खुदा की निगाह में सभी इंसान बराबर है और किसी कौम या शक्स को दूसरी कौम पर हुकूमत करने का अक्तियार नहीं है। आज से आप अपने बादशाह है। मुझे उम्मीद है कि आप भी मुसलिम आबादी को उसके जायज हकों से महरूम न मगर कभी ऐसा मौका आये कि कोई जाबिर कौम आपकी आजादी छीनने की कोशिश करे तो तैमोर आपकी मदद करने को हमेशा तयार रहेगा। वह कई बार तैमोर से शोखिया कर चुका है, कई बार हंसी कर चुका है, उसकी युवती चेतना, पद और अधिकार को भूल कर चहकती फिरती है। सहसा तैमोर ने कहा हबीब, मैंने आज तक तुम्हारी हरेग बात मानी है। अब मैं तुमसे यह तजवीच करता हूँ जिसक मैंने जिक्र किया था, उसे तुम्हें कबूल करना पड़ेगा। किया गेरों के खून से भी। मेरा काम अब खत्म हो चुका। मैंने बुनियाद जमा दी इस पर महल बनाना तुम्हारा काम है। मेरी यही इलतजा है कि आज से तुम इस बादशाहत के अमीर हो जाओ, मेरी जिन्दगी में भी और मरने के बाद भी। मेरी इस बादशाहत के साथ मेरे अब रोने की रिसिवा दूसरा अवलम ना था। आपको बिलकुल वह पाँच बर्श की थी। जब विदा का देहांत हो गया। जब तुमने पहली बार भी जालम आलन किया। सोलर वर्श की अवस्था में मुखले वालों की ने सिखाया। शायद मेरे सिवा यहां के अंदर को यह बादा और पती दोनों विदा हो गया। उससे यह आशा न हो सकती थी कि वहां वह शांती के साथ रह सकेगी पर वह सब कुछ सहने और सब कुछ करने को तयार थी। काम करती, इशारों पर नाचती, सब को खुश रखने की कोशिश करती पर न जाने क्यों चचा और चची दूनों उससे जलते रहते। उसके आते ही महरी अलग कर दी गई। उसी की बातों में कुछ स्नेह का परिचय मिलता था। वह उपनी माता का स्वभाव जानता था। अगर वह उसे समझाने की चेश्टा करता या खुलम खुला मानी का पक्ष लेता तो मानी को एक खड़ी घर में रहना कठिन हो जाता इसलिए उसकी सहनुबूती मानी ही को दि परे दिन हैं। बानी ये सनेह में दूबी हुई बात सुनकर पुलकित हो जाती और उसका रोआ रोआ गोकुल को आशिरवाद देने लगता। दो, आज ललिता का विवा है। सबेरे से ही महमानों का आना शुरू हो गया है। कहनों की जहनकार से घर गूंज रहा है। मानी भी महमानों को देख देख कर खुश हो रही है। उसकी देह पर कोई अभूशन नहीं है और न उसे सुन्दर कपड़े ही दिये गए हैं, फिर अभी उसका मुख प्रसन है। आधी रात हो गई थी। विवाह का मुहूर्त निकट आ गया था। जिनवासे से चड़ावे की चीजे आई। सभी औरते उत्सुखों होकर उन चीजों को देखने लगी। ललिता को आभूशन पहिनाय जाने लगे। मानी के हृदय में जे यहां किसने बुलाया था, निकल जा यहां से। मानी ने बड़ी बड़ी यातनाय सही थी, पर आज की वह जिर्की उसके हृदय में बान की तरह चुब गई। उसका मान उसे धिक्कारने लगा। तेरे चिचुरेपन का यही पुरसकार है। यहां सोहागिनों के बीच मे तेरे आने की क्या जरूरत थी। वह खिसियाई हुई कमरे से निकली और एकांत में बैट कर रोने के लिए उपर जाने लगी। सहसा जीने पर उसकी इंद्रनाथ से मुठफेर हो गई। इंद्रनाथ गोकुल का सहपाठी और परम्मित्र था। वह भी म्योते में आया हुआ इस वक्त गोकुल को खोजने के लिए उपर आया था। मानी को वह दो बार देख चुका था और यह भी जानता था कि यहां उसके साथ बड़ा दुर्व्यवहार किया जाता है। चाची की बातों की भनक उसके कान में भी पढ़ गई थी। मानी को उपर जाते देखकर वह उ उसे सांतवना देने के लिए उपर आया मगर दर्वाजा भीतर से बंद था। उसने किवार की दरार से भीतर जाका। मानी मेज के पास खड़ी रो रही थी। उसने धीरे से कहा मानी द्वार खोल दो। मानी उसकी आवाज सुनकर कोने में छिप गई और गंभीर स्वर में बोली क्या काम है। इंद्रनात ने गगद स्वर में कहा तुम्हारे पैरों पढ़ता हूँ मानी खोल दो। यह सने हमें दूबा हुआ हुआ विनय मानी के लिए अभूत पूर था। इस निर्दय संसार में कोई उससे ऐसे विनती भी कर सकता है इसकी उसने स्वापु में भ पाथों से द्वार खोल दिया। इंद्रनात शपटकर कमरे में घुसा दीखा कि छट से पंखे के कड़े से एक रस्सी लटक रही है। उसका हृदय काम उठा। उसने तुरंत जेब से चाकु निकाल कर रस्सी काट दी और बोला क्या करने जा रही थी मानी। जानती हूँ इस अपराद का क्या दंध है। मानी ने गर्दन जुका कर कहा इस दंध से कोई और दंध कठोर हो सकता है। जिसकी सूरत से लोगों को घृना है। उसे मरने के लिए भी अगर कठोर दंध दिया जाए तो मैं यही कहूंगी कि इश्वर के दरबार में न्याय का नाम भी नह है। तुम मेरी दशा का अनुभव नहीं कर सकते। इंद्रनात की आँखे सजल हो गई। मानी की बातों में कितना कठोर सत्य भरा हुआ था। बोला सदा ये दिन नहीं रहेंगे मानी। अगर तुम यह समझ रही हूँ कि संसार में तुम्हारा कोई नहीं है तो यह तुम्ह संसार में कम से कम एक मनुश्या ऐसा है जिसे तुम्हारे प्रान अपने प्रानों से भी प्याम रहे हैं। सहसा गोकुल आता हुआ दिखाई दिया। मानी कमरे से निकल गई। इंद्रनात के शब्दों ने उसके मन में एक तूफान सा उठा दिया। उसका क्या आशय है यह उसकी समझ में ना आया। फिर भी आज उसे अपना जीवन सार्थक मालूम हो रहा था। उसके अंदकार में जीवन में एक प्रकाश का उदे हो गया। इंद्रनात को वहां बैठे और मानी को कमरे से जाते देखकर गोकुल को कुछ खटक गया। उसकी त्योरियां बदल कठोर स्वर में बोला तुम यहां कब आये। इंद्रनात ने अविचलित भाव से कहा तुम ही को खोचता हुआ यहां आया था। तुम यहां न मिले तो नीचे लोटा जा रहा था अगर चला गया होता तो इस वक्त तुम ही यह कमरा बंद मिलता और पंखे के कड़े में एक लाश लटकती हुई नजराती। गोकुल ने समझा यहां अपने अपराद के छिपाने के लिए कोई बहाना निकाल रहा है। तीवर कंट से बोला तुम यह विश्वासखात करोगे, मुझे ऐसी आशा न थी। इंद्रनात का चेहरा लाल हो गया। वह आवेश में खड़ा ह गया और बोला न मुझे यह आशा थी कि तुम मुझे पर इतना बड़ा लांचन रख दोगे। मुझे ना मालूम था कि तुम मुझे इतना नीच और कुटल समझते हो। मानी तुम्हारे लिए तिरसकार की वस्तू हो। मेरे लिए वह श्रद्धा की वस्तू है और रहीगी मुझे तुम्हारे सामने अपनी सफाई देने की जरूरत नहीं है लेकिन मानी मेरे लिए उससे कहीं पवित्र है जितनी तुम समझते हो। मैं नहीं चाहता था कि इस वक्त तुमसे ये बाते कहूं। इसके लिए और अनुकुल परिस्तितियों की राह देख रहा था। लेक इवल इतनी सी बात के लिए वह चड़ावे के गहने देखने चली गई थी। तुम्हारी माता ने उसे इस बुरी तरह जिड़का जैसे कोई कुट्टे को भी न जिड़केगा। तुम कहूगे इसमें मैं क्या करूं, मैं कर ही क्या सकता हूं। जिस घर में एक अनात स्त्री पर इतना अत्याचार हो, उस घर का पानी पीना भी हराम है। अगर तुमने अपनी माता को पहले ही दिन समझा दिया होता, तो आज यह नौबत ना आती। तुम्हें सिलजाम से नहीं बच सकते। तुम्हारे घर में आजुत सब है, मैं तुम्हारे माता पिता से कुछ बात करूंगा पर मुझे भय है की और विलंब करने में शायद मानी से हाथ थोना पड़े, इसलिए तुम्हें और तुम्हारे घर वालों को चिंता से मुक्त करने के लिए मैं आज ही यह प्रस्ताव किये देता हूँ। गोकुल के रिदय में इंद्रनात के प्रती ऐसी श्रधा क कुछ नहीं। कुछ छेपता हुआ बोला अगर अम्मा ने मानी को इस बात पर जिड़का तो वह उनकी मूर्खता है। मैं उनसे अफसर मिलते ही पूछूंगा। इंद्रनात अब पूछने पाचने का समय निकल गया। मैं चाहता हूँ कि तुम मानी से इस विशय में सलाह क करके मुझे बतला दो। मैं नहीं चाहता कि अब वह यहां क्षन भर भी रहे। मुझे आज मालूम हुआ कि वह गर्विनी प्रकृती की स्त्री है और सच पूछो तो मैं उसके स्वभाव पर मुगध हो गया हूँ। ऐसी स्त्री अत्याचार नहीं सह सकती। गोकुल ने डर पाके सर्वता योग्य नहीं हैं। इंद्रनात ने मुस्करा कर कहा जानता हूँ, सुन चुका हूँ और इसलिए तुम्हारे बाबुजी से कुछ कहने का मुझे अब तक साहस नहीं हुआ। लेकिन न जानता तो भी इसका मेरे निश्चय पर कोई असर न पड़ता। बानी विध्वा ही नहीं, अचूत हो। उससे भी गई बीती अगर कुछ हो सकती है, वह भी हो, फिर भी मेरे लिए वह रमनी रत्म है। हम छोटे छोटे कामों के लिए तजुर्बेकार आदमी खोचते हैं, जिसके साथ हमें जीवन यात्रा करनी हैं, उसमें तजुर्बेका होना एफ समझते हैं, मैं न्याय का गला घोटने वालों में नहीं हूँ, विपत्ती से बढ़कर तजुर्बा सिखाने वाला कोई विध्यालय आज तक नहीं खुला, जिसने इस विध्यालय में दिग्री ले ली, उसके हाथों में हम निश्चिंत होकर जीवन की बागडोर दे सक दा कि इस विषय में आपत्ती करें, लेकिन वे आपत्ती करें भी तो मैं अपनी किसमत अपने हाथ में ही रखना पसंद करता हूं, मेरे बढ़ों को मुझ पर अनेकों अधिकार हैं, बहुत सी बातों में मैं उनकी इच्छा को कानून समझता हूं, लेकिन जिस बात को मैं अ रंका बिलकुल निर्मूल जान पड़ी, बोले तुम इस समय बच्चों की सी बात कर रहे हो गो कोल, यह मानी हुई बात है कि मानी आसानी से मंजूर न करेगी, वहे इस घर में ठोकरे खाएगी, जिर्किया सहेगी, गालिया सुनेगी, पर इसी घर में रहेगी, युगों के संसकारों को मिटा देना आसान नहीं है, लेकिन हमें उसको राजी करना पड़ेगा, उसके मंद से संचित संसकारों को निकालना पड़ेगा, मैं विध्वाओं के पुनरविवा के पक्ष में नहीं हूँ, मेरा खयाल है कि पतिवरत का अलोकिक आदर्श संसार का अमूल्य र अतन है और हमें बहुत सोच समझ कर उस पर आघात करना चाहिए, लेकिन मानी के विशय में यह बात नहीं उठती, प्रेम और भक्ती नाम से नहीं, व्यक्ती से होती है, जिस पुरूश की उसने सूरत भी नहीं देखी, उससे उसे प्रेम नहीं हो सकता, केवल रस्म की बात ह इस आडंबर की, इस दिखावे की, हमें परवा नहीं करनी चाहिए, देखो, शायद कोई तुम्हें बुला रहा है, मैं भी जा रहा हूँ, दो-तीन दिन में फिर मिलूंगा, मगर ऐसा नहो कि तुम संकोच में पढ़कर सोचते विचारते रहे जाओ और दिन निकलते चले जाया, गोकुल ने उसके गले में हाथ डाल कर कहा मैं परसों खुद ही आंगा, चार, बारात विदा हो गई थी, महमान भी रूखसत हो गए थे, रात के नौ बज गए थे, विवाह के बाद की मींग मशहूर है, खर के सभी लोग सरेशाम से सो रहे थे, कोई चारपाई पर, कोई तक्त पर, कोई जमीन पर, जिसे जहां जगह मिल गई, वही सो रहा था, केवल मानी घर की देखभाल कर रही थी और उपर गोकुल अपने कमरे में बैठा हुआ समाचार पढ़ रहा था, सहसा गोकुल ने पुकारा मानी, एक ग्लास थंडा पानी तो लाना, प्यास लग कहीं कोई घुस आये तो लोटा थाली भी न बचे, कोकुल ने कहा घुस आने दो, मैं तुम्हारी जगह होता, तो चोड़ों से मिलकर चोड़ी करवा देता, मुझे इसी वक्त इंद्रनात से मिलना है, मैंने उससे आज मिलने का वचन दिया है, देखो संकोच मत करना, जो ब गोकुल खेर, यह वह जाने और तुम जानो, वह तुम से विवाह करना चाहता है, वैदिक रीती से विवाह होगा, तुम्हें स्वीकार है, मानी की गर्दन शर्म से जुप गई, वह कुछ जवाब न दे सकी, गोकुल ने फिर कहा दादा और अम्मा से यह बात नहीं कही पर है, मैं तो समझता हूँ, तुम्हें स्वीकार कर लेना चाहिए, इंद्रनात तुम से प्रेम करता ही है, यूं भी निश्कलन्ट चरित्र का आदमी और बला का दिलेर है, भै तो उसे चूही नहीं गया, तुम्हें सुखी देखकर मुझे सच्चा आनंद होगा, मानी के ह रिदय का बोज हलका हो गया, मुस्क्राने लगा, मानी शर्म के मारे वहां से भाग गई, पांच, शाम को गोकुल ने अपनी मा से कहा, अम्मा, इंद्रनात के घर आज कोई उत्सव है, उसकी माता अकेली घबड़ा रही थी कि कैसे सब काम होगा, मैंने कहा, मैं मानी को कल भ मानी कहा, मुझसे क्या पूछते हो, वह जाए, तो ले जाओ, गोकुल ने मानी से कहा, कपड़े पहनकर तयार हो जाओ, तुम्हें इंद्रनात के घर चलना है, मानी ने आपत्ती की मेरा जी अच्छा नहीं है, मैं न जांगी, गोकुल की मानी कहा, चली क्यूं नहीं जाती, क्यार वहां कोई पहाड खोड़ना है, मानी एक सफेद साड़ी पहनकर तांगे पर बैठी, तो उसका हृदय कांप रहा था और बार बार आँखों में आंसु भराते थे, उसका हृदय बैठा जाता था, मानो नदी में डुगने जा रही हो, तांगा कुछ दूर निकल गया तो उसने गोकुल से कहा भाईया, मेरा जीन जाने कैसा हो रहा है, खर चलो तुम्हारे पैर पढ़ती हूँ, गोकुल ने कहा तू पागल है, वहां सब लोग तेरी राह देख रहे हैं और तू कहती है लोट चलो, मानी मेरा मन कहता है, कोई अनिष्ठ होने वाला है, गोकुल और मेरा मन कहता है तू रानी बनने जा रही है, मानी दस पाँच दिन खहर क्यों नहीं जाते, कह देना, मानी बीमार है, गोकुल पागलों किसी बाते न करो, मानी लोग कितना हसेंगे, गोकुल मैं शुब कार्या में किसी की हसी की परवा नहीं करता, मानी अम्मा तुम्हें घर में घुसने न देंगी, मेरे कारण तुम्ही भी जिर्किया मिलेंगी, गोकुल इसकी कोई परवा नहीं है, उनकी तो यह आदत ही है, तांगा पहुँच गया, इंद्रनात की माता विचारशील महिला थी, उन्होंने आकर वधु को उतारा और भीतर ले गई, छै, गोकुल वहां से घर चला तो ग्यारह बज रहे थे, एक और तो शुब कार्य के पूरा करने का आनंद था, दूसरी और भैथा की कल मानी न जाएगी, तो लोगों को क्या जवाब दूँगा, उसने निश्चे किया, चल कर साफ साफ कह दूँँ, छिपाना व्यर्थ है, आज नहीं कल कल नहीं परसों तो सब कुछ कहना ही पड़ेगा, आज ही क्यों न कह दूँँ, यह निश्चे करके वह घर में दाखिल हुआ, माता ने किवार खोलते हुए कहा इतनी रात तक क्या करने लगे, उसे भी क्यों न लेते आए, कल सवेरे चौका बरतन कौन करेगा, गोकुल ने स जुका कर कहा वह तो अब शायद लोटकर न आये अमा, उसके वहीं रहने का प्रबंध हो गया है, माता ने आँखे फाड कर कहा, क्या बकता है, भला वह वहां कैसे रहीगी, गोकुल इंद्रनात से उसका विवा हो गया है, माता मानो आकाश से गिर पड़ी, उन्हें कुछ स प्योरियां चाड़ गई, बूला अम्मा, बस करो, अब मुझ में इससे ज्यादा सुनने की सामर्थ्य नहीं है, अगर मैंने कोई अनुचित कर्म किया होता, तो आपकी जूतियां खा कर भी सिर न उठाता, मगर मैंने कोई अनुचित कर्म नहीं किया, मैंने वही किया, जो इसी दशा में मेरा कर्तव्य था और जो हर एक भले आदमी को करना चाहिए। तुम मुर्खा हो तुम ही नहीं मालूम की समय की क्या प्रगती है। इसलिए अब तक मैंने धहर्य के साथ तुम्हारी गालियां सुनी। तुमने और मुझे दूख्ख के साथ कहना पड़ता है कि पिताजी ने भी मानी के जीवन को नार्किय बना रखा था। तुमने उसे ऐसी ऐसी ताड़नाएं दी जो कोई अपने शत्रू को भी न देगा। इसलिए नकी वह तुम्हारी आश्रत थी। इसलिए नकी वह नाथिनी थी। अब वह तुम्हारी गालियां खाने न आवेग माता ने आँखे मटका कर कहा आहा, कितने सपूत बेटे हो तुम की सारे घर को संकत से बचा लिया, क्यूं न हो, अभी बेहन की बारी है, कुछ दिन में मुझे ले जाकर किसी के गले में बांधाना, फिर तुम्हारी चांदी हो जाएगी, यह रोजगार सबसे अच्छा है, प गहता हुआ, वह घर से निकल पड़ा और उनमत्तों की तरह एक तरफ चल खड़ा हुआ, जोर के जूंके चल रहे थे, पर उसे ऐसा मालूम हो रहा था कि सांस लेने के लिए हवा नहीं है, साथ, एक सप्ताह बीट गया पर गोकुल का कहीं पता नहीं, इंद्रनात को घर चिपा होगा, पर जब वहां पता न चला तो उन्होंने सारे शहर में खोच-पूच शुरू की, जितने मिलने वाले, मित्रक्स नहीं, संबंदी थे, सभी के घर गए, पर सब जगह से साफ जवाब पाया, दिन भर दोर धूप कर शाम को घर आते, तो स्त्री को आड़े ह बातों लेते और कोसो लड़के को पानी कर कोसो, न जाने तुम्हें कभी बुध्धी आएगी भी या नहीं, गई थी चोडेल, जाने देती, एक बोज सिर से टला, एक महली रख लो, काम चल जाएगा, जब वह न थी, तो घर क्या भूखो मरता था, विध्वाओं के पुनर भी न हो सका की मुझसे तो पूछ लेती, मैं जो उचित समझता करता, क्या तुमने समझा था, मैं दफ्तर से लोटकर आंगा ही नहीं, वही मेरी अंतियश्टी हो जाएगी, बस लड़के पर टूप पड़ी, अब रो, खूब दिल खोल कर, संध्या हो गई थी, वंशीधर स रीको फटकारे सुना कर द्वार पर उद्वेग की दशा में तहल रहे थे, रह रहकर मानी पर प्रोधाता था, इसी राक्षसी के कारण मेरे घर का सर्वनाश हुआ, नजाने किस बुरी साइप में आई की घर को मिटा कर छोड़ा, वह न आई होती, तो आज क्यूं यह बु खाशाली लड़का था, नजाने कहां गया, एक आएक एक बुरिया उनके समीप आई और बोली बाबु साहब, यह खत लाई हूं, ले लीजिए, वंशीदर ने लपक कर बुरिया के हाथ से पत्र ले लिया, उनकी छाती आशा से धक धक करने लगी, गोकुल ने शायद यह प उने भेजा है, वंशीदर ने कमरे में जाकर लेंप जलाया और पत्र पढ़ने लगे, मानी का खत था, लिखा था, पूज्य चाचाजी, अभागे मी मानी का प्रणाम स्वीकार कीजिए, मुझे यह सुनकर अत्यंत दूख्ख हुआ कि गोकुल भाया कहीं चले गए और अब इसका कारण हूँ, यह कलंक मेरे ही मुख पर लगना था वह भी लग गया, मेरे कारण आपको इतना शोक हुआ, इसका मुझे बहुत दूख्ख है, मगर भाया आविंगे अवश्य, इसका मुझे विश्वास है, मैं इसी नौ बजे वाली गाड़ी से बंबाई जा रही उसे क्षमा कीजिएगा और चाची से मेरा प्रणाम कहिएगा, मेरी इश्वर से यही प्रार्थना है कि शीगर ही गोकुल भाया सकुषल घर लोट आवे, इश्वर की इच्छा हुई तो भाया के विवाह में आपके चरणों के दर्शन करूँगी, वंशीदर ने पत्र को फाड कर पुर्जे-पुर्जे कर डाला, घरी में देखा तो आठ बज रहे थे, तुरंत कपड़े पहने, सडक पर आकर इकका किया और स्टेशन चले, आठ, बंबई मेल प्लेटफॉर्म पर खड़ी थी, मुसाफिरों में भगदर मची हुई थी, खोंचे वालों की चीक प खड़ी क्यों न हो, उसकी स्मृतिया मधूर होती है, मानी आज बुरे दिनों को स्मरंड करके दूखी हो रही थी, गोकुल से अब न जाने कभ भीट होगी, चाचा जी आ जाते तो उनके दर्शन कर लेती, कभी कभी विगड़ते थे तो क्या उसके भले ही के लिए तो करूंगी, एकाएक उसने लाला वन्शीधर को आते देखा, वह गाड़ी से निकल कर बाहर खड़ी हो गई और चाचा जी की ओर बड़ी, चरणों पर गिरना चाहती थी कि वह पीछे हट गए और आँखे निकाल कर बोले मुझे मत्शूत दूर रह अभगेनी कहीं की, मुह म कालिक लगा कर मुझे पत्र लिखती है, तुझे मौद भी नहीं आती, तूने मेरे कुल का सर्वनाश कर दिया, आज तक गोकुल का पता नहीं है, तेरे कारणबह घर से निकला और तू अभी तक मेरी चाती पर मून दिलने को बैठी है, तेरे लिए क्या गंगा में पानी न प्लेटफॉंग पर सैकरों आदमियों की भीर लग गई थी और वन्शीदर निरलज भाव से गालियों की बौचार कर रहे थे, किसी की समझ में ना आता था क्या माजरा है, पर मन से सब लाला को धिकार रहे थे, बानी पाशान मूर्ती के सामान खड़ी थी, मानो वहीं जम गई हो, उसका सारा अभिमान चूर चूर हो गया, ऐसा जी चाहता था, धर्ती फट जाया और मैं समझाओं, कोई वच्र गिरकर उसके जीवन अधम जीवन का अंत कर दे, इतने आदमियों के सामने उसका पानी उतर गया, उसकी आँखों से पानी की एक गून भी न निकली, खृदय में आसुन थे, उसकी जगह एक दावानल सा दहेक रहा था, जो मानो वेग से मस्तिष्ट की ओर बढ़ता चला जाता था, संसार में कौन जीवन इतना अधम होगा, सास ने पुकारा बहू, अंदर आ जाओ, गाड़ी चली तो माता ने कहा ऐसा बेशर्म आदमी नही देखा, मुझे तो ऐसा ख्रोधा रहा था कि उसका मूँ नोच लूँ, मानी ने सिर उपर न उठाया, माता फिर बोली न जाने इन सरियलों को बुद्धी कब आएगी, अब तो मरने के दिन भी आ गए, पूछो तेरा लड़का भाग गया तो हम क्या करें, अगर ऐसे पाप में उसे जाने क्या सूज रहा था, कानपुर आया, माता ने पूछा बेटी, कुछ खाओगी, थोड़ी सी मिठाई खालोट दस कप के बज गए, मानी ने कहा अभी तो भूप नहीं है अम्मा, फिर खालूंगी, माता जी सोई, मानी भी लेटी, पर चचा की वह सूरत आखों के सामने खड़ी थी और उनकी बाते कानों में गूंज रही थी या, मैं इतनी नीच हूँ, ऐसी पतित, की मेरे मर जाने से प्रिथवी का भार हलका हो जाएगा, क्या कहा था, तू अपने माँ बाप की बेटी है, तो फिर मूप मत दिखाना, न दिखांगी, जिस मूप पर ऐसी कालिमा लगी हुई है, उसे किसी को दिखाने की इच्छा भी नहीं है, गाड़ी अंधकार को चीरती चली जा रही थी, मानी ने अपना ट्रंक खोला और अपने आभुशन निकाल कर उसमें रख दिये, फिर इंद्रनात का चित्र निकाल कर उसे देर तक देखती रही, उसकी आँखों में गर्व की एक छलक सी दिखाई दी, उसने तस्वीर रख दी और आप ही आप बोली नहीं नहीं, मैं तुम्हारे जीवन को कलंकित नहीं कर सकती, तुम देवतुल्य हो, तुमने मुझ पर दया की है, मैं अपने पूर संसकारों का प्रायश्चित कर रही थ तुमने मुझे उठा कर हृदय से लगा लिया, लेकिन मैं तुम्हें कलंकित न करूँगी, तुम्हें मुझसे प्रेम है, तुम मेरे लिए अनादर, अपमान, निंदा सब सह लोगे, पर मैं तुम्हारे जीवन का भार न बनूँगी, गाड़ी अंधकार को चीरती चली जा दरवाजा खुलने की आहट से माता जी की आँखे खुल गई, गाड़ी तेजी से चलती जा रही थी, मगर बहु का पता न था, वह आँखे मलकर उट बेठी और पुकारा बहु, बहु, कोई जवाब न मिला, उनका हृदय धक धक करने लगा, उपर के बर्ट पर नजर डाल पेशा भखाने में देखा, बेंचों के नीचे देखा, बहु कहीं न थी, तब वह द्वार पर आकर खड़ी हो गई, बहु का क्या हुआ, यह द्वार किसने खोला, कोई गाड़ी में तो नहीं आया, उनका जी घबराने लगा, उन्होंने किवार बंद कर दिया और जोर जो होगी, यही आराम दे गई, सहसा उसे खत्रे की जंजीर याद आई, उसने जोर जोर से कई बार जंजीर खीची, कई मिनट के बाद गाड़ी रुकी, गाड़ आया, पड़ोस के कमरे से दो-चार आदमी और भी आये, फिर लोगों ने सारा कमरा तलाश किया, नीचे तकते को ध्यान से देखा, रक्त का कोई चिन्ह न था, असबाब की जाँच की, बिस्तर, संदूक, संदूकची, बरतन सब मौजूद थे, ताले भी सब बंद थे, कोई चीज गायब न थी, अगर बाहर से कोई आदमी आता, तो चलती गाड़ी से जाता कहां, एक स्त्री को लेकर गा तरकर एक मील तक सड़क के दूनों तरफ तलाश किया, मानी का कोई निशान न मिला, रात को इससे ज्यादा और क्या किया जा सकता था, माताजी को कुछ लोग आगरह पूर्वक एक मर्दाने डिब्बे में ले गए, यह निश्चे हुआ कि माताजी अगले स्टेशन पर उत हाई, अभी तो बेचारी की चुंदरी भी नहीं मेली हुई, कैसे कैसे साधों और अर्मानों से भरी पती के पास जा रही थी, कोई उस दुष्ट वंशीधर से जाकर कहता क्यू नहीं ले तेरी मनोभिलाशा पूरी हो गई जो तू चाहता था, वह पूरा हो गया, क्या अभ में हास परिहास हो रहा था, मानी का आगमन इस परिहास का विशय था, एक मित्र बोले क्यों इंद्रत तुमने तो वैवाहिक जीवन का कुछ अनुभव किया है, हमें क्या सलाह देते हो, बनाए कहीं घूसला, या यों ही डालियों पर बैठे बैठे दिन काटें, पत्र पत् कर तो यही मालूम होता है कि वैवाहिक जीवन और नरक में कुछ थोड़ा ही सा अंतर है, इंद्रनात ने मुस्करा कर कहा यह तो तकदीर का खेल है, भाई सोलहू आना तकदीर का, अगर एक दशा में वैवाहिक जीवन नरकतुल्य है, तो दूसरी दशा में स्वर्ट से कम नहीं, दूसरे मित्र बोले इतनी आजादी तो भला क्या रहीगी, इंद्रनात इतनी क्या इसका शतांच भी न रहीगी, अगर तुम रोज सिनिमा देखकर 12 बजे लोटना चाहते हो, 9 बजे सोकर उठना चाहते हो और दफतर से 4 बजे लोटकर ताश खेलना चाहते हो, तो विवाह करने से कोई सुख न होगा, और जो हर महीने सूख बनवाते हो तब शायद साल भर में भी न बनवा सको, श्रीमती जी तो आज रात की गाड़ी से आ रही है, हाँ मेल से, मेरे साथ चलकर उन्हें रिसीव करोगे न, यह भी पूछने की बात है, अब घर कौन जाता ह मगर कल दावत खिलानी पड़ेगी, सहसा तार के चपरासी ने आकर इंद्रनात के हाथ में तार का लिफाफा रख दिया, इंद्रनात का चेहरा खिल उठा, जहक तार खोल कर पढ़ने लगा, एक बार पढ़ते ही उसका हृदय धक हो गया, सांस रूप गई, सिर घूमने दोनों मित्रों ने घबडा कर तार उठा लिया और उसे पढ़ते ही हतबुधी से हो दीवार की ओर ताकने लगे, क्या सोच रहे थे और क्या हो गया, तार में लिखा था मानी गाड़ी से कूट पड़ी, उसकी लाश लालपुर से तीन मील पर पाई गई, मैं लालपुर में हूँ, तुरंत आओ, एक मित्र ने कहा किसी शत्रू ने जूटी खबर ना भेज दी हो, दूसरे मित्र बोले हाँ, कभी कभी लोग ऐसी शरारते करते हैं, इंद्रनाथ ने शुन्य नेत्रों से उनकी ओर देखा, पर मूर से कुछ बोले नहीं, कई मिनट तीनों आदमी निर इंद्रनाथ ने चटपट कपड़े पहने और स्टेशन चले, निराशा आगे थी, आशा रोती हुई पीछे, बारह, एक सप्ताह गुजर गया था, लाला वंशीदर दफ्तर से आकर द्वार पर बैठे ही थे कि इंद्रनाथ ने आकर प्रनाम किया, वंशीदर उसे देखकर चौक पड़े, उसके अनपेक्षित आगमन पर नहीं, उसकी विक्रित दशा पर, मानो वीतराग शोक सामने खड़ा हो, मानो कोई रिदय से निकली हुई आह मूर्तिमान हो गई हो, वंशीदर ने पूछा तुम तो बंबाई चले गय थे न, इंद्रनाथ ने जवाब दिया उसकी भेट हुई, क्या बंबाई चला गया था, जी नहीं, कल में गाड़ी से उतरा तो स्टेशन पर मिल गए, तो जाकर लिवालाओ नक्जो किया अच्छा किया, यह कहते हुए वह घर में दोडे, एक क्षण में गोकुल की माता ने उसे अंदर बुलाया, वह अंदर गया तो माता ने उसे सिर से पांग तक देखा तुम बीमार थे क्या भाईया, चेहरा क्यूं इतना उतरा है, गोकुल की माता ने पानी का लोटा रखकर कहा हाथ मूम धो डालो बेटा, गोकुल है तो अच्छी तरह, कहा रहा इतने दिन, तब से सैकरो मननते मान डाली, आया जी नहीं, अम्मा भी आई है, गोकुल की माता ने कुछ सकुचा कर पूछा मानी तो अच्छी तरह है, इंद्रनात ने हसकर कहा जी हाँ, अब बढ़े सुख से हैं, संसार के बिंदनों से छूट गई, माता ने अविश्वास करके कहा चल, नटखट कहीं का, वेचारी को कोस रहा है, मगर इतनी जल्दी बंबई से लोट क्यों आएं, इंद्रनात ने मुस्कराते हुए कहा क्या करता, माता जी का तार बंबई में मिला की मानी ने गाड़ी से कूट कर प्रांट दे दिये, वह लालपुर में पड़ी हुई थी, दोड़ा हुआ आया, वहीं दाह क्रिय आज घर चला आया, अब मेरा अपराद क्षमा कीजिए, वह और कुछ न कह सका, आसूओं के वेग ने गला बंद कर दिया, जेग से एक पत्र निकाल कर माता के सामने रखता हुआ बोला उसके संदूप में यहीं पत्र मिला है, गोकुल की माता कई मिनट तक मरमाहत सी बैठी जमीन की ओर ताक्ती रही, शोक और उससे अधिक पश्चात आपने सिर को दबा रखा था, फिर पत्र उठा कर पढ़ने लगी, स्वामी, जब यह पत्र आपके हाथों में पहुचेगा, तब तक मैं इस संसार से विदा हो जांगी, मैं बड़ी अभागिन हूँ, मेरे लिए संसार में स्थान नहीं है, आपको भी मेरे कारण क्लेश और निंदा ही मिलेगी, मैंने सोचकर देखा और यही निश्चे किया कि मेरे लिए मरना ही अच्छा है, मुझ पर आपने जो दया की थी, उसके लिए आपको क्या प्रतिदान करूँ, जीवन में मैंने कभी किसी वस् चार और आपको से आसु जहने लगे, बरामदे में वन्शीदर निस्पर्द खरेती और जैसे मानी लजज जानत उनके सामने करूँ थी, लेकिन फिर भी दूनों में गाड़ा प्रेम हो गया था, और यह बात सारे कालेज में मशहूर थी, केशब ब्राहमन होकर भी वैशिय कर्ण्या प्रेमा से विवाह करके अपना जीवन सार्थक करना चाहता था, उसे अपने माता-पिता की परवा न थी, कुल मर्यादा का विचार भी उसे स्वांसा लगता था, उसके लिए सत्य कोई वस्तू थी, तो प्रेम थी, किन्तु प्रेमा के लिए माता-पिता और कुल उनमें एक ऐसा प्रसंद चिरा हुआ है जो किसी तरह समाप्त नहीं होता। केशब ने जुंजला कर कहा इसका यह अर्थ है कि तुम्हें मेरी परवा नहीं है। प्रेमा ने उसको शांत करने की चेश्टा करके कहा तुम मेरे साथ हन्याय कर रहे हो केशब। लेकिन मैं इस वि प्रेमा ने अपनी बड़ी बड़ी आँखों में मृदूस ने भर कर कहा नहीं में उनकी गुलाम नहीं हूँ लेकिन माता पिता की इच्छा मेरे लिए और सब चीजों से अधिक मान्य है। तुम्हारा व्यक्तित्व कुछ नहीं है। ऐसा ही समझ लो। मैं तो समझता था क ये धकोसले मूर्खों के लिए ही हैं लेकिन अब मालूम हुआ कि तुम जैसी विदुशियां भी उनकी पूजा करती हैं। जब मैं तुम्हारे लिए संसार को छोने को तयार हूँ तो तुमसे भी यही आशा करता हूँ। प्रेमा ने मन में सोचा मेरा अपनी देह पर क्या अधिकार है। जिन माता पिता ने अपने रक्त से मेरी स्रिष्टी की है और अपने स्ने से उसे पाला है, उनकी मर्जी के खिलाफ कोई काम करने का उसे कोई हक नहीं। उसने दीमता के साथ केशव से कहा, क्या प्रेम स्त्री और पुरुष के रूप ही में रह सकता है, मैथ् का बंदन समझती हूँ. केशब ने कठोर भाव से कहा, इन दार्शनिक विचारों से तुम मुझे पागल कर दोगी, प्रेमा. बस, इतना ही समझ लो, मैं निराश होकर जिंदा नहीं रह सकता. मैं प्रत्यक्षवादी हूँ, और कलपनाओं के संसार में प्रत्यक्ष का आनंद उठाना मेरे लिए असंभव है. यह कहकर उसने प्रेमा का हाथ पकटका अपनी ओर खींचने की चेश्टा की. प्रेमा ने जखके से हाथ शुडा लिया और बोली, नहीं केशब, मैं कह चुकी हूँ कि मैं स्वतंत्र नहीं हूँ. तुम मुझ से वह चीज न मांगो, जिस प अहिस्ता कदम सा उठाता हुआ वहां से चला गया. प्रेमा अभी वहीं बैठी आंसु बहाती रही. दो, रात को भूजन करके प्रेमा जब अपनी मां के साथ लेटी, तो उसकी आँखों में नींग न थी. केशब ने उसे एक ऐसी बात कह दी थी, जो चंचल पानी में पने वाली चाया की तरह उसके दिल पर चाई हुई थी. प्रतिक्षन उसका रूप बदलता था. वह उसे स्थिर न कर सकती थी. माता से इस विशय में कुछ कहे तो कैसे. लज्जम उन बंद कर देती थी. उसने सोचा, अगर केशब के साथ मेरा विवाह न हुआ तो उस समय मेरा क क्या कततव्य होगा. अगर केशब ने कुछ उद्धनता कर डाली तो मेरे लिए संसार में फिर क्या रह जाएगा, लेकिन मेरा बस ही क्या है? इन भाती-भाती के विचारों में एक बात जो उसके मन में निश्चित हुई, वह यह थी कि केशब के सिवा वह और किसी से विवा जाएगी, कौन जाने कैसा घर मिले? अगर कुछ काम करने की आदत न रही, तो कैसे निवा होगा? प्रेमा ने भूलेपन से कहा, मैं पराये घर जांगी ही क्यों? माता ने मुसकरा कर कहा, लड़कियों के लिए यही तो सबसे बड़ी विपत्ती है, बेटी. माँ बाप की ग घर नहीं भाता. कहीं लड़कियों का आदर नहीं, लेकिन करना तो बिरादरी में ही पड़ेगा. न जाने यह जात पांत का बंदन कब तूटेगा? प्रेमा डरते डरते बोली, कहीं कहीं तो बिरादरी के बाहर भी विवा होने लगे हैं. उसने कहने को कह दिया, लेकिन उस से क्या होता है? प्रेमा ने इसका कुछ जवाब न दिया, भै हुआ की माता कहीं उसका आशय समझ न जाया. उसका भविश्य एक अंधीरी खाई की तरह उसके सामने मूह खुले खड़ा था, मानो उसे निगल जाएगा. उसे न जाने कब नीन दा गई. प्राता काल प्रेमा सोकर उठी तो उसके मन में एक विचित साहस का उदे हो गया था. सभी महत्वपूर्ण फैसले हमा कस्मिक रूप से कर लिया करते हैं, मानो कोई देर्वी शक्ती हमें उनकी ओर खींच ले जाती है. वही हालत प्रेमा की थी. कल तक वह माता पिता के निरनय को मान्य समझती थ पर संकट को सामने देखकर उसमें उस वायू की हिम्मत पैदा हो गई थी, जिसके सामने कोई परवत आ गया हो. वही मन्द वायू प्रबल वेग से परवत के मस्तक पर चड़ जाती है और उसे कुछलती हुई दूसरी तरफ जा पहुँचती है. प्रेमा मन में सोच रही थी मानो यह देह माता पिता की है. किन्तु आत्मा तो मेरी है. मेरी आत्मा को जो कुछ भुगतना पड़ेगा, वहे सी देह से तो भुगतना पड़ेगा. अब वहे स्विशय में संकोच करना अनुचित ही नहीं, घातक समझ रही थी. अपने जीवन को क्यों एक छूठे सम्मान पर बलिदान करे. उसने सोचा विवाह का अधार अगर प्रेम न हो, तो वह देह का विक्रे है. आत्मा समर्पन क्यों बिना प्रेम के भी हो सकता है. इस कल्पना ही से कि न जाने किस अपरिचित युवक से उसका विवाह हो जाएगा, उसका हृदय विद्रोह कर उठा. वह नहीं, सच. यह कहते हुए उन्होंने अपनी मेज की दराज खोली, और मकमली चोखटों में जड़ी हुई एक तस्वीर निकाल कर उसे दिखाते हुए बोले, यह लड़का आई शुन्य सी शुन्य सुन्य के इमतहान में प्रथम आया है. इसका नाम तो तुमने सुना होगा गूरे पिता ने ऐसी भूमिका बांग दी थी कि माउं उनका आशय ना समझ सकी लेकिन प्रेमा भाप गई. उनका मन तीर की भाती लक्षय पर जा पहुँचा. उसने बिना तस्वीर की ओर देखे ही कहा, नहीं, मैंने तो उसका नाम नहीं सुना. पिता ने बनावती नहीं समझती. मैं तो समझती हूँ, जो लोग इस परीक्षा में बैठते हैं, वे पल्ले सिर के स्वार्थी होते हैं. आखिर उनका उद्देश्य इसके सिवा और क्या होता है कि अपने गरीब, निर्धन, दलित भाईयों पर शासन करें और खूब धन संचय करें. यह तो ज करती के स्वर में बोले, तु तो ऐसी बाते कर रही है, जैसे तेरे लिए धन और अधिकार का कोई मूल्य ही नहीं. प्रेमा ने डिठाई से कहा, हाँ, मैं तो इसका मूल्य नहीं समझती. मैं तो आदमी में त्याग देखती हूँ. मैं ऐसे युवकों को जानती हूँ, जिन करा उस लटके की सूरत देखना चाहता हूँ, जिसमें इतना त्याग हो. मैं तो उसकी पूजा करूँगा. शायद किसी दूसरे अफसर पर ये शब्द सुनकर प्रेमा लज्जा से सिर जुका लेती, पर इस समय उसकी दशा उस सिपाही की सी थी, जिसके पीछे गहरी खाई हो. आगे बने के सिवा उसके लिए और कोई मार्ग न था. अपने आवेश को सयम से दबाती हुई, आँखों में विद्रोव भरे, वह अपने कमरे में गई, और केशव के कई चित्रों में से वह एक चित्र चुनकर लाई, जो उसकी निगाह में सबसे खराब था, और पिता दे रहा था. मुख पर प्रतिभा का तेज न था, पर विचारशीलता का कुछ ऐसा प्रतिविंद था, जो उसके मन में विश्वास पैदा करता था. उन्होंने उस चित्र की और देखते हुए पूछा, यह किसका चित्र है? प्रेमा ने संकोच से सिर जुका कर कहा, यह मेरे ही क्लास में पढ़ते हैं. अपनी ही विरादरी का है. प्रेमा की मुख मुद्रा धूमिल हो गई. इसी प्रशन के उत्तर पर उसकी किस्मत का फैसला हो जाएगा. उसके मन में पच्चतावा हुआ की व्यर्त में इस चित्र को यहां लाई. उसमें एक शन के लिए जो द्रिर जा रहा हो और दिवार की आड में होकर रोने लगी. लाला जी को तो पहले ऐसा ख्रोधाया की प्रेमा को बुला कर साफ साफ कह दे कि यह आसमभव है. वे उसी गुसे में दरवाजे तक आये, लेकिन प्रेमा को रोते देखकर नम्रह हो गए. इस युवक के प्रती प्रेमा के मन में क्या भाव थे, यह उनसे छिपा न रहा. वेस्त्री शिक्षा के पूरे समर्थक थे, लेकिन इसके साथ ही कुल मर्यादा की रक्षा भी करना चाहते थे. अपनी ही जाती के सुयोग्यवर के लिए अपना सर्वस्वर पंड कर सकते थे, लेकिन उस क्षेत्र के बाहर कुलीन से कुलीन और योग्यवर की कल्पना भी उनके लिए असहय थी. इससे बड़ा अपमानवे सोच ही न सकते थे. उन्होंने कठोर स्वर में कहा, आज से कालेज जाना बंद कर दो, अगर शिक्षा कुल मर्यादा को डुबोना ही सिखाती है, तो कुशिक्षा है? प्रेम लाला जी ने घर में आकर पत्नी को एकांत में बुलाया और बोले, जहां तक मुझे मालूम है, केशब बहुत ही सुशील और प्रतिभाशाली युवक है. मैं तो समझता हूँ प्रेमा इस शोप में घुल-घुल कर प्रांट दे देगी. तुमने भी समझाया, मैंने भी जाया, पर उस पर कोई असर ही नहीं होता. ऐसी दशा में हमारे लिए और क्या उपाए है? उनकी पत्नी ने चिंतित भाव से कहा, कर तो दोगे, लेकिन रहोगे कहां. न जाने कहां से यह कुलक्षनी मेरी कोख में आई. लाला जी ने भवे सिकोट का तिरसकार के साथ कहा, यह तो हजार दफा सुन चुका, लेकिन कुल मर्यादा के नाम को कहां तक रोएं? चिदिया का पर खोल कर यह आशा करना की वह तुम्हारे आंगर में ही फुदक्ति रहीगी ब्रह्म है. मैंने इस पर पर थंडे दिल से विचार किया है और इस नतीजे पर पहुंचा हूँ क पांत के बिंदनों को तोकह हो चुके हैं. अगर विवाह का उद्देश स्त्री और पुरुष का सुखमय जीवन है, तो हम प्रेमा की उपेक्षा नहीं कर सकते हैं. रिध्धा ने एक शुब्ध होकर कहा, जब तुम्हारी यही इच्छा है, तो मुझ से क्या पूछते हैं? लेकिन मैं कहे देती हूँ कि मैं इस विवाह के नजदीक न जांगी, न कभी इस छोकरी का मूह देखूंगी, समझ लूंगी, जैसे और सब लटके मर गए वैसे यह भी मर गई. तो फिर आखिर तुम क्या करने को कहती हो? क्यों नहीं उस लटके से विवाह कर देते, उसमें क्या बुराई है? वह दो साल में सिविल सर्वीज पास करके आ जाएगा. केशव के पास क्या रखा है? बहुत होगा किसी दफ्तर में क्लर्क हो जाएगा. और अगर प्रेमा प्रान हत्या कर लेतो, तो कर लेत तुम तो उसे और शह देते हो. जब उसे हमारी परवा नहीं है तो हम उसके लिए अपने नाम को क्यूं कलंकित करें? प्रान हत्या करना कोई खेल नहीं है. यह सब धमकी है. मन घुड़ा है, जब तक उसे लगाम न दो, पूपर हाथ भी न रखने देगा. जब उसके मन का यह हाल है, तो कौन कहिक केशव के साथ ही जिंगी भर निबाह कर और अगर वह कल खुद जाकर केशव से विवाह कर ले, तो तुम क्या कर लोगी? फिर तुम्हारी कितनी इज़्यत रह जाएगी? वह चाहे संकोच वश या हम लोगों के लिहाज से योही बैठी रहे, पर यदी जित पर कमर बांद ले, हम तुम कुछ नहीं कर सकते. इस समस पातने उसकी बुद्धी की धज्जियां उड़ा दी हूँ. फिर पराभुत होकर बोली, तुम्हें अनुखी की कलपनाई सूझती हैं. मैंने तो आज तक कभी भी नहीं सुना कि किसी कुलीन कन्या ने अपनी इच्छा से विवाह किया है. तुमने ना सुना हो, लेकिन मैंन सुना है, और देखा है और ऐसा होना बहुत संभव है. जिस दिन ऐसा होगा, उस दिन तुम मुझे जीती न देखोगे. मैं यह नहीं कहता कि ऐसा होगा ही, लेकिन होना संभव है. तो जब ऐसा होना है, तो इससे तो यही अच्छा है कि हमी इसका प्रबंद करें. जब नाक प्रेमा के पिता उसके पास पहुंचे और केशव से प्रेमा के विवाह का प्रस्ताव किया तो गूरे पंडित जी अपने आप में न रह सके। तुंदली आँखे फाका बोले आप भंग तो नहीं खा गए हैं। इस तरह का संबंध और चाहे जो कुछ हो विवाह नहीं है। मालूम होता है आपको भी नए जमानी की हवा लग गई। बूरे बाबुजी ने नमटा से कहा मैं खुद ऐसा संबंध नहीं पसंद करता। इस विशय में मेरे भी वही विचार हैं जो आपके पर बात ऐसी आपड़ी है कि मुझे विवश होकर आपकी सेवा में आना पड़ा। आजकल के लड़के और लड़कियां कितने स्वेच्छाचारी हो गए हैं यह तो आप जानते ही हैं। हम बुड़े लोगों के लिए अब अपने सिधानतों की रक्षा करना कठिन हो गया है। यह समस्या उपस्थित हो सकती है। मैं कहता हूँ आपको मुझसे यह बात कहने का साहस कैसे हुआ। बुड़े बाबु जी जितना ही दबते थे उतना ही पंडित जी बिगरते थे। यहां तक कि लाला जी अपना अपमान ज्यादा न सह सके और अपनी तकदीर को कोस्ते हुए चले गए। उसी वक्त केशव कालेज से आया। पंडित जी ने तुरंत उसे बुलाकर कठोर कंट से कहा, मैंने सुना है, तुमने किसी बनिये की लग्की से अपना विवाह कर लिया है। यह खबर कहां तक सही है। केशव ने अंजान बनकर पूछा, आप से किसने कहा। किसी ने कहा, मैं पूछता हूँ, यह बात ठीक है या नहीं। अगर ठीक है और तुमने अपनी मर्यादा को डुबाना निश्चे कर लिया है, तो तुम्हारे लिए हमारे घर में कोई स्था नहीं। तुम्हें मेरी कमाई का एक धेला भी नहीं मिलता। मेरे पास जो कुछ है, वह मेरी अपनी कमाई है, मुझे अक्तियार है कि मैं उसे जिसे चाहूं देदून। तुम यह आनीती करके मेरे घर में कदम नहीं रख सकते। केशव पिता के स्वभाव से परिचित प्रेमा से उसे प्रेम था. वह गुप्त रूप से प्रेमा से विवाह कर लेना चाहता था. बाप हमेशा तो बैठे न रहेंगे. माता के सनेह पर उसे विश्वास था. उस प्रेम की तरंग में वह सारे कश्टों को जहिलने के लिए तैयार मालूम होता था. लेकिन जैसे को पीछे हटा लेता है, वही दशा केशव की हुई. वह साधारन युगकों की तरह सिधानतों के लिए बड़े-बड़े तर्ट कर सकता था, जबान से उनमें अपनी भक्ती की दोहाई दे सकता था, लेकिन इसके लिए यातनाय जहेलने की सामथर्य उसमें न थी. अगर वह अप व्रनेत्रों से देख कर कहा, तो यह खबर बिलकुल गलत है. जी हाँ, बिलकुल गलत. तो तुम आज ही इसी वक्त उस बनिये को खत लिख दो और याद रखो कि अगर इस तरह की चर्चा फिर कभी उठी, तो तुम्हारा सबसे बड़ा शत्रू होंगा. बस जाओ. केशव और कुछ न कह सका. वह यहां से चला तो ऐसा मालूम होता था कि पैरों में दम नहीं है. चै, दूसरे दिन प्रेमा ने केशव के नाम यह पत्र लिखा. प्रिय केशव, तुम्हारे पूज्य पिताजी ने लाला जी के साथ जो अशिष्ट और अपमांजनक व्यवहार किया ह उसका हाल सुनकर मेरे मन में बड़ी शंका उत्पन हो रही है. शायद उन्होंने तुम्हें भी डांट फटकार बताई होगी, ऐसी दशा में मैं तुम्हारा निश्चे सुनने के लिए विकल हो रही हूँ. तुम्हारे साथ हर तरह का कश्ट छेलने को तैयार हूँ. मुझे तुम्हारे पिताजी की संपत्ती का मोह नहीं है, मैं तो केवल तुम्हारा प्रेम चाहती हूँ और उसी में प्रसन हूँ. आज शाम को यहीं आकर भोजन करो. दादा और मा दोनों तुमसे मिलने के लिए बहुत इच्छुक हैं. मैं वह स्वपन देखने में मग्म हूँ ज केशव आये नहीं. बूरे लाला भी दुआर की और आँख लगाये बैठे थे. यहां तक की रात के नौ बज गये, पर न तो केशव ही आये, न उनका पत्र. प्रेमा के मन में भाती-भाती के संकल्प विकल्प उठ रहे थे. कदाचित उन्हें पत्र लिखने का अवकाश न में कितना कमपन था, कितनी विकलता, कितनी तीव राकांक्षा. फिर उसे केशव के वे वाक्य याद आये, जो उसने सैकड़ों ही बार कहे थे. कितनी बार वह उसके सामने रोया था. इतने प्रमानों के होते हुए निराशा के लिए कहां स्थान था, मगर फिर भी सारी रात उसका मन जैसे सूली पर तंगा रहा. प्रातह काल केशव का जवाब आया. प्रेमा ने कांपते हुए हाथों से पत्र लेकर पड़ा. पत्र हाथ से गिर गया. ऐसा जान पड़ा, मानो उसकी देह का रक्त स्थिर हो गया हो. लिखा था, मैं बड़े संकट में हूँ की तुम् लेक्षा करना दू, से है. मुझे काय ना समझना. मैं स्वार्ती भी नहीं हूँ, लेकिन मेरे सामने जो बाधाएं हैं उन पर विजय पाने की शक्ती मुझ में नहीं है. पुरानी बातों को भूल जाओ. उस समय मैंने इन बाधाओं की कल्पना न की थी. प्रेमा ने एक लं ऐसा मालूम पड़ा, मानो अब तक वह कोई सुनहला स्वापन देख रही थी, पर आँख खुलने पर वह सब कुछ अद्रिश्य हो गया. जीवन में जब आशा ही लुप्त हो गई, तो अब अंधकार के सिवा और क्या रहा? अपने हृदय की सारी संपत्ती लगा कर उसने ए हुनी की और ताकते हुए कहा, हाँ, उनकी तबियत अच्छी नहीं है, इसके सिवा वह और क्यांसर ओवर भाग एक के शिवकार, निष्ठुरता और ब्रेवफाई का समाचार कहकर फटे वस्त्रों का साहसुस में रान वसुथा के चांद सिवर वरी घर के कामान भरियां प्रभात की सुनेड़ी का दूसके प्ले मूख को जीवरान की आभाव दान कर रही विनूद के भाव से कहा, क्यूं, वह कहेगा नहीं, तू मेरे बीच में बोलने वाली कौन है, मेरी जो इच्छा होगी वह करूंगा, तू अपना रोटी का पड़ा मुझ से लिया कर, तु साथ बाते करना अभी न सीख पाई थी, उसका सूखा हुआ सावला चेहरा उत्तेजित हो उठा, करकश स्वर में बोली, जिस दिन ऐसी बाती मूख से, निकालेगा, मुंचे उखार लूंगी सरकार, वह मेरा गुलाम नहीं है, तो क्या मैं उसकी लोडी हूँ, अगर वह मेर पहनू, पर उसे फटे पुराने नहीं, पहनने देती, जब मैं उसके लिए इतना करती हूँ, तो मजाल है, कि वह मुझे आँख दिखाए, अपने घर को आदमी इसलिए तो चाता छोपता है, कि उससे, वर्खा बुंदी में बचाव हो, अगर यह दर लगा रहे, कि घर न कि घ्याने, तब मुझे दया हा, गई, यही मुझ में एक बुराई है, मुझसे उसकी रोनी सूरत नहीं देखी जाती, इसी से वह कभी-कभी बहेग जाता है, पर अब मैं पक्की हो गई हूँ, फिर, किसी दिन जगड़ा किया, तो या वही रहेगा, या मैं ही रहूंगी, क मुनिया जैसे लड़ने पर उतारू हो गई, बोली, बैठा कर कोई क्या खिलाएगा सरकार, मर्ग बाहर काम करता है, तो हम भी घर में काम करती हैं कि घर के काम में कुछ लगता ही नहीं, बाहर के काम से तो रात को छुटी मिल जाती है, घर के काम से तो रात को भी छुटी न बाहर हरा भरा बाग था जिसके रंग बिरंगे फूल यहां से साफ नजर आ रहे थे और पीछे एक विशाल मंदिर आकाश में अपना सुनहला मस्तक उठाए, सूर्य से आँखे मिला रहा था। उसे जान पड़ा प्रकुती उसकी दशापर व्यंगे से मुस्किरा रही है। उसी सरोवर के तटपर केवट का एक चूटा फूटा जोपड़ा किसी अभागिनी व्रिद्धा की भाती रो रहा था। वसुधा की आँखे सजल हो गई। पुश्प और उध्यान के मध्य में ख सराहा था। माता पिता के छोटे से कच्चे आनंधीन घर को छोड़कर वहे एक विशाल भवन में आई थी, जहां समपत्ती उसके पैरों को चूंती हुई जान पड़ती थी। उस समय समपत्ती ही उसकी आँखों में सब कुछ थी। पती प्रेम गौन सी वस्तू थी। पर उसका लोभी मन समपत्ती पर संतुष्ट न रह सका, पती प्रेम के लिए हाथ फैलाने लगा। कुछ दिनों में उसे मालूम हुआ, मुझे परम रत्म भी मिल गया, पर थोड़े ही दिनों में वह ब्रम जाता रहा। कूंवर गजराज सिंग रूपवान थे, उदार थे, ब नूद का सामान था। खुर्दोर और शिकार, सट्टे और मकार जैसे संसनी पैदा करने वाले मनुरंजन में प्रेम दपकर पीला और निर्जीव हो गया था। और प्रेम से वंचित होकर वुस्था की प्रेम त्रिशना अब अपने भाग्य को रोया करती थी। दो पुत्र का नंबर चला और अब कई बार से एक-एक महीने की खबर लेने लगे। साल में तीन-तीन महीने शिकार की भेट हो जाते थे। शिकार से लोटते तो घुर्दोर का राग छिटता। कभी मेरट, कभी पुना, कभी बंबाई, कभी कलकत्ता। खर पर ही रहते तो अधिकतर लं ची उदास आखों से यह द्रिश्य देखती रही। फिर टेली फोन पर आकर उसने रियासत के मैनेजर से पूछा। कुंबर साहब का कोई पत्र आया। फोन ने जवाब दिया, जीहा अभी खताया है। कुंबर साहब ने एक बहुत बड़े शेर को मारा है। वसुधा ने ज चंगलों में शिकार हो रहा है। मेरे लिए दो मोटरों का इंतजाम कर दीजिए। मैं आज वहाँ जाना चाहती हूँ। फोन ने कई मिनट बाद जवाब दिया, एक मोटर तो वह साथ ले गए हैं। एक हाकिम जिला के बंगले पर भेज दी गई, तीसरी बेंट के मैनेजर की सवारी में चौती की मरम्मत हो रही है। वह सुधा का चहरा ख्रोद से तमत्मा उठा, बोली किसके हुक्म से बेंट के मैनेजर और हाकिम जिला को मोटरे भेजी गई। आप दोनों मंगवा, लीजिए, मैं आज जरूर जांगी। उन दोनों साहबों के पास हमेशा मोटर भेजी जाती रही है, इसलिए मैंने भेज दी। अब आप हुक्म दे रही हैं, तो मंगवा लूंगा। वसुधा ने फोन से आकर सफर का सामान ठीक करना शुरू किया। उसने उसी आवेश में आकर अपना भाग्य निर्नय करने का निश्चय कर लिया था। परित्यक्ता की भाती पड़ी रहकर जीवन को समाप्तन करना चाहती थी। वह जाकर कुवर साहब से कहेगी अगर आप समझते हैं कि मैं आपकी संपत्ती की लोडी बन कर रहूं तो यह मुझ से न होगा। आपकी संपत्ती आपको मुबारक हो। मेरा अधिकार आपकी संपत्ती पर नहीं, आपके उपर है। अगर आप मुझ से जो भर हटना चाहते हैं तो मैं आप से हाथ भर हट जाएंगी। इस तरह की और कितनी ही विराग भरी बाते उसके मन में बगूलों की भाती उठ रही थी। डॉक्टर साहब ने द्वार पर आकर पुकारा, मैं अंदर आऊं। वसुध वसुधा ने विरक्त स्वर में कहा, बढ़ जाएगा, बढ़ जाए, मुझे इसकी चिंता नहीं है। व्रिधर डॉक्टर पर्दा उठा कर आ गया और वसुधा के चेहरे की और ताकता हुआ बोला लाए, मैं टेंपरिचर ले लूए। अगर टेंपरिचर बढ़ा होगा, तो मैं आपको हर्गिज न जाने दूँगा, टेंपरिचर लेने की जरूरत नहीं, मेरा इरादा पक्का हो गया है, स्वास्थ्य पर ध्यान रखना आपका पहला कर्तव्य है, वसुधा ने मुस्करा कर कहा, आप निश्चिंत रहिए, मैं इतनी जल्द मरी नहीं जा रही हू फिर अगर किसी बीमारी की दवा मौत ही हूँ तो आप क्या करेंगे, डॉक्टर ने दो एक बार आग्रह किया फिर विसमय से सिर हिलाता चला गया, रेलगारी से जाने में आखिरी स्टेशन से दस कोस तक जंगली सुनसान रास्ता तै करना पड़ता था, इसलिए कूबर साह अब बराबर मोटर ही पर जाते थे, वसुधा ने उसी से जाने का निश्चे किया, दस बचते बचते दूनों मोटरे आई, वसुधा ने डिननाईवरों पर गुसा उतारा अब मेरे हुक्म के बगेर कहीं मोटर ली गए, तो मोटर का किराया तुम्हारी तलब से काट अच्छी दिल लगी है, घर को रोएं, बन की गाएं, हमने अपने आराम के लिए मोटरे रखी हैं, किसी की खुशामत करने के लिए नहीं, जिसे मोटर पर सवार हुने का शौक हो, मोटर खरी दे, यह नहीं की हलवाई की दुकान देखी और दादे का फातिहा पढ़ने क्यों इन्हें प्यार करूँ, मैंने ही इनका ठेका लिया है, वह तो वहाँ जाकर चैन करें और मैं यहाँ इन्हें छाती से लगाए बैठी रहूँ, लेकिन चलते समय माता का हृदय पुलक उठा, दोनों को बारी-बारी से गोड में लिया, चुमा, प्यार किया और घंटे भर में लोट आने का वचन देकर वह सजल नेत्रों के साथ खर से निकली, मार्ग में भी उसे बच्चों की याद बार-बार आती रही, रास्ते में कोई गाउं आ जाता और छोटे-छोटे बालक मोटर की दौर देखने के लिए घरों से निकल आते, और सड़क पर खड़े ह गोकर तालियां बजाते हुए मोटर का स्वागत करते, तो वसुधा का जी चाहता इन्हीं गोड में उठाकर प्यार कर लूएं। मोटर जितने वेग से आगे जा रही थी, उतने ही वेग से उसका मन सामने के व्रिक्ष समूहों के पीछे की और उड़ा जा रहा था। कई ब ककर चूर-चूर हो रही थी, ज्वर भी हुआया था, सिर्फ पीरा से फटा पड़ता था, पर वह संकल्प से सारी बाधाउं को दबाय आगे बढ़ती जाती थी। यहां तक कि जब वह दस बजे रात को जंगल के उस डाक बंगले में पहुंची, तो उसे तन बदन की सुध ही न थी, जोर का ज्वर चड़ा हुआ था, शोर की आवाज सुनते ही कूबर साहब निकल आये और पूछा तुम यहां कैसे आये जी, कुशल तो है, शोफर ने समी पाकर कहा, रानी साहब आई है हुजूर, रास्ते में बुखार हो आया, वेहोश पड़ी हुई है, कूबर स न थी, तो मैं क्या करता, कूबर साहब ने डांटा, चुप रहो जी, बाते न बनाओ, तुमने समझा होगा, शिकार की बहार देखेंगे और पड़े-पड़े सोएंगे, तुमने वापस चलने को कहा, ही न होगा, शोफर वह मुझे डांटती थी हुजूर, तुमने कहा था मैंने कहा तो नहीं हुजूर, बस तो चुप रहो, मैं तुमको भी पहचानता हूँ, तुम्हें मोटर लेकर इसी वक्त लोटना पड़ेगा, और कौन-कौन साथ हैं, शोफर ने दभी हुई आवाज में कहा, एक मोटर पर बिस्तर और कपड़े हैं, एक पर खुदरानी साह यानी और कोई साथ नहीं है, खुजूर, मैं तो हुपम का ताबिदार हूँ, बस चुप रहो, यू जहलाते हुए कूबर साहब वसुधा के पास गए और आहिस्ता से पुकारा, जब कोई जवाब न मिला तो उन्होंने धीरे से उसके माथे पर हाथ रखा, सिर गर्म तवा हो रहा था, उस तापने मानों उनकी सारी क्रोड जवाला को खीच लिया, लापकर बंगले में आये, सुये हुए आदमियों को जगाया, पलंग बिछवाया, अचेत वसुधा को गोड में उठा कर कमरे में लाया और पलंग पर लिटा दिया, फिर उसके सिरहाने खड़े होक अगर उसे व्यथित नेतरों से देखने लगे, उस धूल से भरी मुख मंडल और बिखरे हुए रज रंजित केशों में आज उन्होंने आगरह मै प्रेम की जहलग देखी, अब तक उन्होंने वसुधा को विलासिनी के रूप में देखा था, जिसे उनके प्रेम की परवा न थी, जो अपने बनाव सिंगार ही में मगन थी, आज धूल के पॉडर और पोमेग में वह उसके नारीतव का दर्शन कर रहे थे, उसमें कितना आगरह था, कितनी लालसा थी, अपनी उरान के आनंद में दूबी हुई, अब वह पिंजरे के द्वार पर आकर पंक फर्फरा रही थी, पिंजरे का द्वार खुल कर क्या उसका स्वागत न करेगा, रिसोये ने पूछा, क्या सरकार अकेले आई हैं, कुवर साहब ने कोमल कंट से कहा, हाँ जी, और क्या, इतने आदमी है, किसी को साथ न लिया, आराम से रेल-गारी से आ सकती थी, यहां से मोटर भेज दी जाती, बन ही तो है, कितने जोर का बुखार है कि हाथ नहीं रखा जाता, जरा सा पानी गर्म करो और देखो, कुछ खाने को बना लो, रिसोये ने सोचा, ठकुर सोहती की सौकोस की दौर बहुत होती है सरकार, सारा दिन बैठे बैठे बीठ गया, कुबर साहब ने वसु ते हुए उन्होंने एक शीशी से तेल निकाला और वसुधा के सिर में मलने लगे, वसुधा का जवर 21 दिन तक न उतरा, खर के डौक्टर आये, दोनों बालक, मुनिया, नौकर, चाकर, सब ही आ गए, जंगल में मंगल हो गया, वसुधा खाट पर पड़ी-पड़ी कुबर साहब की सुष्रशाओं में अलोक एक आनंद और संतोश का अनुभव किया करती, वह दोपहर दिन चड़े तक सोने के आदी थे, कितने सबेरे उठते, उसके पत्या और आराम की जरा-जरा सी बातों का कितना खयाल रखते, जरा देर के लिए सनान और भूजन करते, जाते, फिर आकर बैच जाते, एक तपस्या सी कर रहे थे, उसका स्वास्थय बिगरता जाता था, चेहरे पर स्वास्थय की लाली न थी, कुछ वियस्ट से रहते, थे, एक दिन वसुधा ने कहा, तुम आजकर शिकार खेलने क्यों नहीं जाते, मैं तो शिकार खेलने ही आई थी, म की चर्चा ही न होती थी, शिकारियों का आना जाना, मिलना जुलना बंद था, एक बार साथ के एक शिकारी ने किसी शेर का जिक्र किया था, कूबर साहब ने उसकी और कुछ ऐसी करवी आँखों से देखा कि वह सूख सा गया, वसुधा के पास बैठने, उससे कुछ बाते क के उसका मन बहलाने, दवा और पत्य बनाने में ही उन्हें आनंद मिलता था, उनका भोग विलास जीवन के इसका ठोर व्रत में जैसे बुझ गया, वसुधा की एक हथेली पर अंगुलियों से रेखा खीचने में मगन थे, शिकार की बात किसी और के मूह से सुनी होती, तो फिर उसी आगनेयनेत्रों से देखते, वसुधा के मूह से यह चर्चा सुनकर उन्हें दूखखा हुआ, वह उन्हें इतना शिकार का आसक्त समझती है, अमर्श भरे स्वर में बूले हां, शिकार खेलने का इससे अच्छा और कौन अफसर मिलेगा, वसुधा ने आगरह किय में तो आब अच्छी हूँ, सच, देखो आइने की ओर दिखाकर, मेरे चेहरे पर वह पिलापन नहीं रहा, तुम अलबत्ता बीमार, से हो जाते हो, जरा मन बहल जाएगा, बीमार के पास बैठने से आदमी सच्मुच बीमार हो जाता है, वसुधा ने साधारन सी बात कही थ पर कुबर साहब के हृदय पर वह चिनगारी के समान लगी, इधर वह अपने शिकार के खबत पर कई बार पच्छता चुके थे, अगर वह शिकार के पीछे यो न पढ़ते, तो वसुधा यहां क्यूं आती और क्यूं बीमार पढ़ती, उन्हें मन ही मन इसका बड़ा इस वक्त कुछ न बोले, शायद कुछ बोला ही न गया, फिर वसुधा की हतेली पर रेखाएं बनाने लगे, वसुधा ने उसी सरल भाव से कहा, अपकी तुमने क्या-क्या तोफे जमा किये, जरा मनगाओ दीखूं, उन्में से जो सबसे अच्छा होगा, उसे मैं ले बोलो, मुझे ले चलोगे न, मैं मानूगी नहीं, बहाने मत करने लगना, अपने शिकारी तोफे दिखाने का कूबर साहब को मरज था, सैकरों ही खाले जमा कर रखी थी, उनके कई कमरों में फर्श गद्दे, कोच, कुर्सिया, मोरे सब खालों ही के थे, ओरना और जों से अवश्य मनुरंजन होगा, यह न समझे की वसुधा ने सिंग द्वार से प्रवेशन पाकर चोर दरवाजे से गुसने का प्रयतन किया है, जाकर वह चीजे उठवा लाए, लेकिन आदमियों को परदे की आड में खड़ा करके पहले अकेले ही उसके पास गए, तरते लाए गए, कुवर साहब एक-एक चीज निकाल कर दिखाने लगे, वसुधा के चेहरे पर हर्ष की ऐसी लाली हफ्तों से न दिखी थी, जैसे कोई बालक तमाशा देखकर मगन हो रहा हो, बीमारी के बाद हम बच्चों की तरह, जिद्दी, उतने ही आतुर, उतने ही सरल हो जाते हैं, जिन किताबों में भी मन न लगा हो, वह बीमारी के बाद पड़ी जाती हैं, वस्था जैसे उल्लास की गोध में खेलने लगी, चीतों की खाली थी, बागों की, ब्रिगों की, शेरों की, वसुधा हर एक खाल नहीं मन से देखती, जैसे बाइसकोप के एक चित्र के बाद दूसरा, चित्रा आ रहा हो, कूबर साहब एक-एक तोहफे का इतिहा सुनाने लगे, यह जानवर कैसे मारा गया, उसके मारने में क्या-क्या बाधाएं पड़ी, क्या-क्या, उपाय करने पड़ी, पहले कहां गोली लगी आदी, वसुधा हरेक की कथा आँखे फार पूलिय वस्तू थी, उसे अपने कमरे में लटकाने को रखे हुए थे, बूले तुम बागंबरों में से कोई ले लो, यह तो कोई अच्छी चीज नहीं, वसुधा ने खाल को अपनी ओर खीच कर कहा, रहने दीजिये अपनी सलाह, मैं खराब ही लूँगी, कूबर साहब न जैसे अपनी आखों से आंसु पोंच कर कहा, तुम वही ले लोग में, तो तुम्हारे खयाल से कह रहा था, मैं फिर वैसा ही मार लूँगा, तो तुम मुझे चकमा क्यों देते थे, चकमा कौन देता था, अच्छा, खाओ मेरे सिर की कसम, की यह सबसे सुन्दर खाल नहीं ह कुबर साहब ने हार की हसी हस कर कहा, कसम क्यूं खाएं, इस एक खाल के लिए, ऐसी ऐसी एक लाख खाले हूं, तो तुम्हारे उपर न्योचावर कर दूँ, जब शिकारी सब खाले लेकर चला गया, तो कुबर साहब ने कहा, मैं इस खाल पर काले उनसे अपना समर्पन रखूंगा, वसुधा ने थकान से पलंग पर लेटते हुए कहा, अब मैं भी शिकार खेलने चलूँगी, फिर वह सोचने लगी, वह भी कोई शेर मारेगी और उसकी खाल, पतिदेव को भीट करेगी, उस पर लालून से लिखा जाएगा प्रियतम, जिस जियोती के मन पर ज भव सुनाने पड़े, उसका सुनने से जी ही न भरता था, अब तक कुवर साहब का संसार अलग था, जिसके दू, खसुख, हानी लाब, आशा निराशा से वसुधा को कोई सरोकार न था, वसुधा को इस संसार के व्यापार से कोई रुची न थी, वलकी अरुची थी, जे बंदूप चलाना सिखा दो, डॉक्टर साहब की अनुमती मिलने में विलंब न हुआ, वसुधा स्वस्थ हो गई थी, कुवर साहब ने शुब मुहूर्ट में उसे दीक्षा दी, उस दिन से जब देखो, व्रिक्षों की चाह में खड़ी निशाने का अभ्यास कर रही ह और कुवर साहब खड़े उसकी परीक्षा ले रही हैं, जिस दिन उसने पहली चिडिया मारी, कुवर साहब हर्श से उचल पड़े, नौकरों को इनाम दिये, ब्राहमनों को दान दिया गया, इस आनन्द की शुब स्मृती में उस पक्षी की ममी बना कर रखी गई, वसुध की साधा पूरी हुई, कुवर साहब उसे साथ लेकर शिकार खेलने पर राजी हुए और शिकार था शेर का और शेर भी वह जिसने इधर एक महीने से आसपास के गावों में तहलका मचा दिया था, चारों तरफ अंधाकार था, ऐसा सघन की प्रिथवी उसके भार से कराहती ह कुवर साहब और वसुधा एक उंचे मचान पर बिंदू के लिए दम साधे बैठे हुए थे, बहुत भयनकर जिन्तू था, अभी पिछली रात को वह एक सोते हुए आदमी को खेत में मचान पर से खीच कर ले भागा था, उसकी चालाकी पर लोग दातों तले अंगुली मचान इतना उंचा था कि चीता उचल कर न पहुँच सकता था, हां, उसने यह देख लिया कि वह आदमी मचान पर बाहर की तरफ सिर किये सो रहा था, दुष्ट को एक चाल सूजी, वह पास के गाउं में गया और वहां से एक लंबा बांस उठा लाया, बसके एक सिरे को उस भागा आदमी नीचे आ रहा, इसी मानस भक्षी चीते की घात में दोनों शिकारी बैठे हुए थे, नीचे कुछ दूर पर भैसा बांधा दिया गया था और शेर के आने की राह देखी जा रही थी, कूवर साहब शान्त थे, पर वसुधा की छाती धड़क रही थी, जरा सा भी पत्ता खड़कता तो वह चौप पड़ती और बंदूक सीधी करने के बदले में चौप कर कूवर साहब से चिपक जाती, कूवर साहब बीच बीच में उसकी हिम्मत बंधाते जाते थे, जियो ही भैसे पर आया, मैं उसका काम तमाम कर दूंगा, तुम्हारी गोली की नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं तो चाहती हूँ, पहला मेरा निशाना होता, पत्ते खड़खड़ा उठे, वसुधा चौप कर पती के कंधों से लिप्ट गई, कूवर साहब ने उसकी गर्दन में हाथ डाल कर कहा, दिल मजबूत कर उपडिये, वसुधा ने लजजित होकर कह नहीं नहीं, मैं डरती नहीं, जरा चौप पड़ी थी, सहसा भैसे के पास दो चिनगारियां सी चमक उठी, कूवर साहब ने धीरे से वसुधा का हाथ दबा कर शेर के आने की सूचना दी और सतर्क हो गए, जब शेर भैसे पर आ गया, तो उन्होंने निशाना मारा, खाली गया, दूसरा फैर किया, चीता जखमी तो हुआ, पर गिरा नहीं, प्रोध से पागल होकर इतनी जोर से गरजा की वसुधा का कलेजा दहल उठा, कूवर साहब तीसरा फैर करने जा रहे थे की चीते ने मचान पर जस्त मारी, उसके अगले पंजों के धक्के से मचान ऐसा हि की कूवर साहब हाथ में बंदूक लिए छूके से नीचे गिर पड़े, कितना भीशन अफसर था, अगर एक पल का भी विलंब होता, तो कूवर साहब की खैरियत न थी, शेर की जलती हुई आखे वसुधा के सामने चमक रही थी, उसकी दुरगंध मैसांस देह में लग रही थी, हाथ पाउफ फूले हुए थे, आखे भीतर को सिकोडी जा रही थी, पर इस खत्रे ने जैसे उसकी नाडियों में बिजली भर दी, उसने अपनी बंदूक सैभाली, शेर के और उसके बीच में दो हाथ से ज्यादा अंतर न था, वह उचक कर आना ही चाहता था कि शेर के पंजे धीले पड़े, नीचे गिर पड़ा, अब समस्या भीशन थी, शेर से तीन चार कदम पर ही कूवर साहब गिरे पड़े थे, शायद चोट ज्यादा आई हो, शेर में अगर अभी दम है, तो वह उन पर जरूर वार करेगा, वसुधा के प्रान आखों में थे औ का काम कर रही थी, उसने बिजली की बत्ती जलाई, देखा शेर उठने की चेश्टा कर रहा है, दूसरी गूली सिर पर मारी और उसके साथ ही रिवालव लिये नीचे कूदी, शेर जोर से गुर राया, वसुधा ने उसके मून के सामने रिवालव खाली कर दिया, कूबर साह होते ही मूर्च्छा आ गई, तीन गंटों के बाद वसुधा की मूर्च्छा तूटी, उसकी चेतना अभी उन्ही भैप्रद, परिस्थितियों में विच्छ रही थी, उसने धीरे से डरते डरते आँखे खोली, कूबर साहब ने पूछा कैसा जी है प्रिये, वसुधा ने उनकी रक्षा के लिए दूनों हाथों का घेरा बनाते हुए कहा, वहां से हट जाओ, ऐसा न हो, छपट पड़े, कूबर साहब ने हंसकर कहा, शेर कप का ठंडा हो गया, वह बरामदे में पड़ा है, ऐसे डील डॉल का और इतना भयंकर सिंग मैंने नहीं देखा, वसुधा तुम्हें चोट तो नहीं आई, कूबर, बिल्कुल नहीं, तुम कूद क्यू पड़ी, पैलो में बड़ी चोट आई होगी, तुम जीती कैसे बिची, यह आश्चर्य है, मैं तो इतनी उंचाई से कभी, न कूद सकता, वसुधा ने चके ठोकर कहा, मैं, मैं कहा कूदी, शे के मुँँ में रिवालव की, नली थूस दी, बस वही थंडा हो गया, बड़ा बेहया जानवर था, अगर तुम चूप जाती, तो वह नीचे आते ही मुझ पर जरूर चोट करता, मेरे पास तो, छुरी भी न थी, बंदूख हाथ से छूट कर दूसरी तरफ गिर गई थी, अ उसमें आज जाकर ऐसा आनंद आया, जैसे किसी विचुडे मित्र से मिली हो, हर एक वस्तू उसका स्वागत करती हुई मालूम होती थी, जिन नौकरों और लॉंडियों से वह महीनों से सीधे मुऊ न बोली थी, उनसे वह आज हंस हंसकर कुशल पूचती और गले मिलती थी, जैसे अपनी पिछली रुखाईयों की पटोती कर रही हो, संध्या का सूर्य आकाश के स्वर्ण सागर में अपनी नौप खेता हुआ चला जा रहा था, वसुधा खिर्की के सामने कुर्सी पर बैट कर सामने का द्रिश्य देखने लगी, उस द्रिश्य में आज जीवन था, विकास था, उनमाद था, केवट का वह सूना जूपड़ा भी आज कितना सुहावना लग रहा था, प्रकृती में मोहिमी भरी हुई थी, बंदेर के सामने मुनिया राजकुमारों को खिला रही थी, वसुधा के मन में आज कुलदेव के प्रती श्रधा जागरित हुई, जो वक्त कुबर साहब आकर बोले अच्छा पूजा करने जा रही हो, मैं भी वही जा रहा था, मैंने एक मनोती मान रखी है, वसुधा ने मुसकराती हुई आखों से पूछा कैसी मनोती है, कुबर साहब ने हसकर कहा, यह न बतांगा, मांसर ओवर भाग एक, सुभागी, राइ का होकर भी घर के काम में इतनी चतुर और खेती बारी के काम में इतनी निपुन थी कि उसकी मा लक्ष्मी दिल में डर्ती रहती कि कहीं लड़की पर देवताओं की आँख न पड़ जाए, अच्छे बालकों से भगवान को भी तो प्रेम है, कोई सुभागी का बखान न करे इसलिए वह अनायास ही उसे डांटती रहती थी, पखान से लड़के बिगर जाते हैं, यह भए तो न था, भए था, नजर का, वही सुभागी आज 11 साल की उम्र में विध्वा हो गई, घर में कोहराम मचा हुआ था, लक्ष्मी पच्छाने खाती थी, तुलसी सिर पीकते थ उन्हें रोते देखकर सुभागी भी रोती थी, बार-बार मा से पूछती, क्यूं रोती हो अम्मा, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं न जांगी, तुम क्यूं रोती हो, उसकी भोली बाते सुनकर माता का दिल और भी फटा जाता था, वह सोचती थी ईश्वर तुम्हारी यही लीला है, जो खेल खेलते हो, वह दूसरों को दूखखा देकर, ऐसा तो पागल करते हैं, आदमी पागलपन करे तो उसे पागल खाने भीजते हैं, मगर तुम जो पागलपन करते हो, उसका कोई दंग नहीं, ऐसा खेल किस कामका की दूसरे रोएं और तुम हसो, तुम्हें तो लोग दयालू कहते हैं, यही तुम्हारी दया है, और सुभागी क्या सोच रही थी, उसके पास कोटरी भर रुप्य होते, तो वह उन्हें चिपा कर रख देती, फिर एक दिन चुपके से बजार चली जाती और अम्मा के लिए अच्छे-च्छे कपड़े लाती, दादा ज जवान लड़की का यों फिर ना ठीक नहीं, जब हमारी विरादरी में इसकी कोई निंदा नहीं है, तो क्यूं सोच विचार करते हो, तुलसी ने कहा भाई मैं तो तयार हूँ, लेकिन जब सुभागी भी माने, वह किसी तरह राजी नहीं होती, हरिहर ने सुभागी को समझ कर कहा बेटी, हम तेरे ही भले को कहते हैं, मा बाप अब बूरे हुए, उनका क्या भरोसा, तुम इस तरह कब तक बैठी रहोगी, सुभागी ने सिर जुका कर कहा चाचा, मैं तुम्हारी बात समझ रही हूँ, लेकिन मेरा मन घर करने को नहीं कहता, मुझे आराम की चिंता मैं सब कुछ ठेलने को तैयार हूँ, और जो काम तुम कहो, वह सिर आखों के बल करूँगी, मगर घर बसाने को मुझ से न कहो, जब मेरा चाल कुछला देखना तो मेरा सिर काट लेना, अगर मैं सच्चे बाप की बेटी हूँगी, तो बात की भी पक्की हूँगी, फिर जनम भर का ठीका नहीं लिया है, रामू की दुलहन रामू से भी दो अंगुल उंची थी, मतक कर बोली हमने किसी का कर्ज थोड़े ही खाया कि जनम भर बैथे भरा करें, यहां तो खाने को भी महीन चाहिए, पहने को भी महीन चाहिए, यह हमारे बूते की बात नहीं, सुभ भागी घर न करेगी, तो और भी उसके सिर हो गई, हमेशा एक नए एक खुचर लगाए रहती, उसे रुलाने में जैसे उसको मज़ा आता था, वह बेचारी पहर रात से उठकर कूपने पीसने में लग जाती, चौका बर्तन करती, कोबर पाथती, फिर खेत में काम करने चल जाती, तो पहर को आकर जल्दी जल्दी खाना पका कर सब को खिलाती, रात को कभी मा के सिर में तेल डालती, कभी उसकी देह दबाती, तुलसी चिलम के भक्त थे, उन्हें बार बार चिलम पिलाती, जहां तक अपना बस चलता, मा बाप को कोई काम न करने देती, हांग भाई को न रोकती सोचती यह तो जवान आदमी है यह काम न करेंगे तो ब्रहस्ती कैसे चलेगी मगर रामू को यह बुरा लगता अम्मा और दादा को तिंका तक नहीं उठाने देती और मुझे पीसना चाहती है यहां तक कि एक दिन वह जामे से बाहर हो गया सुभागी से बोला अ तो अपने बल पर काम करें सुभागी ने तो कुछ जवाब न दिया बात बढ़ जाने का भय था मगर उसके मा बाप बैठे सुन रहे थे महतों से न रहा गया बूले क्या है रामू उस गरीब इन से क्यों लड़ते हो रामू पास आकर बोला तुम क्यों बीच में कूट लखिये मुझसे तो नहीं सहा जाता तुलसी अच्छी बात है अगर तुम्हारी यह मरजी है तो यही होगा मैं कल गाओं के आदमियों को बुला कर बटवारा कर दूंगा तुम चाहे चूट जाव सुभागी नहीं चूट सकती रात को तुलसी लेते तो वह पुरानी बात याद आई जब रामू के जन मोत्सव में उन्होंने रुप्य करज लेकर जलसा किया था और सुभागी पैदा हुई तो घर में रुप्य रहते हुए भी उन्होंने एक कोडीना खर्च की पुत्र को रत्न समझा था पुत्री को पूर जन के पापों का दंड वह रत्न कितना कठोर निकला और यह दंड कितना मंगल मैं तीन दूसरे दिन महतों ने गाउं के आदमियों को जमा करके कहा पंचो अब रामू का और मेरा एक में निबाह नहीं होता मैं चाहता हूं कि तुम लोग इंसाफ से जो कुछ मुझे दे दो वह लेकर अलग हो जाऊं रात दिन की क कहने से मा बाप को अलग किये देते हो राम रामू ने ढिठाई के साथ कहा जब एक में गुजर नहों तो अलग हो जाना ही अच्छा है सजन सिंग तुमको एक में क्या कश्ट होता है रामू एक बात हो तो बताऊं सजन सिंग कुछ तो बतलाओ रामू साहब एक में मेरा इन के साथ निवाह न होगा पस मैं और कुछ नहीं जानता यह कहता हुआ रामू वहां से चलता बना तुलसी देख लिया आप लोगों ने इसका मिजाज आप चाहे चार हिस्सों में तीन हिस्से उसे दे दे पर अब मैं इस दुष्ट के साथ न रहूंगा भगवान ने बेटी को दू खा दे दिया नहीं मुझे खेती बारी लेकर क्या करना था जहां रहता वहीं कमाता खाता भगवान ऐसा बेटा सात्वे बैरी को भी न दे लड़के से लड़की भली जो कुल बंती होए सहसा सुभागी आकर बोली दादा यह सब बांट बखरा मेरे ही कारन तो हो रहा ह मुझे क्यों नहीं अलग कर देते मैं मिहनत मजूरी करके अपना पेत पाल लूँगी अपने से जो कुछ बन पड़ेगा तुम्हारी सेवा करती रहूंगी पर रहूंगी अलग यों घर का बारा बांट होते मुझसे नहीं देखा जाता मैं अपने माथे यह कलंग नहीं ले चाहते तो हम भी तुम्हारी पूजा करने को व्याकुल नहीं हैं महतो दांत पीस्ते हुए उठे की बहू को मारे मगर लोगों ने पकड़ लिया चार बटवारा होते ही महतो और लक्ष्मी को मानो पेंशन मिल गई पहले तो दोनों सारे दिन सुभागी के मना करने पर भी क कुछ न कुछ करते ही रहते थे पर अब उन्हें पूरा विश्राम था पहले दोनों दूढ़ी को तरसते थे सुभागी ने कुछ रुप्य बचा कर एक भेंस ले ली बूरे आदमियों की जान तो उनका भोजन है अच्छा भोजन न मिले तो वेकिस आधार पर रही चौदर की ने हसकर कहा बेटी तू जूट कबसे बोलने लगी कभी दूध हाथ से तो छूटी नहीं खाने की कौन कहे सारा दूध हम लोगों के पेट में थूस देती है गाउ में जहां देखो सबके मूँ से सुभागी की तारीफ लड़की नहीं देवी है दो मर्दों का काम भी करत उस पर माँ बाप की सेवा भी किये जाती है सजन सिंग तो कहते यह उस जन की देवी है मगर शायद महतो को यह सुख बहुत दिन तक भोगना न लिखा था साथ आठ दिन से महतो को जोर का ज्वर चड़ा हुआ था देह पर कपड़े का तार भी नहीं रहने देते लक्षमी पास बैठी रो रही थी सुभागी पानी लिए खड़ी है अभी एक क्षण पहले महतो ने पानी मांगा था पर जब तक वह पानी लावे उनका जी डूग गया और हात पाउँ ठंडे हो गये सुभागी उनकी एह दशा देखते ही रामू के घर गई और बोली भईया चलो द अब तक तो तुम उनके गले का हार बनी हुई थी अब जब मरने लगे तो मुझे बुलाने आई हो उसी वक्त उसकी दुलहन अंदर से निकल आई और सुभागी से पूछा दादा को क्या हुआ है दीडी सुभागी के पहले रामू बोल उठा हुआ क्या है अभी कोई मरे थ जिन सिंग के पास गई उसके जाने के बाद रामू हसकर स्त्री से बोला त्रियाचरित रेसी को कहते हैं स्त्री इसमें त्रियाचरितर की कौन बात है चले क्यूं नहीं जाते रामू मैं नहीं जाने का जैसे उसे लेकर अलग हुए थे वैसे उसे लेकर रही मर भी जाएं त कैसे मेरे रहते उसे लेकर अलग हुए और कैसे, स्त्री, नहीं जी, यह अच्छी बात नहीं है, चलो देखावे, कुछ भी हो, बाप ही तो है, फिर गाउं में कौन मूम दिखाओगे, रामू, चुप रहो, मुझे उबदेश मत दो, उधर बाबू साहब ने जियो ही महतो की ह पालत सुनी, तुरंत सुभागी के साथ भागे चले आए, यहां पहुँचे तो महतो की दशा और खराब हो चुकी थी, नाड़ी देखी तो बहुत तीमी थी, समझ गए की जिंदगी के दिन पूरे हो गए, मौत का आतंक छाया हुआ था, सजल नेत्र होकर बोले, महतो बोले बहुत अच्छा है भाईया, अब तो चलने की बेला है, सुभागी के पिता अब तुम ही हो, उसे तुम ही को सौन पे जाता हूँ, सजिन सिंग ने रोते हुए कहा भाईया महतो, खबडाओ मत, भगवान ने चाहा तो तुम अच्छे हो जाओगे, सुभागी को तो मै नेतरों से देख कर कहा और कुछ नहीं कहूंगा भईया, भगवान तुम्हे सदा सुखी रखे, सजिन सिंग, रामु को बुला कर लाता हूँ, उससे जो भूल चूख होक्षमा कर दो, महतो, नहीं भईया, उस पापी हत्यारे का मूह में नहीं देखना चाहता, इसके बाद गोदान की तयारी होने लगी, पाँच, रामु को गाउं भरने समझाया, पर वह अंतियश्टी करने पर राजी नहुआ, कहा, जिस पिता ने मरते समय मेरा मूह देखना स्वीकार न किया, वह मेरा नपिता है, न मैं उसका पुत्र हूँ, लक्षमी ने दाह क्रिया की, इन थ देख जलता था, और सुभागी उसे जलाने के लिए सब को यह सामान दिखाती थी, लक्षमी ने कहा बेटी, घर देख कर खर्च करो, अब कोई कमाने वाला नहीं बैठा है, आप ही कुआ खोधना और पानी पीना है, सुभागी बोली, बाबुजी का काम तो धून धाम से ही होगा अमा, चाहे घर रहे या जाए, बाबुजी फिर थोड़े ही आवेंगे, मैं भाईया को दिखा देना चाहती हूँ कि अबला क्या कर सकती है, वह समझते होंगे इन दोनों के किये कुछ न होगा, उनका यह घमन तोड़ दूंगी, लक्षमी चुप हो रही, तेरही के दिन आठ गाओं के ब्राह्मनों का भोज हुआ, चारो तरफ वाह वाही मच गई, पिछले पहर का समय था, लोग भोजन करके चले गए थे, लक्षमी ठक कर सो गई थी, केवल सुभागी बची गई चीजे उठा उठा कर रख रही थी कि ठाकोर सजिन सिंग ने आकर कहा अब तुम भी आराम करो बेटी, सबेरे यह सब काम कर लेना, सुभागी ने कहा अभी थकी नहीं हूँ दादा, आपने जोड लिया कुल कितने रुपय उठे, सजिन सिंग वह पूछ कर क्या करोगी बेटी, कुछ नहीं योही पूछती थी, कोई 300 रुपय उठे होंगे, सजिन सिंग सोचने लगे, इस अबला की धर्म गुध्धी का कहीं वारपार भी है या नहीं। स्विकार न की। मौत पर अपना काबू नहीं, तो क्या जीवन पर भी काबू नहीं है। वह लक्ष्मी जो गाउं में अपनी बुध्धी के लिए मशहूर थी, जो दूसरे को सीख दिया करती थी, अब बॉन ही हो गई है। सीधी इसी बात करते नहीं बनती। लक्ष्मी का दाना पानी उसी दिन से छूट गया। सुभागी के आगरह पर चोके में जाती, मगर कौर कंट के नीचे न उतरता। पचास वर्ष हुए एक दिन भी ऐसा न हुआ की पती के बिना खाय खुद खाया हो। अब उस नियम को कैसे तोड़े। आखिर उसे खासी आने लगी। दुर्बलता ने जल्द ही खाट पर डाल दिया। सुभागी अब क्या करे। थाकुर साहब के रुपिय चुकाने के ल मुचा। महतो को भी तो यही ज्वर था। गाउं में और किसे फुर्सत थी की दौड़ धूप करता। सजिन सिंग दोनों वक्त आते, लक्षमी को देखते, दवा पिलाते, सुभागी को समझाते और चले जाते, मगर लक्षमी की दशा बिगरती जाती थी। यहां तक की प मेरा क्रिया कर्म तुम ही करना। मेरी भगवान से यही अरजी है कि उस चन में भी तुम मेरी कोक पवित्र करो। माता के देहांत के बाद सुभागी के जीवन का केवल एक लक्ष्य रह गया सजिन सिंग के रुपिय चुकाना। तीन सौ पिता के क्रिया कर्म में लगे थे। लगभग दो सौ माता के काम में लगे। पांच सौ का रिंधा और उसकी अकेली जान। मगर वह हिम्मत न हारती थी। तीन साल तक सुभागी ने रात को रात और दिन को दिन न समझा। उसकी कार्य शक्ती और पौरुश देखक लोग दातों तले उंगली दबाते थे। दिन भर खेती बारी का काम करने के बाद वह रात को चार-चार पिसेरी आटा पीस डालती। तीसवें दिन पंद्रह लेकर वह सजिनसिंग के पास पहुँच जाती। इसमें कभी नागा न पढ़ता। यह मानो प्रकृती का अटल अब चारों और से उसकी सगाई के पैगाम आने लगे। सभी उसके लिए मुह फैलाए हुए थे। जिसके घर सुभागी जाएगी उसके भाग्य फिर जाएंगे। सुभागी यही जवाब देती अभी वह दिन नहीं आया। जिस दिन सुभागी ने आखिरी किस्त ठिकाना न था। आज उसके जीवन का कठोर व्रत पूरा हो गया। वह चलने लगी तो सजिन सिंग ने कहा बेटी तुमसे मेरी एक प्रार्थना है। कहो कहूं, कहो न कहूं, मगर वचन दो की मानोगी। सुभागी ने कृतग्य भाव से देखकर कहा दादा, आपकी बात न मानूंगी तो किसकी बात मानूंगी। मेरा तो रोया रोया आपका गुलाम है। सजिन सिंग अगर तुम्हारे मन में यह भाव है तो मैं न कहूंगा। मैंने अब तक तुमसे इसलिए नहीं कहा कि तुम अपने को मेरा देंदार समझ रही थी। अब रुप्ये चुप गए मेरा तुम्हारे उपर कोई एहसान नहीं है, रत्ती भर भी नहीं। बोलो कहूं। सुभागी आपकी जो आग्या हो। सजिन सिंग देखो इंकार न करना, नहीं मैं फिर तुम्हें अपना मूम न दिखांगा। सुभागी क्या आग्या है। सजिन सिंग मेरी इच्छा है कि बोलो, मंजूर करती हो। सुभागी दादा, इतना सम्मान पाकर पागल हो जांगी। सजिन सिंग तुम्हारा सम्मान भगवान कर रहे हैं बेटी। तुम साक्षाद भगवती का अवतार हो। सुभागी, मैं तो आपको अपना पिता समझती हूं। आप जो कुछ करेंगे, मेरे भले ही के लिए करेंगे। आपके हुक्म को कैसे इंकार कर सकती हूं। सजिन सिंग ने उसके माथे पर हाथ रख कर कहा बेटी, तुम्हारा सोहा गमर हो। तुमने मेरी बात रख ली। मुझ सब भागेशाली संसार में और कौन होगा। मानसर ओवर भागेक, प्रियतम को एक वर्ष की सजा हो गई। और अपराद केवल इतना था कि तीन दिन पहले जेट की तपती दूपहरी में उन्होंने राष्ट्र के कई सेवकों का शर्बत पानसे सतकार किया था। मैं उस वक्त अदालत में खड़ी थी। कमरे के बाहर सारे नगर की राजनेति चेतना किसी बंदी पशु की भाती खड़ी चीतकार कर रही थी। मेरे प्रांधन हतकडियों से जकड़े हुए लाए गए। चारों और सन्नाटा चा गया। मेरे भीतर हाहकार मचा हुआ था। मानो प्रांड पिगला जा रहा हो। आवेश की लहरे सी उठ उठ उठकर समस् चजान पड़ते थे। बार-बार जी में आता था दोड़कर जीवन धन के चरणों में लिप्ट जाऊं और उसी दशा में प्रांट त्याग दूए। कितनी शांत अविचलित तेज और स्वाब इमान से प्रदीप मूर्ती थी। लानी, विशाध्या शोप की छाया भी न नहीं, उन उठूं पर एक स्फूर्ती से भरी हुई मनोहरणी, उजस्वी मुस्कान थी। इस अप्राद के लिए एक वर्ष का कठिन कारावास। बाहरे न्याए, तेरी बलेहारी है। मैं ऐसे हजार अप्राद करने को तयार थी। प्रांणात ने चलते समय एक बार मेरी ओ देखा, कुछ मुस्क्राए, फिर उनकी मुद्रा कठोर हो गई। अदालत से लोटकर मैंने पांच रुपिय की मिठाई मंगवाय और स्वनसेवकों को बुला कर खिलाया। और संध्या समय मैं पहली बार कॉंग्रेस के जलसे में शरीक हुई शरीक ही नहीं हुई, मंच पर जाकर बोली और सत्याग्रह की प्रतिग्या लेली। मेरी आत्मा में इतनी शक्ती कहां से आ गई, नहीं कह सकती। सर्वस्व लुट जाने के बाद फिर किसकी शंका और किसका डर। विधाता का कठोर से कठोर आघात भी अब मेरा क्या आहित कर सकता था। दूसरे दिन मैंन तीसरे दिन दोनों महाश्यों के पतर आये, दोनों जामे से बाहर थे। ससुर्जी ने लिखा आशा थी। तुम लोग गुड़ापे में मेरा पालन करोगे। तुमने उस आशा पर पानी फेर दिया। क्या अब चाहती हो, मैं भिक्षा मांगू हूँ। मैं सरकार से पैंश जिन से हाथ नहीं धो सकता। पिताजी के शब्द इतने कठोर न थे पर भाव लगभग ऐसा ही था। इसी साल उन्हें ग्रेद मिलने वाला था। वह मुझे बुलाएंगे तो संभव है, ग्रेद से वंचित होना पड़े। हाँ, वह मेरी सहायता मौखिक रूप से करने को तैयार थे। मैंने दूनों पत्र फाड कर फिक दिये और उन्हें कोई पत्र न लिखा। हा स्वार्थ, तेरी माया कितनी प्रबल है। अपना ही पिता केवल स्वार्थ में बाधा पड़ने के भय से लड़की की तरफ से इतना निर्दय हो जाए। अपना ससुर अपनी अधार निराश्रय कैसे रहूंगी। मगर जांगी कहां। अगर कोई मर्ध होती तो कॉंब्रेस के आश्रम में चली जाती या कोई मजूरी कर लेती। मेरे पेरों में नारित्व की बेडिया पड़ी हुई थी। अपनी रक्षा की इतनी चिंता न थी जितनी अपने नारित की रक्षा की। अपनी जान की फिक्र न थी पर नारित्व की ओर किसी की आँख भी न उठनी चाहिए। किसी की आहत पाकर मैंने नीचे देखा। दो आदमी खड़े थे। जी में आया पूछून तुम कौन हो। यहां क्यूं खड़े हो। मगर फिर खयाल आया मुझे यह आम रास्ता है जिसका जी चाहे खड़ा हो पर मुझे खटका हो गया। उस शंका को किसी तरह दिल से न निकाल सकती थी। वह एक चिनगारी की भाती रिदय के अंदर समा गई थी। गर्मी से देह फूखी जाती थी पर मैंने कमरे का द्वार भीतर से बंद कर लिया। घर मे मेरी कुंडी खट-खटा रहा था। कलेजा धक-धक करने लगा। वही दोनों बदमाश होंगे। क्यूं कुंडी खट-खटा रहे हैं। मुझसे क्या काम है। मुझे जुंजलाहत आ गई। मैंने द्वार खोला और चज्जे पर खड़ी होकर जोर से बोली कौन कुंडी ख ज्यांचन थी। यह मुझसे बड़ी थी। पहले पहल मेरे घर आई थी। मैंने उनके चरण स्परश किये। हमारे वहां मित्रता मर्दूं ही तक रहती है। औरतों तक नहीं जाने पाती। दोनों जने उपर आये। ज्यान बाबू एक स्कूल में मास्टर हैं। बड़े ही पांग तक गेहनों से लदी हुई। मुख सुंदर न हुने पर भी आकरशक था। शायद मैं उन्हें कहीं और देखती तो मुझ फेर लेती। गर्व की सजीव प्रतिमा थी। वह बाहर जितनी कठोर भीतर उतनी ही दया लू। घर कोई पत्र लिखा। यह प्रशन उन्हों चलती। अकेले तो इस घर में मैं न रहने दूंगी। खुफिया के दो आदमी इस वक्त भी डिटे हुए हैं। मैं पहले ही समझ गई थी। दूनों खुफिया के आदमी होंगे। ज्यान बाबु ने पत्नी की ओर देखकर मानो उसकी आग्या से कहा तो मैं जाकर तांगा लाओं। देवी जी ने इस तरह देखा, मानो कह रही हूँ, क्या अभी तुम यहीं खड़े हो। मास्टर साहब चुपके से द्वार की ओर चले। खेहरो, देवी जी बूली के तांगे लाओगे। कै, मास्टर साहब घबड़ा गए। हां कै, एक तांगे पर तीन सवारिय ही बैठेगी। संदूक, बिछावन, बरतन भांडे क्या मेरे सिर पर जाएंगे। तो दो लेता आओंगा, मास्टर साहब डरते डरते बोले। एक तांगे में कितना सामान भर दोगे। तो तीन लेता आओं। अरे तो जाओगे भी। जरा सी बात के लिए घंटा भर लगा दिया। मैं कुछ कहने न पाई थी, कि ग्यान बाबु चल दिये। मैंने सकुचाते हुए कहा बेहन, तुम्हें मेरे जाने से कष्ट होगा और। देवी जी ने तीक्षन स्वर में कहा हा, होगा तो अवश्य। तुम दोनों जून में दो-तीन पाव भर आटा खाओगी, कम तो मुझे भी अपने घर महमान रख लेना, मेरा घाटा पूरा हो जाएगा, अब तो राजी हुई, चलो असबाब बांधो, खाट वाट कल मंगवा लेंगे, तीन, मैंने ऐसी सहरिदे, उदार, मीठी बाते करने वाली स्त्री नहीं देखी, मैं उनकी छोटी बेहन होती, त मैंने उन्हें कभी दुखी नहीं देखा, उपर के काम के लिए लॉंडा रख लिया था, पीतर का सारा काम खुद करती, इतना कम खाकर और इतनी मेहनत करके वह कैसे इतनी रश्ट पुष्ट ही, मैं नहीं कह सकती, विश्राम तो जैसे उनके भाग्य में ही नहीं लिखा था जेट की दुपहरी में भी न लेती थी, हाँ, मुझे कुछ न करने देती, उस पर जब देखो कुछ खिलाने को सिर पर सवार, मुझे यहां बस यही एक तकलीफ थी, मगर आठ ही दिन गुजरे थे की एक दिन मैंने उन्हीं दूनों खुफियों को नीचे बैथा देखा, मे जेटने दो, मैं चिंते थोकर बोली कोई स्वान न खड़ा करें, उसी बेपरवाही से बोली गूंखने के सिवा और क्या कर सकते हैं, मैंने कहा काट भी तो सकते हैं, हसकर बोली इसके डर से कोई भाग तो नहीं जाता न, मगर मेरी दाल में मक्खी पड़ गई, बार-बार चज्जे पर जाकर उन्हीं तहलते देखाती, यह सब मेरे पीछे पड़े हुए हैं, आखिर मैं नौकरशाही का क्या बिगार सकती हूँ, मेरी सामर्थ्य ही क्या है, क्या यह सब इस तरह से मुझे यहां से भगाने पर तुले हैं, इससे उन्हें क्या मिलेगा, यही तो की म मारी मारी फिरूं, कितनी नीची तबियत है, एक हफता और गुजर गया, खुफिया ने पिंडन छोड़ा, मेरे प्रान सूखते जाते थे, ऐसी दशा में यहां रहना मुझे अनुचित मालूम होता था, पर देवी जी से कुछ कहना सकती थी, एक दिन शाम को ग्यान मैं बरामदे में थी, परवल छीर रही थी, ज्यान बाबु ने कमरे में जाकर देवी जी को इशारे से बुलाया मांसर ओवर भाग एक, लांच्शन, राइटर प्रेंचंद, अगर संसार में ऐसा प्रानी होता, जिसकी आँखे लोगों के हृदियों के भीतर घुस सकती, तो ऐसे बहुत कम स्त्री पुरुश होंगे, जो उसके सामने सीधी आँखे करके ताक सकते महिला आश्रम की जुगनुबाई के विशय में लोगों की धारना कुछ ऐसी ही हो गई थी, वह बेपड़ी लिखी, गरीब, बुरी औरत थी, देखने में बड़ी सरल, बड़ी हसमुक, लेकिन जैसे किसी चतुर प्रूफरीडर की निगाह गलतियों ही पर जा पड़ती है, उसी तरह उसकी आँखे भी बुराईयों ही पर पहुँच जाती थी, शहर में ऐसी कोई महिला न थी, जिसके विशय में दो-चार लुकी छिपी बाते उसे ना मालूम हूँ, उसका ठिगना स्थूर शरीर, सिर के खिचड़ी बाल, बोल मू, फूले-फूले गाल, छूटी- सा सयम था, दबे-पांग धीरे-धीरे चलती, पर शिकार की आहर पाते ही, जस्त मारने को तयार हो जाती थी, उसका काम था, महिला आश्रम में महिलाओं की सेवा तहल करना, पर महिलाएं उसकी सूरत से कापती थी, उसका आतंत था की जियों ही वह कमरे में कदम रखती, उठ पर खेलती हुई हसी जैसे रोपरती थी, चहकने वाली आवाजे जैसे बुझ जाती थी, मानों उनके मुख पर लोगों को अपने पिछले रहस्या अंकित नजर आते हूँ, पिछले रहस्या, कौन है, जो अपने अतीत को किसी भयनकर जन्तु के समान कट्खरों में बंद कर के न रखना चाहता हो, धनियों को चोरों के भय से निद्रा नहीं आती, मानियों को उसी भाती मान की रक्षा करनी पड़ती है, वह जन्तु, जो पहले कीट के समान अलपाकार रहा होगा, दिनों के साथ दीर्ग और सबल होता जाता है, यहां तक हम उसकी याद ही से कांप उ परनामों की बात होती, तो अधिकांच देवियां जुगनू को दुद कारती, पर यहां तो मैके और ससुराल, ननियाल, ददियाल, फुफियाल और मौसियाल, चारों और की रक्षा करनी थी, और जिस के लिए में इतने द्वार हो, उसकी रक्षा कौन कर सकता है, वहां तो ह करने वाले के सामने मस्तक जुकाने में ही कुशल है, जुगनू के दिल में हजारों मुर्दे गड़े पड़े थे और वह जरूरत पढ़ने पर उन्हें उखार दिया करती थी, जहां किसी महिला ने दून की ही, या शान दिखाए, वहां जुगनू की तियोरियां बदली, उ उपने पडोसियों की निंदा सनातन से मनुश्य के लिए मनुरंजन का विशय रही है और जुगनू के पास इसका काफी सामान था, दो, नगर में इंदुमती महिला पाटशाला नाम का एक लड़कियों का हाई स्कूल था, हाल में मिस खुर्षेद उसकी हेग मिस्ट्रेस हो कर आई थी, शहर में महिलाओं का दूसरा क्लब न था, मिस खुर्षेद एक दिन आश्रम में आई, ऐसी उंचे दरजे की शिक्षा पाई हुई आश्रम में कोई देवी न थी, उनकी बड़ी आवभगत हुई, पहले ही दिन मालूम हो गया, मिस खुर्षेद के आने से आश् का संचार होगा, कुछ इस तरह दिल खोल कर हरेक से मिली, कुछ ऐसी दिल्चस्प बाती की, की सभी देविया मुगद हो गई, गाने में चतुर थी, व्याख्यान भी खूब देती थी और अभिने कला में तो उन्होंने लंदन में नाम कमा लिया था, ऐसी सर्वगुन संपन देवी का आना आश्रम का सौभाग्य था, गुलाबी गोरारंग, कोमल गाल, मदभरी आखें, नए फैशन के कटे हुए केश, एक एकांट सांचे में धला हुआ, मादक्ता की इससे अच्छी प्रतिमा ना बन सकती थी, चलते समय मिस खुर्षेद ने मिसेच टंडन को, जो आश्रम की प्रधान थी, एकांट में बुलाकर पूछा वह बुडिया कौन है, जुगनू कई बार कमरे में आकर मिस खुर्षेद को अन्वेशन की आँखों से देख चुकी थी, मानो कोई शहस्वार किसी नई घूरी को देख रहा हो, मिसेच टंडन ने मुसकरा कर कहा यहा सेविका नहीं स्वामिनी है, मिसेच टंडन तो जुगनू से जली बैठी ही थी, इनके वैधवय को लांशित करने के लिए, वह उन्हे सदा सोहागिन कहा करती थी, मिस खुर्षेद से उसकी जितनी बुराई हो सकी, वह की और उससे सचित रहने का आदेश दिया, मिस खुर् रहना मुश्किल हो जाए, हमारा भाग्या उसकी मुठी में है, आपको दो-चार दिन में उसके जोहर खुलेंगे, मैं तो डरती हूँ, कहीं आप भी उसके पंजे में नफस जाएं, उसके सामने भूलकर भी किसी पुरुष से बातें न कीजिएगा, इसके गोयंदे न जान मिस खुर्षेद चिंतित हो गई, मानो इस समस्या को हल करने की फिक्र में हूँ, एक शन बाद बोली अच्छा मैं इसे ठीक करूंगी, अगर न निकाल दून, तो कहना, मिसेच टंदर निकाल देने ही से क्या होगा, उसकी जबान तो न बंद होगी, तब तो वह और भी कर सकती, वह चली गई, तो मिसेच टंदर ने जुगनू को बुला कर कहा इस नई मिस साहब को देख, यहां प्रिंसिपल है, जुगनू ने द्वेश भरे हुए स्वर में कहा आप देखें, मैं ऐसी सैकरों छोकरियां देख चुकी हूँ, आखों का पानी जैसे मर गया हो, मि जुगनू ने मानो तलवार खीच कर कहा मुझे चेताने का काम नहीं, उन्हीं चेता दीजिएगा, यहां का आना न बंद कर दून, तो अपने बाप की नहीं, वह घूंकर दुनिया देख आई है, तो यहां घर बैठे दुनिया देख चुकी हूँ, मिसेच टंदर ने पीठ जमाया कहती है, मैं शादी करना ही नहीं चाहती, किसी पुरुष के हाथ क्यूं अपनी आजादी बेचूँ, जुगनू ने आँखे निचाकर कहा कोई पूचता ही न होगा, ऐसी बहुत सीख्वारिया देख चुकी हूँ, सत्तर चुहे खाकर, बिल्ली चली हजको, और कई लॉंडिया आ गई और बात का सिलसिला बंध हो गया, तीन, दूसरे दिन सबेरे जुगनू मिस खुर्षेद के बंगले पर पहुची, मिस खुर्षेद हवा खाने गई हुई थी, खानसामा ने पूचा कहां से आती हो, जुगनू यही रहती हूँ बेटा, मेम साहब कहां से दूसरे आई है, तुम तो इनके पुराने नौकर होंगे, खानसामा नागपूर से आई है, मेरा घर भी वही है, दस साल से इनके साथ हूँ, जुगनू किसी उंचे खानदान की होंगी, वह तो रंग-धंग से ही मालूम होता है, खानसामा खानदान तो कुछ ऐसा उंचा न लेकिन वह बुढिया शायद ही आये। खांसामा यह आसीरबाद लेने वाली मेम साहब नहीं है। ऐसों से बहुत चड़ती है। कोई मंता आया और उसे डांट बताई। कहती हैं बिना काम किये किसी को जिन्दा रहने का हक नहीं है। भला चाहती हूँ तो चुपके से राह लो। जुगनु तो यह कहूँ इनका प्रफलता कुछ कम न थी। चलते चलते खांसामा से इतना और पूछा इनके साहब क्या करते हैं। खांसामा ने मुस्करा कर कहा इनकी तो अभी शादी ही नहीं हुई। साहब कहां से हूंगे। जुगनु ने बनावटी आश्चरय से कहा अरे अब तक ब्याह ही नहीं हमारे यहां तो दुनिया हसने लगे। खांसामा अपना अपना रिवाज है। इनके यहां तो कितनी ही औरते उम्र भर ब्याह नहीं करती। जुगनु ने मार्मिक भाव से कहा ऐसी ख्वारियों को मैं बहुत देख चुकी। हमारी बिरादरी में कोई इस्तनो रहे तो थु प्रभात की शीतल वायू में व्यायाम ने कपोलों को ताजा और सुर्ख कर दिया था। जुगनु ने जुखकर सलाम किया पर उन्होंने उसे देख कर भी न देखा। अंदर जाते ही खांसामा को बुला कर पूछाया औरत क्या करने आई है। खांसामा ने जूते का फीता खोलते हुए कहा भिखारिन है हुजूर। पर औरत समझदार है। मैंने कहा यहां नौकरी करेगी तो राजी नहीं हुई। पूछने लगी इनके साहब क्या करते हैं। जब मैंने बता दिया तो इसे बड़ा ताज्यूब हुआ और होना ही चाहे। हिंदूओं में तो दु मैं जब कोई काम पड़े मुझे याद कीजिएगा। यहां अकेले तो हुजूर को अच्छा ना लगता होगा। मिस खुर्शेद मुझे अपने स्कूल की लड़कियों के साथ बड़ा आनंद मिलता है। वह सब मेरी ही लड़किया है। जबनू ने मात्रभाव से सिर हिला कर कहा यह ठीक है मिस साहब पर अपना अपना ही है। दूसरा अपना हो जाए तो अपनों के लिए कोई क्यो रोए। सहसा एक सुंदर सजिला युवक रेश्मी सूप धारन किये जूते चर्मर करता हुआ अंदर आया। मिस खुर्शेद इस तरह दोड़कर प्रेम से उसका अभिवादन किया, मानो जामे में फूली न समाती हूँ। जबनू उसे देखकर कोने में दुबग गई। खुर्शेद ने युवक से गले मिलकर कहा प्यारे, मैं कबसे तुम्हारी राह देख रही हूँ। जबनू से, मान जी आप मैंने इसे आज ही देखा है, शायद अपख्वारपन से जी उवा, अच्छा तरहदार जवान है। जबनू दोनों इस तरह तूटकर गले मिले हैं कि मैं तो लाज के मारे गड़ गई। ऐसा चूमा चाटी तो जोरू खसम में नहीं होती। दोनों लिप्ट गए। सेच टंडन के घर पहुंची। इधर मिस खुर्शेद और युवक में बाते होने लगी। मिस खुर्शेद ने कह कहा मार कर कहा तुमने अपना पाट खूब खिला लीला, बुढिया सचमच चौधिया गई। लीला में तो डर रही थी कि कहीं बुढिया भाप न जाए। मि खिलेना, सभी उसकी बातों पर विश्वास करेगी। लीला तुम भी तो जान बूच कर दलदल में पांग रख रही हो। मिस खुर्शेद मुझे अभिने में मज़ा आता है। दिल लगी रहीगी। गुढिया ने बड़ा जून कर रखा है। जरा उसे सबग देना चाहती ह कल तुम इसी वक्त इसी ठाट से फिर आ जाना। बुढिया कल फिर आएगी। उसके पेट में पानी न हजम होगा। नहीं ऐसा क्यों। जिस वक्त वह आएगी मैं तुम्हें खबर दूंगी। बस तुम छेला बनी हुई पहुँच जाना। पांच आश्रम में उस दिन लिए बुलाई गई। जो महिला आती वह जुगनू के मुह से यह कथा सुनती। हर एक रिहसल में कुछ-कुछ रंग और चड़ जाता। यहां तक की दोपहर होते होते सारे शहर के सभ्य समाज में वह खबर गून जुठी। एक देवी ने पूछा यह युवक है कौन। मि टंडन यह हमारी विद्वान बहनों का हाल है। जुगनू में तो उसकी सूरत देखते ही तार गई थी। तूप में बाल नहीं सुफेद किये हैं। टंडन कल फिर जाना। जुगनू कल नहीं, मैं आज रात ही को जांगी। लेकिन रात को जाने के लिए कोई बहना जरूरी था। मिसेच टंडन ने आश्रम के लिए एक किताब मंगवा भीजी। रात को नौ बजे जुगनू मिस खुर्षेद के बंगले पर जा पहुंची। सयोग से लिलावती उस वक्त मौजूद थी, बूली, बुरिया तो बेतरह पीछे पढ़ गई। मिस खुर्षेद मैंने तुम से कहा था, उसके पेट में पानी न पचेगा। तुम जाकर रूप भर जाओ। तब तक मैं बातों में लगाती हूँ। शराबियों की तरह अंपसंत पकना शुरू करना, मुझे भगा ले जाने के प्रस्ताव भी करना, बस यो बन जाना जैसे अपने होश में नहीं ह लीला मिशन में डॉक्टर थी, उसका बंगला भी पास ही था, वह चली गई, तो मिस खुर्शेद ने जिबनु को बुलाया, जिबनु ने एक पुर्जा उसको देकर कहा मिसेच टंडन में यह किताब मागी है, मुझे आने में देर हो गई, मैं इस वक्त आपको कश्ट न द लेक कर कहा इस वक्त तो यह किताब नहीं मिल सकती, सुबह ले जाना, तुमसे कुछ बाते करनी है, बैठो, मैं अभी आती हूँ, वह पर्दा उठा कर पीछे के कमरे में चली गई और वहां से कोई 15 मिनिट में एक सुंदर रेश्मी साड़ी पहने, इत्र में बसी हुई, को बनाव सावार की क्या जरूरत, जुगनू की मीती में स्त्रियों के रिंगार का केवल एक उदेश्य था, पती को लुभाना, इसलिए सोहागिनों के सिवा रिंगार और सभी के लिए वर्जित था, अभी खुर्षेद कुरसी पर बैठने भी न पाई थी की जूतों का चर बन लेने लगा, मिस खुर्षेद ने अपने को उसके करपाश से छुडाने की चेश्टा करके कहा चलो हटो, शराब पी कर आए हो, किंग ने उसे और चिम्टा कर कहा आज तुम्हें भी पिलांगा प्रिये, तुमको पीना होगा, फिर हम दोनों लिप्ट कर सोवेंगे, खुर्षे में मस्त था, जुगनू की तरफ देखा ही नहीं, मिस खुर्षेद ने रोश के साथ अपने को अलग करके कहा तुम इस वक्त आपे में नहीं हो, इतने उतावले क्यों हुए जाते हो, क्या मैं कहीं भागी जा रही हूं, किंग इतने दिनों से चोरों की तरह आया हूं, आज से मैं खुले खजाने आँगा, खुर्षेद तुम तो पागल हो रहे हो, देखते नहीं हूं कमरे में कौन बैठा हुआ है, किंग ने हकपका कर जुगनू की तरफ देखा और जिचक कर बोला यह बुढिया यहां कब आई, तू यहां क्यों आई बुढ़ी, शैत उधर कमरे से कह कहे उठ उठ कर छट को हिलाने लगे, जुगनू उसी वक्त मिसेज टंडन के घर पहुची, उसके पेट में बुलबुले उठ रहे थे, पर मिसेज टंडन सो गई थी, वहां से निराश होकर उसने कई दूसरे घरों की कुंडी खट-खटाई पर कोई द्वा गर आई थी, इस वक्त मुझसे महाराज ने कहा, जुगनू ने विरक्त भाव से कहा प्यासा ही तो कुए के पास जाता है, कुआ थोड़े ही प्यासे के पास आता है, मुझे आग में जोपकर आप दूर हट गई, भगवान ने मेरी रक्षा की, नहीं कल जान ही गई थी, मिस से लेती, आपको इतना तो सोचना चाहिए था, कि वह वहां गई है, तो आती होगी, खड़ी भर बाद ही सोती, तो क्या बिगर जाता, पर आपको किसी की क्या परवा, तो क्या हुआ, मिस खुर्शेद मारने दोड़ी, वह नहीं मारने दोड़ी, उनका वह खसम है, वह मारन दोनों में पहले से सधी बदी थी, ऐसी कुलटाओं का मूम देखना पाप है, वेस्वा भी इतनी निरलज न होगी, जरा देर में और देवियां आ पहुची, यह व्रितांत सुनने के लिए सभी उत्सुख हो रही थी, जुगनू की कैची अविश्रांत रूप से चलती रह महिलाओं को इस व्रितांत में इतना आनंद आ रहा था कि कुछ न पूछो, एक एक बात को खोद खोद कर पूछती थी, खर के काम धंधे भूल गए, खाने पीने की सुधी भी न रही, और एक बार सुनकर उनकी थिप्ती न होती थी, बार बार वही कथा नए आनंद से सुन महिलाओं का संपूर्ण समूह चिक के सामने आने के लिए, विकल हो गया, मिस खुर्षेद ने मोटर से उतर कर हुडबंद कर दिया और आश्रम के द्वार की ओर चली, महिलाओं भाग भाग कर अपनी अपनी जगहा बैठी, मिस खुर्षेद ने कमरे में कदम रखा, किसी ने स्वागत न किया, मिस खुर्षेद ने जुगनू की ओर संको चांखों से देखकर मुस्कराते हुए कहा कहिए बाई जी, रात आपको चोट तो नहीं आई, जुगनू ने बहुतेरी दीदा दिले स्त्रिया देखी थी, पर इस टिठाई ने उसे चकित कर दिया, चोर हाथ में चोडी का माल लिये, साह को ललकार रहा था, जुगनू जुगनू ने एंट कर कहा जीना भरा हो, तो अब पिटवा दो, सामने ही तो है, खुर्षेद वह इस वक्त तुमसे अपना अपराध क्षमा कराने आए हैं, रात वह नशे में थे, जुगनू ने मिसेच टंडन की ओर देखकर कहा और आप भी तो कुछ कम नशे में नहीं थ खुर्षेद ने व्यंग्य समझ कर कहा मैंने आज तक कभी नहीं पी, मुझ पर जूठा इल्जाम मत लगाओ, जुगनू ने लाठी मारी शराब से भी बड़ी नशे की चीज है कोई, वह उसी का नशा होगा, उन महाशे को परदे में क्यों धग दिया, देविया भी तो उन की सूरत देखती, मिस खुर्षेद ने शरारत की सूरत तो उनकी लाख दो लाख में एक है, मिसेज टंडर ने आशंकित होकर कहा नहीं, उन्हें यहां लाने की जरूरत नहीं, आश्रम को हम बदनाम नहीं करना चाहते, मिस खुर्षेद ने आगरह किया मुवामले को साफ कर ने के लिए उनका आप लोगों के सामने आना जरूरी है, एक तरफा फैसला आप क्यूं करती है, मिसेज टंडर ने टालने के लिए कहा यहां कोई मुकदमा थोड़े ही पेश है, मिस खुर्षेद वाह, मेरी इज़्जत में बट्टा लगा जा रहा है, और आप कहती है, पूंची आवाज से कहा तुम जरा यहां चले आओ, हुट खुला और मिस लीलावती रेश्मी साड़ी पहने मुसकराती हुई निकल आई, आश्रम में सन्नाटा चा गया, देविया विसमित आखों से लीलावती को देखने लगी, जुगनू ने आँखे चमका कर कहा उन्हे कहां छिपा दिया आपने, खुर्षेद चूमंतर से उर गए, जाकर गाड़ी देख लो, जुगनू लपक कर गाड़ी के पास गई और खूब देख भालकर मूह लटकाए हुए लोटी, मिस खुर्षेद ने पूछा क्या हुआ, मिला कोई, जुगनू मैं यह तिरिया चरित क्या जानू, लिलावती को गौर से देख कर और मर्दों को साड़ी पहना कर आँखों में धूल जूप रही हो, यही तो है, वह रात वाले साहब, खुर्षेद खूब पहचानती हो, जुगनू हाँ, क्या अंधी हूँ, मिसेच टंदन क्या पागलों सी बाते करती हो जुग नू उंगली चमकाकर, चलिये चलिये, लिलावती है, साड़ी पहंकर औरत बनते लाज भी नहीं आती, तुम रात को इनके घर नहीं थे, लिलावती ने विनूद भाव से कहा मैं कब इनकार कर रही हूँ, इस वक्त लिलावती हूँ, रात को विलियम किंग बन जाती हूँ, इसमें बात ही क्या है, देवियों को अब यथार्थ की लालिमा दिखाई दी, चारों तरफ कह कहे पढ़ने लगे, कोई तालिया बजाती थी, कोई डॉक्टर लिलावती की गर्दन से लिप्ट जाती थी, कोई मिस खुशेद की पीट पर थपकिया देती थी, कई मिनर तक मिसेज बागड़ा इसी तरह सब को बदनाम करती है, लिलावती आप लोग भी तो जो यह कहती है, उस पर विश्वास कर लेती है, इस हर बोंग में जुगनू को किसी ने जाते न देखा, अपने सिर पर यह तूफान वांसर ओवर भागे, आखरी हिला, राइटर प्रिशल म जुगनू गायब, न उस दिन से शहर में फिल किसी ने जुगनू की सूरत पहले और कीछे की सारी घटनाएं दिल में मिहास में उनका निशान तर बागी लेक और मनुरंजन का विश्य बना हुआ है, एक एकता में मिश्रित हो गई है और वह मेरे विवाह की तिथी है, चाह मैं वैवाहिक जीवन से इसलिए भागता हूँ कि मुझ में रसिक्ता का अभाव है और मैं कोमल वर्ग की मोहनी शक्ती से निरलप्त हूँ और अनासक्ती का पद प्राप्त कर चुका हूँ, क्या मैं नहीं चाहता हूँ कि जब मैं सेर करने निकलूं, तो हृदेश्वरी भी मेरे साथ विराजमान हूँ, विला स्वस्तूओं की दुकानों पर उनके साथ जाकर थोड़ी देर के लिए रसमे आग्रह का आनंद उठाऊं, मैं उस गर्व और आनंद और महत्व का अनुभव कर सकता हूँ, जो मेरे अन्य भाईयों की भाती मेरे हृदय में भी आंदोलि होगा, लेकिन मेरे भाग्य में वह खुशियां वह रंग्रेलिया नहीं हैं, क्योंकि चित्र का दूसरा पक्ष भी तो देखता हूँ, एक पक्ष जितना ही मोहक और आकर्शक है, दूसरा उतना ही रिदैविदारक और भयनकर, शाम हुई और आप बदनसीब बच्चे को गो में लिए होमियोपेथ डॉक्टर की दुकान में चूटी कुर्सी पर आरूर हैं, किसी खोंचे वाले की रसीली आवाज सुनकर बालक ने गगनवेदी विलापारंप किया और आपके प्रान सुखे, ऐसे बापों को भी देखा है, जो दफ्तर से लोटते हुए पैसे दो पै जानता हूं की जाल के नीचे जाना है, मगर जाल जितना ही रंगीन और ग्राहक है, दाना उतना ही घातक और विशेला, इस जाल में पक्षियों को तडपते और फरफराते देखता हूं और फिर भी जाल पर जा बैटता हूं, लेकिन इधर कुछ दिनों से श्रीमती जी ने अविश्रांत रूप से आगरह करना शुरू किया है कि मुझे बुला लो, पहले जब छुट्टियों में जाता था तो म मेरा केवल कहां चलोगी कह देना उनकी चित शांती के लिए काफी होता था, फिर मैंने चंचट है कहकर उन्हें तसली देनी शुरू की। इसके बाद प्रिहस्थ जीवन की असुविधाओं से डराया, किन्तु अब कुछ दिनों से उनका अविश्वास बढ़ता जाता है। अब मैंने चुट्टियों में भी उनके आग्रह के भय से घर जाना बंद कर दिया है कि कहीं वह मेरे साथन चल खड़ी हूँ और नाना प्रकार के बहानों से उन्हें आशंकित करता रहता हूँ। मेरा पहला बहानापत संपादकों के जीवन की कहानियों के विशय में था। कभी बारह बजे रात को सोना नसीब होता है, कभी रत चगा करना पड़ जाता है। सारे दिन गली-गली ठोकरे खानी पड़ती हैं। इस पर तुर्रा यह है कि हमेशा सिर पर नंगी तलवार लटकती रहती है। नजाने कब गिरफतार हो जाऊं। कब जमानत तलब हो जाए खुफिया पुलिस की एक फौज हमेशा पीछे पड़ी रहती है। कभी बजार में निकल जाता हूं तो लोग उंडलियां उठा कर कहते हैं वह जा रहा है अकपार वाला। बानो संसार में जितनी दैविक, आधिदैविक, भौतिक, आधिभौतिक बाधाएं हैं, उनका उत काम है कि मेरी सूरत से कापते हैं। एक दिन दुर्भाग्यवर शेक अंग्रेज के बंगले की तरफ जा निकला। साहब ने पूछा क्या काम करता है। मैंने गर्व के साथ कहा पत्र का संपादक हूं। साहब तुरंत अंदर घुस गए और कपात मुंदृत कर लिये। फिर में बैठा तो एक साहब ने मेरे सूपकेस पर मेरा नाम और पेशा देखते ही तुरंत अपना संदूग खोला और रिवालवर निकाल कर मेरे सामने गोलियां भरी जिससे मुझे मालूम हो जाए कि वह मुझसे सचे थे। मैंने देवी जी से अपनी आर्थिक कठिनाईयों की कभी चर्चा नहीं की क्योंकि में रुमनियों के सामने यह जिक्र करना अपनी मर्यादा के विरुद्ध समझता हूँ। हाला कि मैं वह चर्चा करता तो देवी जी की दया का अवश्य पात्र बन जाता। मुझे विश्वास था कि श्रीमती जी फिर यहां आने का नाम न ले गी। मगर यह मेरा ब्रम था। उनके आगरह पूर्ववत होते रहे। तब मैंने दूसरा बहाना सोचा। शहर बीमारियों के अड़े हैं। हर एक खाने पीने की चीज में विश्व की शंका। दूद में विश्ठी में विश्व, फलो में विश्व, शाक भाजी में विश हवा में विश्व, पानी में विश्व। यह मनुश्य का जीवन पानी की लकीर है। जिसे आज देखो वह कल गायब। अच्छे खासे बैठे हैं, खृदय की गती बंद हो गई। खर से सेर को निकले, मोटर से टकरा कर सुरपुर की राही। अगर कोई शाम को सांगो पान घर आ जाए, तो उसे भागयवान समझो। मच्छर की आवाज कान में आई, दिल बैठा, मक्खी नजर आई और हात पाँ फूले। चूहा बिल से निकला और जान निकल गई। जिधर देखिये यमराज की अमलदारी है। अगर मोटर और ट्राम से बचकर आगए, तब मच् किल से लेता हूं की कहीं क्षय के कीटानू फेफडे में न पहुँच जाया। देवी जी को फिर भी मुझ पर विश्वास न आया। दूसरे पत्र में भी वही आरजू थी। लिखा था तुम्हारे पत्र में एक और चिंता बढ़ा दी अब। अब प्रतिदिन पत्र लिख आना सोच निकाला। यहां मित्रों के मारे नाकोदम रहता है, आकर बैट जाते हैं तो उठने का नाम भी नहीं लेते मानों अपना घर बेच आए हैं। अगर घर से टल जाओ, तो आकर बेधड़क कमरे में बैच जाते हैं और नौकर से जो चीज चाहते हैं, उधार मंगव लेते हैं। देना मुझे पढ़ता है। कुछ लोग तो हफ्तों पड़े रहते हैं, तिलने का नाम ही नहीं लेते। रोज उनकी सेवा सतकार करो, रात को थीएटर या सिनिमा दिखाओ। फिर सबेरे तक ताश्या शत्रंज खेलो। अधिकांज तो ऐसे हैं, जो शराब के बगेर जिन्दा ही नहीं रह सकते। अकसर तो बीमार होकर आते हैं, बलकि अधिकतर बीमार ही आते हैं। अब रोज डॉक्टर को बुलाओ, सिवा सुश्रुशा करो, रात पर सिर्हाने बैठे पंखा जलते रहो, उस पर यह शिकायद भी सुनते रहो कि यहां कोई हमारी ब मैं वही रद्धी कोट और वही चमरोधा जूता पहन कर दफतर जाता हूं। मित्रवरिंग तारते रहते हैं कि कौन सी नहीं वस्तू लाया। कोई चीज लाता हूं, तो मारे डर के संदूप में बंद कर देता हूं। किसी की निगाह पर जाए, तो कही न कहीं नियोता खान की धुन सवार हो जाए। पहली तारीक को वेतन मिलता है, तो चोडों की तरह दबे पांग घर आता हूं कि कहीं कोई महाशे रुपयों की प्रतीक्षा में द्वार पर धरना जमाय न बैठे हूं। मालूम नहीं, उनकी सारी आवश्यक्ताएं पहली ही तारीक की बाठक्यू जोटी रहती हैं। एक दिन वेतन लेकर बारह बजे रात को लोटा, मगर देखा तो आधे दर्जन मित्रोस वक्त भी डिटे हुए थे। माथा ठोक लिया। कितने ही बहाने करून, उनके सामने एक नहीं चलती। मैं कहता हूं, घर से पत राया है, माता जी बहुत बीमार है जवाब देते हैं, अजी बूरे इतनी जल्द नहीं मरते। मरना ही हो तक तो इतने दिन जीवित क्यों रहती। देख लेना दो चार दिन में अच्छी हो जाएंगी, और अगर मर भी जाएं, तो बृध्ध जनों की मृत्यू का शोखी क्या, वह तो और खुशी की बात है। कहता हूँ, लगान का बड़ा तकाजा हो रहा है। जवाब मिलता है, आजकर लगान तो बंधू ही रहा है। लगान देने की जरूरत ही नहीं रही। अगर किसी संसकार का बहाना करता हूँ, तो फर्माते हैं, तुम भी विचित रजीव हो। इन कुप्रथाओं की लकीर प बहाना निशाने पर बैठेगा। ऐसे घर में कौन रमनी रहना पसंद करेगी, जो मित्रों पर ही अर्पित हो गया हो। किंतु मुझे फिर ब्रम हुआ। उत्तर में फिर वही आग रह था। तब मैंने चौथा हीला सोचा, यहां के मकान है की चडियों के पिंजरे, न हवा नरोशनी, वह दुरगंध उरती है की खूपड़ी भनना जाती है। कितने ही के तो इसी दुरगंध के कारण विसुचिका, टाइफाइड, यक्ष्मा आदी रूग हो जाते हैं। वर्षा हुई और मकान तपकने लगा। पानी चाहे घंटे भर बरसे, मकान राध भर बरसत रहता है। ऐसे बहुत कम घर होंगे, जिनमें प्रेत बाधाएं नहूं, लोगों को डरावने स्वपन दिखाई देते हैं। कितनों ही को उनमाद रोग हो जाता है। आज नए घर में आए, कल ही उसे बदलने की चिंता सवार हो गई। कोई ठेला असबाब से लदा हुआ ज जाती है। आधी रात हुई और चोर चोर, लेना लेना, कि आवाजे आने लगी, लोग दरवाजों पर मोटे मोटे लकडी के फटे या जूते या चिम्टे लिए खड़े रहते हैं, फिर भी चोर इतने कुशल है कि आँख बचा कर अंदर पहुँच ही जाते हैं। एक मेरे आवाज सुनकर जोर से कह कहा, मारा और बोले, मैं तुम्हीं चक्मा देना चाहता था। मैंने दिल में समझ लिया, अगर निकल जाते तो बरतन आपके थे, जब जाग पड़ा तो चक्मा हो गया। घर में आये कैसे थे, यह रहस्य है। कदाचित रात को ताश खेल कर चले, तो बाहर जाने के बदले नीचे अंधेरी कोटरी में छिप गए। एक दिन एक महाशे मुझसे पत्र लिखाने आये, कमरे में कलम दवात न थी। उपर के कमरे से लाने गया। लोटकर आया तो देखा आप गायब हैं और उनके साथ फाउंटेन पेन भी गायब है। गवाब में उन्होंने लिखा मुझसे बहाना करते हो, मैं हरगेज न मानूंगी, तुम आकर मुझे ले जाओ। आखिर मुझे पांचवा बहाना करना पड़ा। यह खोंचिवालों के विशय में था। अभी विस्तर से उठने की नौबत नहीं आई की कानों में विचित र आकरशित करते। मगर इन ओल्धी अतलवालों को यह कहां सूजती है। ऐसे पैशाचिक स्वर निकालते हैं कि सुनने वालों के रोए खड़े हो जाते हैं। बच्चे मां की गूद में चिम्च जाते हैं। मैं भी रात को अकसर चौक पड़ता हूं। एक दिन तो मेरे पड आवा दारू के बाद अच्छी हुई। और अब रात को कानों में रूई डाल कर सोती है। ऐसे कृत्य नगरों में नित्य होते रहते हैं। मेरे ही मित्रों में कई ऐसे हैं जो अपनी स्थ्रियों को घर से लाए। मगर बेचारिया दूसरे ही दिन इन आवाजों से भैभीत होकर लोट गई। श्रीमती जी ने इसके जवाब में लिखा तुम समझते हो, मैं खोंचिवालों की आवाजों से डर जांगी। यहां गीदरों का होवाना और उल्लूओं का चीखना सुनकर तो डरती नहीं खोंचिवालों से क्या डरूंगी। अंत में मुझे एक ऐसा बह रहने की जगह नहीं। यहां की महरिया इतनी कटुभाशनी है कि बातों का जवाब गालियों से देती है और उनके बनाव सावार का क्या पूछना। फले घर की स्त्रिया तो उनके ठाट देखकर ही शर्म से पानी-पानी हो जाती है। सिर से पांग तक सोने से लदी हुई, स सामने से निकल जाती है, तो ऐसा मालूम होता है कि सुगंधी की लपट निकल गई। ग्रहिनिया ये ठाट कहां से लाएं। उन्हें तो और भी सैकरों चिंताएं हैं। इन महरियों को तो बनाव सिंगार के सिवा दूसरा काम ही नहीं। नित्य नई सजधाज, नित्य नई नदा और चंचल तो इस गजब की हैं, मानो अंगों में रक्त की जगह पारा भर दिया हो। उनका चमकना और मटकना और मुसकराना देखकर ग्रहिनिया लजजित हो जाती हैं और ऐसी दीदा दिलेर है कि जबर्दस्ती घरों में घुस पड़ती हैं। जिधर देखो इनका म मेला सा लगा हुआ है। इनके मारे भले आदमियों का घर में बैठना मुश्किल है। कोई खत लिखाने के बहाने से आ जाती है, कोई खत पढ़ाने के बहाने से। असली बात तो यह है कि ग्रहदेवियों का रंग फीका करने में इन्हें आनंद आता है। इसलिए शरीफज होकर पूछा क्यूं कुशल तो है। पत्नी जी ने चादर उतारते हुए कहा घर में कोई चुडेल बैठी तो नहीं है। यहां किसी ने कदम रखा तो नाप काट लूँगी। हाँ जो तुम्हारी शह न हो। अच्छा तो अब रहस्य खुला। मैंने सिर पीठ लिया। क्य स्वनसेवकों के साथ उसकी दुकान छेकने आ पहुंची। चकोरी के प्राण निकल गए। महिला ने तिरसकार करके कहा क्यूं लाला तुमने सील तोड डाली न। अच्छी बात है देखे तुम कैसे एक गिरह कपड़ा भी बेच लेते हो। भले आदमी तुम्हें शर्म न होते तो उसकी यह अधोगती न होती। चकोरी ने वास्तव में कल काग्रेस की सील तोड डाली थी। यह तिरसकार सुनकर उसने सिर नीचा कर लिया। उसके पास कोई सफाई न थी, कोई जवाब न था। उसकी दुकान बहुत छूटी थी। लेहने पर कपड़े लाकर लगवाने लगे तो उसने भी मुहर लगवा ली। दस-पांच थान स्वदेशी कपड़ों के उधार लाकर दुकान पर रख लिये। पर कपड़ों का मेल न था इसलिए विक्री कम होती थी। कोई भूला भटका गाहका जाता तो रुपया आठ आने की विक्री हो जाती। दिन भर दुकान में तपस्या सी करके पहर रात को घर लोट जाता था। रहस्ती का खर्चस बिक्री में क्या चलता। कुछ दिन करजवर्ज लेकर काम चलाया, फिर गहने बेचने की नौबत आई। यहां तक कि अब घरों में कोई ऐसी चीज न बची, जिससे दो-चार मही पेट का भूत सिर से टल जाता। उधार स्त्री का रोग असाध्य होता जाता था। बिना किसी कुशल डॉक्टर को दिखाय काम न चल सकता था। इसी चिंता में डूब उतरा रहा था कि विलायती कपड़े का एक गाहक मिल गया, जो एक मुष्ट 10 रुप्य का माल लेना चा जांगी, ब्याबरूई तो न होगी। मैं जीकर ही घर का क्या उपकार कर रही हूं और सब को दिख कर रही हूं। देश को स्वराज्य मिले लोग सुखी हूं, बला से मैं मर जांगी। हजारों आदमी जेल जा रहे हैं, कितने घर तबाह हो गए, तो क्या सबसे ज़्यादा प्यारी मेरी ही जान है। पर चकोरी इतना पक्का न था, अपना बस चलते वह स्ट्री को भागय के भरोसे न छोड़ सकता था। उसने चुपके से मोहर तोड डाली और लागत के दामों 10 रुपिय के कपड़े बेच लिए। अब डॉक्टर को कैसे ले जाए, स्ट्री से क् परदा रखता। उसने जाकर साफ साफ सारा वृतांत के सुनाया और डॉक्टर को बुलाने चला। स्ट्री ने उसका हाथ पकड़ कर कहा मुझे डॉक्टर की जरूरत नहीं। अगर तुमने जिद की तो मैं दवा की तरफ आंक भी न उठांगी। शकौरी और उसकी माने र होचे और उसे फटकारना शुरू कर दिया। पड़ोस के दुकानदार ने काग्रेस कमेटी में जाकर चुगली खाई थी। दो शकौरी ने महिला के लिए अंदर से लोहे की एक चूटी बिरन कुरसी निकाली और लपक कर उनके लिए पान लाया। जब पान खाकर कुरसी प देश से विका ने थानिदारों के रोब के साथ कहा यों अपराध क्षमा नहीं हो सकता। तुम्हें इसका तावान देना पड़ेगा। तुमने काग्रेस के साथ विश्वासखात किया है और इसका तुम्हें दंद मिलेगा। आज ही बायकार्ट कमेटी में यह मामला पेश होगा। चकोरी बहुत ही विनीद, बहुत ही सहिश्नु था लेकिन चिंतागनी में तपकर उसका हृदय उस दशा को पहुँच गया था जब एक चोड़ भी चिनगारिया पैदा करती है। तिंटकर बोला तावान तो मैं न दे सकता हूँ, न दूंगा। हाँ, दुकान भल लोग दबाती हैं। महिला ने सत्याग्रह शक्ती के प्रदर्शन का अफसर पाकर कहा हां, जरूर पुलिस में रपट करो। मैं तो चाहती हूँ, तुम रपट करो। तुम उन लोगों को यह धमकी दे रहे हो, जो तुम हारे ही लिए अपने प्रानों का बलिदान कर रहे है तुम इतने स्वार्थांध हो कि अपने स्वार्थ के लिए देश का अनहित करते तुम्हें लज्जा नहीं आती। उस पर मुझे पुलिस की धमकी देते हो। बायकार्ट कमीटी जाए या रहे पर तुम्हें तावान देना पड़ेगा, अन्यता दुकान बंद करनी पड़ किया है। लज्जा और अपमान से उसकी गर्दन जुप गई और मुझ जरा सा निकलाया। फिर उसने गर्दन नहीं उठाई। सारा दिन गुजर गया और धोले की बिक्री न हुई। आखिर हार कर उसने दुकान बंद कर दी और घर चला आया। दूसरे दिन प्रातह काल ब उस पर उसे घोर पश्चा ताप हुआ लेकिन तीर कमान से निकल चुका था। दुकान खोलना व्यर्थ था। वह जानता था उसकी धेले की भी बिक्री न होगी। 101 देना उसके बूते से बाहर की बात थी। दो-तीन दिन चुप चाप वैथा रहा। एक दिन रात को दुका भी काग्रेस से छिपी न रही। चौते ही दिन गोइंदो ने काग्रेस को खबर पहुचा दी। उसी दिन तीसरे पहर चकोडी के घर की पिकेटेग शुरू हो गई। अबकी सिर्फ पिकेटेग शुरू न थी, स्यापा भी था। 5-6 स्वनसे विकाएं और इतनी ही स्वयमस द्वार पर स्यापा करने लगे। चकोडी आंगन में सिर्फ जुकाये खड़ा था। कुछ अकी काम न करती थी, इस विपत्ती को कैसे टाले। रोगिनी स्त्री सायबान में लेटी हुई थी, व्रिध्धा माता उसके सिर्हाने बैटी पंखा जहल रही थी और बच्चे बा कोड़े को जला देंगे। ज्यादा नहीं, पच्चीस महीना दे दें। वहां भी कोई न सुनेगा। तुम जाओगे भी, या यहीं से कानून बगहारने लगे। क्या जाओं, उल्टे और लोग हंसी उड़ाएंगे। यहां तो जिसने दुकान खोली, उसे दुनिया पती ही समझने लगती है। तो खड़े-खड़े यह गालिया सुनते रहोगे। तुम्हारे कहने से चला जाओं, मगर वहां ठिठोली के सिवा और कुछ न होगा। हाँ, मेरे कहने से जाओ। जब कोई न सुनेगा, तो हम भी कोई और राह निकालेंगे। शकोडी ने मुह लटकाए कुर्टा पहना और इस तरह काग्रेस दफ्तर चला, जैसे कोई मरनासन रोगी को देखने के लिए वैद्य को बुलाने जाता है। चार, काग्रेस कमेटी के प्रधान में परिचय के बाद पुछा तुम्हारे ही उपर तो बायकार्ट कमेटी ने 101 का तावान लगा जी हां, तो रुपया कब दोगे, मुझ में तावान देने की सामर्थ्य नहीं है, आपसे मैं सत्य कहता हूँ, मेरे घर में दो दिन से चूलहा नहीं जला, खर की जो जमा जथा थी, वह सब बेचकर खा गया, अब आपने तावान लगा दिया, दुकान बंद करनी पड़ी, घर पर कुछ माल बेचने लगा, वहां स्यापा बैठ गया, अगर आपकी यही इच्छा हो की हम सब दाने बगेर मर जाया, तो मार डालिये और मुझे कुछ नहीं कहना है, शकौरी जो बात कहने घर से चला था, वह उसके मूह से न निकली, उसने देख लिया कि यहां कोई उ उक्थाम कैसे होगी, मैं आपसे जो कह रहा हूँ, उस पर आपको विश्वास नहीं आता, मैं जानता हूँ, तुम मालदार आदमी हूँ, मेरे घर की तलाशी ले लीजिये, मैं इन चक्मों में नहीं आता, शकौरी ने उद्दंध होकर कहा तो यह कहिए कि आप देश सेवा नहीं कर रहे हैं, गरीबों का खूंचूस रहे हैं, पुलिस वाले कानूनी पहलू से लेते हैं, आप कैर कानूनी पहलू से लेते हैं, नतीजा एक है, आप भी अपमान करते हैं, बह भी अपमान करते हैं, मैं कसम खा रहा हूँ कि मेरे घर में खाने के लिए दाना नहीं है, मेरी स्त्रीक हाट पर पड़ी-पड़ी मर रही है फिर भी आपको विश्वास नहीं आता आप मुझे काग्रेस का काम करने के लिए नौकर रख लीजिए 25 महीने दीजिएगा इससे ज्यादा अपनी गरीवी का और क्या प्रमान दूँ अगर मेरा काम संतोष के लायक न हो तो एक महीने के बाद मुझे निकाल दीजिएगा यह समझ लीजिए कि जब मैं आपकी गुलामी करने को तयार हुआ हूँ तो इसलिए कि मुझे दूसरा कोई आधार नहीं है हम व्यापारी लोग अपना बस चलते किसी की चाकरी नहीं करते जमाना बिगड़ा हुआ है नहीं 101 के लिए इतना हाथ पांग न जोड़ता प्रधान जी हसकर बोले यह तो तुमने नई चाल चली चाल नहीं चल रहा हूँ अपनी विपत्ती कथा कह रहा हूँ काग्रे इसके पास इतने रुप्ये नहीं है कि वह मोटों को खिलाती फिरे अब भी आप मुझे मोटा कहे जाएंगे तुम मोटे हो ही मुझ पर जरा भी दया न कीजिएगा प्रधान ज्यादा गहराई से बोले च्शकोडिलाल जी मुझे पहले तो इसका विश्वास नहीं आता कि आपकी हालत इतनी खराब है और अगर विश्वासा भी जाए तो भी मैं कुछ कर नहीं सकता इतने महान आंदोलन में कितने ही घर तबाह हुए और होंगे हम लोग सभी तबाह हो रहे हैं आप समझते हैं हमारे सिर कितनी बड़ी जिम्मेदारी है आपका तावान मुवाफ कर दिया जाए तो कल ही आपके बीसियों भाई अपनी मुवरे तोड डालेंगे और हम उन्हें किसी तरह कायल न कर सकेंगे आप गरीब हैं लेकिन आपके सभी भाई तो गरीब नहीं है तब तो सभी अपनी गरीबी के प्रमान देने लगेंगे मैं किस किस की तलाशी लेता फिरूंगा इसलिए जाए किसी तरह रुप्य का प्रबंध कीजिए और दुकान खोल कर काबार कीजिए ईश्वर चाहेगा तो वह दिन भी आएगा जब आपका नुकसान पूरा होगा पांच चकोरी घर पहुँचा तो अंधेरा हो गया था अभी तक उसके द्वार पर स्यापा हो रहा था घर में जाकर स्त्री से बोला आखिर वही हुआ जो मैं कहता था प्रधान जी को मेरी बातों पर विश्वास ही नहीं आया स्त्री का मुर्जाया हुआ बदन उत्तेजित हो उठा उठ खड़ी हुई और बोली अच्छी बात है हम उन्हें विश्वास दिला देंगे मैं अब काग्रेस दफ्तर के सामने हीम रूंगी मेरे बच्चे उसी दफ्तर के सामने विकल हो होकर तरपेगे काग्रेस हमारे साथ सत्याग्रह करती है तो हम भी उसके साथ सत्याग्रह करके दिखा दे मैं इसी मरी हुई दशा में भी काग्रेस को तोड़ डालूंगी जो अभी इतने निर्दई हैं वह कुछ अधिकार हो जाने पर न्याय करेंगे एक एक का बुला लोग खाट की जरूरत नहीं वही सड़क किनारे मेरी जान निकलेगी जनता ही के बल पर तो वह कूद रहे हैं मैं दिखा दूंगी जनता तुम्हारे साथ नहीं मेरे साथ है इस अग्निकुंट के सामने च्छकोडी की गर्मी शान्त हो गई काग्रेस के साथ इस रूप में सत्याग्रह करने की कल्पना ही से वह काप उठा सारे शहर में हलचल पढ़ जाएगी हजारों आदमी आकर यह दशा देखेंगे संभव है, कोई हंगामा ही हो जाए भी बंद हो जाएगा, कल देखी जाएगी अभी तो तुमने पत्य भी नहीं लिया प्रधान जी बेचारे बड़े असमंजस में पड़े हुए हैं कहते हैं, अगर आपके साथ रियायत करून तो फिर कोई शासन ही न रह जाएगा मूटे मूटे आदमी भी मुहरे तोड डालेंगे और जब कुछ कहा, जाएगा, तो आपकी नजीर पेश कर देंगे अमबा एक शन अनिश्चित दशा में खड़ी च्छकोडी का मूम देखती रही फिर धीरे से खाट पर बैठ गई उसकी उत्तेजना गहरे विचार में लीन हो गई कागरेस की और अपनी जिम्मेदारी का खयाल आ गया प्रधान जी के कथन में कितना सत्य था, यह उससे चिपा न रहा उसने च्छकोडी से कहा तुमने आकर यह बात न कही थी च्छकोडी बोला उस वक्त मुझे इसकी याद न थी यह प्रधान जी ने कहा है, या तुम अपनी तरफ से मिला रहे हो नहीं, उन्होंने खुद कहा, मैं अपनी तरफ से क्यों मिलाता बात तो उन्होंने ठीक ही कही हम तो मिट जाएंगे, हम तो यूही मिटे हुए है रुप्य कहां से आवेंगे, भोजन के लिए तो ठिकाना ही नहीं, दंट कहां से दें और कुछ नहीं है, घर तो है, इसे रेहन रख दो और अब बिलायती कपड़े भूल कर भी न बेचना सर जाएं कोई परवा नहीं, तुमने सील तोड़कर यह आफत सिर ली मेरी दवा दारू की चिंता न करो, इश्वर की जो इच्छा होगी, वह होगा बाल बच्चे भूखो मरते हैं, मरने दो देश में करोड़ों आदमी ऐसे हैं, जिनकी दशा हमारी दशा से भी खराब है हम न रहेंगे, देश तो सुखी होगा शकोडी जानता था, अमबा जो कहती है, वह करके रहती है, कोई उज्र नहीं सुनती वह सिर जुकाए, अमबा पर जुन जलाता हुआ, घर से निकल कर महाजन के घर की ओर चला मांसर ओवर भाग एक, खासवाली, राइटर प्रेंचंद, मुलिया हरी हरी घास का गठा लेकर आई तो उसका गेहुआ रंग कुछ तमतमाया हुआ था और बड़ी-बड़ी मदभरी आँखों में शंका समाई हुई थी महावीर ने उसका तमतमाया हुआ चेहरा देखकर पूछा क्या है, मुलिया आज कैसा जी है मुलिया ने कुछ जवाब न दिया उसकी आँखे डबबा गई महावीर ने समी पाकर पूछा क्या हुआ है, बताती क्यूं नहीं किसी ने कुछ कहा है, अम्मा ने डाटा है, क्यूं इतनी उदास है मुलिया ने सिसकर कहा कुछ नहीं, हुआ क्या है, अच्छी तो हूँ महावीर ने मुलिया को सिर से पांक तक देखकर कहा चुपचा प्रोएगी, बताएगी नहीं मुलिया ने बात ताल कर कहा कोई बात भी हो क्या बताऊँ मुलिया इस उसर में गुलाब का फूल थी यहुआ रंग था, हिरन की सी आँखे, नीचे कीजा हुआ चिबुक कपोलों पर हलकी लालिमा, बड़ी बड़ी नुकीली पल के आँखों में एक विचित्र आर्ध्रता, जिसमें एक स्पष्ट वेधना, एक मूख व्यथा जहलकती रहती थी मालूम नहीं, चमारों के इस घर में वह अपसरा कहां से आ गई थी क्या उसका कोमल फूल सा गातिस योग्य था की सरपर घास की टोकरी रखकर बेचने जाती उस गाओं में भी ऐसे लोग मौजूद थे, जो उसके तलवे के नीचे आँखे बिचाते थे, उसकी एक चित्वन के लिए तरस्ते थे, जिनसे अगर वह एक शब भी बूलती, तो निहाल हो जाते, लेकिन उसे आये साल भर से अधिक हो गया, किसी ने उसे युवकों की तर पर हाथ रखता, पर मुलिया नीची आँख किये अपनी राह चली जाती, लोग हैरान होकर कहते इतना अभिमान, महावीर में ऐसे क्या सुर्खाब के पर लगे हैं, ऐसा अच्छा जवान भी तो नहीं, नजाने यह कैसे उसके साथ रहती है, मगर आज ऐसी बात हो गई, जो इस जाती की और युवतियों के लिए चाहे गुप्ट संदेश होती, मुलिया के लिए हृदय का शूल थी, प्रभात का समय था, पवनाम की बौर की सुगंधी से मतवाला हो रहा था, आकाश पृत्वी पर सोने की वर्षा कर रहा था, मुलिया सिर पर जोया रखे घास चील ने चली, तो उसका गेहुआ रंग प्रभात की सुनेहरी किरनों से कुंदन की तरह दमक उठा, एकाएक युवक चैंसिंड सामने से आता हुआ दिखाई दिया, मुलिया ने चाहा की कत्राकर निकल जाए, मगर चैंसिंड ने उसका हाथ पकड़ लिया और बोला मुलिया, त चैंसिंड को आज जीवन में एक नया अनुभव हुआ, मीची जातों में रूप माधूर्य का इसके सिवा और काम ही क्या है कि वह उंची जातवालों का खिलोना बने, ऐसे कितने ही माक उसने जीते थे, पर आज मुलिया के चेहरे का वह रंग, उसका वह ख्रोध, वह अभि होकर उसका हाथ छोड़ दिया, मुलिया वेग से आगे बढ़ गई, संघर्ष की गर्मी में चोट की व्यता नहीं होती, पीछे से टीस होने लगती है, मुलिया जब कुछ दूर निकल गई, तो क्रोध और भय तथा अपनी वेकसी को अनुभव करके उसकी आँखों में उसने कुछ देर जबत किया, फिर सिस्क सिस्क कर रोने लगी, अगर वह इतनी गरीब न होती, तो किसी की मजाल थी कि इस तरह उसका अपमान करता, वह रोती जाती थी और घास छीलती जाती थी, महावीर का क्रोध वह जानती थी, अगर उससे कह दे, तो वह इस ठाकुर के खून का प्यासा हो जाएगा, फिर न जाने क्या हो, इस खयाल से उसके रोए खड़े हो गए, इसलिए उसने महावीर के प्रशनों का कोई उत्तर न दिया, दो, दूसरे दिन मुलिया घास के लिए न गई, सास ने पूछा तू क्यू नहीं जाती, और सब तो चली गई, मु आटा न तो औरों के साथ जाएगी, न अकेली जाएगी, तो फिर जाएगी कैसे, वह साफ साफ क्यूं नहीं कहती कि मैं न जांगी, तो यहां मेरे घर में रानी बन के निबाह न होगा, किसी को चाम नहीं प्यारा होता, काम प्यारा होता है, तू बड़ी सुन्दर है, तो तेरी सुन्दरता लेकर चाटू, उठा जाबा और घासला, द्वार पर नीम के दरक्त के साए में महावीर खड़ा घोड़े को मल रहा था, उसने मुलिया को रोनी सूरत बनाए जाते देखा, पर कुछ बोल न सका, उसका बस चलता तो मुलिया को कलेजे में बिठा लेता, आँखों में छिपा लेता, लेकिन घोड़े का पेट भरना तो जरूरी था, खास मोल लेकर खिलाए तो बारह आने रोज से कम न पड़े, ऐसी मजदूरी ही कौन होती है, मुश्किल से डेर दो रुपिय मिलते हैं, वह भी कभी मिले, कभी न मिले, जब से यह सत्यानाशी ल तो न पहुँच सकता था, मूल का कहना ही क्या, उपरी मन से बोलाना मन हो तो रहने दो देखी जाएगी, इस दिल जोई से मुलिया निहाल हो गई, बोली घोड़ा खाएगा क्या, आज उसने कल का रास्ता छोड़ दिया और खेतों की मेरों से होती हुई चली, बार बार सतर काँखों से इधर उधार ताकती जाती थी, दोनों तरफ उख के खेत खड़े थे, जरा भी खड़खडाहच होती, उसका जी सन हो जाता कहीं कोई उख में छिपा न बैठा हो, मगर कोई नई बात न हुई, उख के खेत निकल गए, आमों का बाग निकल गया, सीचे हुए ख पहर तक न छिल सकेगी, यहां देखता ही कौन है, कोई चिल आएगा, तो चली जांगी, वह बैठकर खास छीने लगी और एक घंटे में उसका जाबा आधे से ज्यादा भर गया, वह अपने काम में इतनी तनमे थी कि उसे चैंसिंग के आने की खबर ही न हुई, एक आएक उ पासले से ही रुपकर कहा डर्मत, डर्मत, भगवान जानता है, मैं तुझ से कुछ न बोलूंगा, जितनी घास चाहे चील ले, मेरा ही खेत है, मुलिया के हाथ सुनना हो गए, खुरपी हाथ में जम सी गई, घास नजर ही न आती थी, जी चाहता था, जमीन फट जाय और मैं समा जाऊं, जमीन आखों के सामने तेरने लगी, चैंसिंग ने आश्वासन दिया छीलती क्यों नहीं, मैं तुमसे कुछ कहता थोड़े ही हूँ, यही रोज चली आया कर, मैं छील दिया करूंगा, मुलिया चित्रल खितसी बैठी रही, चैंसिंग ने एक कदम आगे बढ़ गए, मुझे कुछ सुधी न रही, तू चली गई, तो मैं वही बैठकर घंटो रोता रहा, जी मैं आता था, हात काट डालूं, कभी जी चाहता था, जहर खालूं, तभी से तुझे ढून रहा हूँ, आज तू इस रास्ते से चली आई, मैं सारा हार छांता हुआ यहां आया है, अब तो यही जी में आता है कि तेरा कुटता होता और तेरे पीछे-पीछे चलता, तेरा घोड़ा होता, तब तो तू अपने हाथों से मेरे सामने घास डालती, किसी तरह यह चोला तेरे काम आवे, मेरे मन की यह सबसे बड़ी लालसा है, मेरी जवानी काम ना आवे, अ चैंसिंग और समी पाकर बोला बस तेरी दया चाहता हूं। मुलिया ने सिर उठा कर उसकी ओर देखा। उसकी लज्जा न जाने कहां गायब हो गई। चुपते हुए शब्दों में बोली तुमसे एक बात कहूं, बुरा तो न मानोगे। तुम्हारा ब्याह हो गया है या नह लगता। तुम उसकी गर्दन काटने पर तयार हो जाते की नहीं। बोलो, क्या समझते हो की महावीर चमार है तो उसकी देह में लहू नहीं है, उसे लज्जा नहीं है, अपने मर्यादा का विचार नहीं है। मेरा रूप रंग तुम्हें भाता है। क्या घाट के किनारे क्योंकि वहाँ जाते तुम्हारी चाती दहलती है। मुझसे दया मानते हो, इसलिए न की मैं चमारिन हूँ, नीच जाती हूँ और नीच जाती की औरत जरा सी घुर की धमकीवा जरा सी लालच से तुम्हारी मुठी में आ जाएगी। कितना सस्ता सौदा है। ठाकुर होना एसा सस्ता सौदा क्यों छोडने लगे। चैंसिंग लजजित होकर बोला मूला, यह बात नहीं। मैं सच कहता हूँ, इसमें उंच नीच की बात नहीं है। सब आदमी बराबर हैं। मैं तो तेरे चरणों पर सिर रखने को तयार हूँ। मुलिया इसलिए न की जानते हो, मै कुछ कर नहीं सकती। जाकर किसी खत्रानी के चरणों पर सिर रखो तो मालूम हो की चरणों पर सिर रखने का क्या फल मिलता है। फिर यह सिर तुम्हारी गर्दन पर न रहेगा। चैंसिंग मारे शर्म के जमीन में गड़ा जाता था। उसका मुह ऐसा सूख गया था, मानो महीनों की बीमारी से उठा हो। मुह से बात न निकलती थी। मुलिया इतनी वाकपटू है, इसका उसे गुमान भी न था। मुलिया फिर बोली में भी रोज बजार जाती हूं। बड़े बड़े घरों का हाल जानती हूं। मुझे किसी बड़े घर का नाम बता दो, जिसमे कोई साइस, कोई कोचवान, कोई कहार, कोई पंडा, कोई महाराज न गुसा बैठा हो। यह सब बड़े घरों की लीला है। और वह उरते जो कुछ करती हैं, ठीक करती हैं। उनके घरवाले भी तो चमारिनों और कहारिनों पर जान देते फिरते हैं। लेना-देना बराबर हो जाता है बेचारे गरीब आदमियों के लिए यह बाते कहां मेरे आदमी के लिए संसार में जो कुछ हूँ मैं हूँ वह किसी दूसरी मिहरिया की और आँख उठा कर भी नहीं देखता सयोग की बात है कि मैं तनिक सुंदर हूँ लेकिन मैं काली कलूटी भी होती तब भी वह मुझे इसी तरह रखता इसका मुझे विश्वास है मैं चमारिन होकर भी इतनी नीच नहीं हूँ की विश्वास का बदला खोट से दूँ हाँ वह अपने मन की करने लगे मेरी चाती पर मूंग दिलने लगे तो मैं भी उसकी चाती पर मूंग दिलूँगी तुम मेरे से भरे हुए स्वर में कहा लेकिन मेरी एक नहीं दूनों आखे फूट जाएं तब भी वह मुझे इसी तरह रखेगा मुझे उठावेगा बैठावेगा खिलावेगा तुम चाहते हो मैं ऐसे आदमी के साथ कपट करूँ जाओ अब मुझे कभी न चेरना नहीं अच्छा न होगा तीन, जवानी जोश है, बल है, दया है, साहस है, आत्म विश्वास है, गोरव है और सब कुछ जो जीवन को पवित्र उज्षवल और पून बना देता है जवानी का नशा घमंध है, निर्दैता है, स्वार्थ है, शेखी है, विशय वासना है, कटुता है और वह सब कुछ जो जीवन को पशुता विकार और पतन की ओर ले जाता है चैनसिंग पर जवानी का नशा था मुलिया के शीतल छीटों ने नशा उतार दिया जैसे उबलती हुई चाशनी में पानी की छीटे पर जाने से फेन मिट जाता है, मेल निकल जाता है और निर्मल, शुधर रस निकल आता है जवानी का नशा जाता रहा, केवल जवानी रह गई कामिनी के शब्द जितनी आसानी से दीन और इमान को गारत कर सकते हैं, उतनी ही आसानी से उनका उध्धार भी कर सकते हैं चैन सिंग उस दिन से दूसरा ही आदमी हो गया गुसा उसकी नाक पर रहता था, बात-बात पर मजदूरों को गालिया देना, डौटना और पीतना उसकी आदत थी असामी उससे थर-थर कापते थे मजदूर उसे आते देखकर अपने काम में चुस्त हो जाते थे, पर जियों ही उसने इधर पीट फेरी और उन्होंने चिलम पीना शुरू किया सब दिल में उससे जलते थे, उसे गालिया देते थे मगर उस दिन से चैंसिंग इतना दयालू, इतना गंभीर, इतना सहंशील हो गया कि लोगों को आश्चर्य होता था कई दिन गुजर गए थे, एक दिन संध्या समय चैंसिंग खेत देखने गया, पूर चल रहा था उसने देखा कि एक जगह नाली टूट गई है, और सारा पानी बहा चला जाता है क्यारियों में पानी बिलकुल नहीं पहुँचता, मगर क्यारी बनाने वाली बुडिया चुप-चाप बैठी है उसे इसकी जरा भी फिक्र नहीं है कि पानी क्यूं नहीं आता पहले यह दशा देखकर चैंसिंग आपे से बाहर हो जाता उस औरत की उस दिन मजूरी काट लेता और पुर चलाने वालों को घुर्किया जमाता पर आज उसे क्रूद नहीं आया उसने मिट्टी लेकर नाली बांद दी और खेत में जाकर बुरिया से बोला तू यहां बैठी है और पानी सब बहा जा रहा है बुरिया घबडा कर बोली अभी खुल गई होगी राजा, मैं अभी जाकर बंद किये देती हूँ यह कहती हुई वह थर-thर कापने लगी चैनसिंग ने उसकी दिल जोई करते हुए कहा भाग मत भाग मत मैंने नाली बंद कर दी गुरू कई दिन से नहीं दिखाई दिये कहीं काम पर जाते हैं की नहीं गुरिया गदगद होकर बूली आजकल तो खाली ही बैठे हैं भाईया कहीं काम नहीं लगता चैनसिंग ने नम्रह भाव से कहा तो हमारे यहां लगा दे थोड़ा सा सन रखा है उसे कात दी यह कहता हुआ वह कुई की ओर चला गया यहां चारपूर चल रहे थे पर इस वक्त दो हक्वे बेर खाने गए थे चैनसिंग को देखते ही मजूरों के होश उड़ गए ठाकुर ने पूछा दो आदमी कहा गए तो क्या जवाब देंगे सब के सब डांटे जाएंगे बेचारे दिल में सहमे जा रहे थे चैनसिंग ने पूछा वह दोनों कहा चले गए किसी के मूह से आवाज न निकली सहसा सामने से दोनों मजूर धूती के एक कोने में बेर भरे आते दिखाई दिये खुश-खुश बात करते चले आ रहे थे चैनसिंग पर निगाह पड़ी तो दोनों के प्राण सुख गए पांग मन-मन भरके हो गए अब न आते बनता है न जाते दोनों समझ गए कि आज डांट पड़ी शायद मजूरी भी कर जाए चाल धीमी पड़ गई इतने में चैनसिंग ने पुकारा बढ़ाओ, बढ़ाओ, कैसे बेर है लाओ जरा मुझे भी दो, मेरे ही पेर के है न दोनों और भी सहम उठे आज ठाकुर जीता न छोड़ेगा कैसा मिठा मिठा कर बोल रहा है उतनी ही भिगो भिगो कर लगाएगा बेचारे और भी सिकुर गए चैनसिंग ने फिर कहा जल्दी से आओ जी पक्की पक्की सब मैं ले लूँगा जरा एक आदमी लपक कर घर से थोड़ा सा नमक तो ले लो बाकी दोनों मजूरों से तुम भी दोनों आ जाओ, उस पेर के बेर मीठे होते हैं बेर खा लेक काम तो करना ही है अब दोनों भगोडों को कुछ धारस हुआ सभी ने जाकर सब बेर चैनसिंग के आगे डाल दिये और पक्के पक्के छाट कर उसे देने लगे एक आदमी नमक लाने दोड़ा आधा घंटे तक चारों पूर बंद रहे जब सब बेर ओड़ गए और ठाकोर चलने लगे तो दोनों अपराधियों ने हाथ जोड़ कर कहा भईयाजी आज जान बक्सी हो जाए बड़ी भूख लगी थी नहीं तो कभी न जाते चैनसिंग ने नमटा से कहा तो इसमें बुराई क्या हुई मैंने भी तो बेर खाए एक आधा घंटे का हरज हुआ यहीना तुम चाहोगे तो घंटे भर का काम आधा घंटे में कर दोगे न चाहोगे दिन भर में भी घंटे भर का काम न होगा चैनसिंग चला गया तो चारों बाते करने लगे एक ने कहा मालिक किस तरह रहे तो काम करने में जी लगता है। यह नहीं की हरदम छाती पर सवार। दूसरा मैंने तो समझा आज कच्चा ही खा जाएंगे। तीसरा कई दिन से देखता हूँ, मिजाज नर्म हो गया है। पर अब भी विश्वास नहीं आता। चार, एक दिन चैन सिंग को किसी काम से कचेहरी जाना था। पांच मील का सफर था। यूँ तो वह बराबर अपने घोड़े पर जाया करता था। पर आज धूप बड़ी तेज हो रही थी, सोचा एकके पर चला चलूँ। पूचा यह सामान क्यूँ विगड़ा हुआ है महावीर। तुम्हारा घोड़ा तो इतना दुबला कभी न था, क्या आजकल सवारिया कम है क्या। महावीर ने कहा, नहीं मालिक, सवारिया काहे नहीं है, मगर लारियों के सामने एकके को कौन पूचता है। कहां दो धाई तीन की मजूरी करके घर लोटता था, कहां अब वीस आने पैसे भी नहीं मिलते। क्या जानवर को खिलाऊं क्या आप खाऊं। बड़ी विपत्ती में पड़ा हूं। सोचता हूं इकका घोड़ा बेच बाचकर आप लोगों की मजूरी कर लून, पर कोई गाहक नहीं लगता। ज्यादा नहीं तो बारह आने तो घोड़े ही को चाहिए घास उपर से। जब अपना ही पेट नहीं चलता, तो जानवर को कौन पूछे। चैनसिंग ने उसके फटे हुए कुर्ते की ओर देखकर कहा, दो-चार भीगे खेती क्यूं नहीं कर लेते। महावीर सिर जुका कर बोला खेती के लिए बड़ा पौरुक चाहिए मालिक। मैंने तो यही सोचा है कि कोई गाहक लग जाए, तो एकके को ओने-पौने निकाल दून, फिर घास चील कर बजार ले जाया करून। आजकर सास पतोहु दूनों चीलती हैं, तब जाकर दस बारह आने पैसे नसीब होते हैं। चैनसिंग ने पूछा तो बुड़िया बजार जाती होगी। महावीर लजाता हुआ बोला नहीं भईया, वह इतनी दूर कहां चल सकती है। घरवाली चली जाती है, तो पहर तक घास चीलती है, तीसरे पहर बजार जाती है, वहां से घड़ी रात गए लोटती है, हलकान हो जाती है भईया, मगर क्या करून, तकदीर से क्या जोड। चैंसिंग कचेहरी पहुँच गए और महावीर सवारियों की टोह में इधर उधर इक्के को घुमाता हुआ शेहर की तरफ चला गया। चैंसिंग ने उसे पांच बजे आने को कह दिया, कोई चार बजे चैंसिंग कचेहरी से फुरसत पाकर बाहर निकले, हाते में पान की दुकान थी, जरा और आगे बढ़कर एक घना बर्गत का पेर था, उसकी चाह में बीसों ही तांगे, एक के फिटने खड़ी थी, खोल दिये गए थे, वकीलों, मुक्तारों और अफसरों की सवारिया यहीं खड़ी रहती थी, चैंसिंग ने पानी पिया, पान खाया और सोचने लगा कोई लारी मिल जाए, तो जरा शहर चला जाओं की उसकी निगाह एक घास वाली पर पढ़ गई, सिर पर घास का जाबा रखे साइसों से मोल भाव कर रही थी, चैंसिंग का हृदय उच्छल पड़ा यह तो मुलिया है, बनी ठनी एक गुलाबी साड़ी पहने कोचवानों से मोल तोल कर रही थी, कई कोचवान जमा हो गए थे, कोई उससे दिल लगी करता था, कोई घूरता था, कोई हस्ता था, एक काले कलूटे कोचवान ने कहा मूला, खास तो उरके अधिक से अधिक छहानी की है, मुलिया ने उनमाग पैदा करने वाली आँखों से देख कर कहा छहाने पर लेना है, तो सामने घृसियारे ने बैठी है, चले जाओ, दो-चार पैसे कम में पा जाओगे, मेरी घास तो बारहाने में ही जाएगी, एक अधिर कोचवान ने फिटन के उपर से कहा तेरा जमाना है, बारहाने नहीं एक रुपया मान, लेने वाले जख मारेंगे और लेंगे, निकलने देवकीलों को अब देर नहीं है, एक तांगे वाले ने, जो गुलाबी पगड़ी बांधे आँखों से पी जाएंगे, और मुलिया भी यहां कितनी खुश है, न लजाती है, न जिजगती है, न दपती है, कैसा मुस्किरा मुस्किरा कर, रसीली आँखों से देख देख कर, सिर का अंचल खिसका खिसका कर, मूह मोड मोड कर बाते कर रही है, वही मुलिया, जो शेरनी की तरह तडप उठी थी। इतने में चार बजे। अमले और वकील मुखतारों का एक मेला सा निकल पड़ा। अमले लारियों पर दोड़े। वकील मुखतार इन सवारियों की ओर चले। कोचवानों ने भी चटपट खोड़े जोते। कई महाशेयों ने मुलिया को रसिक नेत मुलिया मुसकराई दूनों में कुछ बाते भी हुई जो चैनसिंग न सुन सके। एक क्षण में मुलिया प्रसन मुख घर की ओर चली। चैनसिंग पानवाले की दुकान पर विस्मृती की दशा में खड़ा रहा। पानवाले ने दुकान बढ़ाई कपड़े पहिने और के कैसी बीमारी। पानवाला बोला कैसी बीमारी। आधा घंटे से यहां खड़े हो जैसे कोई मुर्दा खड़ा हो। सारी कचेहरी खाली हो गई, सब दुकाने बंध हो गई, मिहतर तक जाडू लगाकर चल दिये, तुम्हें कुछ खबर हुई। यह बुरी बीमारी है, जल् तो मालिक दिन भर खड़ा ही रह गया, किसी ने बेगार में भी न पकड़ा, उपर से चार पैसे की बीडिया पी गया, चैंसिंग ने जरा देर के बाद कहा मेरी एक सला है, तुम मुझ से एक रुपया रोज लिया करो, बस जब मैं बुलाऊं तो इक का लेकर चले आया करो, तब तो तुम्हारी घरवाली को घास लेकर बजार न जाना पड़ेगा, बोलो मंजूर है, महावीर ने सजल आँखों से देखकर कहा मालिक आप ही का तो खाता हूँ, आपकी पर जाहूँ, जब मरजी होप पकर मंगवाए, आपसे रुपये, चैंसिंग ने बात काट कर कहा नहीं, मैं तुमसे बेगार नहीं लेना चाहता, तुम मुझसे एक रुपया रोज ले जाया करो, खास लेकर घरवाली को बजार मत भेजा करो, तुम्हारी आपरू मेरी आपरू है, और भी रुपये पैसे का जब काम लगे, वेखट के चले आया करो, हाँ देखो, मुलिया से इस बात की भूल कर भी चर्चा न करना, क्या फाइदा, कई दिनों के बाद संध्या समय मुलिया चैंसिंग से मिली, चैंसिंग असामियों से मालगुजारी वसूल करके घर की ओर लपका जा रहा था कि उसी जगह जहां उसने मुलिया की बाह पकड़ी थी, मुलिया की आज तुम्हें आते देखा, तो दोड़ी, अब मैं घास बेचने नहीं जाती, चैंसिंग ने कहा बहुत अच्छी बात है, क्या तुमने कभी मुझे घास बेचते देखा है, हाँ एक दिन देखा था, क्या महावीर ने तुछ से सब कह डाला, मैंने तो मना कर दिया था, वह मुझ से कोई बात नहीं छिपाता, दोनों एक शंचुप खड़े रहे, किसी को कोई बात न सूझती थी, एकाएक मुलिया ने मुसकरा कर कहा यहां तुमने मेरी बाह पकड़ी थी, चैंसिंग ने लजजित होकर कहा उसको भूल जाओ मूला, मुझ पर जाने कौन भूत सवा मुलिया गदगद कंट से बोली उसे क्यूं भूल जाओं, उसी बाह गए की लाच तो निभा रहे हो, गरीबी आदमी से जो चाहे करावे, तुमने मुझे बचा लिया, फिर दोनों चुप हो गए, जरा देर के बाद मुलिया ने फिर कहा तुमने समझा होगा, मैं असने भा में विश्राम करने जा रहा था, वह जाता है, संसार गो वह तो उनकी दरिश्टी में स्वार्थी है, प्रिपन है, संकीरन हरिदय है, आचार ब्रश्ट है। इसी तरह जो लोग बाहरवालों के लिए मरते हैं, उनकी प्रशन सा घरवाले क्यों करने लगे? अब इन ही को देखो, सारे दिन मुझे जलाया करते हैं. मैं परदा तो नहीं करती, लेकिन सौदे सुलफ के लिए बजार जाना बुरा मालूम होता है. और इनका यह हाल है, कि च दुकान बदनाम ही क्यों होती? पर इन्हें ऐसी ही गई बीती दुकानों की चीजे लाने का मरज है. बार बार कह दिया, साहब की चलती हुई दुकान से सौदे लाया करो. वहां माल अधिक खपता है, इसलिए ताजा माल आता रहता है, पर इनकी तो तुटपुजिया से बन ही लाएंगे तो आधा आधा तेल या सोलहों आने काटो जिम और दरसल घी से एक छटांत कम. तेल लाएंगे तो मिलावट बालों में डालो तो चिम्ट जाएं पर दाम दे आएंगे शुधा आवले के तेल का. किसी चलती हुई नामी दुकान पर जाते तो इन्हें जैसे ड जाता. मैं पूछती हूँ आखिर आप तुटपुजियों की दुकान पर जाते ही क्यों है? क्या उनके पालन पोशन का ठीका तुम ही ने लिया है? आप फरमाते हैं, मुझे देखकर सब के सब बुलाने लगते हैं. वाह क्या कहना है? कितनी दूर की बात कही है? जरा इन्हे बुला लिया और खुशामत के दो शब्द सुना दिये, थोड़ी सी स्तुती कर दी, बस आपका मिजाज आसमान पर जा पहुंचा. फिर इन्हे सुधी नहीं रहती कि यह कुडा करकट बांध रहा है या क्या? पूछती नूँ तुम उस रास्ते से जाते ही क्यों हो? क्यों क इसी दूसरे रास्ते से नहीं जाते. ऐसे उठाईगीरों को मूह ही क्यों लगाते हो? इसका कोई जवाब नहीं. एक चुप सो बाधाओं को हराती है. एक बार एक गहना बनबाने को दिया. मैं तो महाशे को जानती थी. इनसे कुछ पूछना व्यर्थ समझा. अपने पहच चालबाजी नहीं कर सकता. मैंने भी समझा, जब इनका मित्र है और वह भी बचपन का, तो कहां तक दोस्ती का हक न निभाएगा. सोने का एक आभूशन और सौ रुपिये इनके हवाले किये. इस बिलेमानस ने वह आभूशन और रुपिये न जाने किस बेमान को दे दिये क बरसों के जंजट के बाद जब चीज बन कर आई, तो आठाने ताबा और इतनी भद्दी की देख कर घिम लगती थी. बरसों की अभिलाशा धूल में मिल गई. रोपीट कर बैठ रही. ऐसे ऐसे वफादार तो इनके मित्र हैं, जिन्हें मित्र की गर्दन पर छुरी फेरने पर भी संकोच नहीं. इनकी दोस्ती भी उन्हीं लोगों से है, जो जमाने भर के जटू, गिरहकट, लंगोटी में फाग खेलने वाले, फाके मिस्थ हैं, जिनका उद्यम ही इन जैसे आख के अंधों से दोस्ती गाठना है. नित्य ही एक नए एक महाशे उधार मानने के लि जब कहती हूँ, रुप्ये तो दे आए, अब मान क्यूं नहीं लाते, क्या मर गए तुम्हारे वह दोस्त, तो बस बगले जाक कर रहे जाते हैं, आपसे मित्रों को सुखा जवाब नहीं दिया जाता, खेर, सुखा जवाब न दो, मैं भी नहीं कहती कि दोस्तों से बेमुर इनकी हविस्य है कि दुनिया इन्हे संपन समझती रहे, चाहे मेरे गहने ही क्यूं न गिरों रखने पड़े, सच कहती हूँ, कभी कभी तो एक-एक पैसे की तंगी हो जाती है और इन भले आदमी को रुप्ये जैसे घर में काटते हैं, जब तक रुप्ये के वारे न्यारे न कर लें, इन्हें चैन नहीं, इनके कर्तूत कहां तक गाउं, मेरी तो नाक में दम आ गया, एक न एक महमान रूज यमराज की भाती सिर पर सवार रहते हैं, न जाने कहां के बेफिकरे इनके मित्र हैं, कोई कहीं से आकर मरता है, कोई कहीं से, घर क्या है, अपाहिजों का अड़ा है, जरासा तो घर, मुश्किल से दो पलंग, और ना बिचोना भी फाल्तु नहीं, मगर आप है कि मित्रों को निमंतरन देने को तैयार, आप तो अतिती के साथ लेटेंगे, इसलिए इन्हें चारपाई भी चाहिए, और ना बिचोना भी चाहिए, नहीं तो घर का खुल जाए, जाता है मेरे बच्चों के सिर्फ, गर्मियों में तो खेर कोई मुझायका नहीं, लेकिन जाड़ों में तो ईश्वर ही याद आते हैं, गर्मियों में भी खुली च्छत पर तो महमानों का अधिकार हो जाता है, अब मैं बच्चों को लिए पिंजडे में पड धिले से भी इनकी मदद कर सके, तो एक बार महाशे को इसका अनुभव अत्यंत कटू अनुभव हो चुका है, मगर इस जड़ भरतने जैसे आँखे न खोलने की कसम खाली है, ऐसे ही दरिद्र भटाचारियों से इनकी पटती है, शहर में इतने लक्षमी के पोत्र हैं, पर आपका किसी से परिचय नहीं, उनके पास चाते इनकी आत्मा दुखती है, दोस्ती गांठीगे ऐसों से, जिनके घर में खाने का ठिकाना नहीं, एक बार हमारा कहार छोड़ कर चला गया और कई दिन कोई दूसरा कहार न मिला, किसी चतुर और कुशल कहार की तलाश में थी, किन्तु आपको जल्द से जल्द कोई आदमी रख लेने की धुन सवार हो गई, घर के सारे काम पूर्ववत चल रहे थे, पर आपको मालूम हो रहा था कि गाड़ी रुकी हुई है, मेरा जूठे बरतन माजना और अपना सागभाजी के लिए बजार जाना इनके लिए असहय हो उठा, एक दिन जाने कहां से एक बागरू को पकर लाए, उसकी सूरत कहे देती थी कि कोई जांगलू है, मगर आपने उसका ऐसा बखान किया, कि क्या कहूं, बड़ा होशियार है, बड़ा आग्याकारी, परले सिरे का मेहनती, गजब का सलीकेदार और बहुत ही इमानदा खेर, मैंने उसे रख लिया, मैं बार-बार क्यूं इनकी बातों में आ जाती हूं, इसका मुझे स्वयमाश्चरय है, यहां आदमी केवल रूप से आदमी था, आदमियत के और कोई लक्षन उसमें न थे, किसी काम की तमीज नहीं, बेइमान न था, पर गधा अवल दरजे क बेइमान होता तो कम से कम इतनी तस्कीम तो होती की खुद खा जाता है, अभगा दुकांदारों के हाथों लुट जाता था, दस तक की गिंती उसे न आती थी, एक रुपया देकर बजार भेजू तो संध्या तक हिसाब न समझा सके, प्रोध कर रह जाती थी, रक्त खौलन लगता था कि दुष्ट के कान उखार लून, मगर इन महाशे को उसे कभी कुछ कहते नहीं देखा, डांटना तो दूर की बात है, आप नहा धोकर धोती छाट रहे हैं और वह दूर बैठा तमाशा देख रहा है, में तो बचा का खून पी जाती, लेकिन इन्ही जरा भी गम नहीं, जब मेरे डांटने पर धोती छाटने जाता भी, तो आप उसे समीत ना आने देते, बस उसके दोशों को गुन बना कर दिखाया करते थे, और इस प्रयास में सफल न होते, तो दोशों पर परदा डाल देते थे, मूर्ख को जाडू लगाने की तमीज न थी, मरदाना कमरा ही तो सारे घर में धन का एक कमरा है, उसमें जाडू लगाता तो इधर की चीज उधर उपर की नीचे, मानो कमरे में भूकम पा गया हो, और गर्द का यह हाल की सांस लेना कठिन, पर आप शांतिपूर्वक कमरे में बैठे हैं, जैसे कोई बात ही नहीं, एक दिन मैंने उसे खूब डांटा कल से ठीक ठीक जाडू ना लगाई तो कान पकड़ कर निकाल दूँगी, सबेरे सोकर उठी तो देखती हूँ कमरे में जाडू लगी हुई है और हर एक चीज करीने से रखी गुई है, गर्द कुबार का नाम नहीं, मैं चके ठोकर देखने लगी, तो आप हसकर बोले देखती क्या हो, आज घूरे ने बड़े सबेरे उठकर जाडू लगाई है, मैंने समझा दिया, तुम धंक तो बताती नहीं, उल्टे डांटने लगती हो, मैंने समझा, खेर, दुष्ट ने कम से कम एक काम तो सलीके से किया, अब रोज कमरा साफ सुत्रा मि गूरे मेरी दृष्टी में विश्वासी बनने लगा, सयोग की बात एक दिन में जरा मामूल से सबेरे उठ बैठी और कमरे में आई, तो क्या देखती हूं कि गूरे द्वार पर खड़ा है, और आप तनमन से कमरे में जाडू लगा रहे हैं, मेरी आँखों में खून उतर उनके हाथ से जाडू छीन कर भूरे के सिर जमा दी, हराम खोर को उसी दम निकाल बाहर किया, आप फर्माने लगे उसका महीना तो चुका दो, वाहरी समझ, एक तो काम न करे उस पर आँखे दिखाए, उस पर पूरी मजूरी भी चुका दूँ, मैंने एक कोड़ी भी न दी एक कुर्ता दिया था, वह भी छीन लिया, इस पर जड़ भरत महाशे मुझसे कई दिन रूठे रहे, घर छोड़ कर भागे जाते थे, बड़ी मुश्किलों से रुके, ऐसे ऐसे भोंदू भी संसार में पड़े हुए हैं, मैं न होती, तो शायद अब तक इन्हें किसी ने बजार में बेच दिया होता, एक दिन मेहतर ने उतारे कपड़ों का सवाल किया, इस बेकारी के जमाने में फाल्तू कपड़े तो शायद पुलिस वालों या रईसों के घर में हूँ, मेरे घर में तो जरूरी कपड़े भी काफी नहीं, आपका वस्त्राले एक बिक्ची में आ जायेगा, जो डाक के पारसल से कहीं भेजा जा सकता है, फिर इस साल जाड़ों के कपड़े बनवाने की नौबत न आई, पैसे नजर नहीं आते कपड़े कहां से बने, मैंने मेहतर को साफ जवाब दे दिया, कडाके का जाड़ा पर रहा था, इसका अनुभव मुझे कम गरीबों पर क्या बीत रही है, इसका भी मुझे ग्यान था, लेकिन मेरे या आपके पास खेद के सिवा इसका और क्या इलाज है, जब तक समाज का यह संगठन रहेगा, ऐसी शिकायते पैदा होती रहेंगी, जब एक एक अमीर और रईस के पास एक एक मालगारी कपड़ों से भरी हुई है, तब फिर निर्धनों को क्यों न नगनता का कष्ट उठाना पड़े, खेर मैंने तो मेहतर को जवाब दे दिया, आपने क्या किया कि आपका कोट उठा कर उसको भीट कर दिया, मेरी देह में आग लग गई, इतनी दानशील नहीं हूँ कि दूसरों को खिला कर आप सो रहूं, देवता के पास यही एक कोट था, आपको इसकी जरा भी चिंता न हुई की पहनेंगे क्या, यश्के लोग ने जैसे बुद्धी ही हर ली, मेतर ने सलाम किया, दुआइं दी, और अपनी राही, आप कई दिन सर्दी से ठिचुरते रहे, प्रातह काल गुन जाया करते थे, वह बंद हो गया, इश्वर ने उन्हें रिदे भी एक बिचित्र प्रकार का दिया है, फटे पुराने कपड़े पहनते आपको जरा भी संकोच नहीं होता, मैं तो मारे लाज के गड़ जाती हूं, पर आपको जरा फिक्र नहीं, कोई हसता है, तो हसे आपकी बला से, अंत में जब मुझसे न देखा गया, तो एक कोट बनवा दिया, जी तो जलता था कि खूब सर्दी खाने दून, पर डरी की कहीं बीमार पढ़ जाएं, तो और बुरा हो, आखिर काम तो उन्हीं को करना है, महाशे अपने दिल में समझते हूंगे, मैं कितना विनीत कितना परुपकारी हूं, शायद इन्हें इन बातों का गर्व हो, मैं इन्हें परुपकारी नहीं समझती, न विनीत ही समझती हूं, यह जड़ता है, सीधी साधी निरिहता, जिस मेहतर को आपने अपना कोट दिया, उसे मैंने कई बार रात को शराब के नशे में मस्त जून होती, या सारी उदारता बाहरवालों ही के लिए सुरक्षित है, घरवालों को उसका अलपांच भी न मिलना चाहिए, मेरी इतनी अवस्था बीट गई, पर इस भले आदमी ने कभी अपने हाथों से मुझे एक उपहर भी न दिया, बेशक मैं जो चीज बजार से मंगवाउ उसे लाने में इन्हे जरा भी आपती नहीं, बिलकुल उज्ज नहीं, मगर रुप्य मैं दे दूँ, यह शर्थ है, इन्हे खुद कभी यह उमन नहीं होती, यह मैं मानती हूं की बेचारे अपने लिए भी कुछ नहीं लाते, मैं जो कुछ मंगवादून उसी पर संतुष् मगर आखिर आदमी कभी कभी शौक की चीजे चाहता ही है, अन्य पुरुशों को देखती हूं, स्त्री के लिए तरह तरह के गहने, भाती भाती के कपड़े, शौक सिंगार की वस्तुएं लाते रहते हैं, यहां इस व्यवहार का निशेद है, बच्चों के लिए भी मिठाय खिलोने, बाजे शायद जीवन में एक बार भी नलाय हूं, शपद भी खाली है, इसलिए मैं तो इन्हे क्रिपन कहूंगी, अर्सित कहूंगी, खृदै शुन्य कहूंगी, उदार नहीं कह सकती, दूसरों के साथ इनका जो सेवा भाव है, उसका कारण है, इनका यश्लोब और व्यवहारिक अग्यानता, आपके विने का यह हाल है कि जिस दफ्तर में आप नौकर है, उसके किसी अधिकारी से आपका मेल जोल नहीं, अफसरों को सलाम करना तो आपकी मीती के विरुद्ध है, नजर या डाली तो दूर की बात है, और तो और कभी किसी अफसर के घर न पूछा जाता है, बेचारे जी तोड़कर काम करते हैं, कोई बड़ा कठिन कामा जाता है, तो इनहीं के सिर मड़ा जाता है, इनहीं जरा भी आपत्ती नहीं, दफ्तर में इनहीं खिस्सू पिस्सू आधी उपाधियां मिली हुई है, मगर पड़ाव कितना ही बड़ा मारे इनके भाग्य में वही सूखी घास लिखी है, यह विनय नहीं है, स्वाधीन मनुवरत्ती भी नहीं है, मैं तो इसे समय चातुरी का अभाव कहती हूं, व्यवहारिक ज्यान की क्षती कहती हूं, आखिर कोई अफसर आपसे क्यूं प्रसन हो, इसलिए कि आप बड़े मेहनती हैं, दुनिया का काम मुरौवत और रवादारी से चलता है, अगर हम किसी से खीचे रहें, तो कोई कारण नहीं कि वह भी हमसे न खीचा रहें, फिर जब मन में शोब होता है, तो वह दफतरी व्यवहारों में भी प्रकट हो ही जाता है, जो माथत अफसर को प्रसन रखने की चेश्टा करता है, जिसकी जात से अफसर का कोई व्यक्तिगत उपकार होता है, जिस पर वह विश्वास कर सकता है, उसका लिहाज वह स्वभावत करता है, ऐसे सिरागियों से क्यों किसी को सहानुभूती होने लगी, अफसर भी तो मनुश्य है, उसके रिदय में जो सम्मान और विशिष्टता की कामना है वह कहां पूरी हो जब अधीनस्त कर्मचारी ही उससे फिरंट रहे तो क्या उसके अफसर उसे सलाम करने आएंगे आपने जहां नौकरी की वहां से निकाले गए कभी किसी दफ्तर में दो-तीन साल से ज्यादा नटिके या तो अफसर से लड़ ग हिसिलदार हैं घर की मिलकियत उन्ही की निगरानी में है वह थाट से रहते हैं मोटर रख ली है कई नौकर चाकर हैं मगर यहां भूले से भी पत्र नहीं लिखते एक बार हमें रुपिय की बड़ी तंगी हुई मैंने कहा अपने ब्राताजी से क्यूं नहीं मान लेते कहने लगे उन्हीं क्यूं चिंता में डालूएं उन्हीं भी तो अपना खर्च है कौन सी ऐसी बचत हो जाती होगी जब मैंने बहुत मजबूर किया तो आपने पत्र लिखा मालूम नहीं पत्र में क्या लिखा पत्र लिखा या मुझे चपमा दे दिया रुपिय ना आने थे ना कई दिनों के बाद मैंने पूछा कुछ जवाब आया श्रीमान के भाई साहब के दरबार से आपने रुष्ट होकर कहा अभी केवल एक सप्ताह तो खत पहुँचे हुए अभी क्या जवाब आ सकता है एक सप्ताह और गुजरा मगर जवाब नदारद अब आपका यह हाल है क कि मुझे कुछ बातचीत करने का अफसर ही नहीं देते इतने प्रसंचित नजर आते हैं कि क्या कहूं बाहर से आते हैं तो खुश-खुश कोई न कोई शिगूफा लिये हुए मेरी खुशामत भी खूब हो रही है मेरे मैके वालों की प्रशनसा भी हो रही है मेरे ग्रह प् अर्थिक, सामाजिक, आचारिक प्रिश्नों की मुझसे व्याख्या की जाती थी इतने विस्तार और गवेशना के साथ की विशेशग्य भी लोह मान जाएं केवल इसलिए कि मुझे वह प्रसंग उठाने का अफसर न मिले लेकिन मैं भला कप चुपने वाली थी जब पूरे दो सप्ता गुजर गए और बीमे के रुपिय भेजने की मिती, मौत की तरह सिर पर सवार हो गई तो मैंने पूछा क्या हुआ, तुम्हारे भाई साहब ने श्रीमुक से कुछ फरमाया या अभी तक पत्र नहीं पहुँचा, आखिर घर की जायदाद में हमारा भी कुछ हिस दो हजार नहूं, एक हजार हूं, पांच सौ हूं, धाय सौ हूं, कुछ नहूं, तो बीमा के प्रीमियम भर के तो हूं, तहसीलदार साहब की आमदनी हमारी आमदनी की चौगणी है, विश्वते भी लेते हैं, तो फिर हमारे रुपय क्यू नहीं देते? आप हैं यह, हां हा करने लगे, कहने लगे वह बेचारे घर की मरम्मत करवाते हैं, बंदू बांधों का स्वागत सतकार करते हैं, नातेदारियों में भीध भांट फेजते हैं, और कहां से लावे जो हमारे पास भेजें, वाहरी बुध्धी, बानो जायदाद इसलिए हूती है कि उसकी कमाई उस ना बचाया, दस हजार का अनाज भरा था, उसमें घाटा रहा, या किसी से फोजदारी हो गई, उसमें दिवाला पिट गया, आपको सूझी भी तो लचसी बात, तकदीर ठोप कर बैठ रही, पढ़ोस की एक महिला से रुप्य करज लिए, तब जाकर काम चला, फिर भी आप भाई भतीजों की तारीफ के पुल बांधते हैं, तो मेरे शरीर में आग लग जाती है, ऐसे कौरवों से ईश्वर बचाये, ईश्वर की दया से आपके दो बच्चे हैं, दो बच्चियां भी हैं, ईश्वर की दया कहूं, या कोप कहूं, सबके सब उधमी हो गए हैं कि बड़ी आँखों से देखें, रात के आठ बजे गए हैं, युवराज अभी गूंकर नहीं आए, मैं घबरा रही हूँ, आप निश्चिन बैठे अकपार पढ़ रही हैं, छलाई हुई जाती हूँ और अकपार छीन कर कहती हूँ, जाकर जरा देखते क्यों नहीं, लॉंड आज बचा आते हैं, तो कान उखार लेता हूँ, मारे हंटरों के खाल उधेर कर रख दूंगा, युव विगड़कर तैश के साथ आप उसे खोजने निकलते हैं, सयोग की बात आप उधर जाते हैं, इधर लड़का आ जाता है, मैं पूछती हूँ तू किधर से आ गया, तुम इतने मन के हो गए हो की बात नहीं सुनते, आ जाते दाल का भाव मालूम होगा, लड़का सहम जाता है और लेम्ट जला कर पढ़ने बैच जाता है, महाशेजी दो धाई घंटे के बाद लोटते हैं, हैरान, परिशान और बधवास, घर में पाउं रखते ही पूछते ह आया की नहीं, मैं उनका क्रोधु तेजित करने के विचार से कहती हूँ, आकर बैठा तो है, जाकर पूछते क्यों नहीं, पूछकर हार गई, कहां गया था, कुछ बोलता ही नहीं, आप गरजकर कहते हैं मन्नू, यहां आओ, लड़का थर-थर कांपता हुआ, आकर आंगन म ताकरती देखकर पच्टाने लगती हूँ, कि कहां से इन से शिकायत की, आप लड़के के पास जाते हैं, मगर छड़ी जमाने के बदले आहिस्ते से उसके कंदू पर हाथ रखकर बनाप्टी प्रूद से कहते हैं, तुम कहां गय थे जी, मना किया जाता है, मानते नहीं खाबरदार, जो अब कभी इतनी देर होगी, आदमी शाम को घर चला आता है, या मतरगश्ती करता है, मैं समझ रही हूँ कि यह गूमिका है, विशया बाएगा, गूमिका तो बुरी नहीं, लेकिन यहां तो गूमिका पर इती हो जाती है, बस आपका क्रोज शांत हो गया, बिलकुल जैसे ख्वार की घटा घेर घार हुआ, काले बादल आये, गडगड़ा हट हुई और गिरी क्या चार बूंडें, लड़का अपने कमरे में चला जाता है और शायद खुशी से नाचने लगता है, मैं पराभूत होकर कहती हूँ तुम तो जैसे डर गए, भला दो चार तमाचे तो लगाए होते, इसी तरह तो लड़के शेर हो जाते हैं, आप फरमाते हैं तुमने सुना नहीं, मैंने कितने जोर से डांटा, बचा की जान ही निकल गई होगी, देख लेना, जो फिर कभी देर में आये, तुमने डांटा तो नहीं, हाँ आंसु पोंच दिय तुमने मेरी डांट सुनी नहीं, क्या कहना है आपकी डांट का, लोगों के कान बहरे हो गए, लाओ तुम्हारा गला सहला दूँ, आपने एक नया सिध्धान्त निकाला है कि दंद देने से लड़के खराब हो जाते हैं, आपके विचार से लड़कों को आजाद रहना चाह आपके मत से शासन बालकों के मानसिक विकास में बाधक होता है, इसी का यह फल है कि लड़के बे नकेल के उंग बने हुए हैं, कोई एक मिनट भी किताब खोल कर नहीं बैठता, कभी गुली डंडा है, कभी गुलियां, कभी कनकौवें, श्रीमान भी लड़कों के साथ खेल चालीस साल की उमर और लड़क पन इतना, मेरे पिताजी के सामने मजाल थी कि कोई लड़का कनकौवा उड़ाले, या गुली डंडा खेल सके, खून पी जाते, प्रातह काल से लड़कों को लेकर बैच जाते थे, स्कूल से जियों ही लड़के आते, फिर ले बैचते थे, ब लड़कों के साथ ताश खेलने बैठा करते हैं, ऐसे बाप का भला लड़कों पर क्या रूब हो सकता है, पिताजी के सामने मेरे भाई सीधे ताक नहीं सकते थे, उनकी आवाज सुनते ही तहलका मच जाता था, उन्होंने घर में कदम रखा और शांती का सामराज्य हुआ, बेचारे हमेशा किसी न किसी आउश्थी का सेवन करते रहते थे, और क्या कहूं, एक दिन तो हद ही हो गई, श्रीमान जी लड़कों को कनकौवा उड़ाने की शिक्षा दे रहे थे, यों गुमाओ, यों गोता दो, यों खीचो, यों धीन दो, ऐसा तनमन से सिखा रहे थे हिमानो गुरु मंत्र दे रहे हूँ, उस दिन मैंने इनकी ऐसी खबर लीकी याद करते हूंगे, तुम कौन होते हो, मेरे बच्चों को बिगाडने वाले, तुम्हें घर से कोई मतलब नहीं है, नहों, लेकिन आप मेरे बच्चों को खराब न कीजिए, बुरी बुरी आदत जाते हैं कि मैं हार जाती हूं, पिताजी किसी लड़के को मेले तमाशे न ले जाते थे, लड़का सिर पटक कर मर जाए, मगर जरा भी न पसीजते थे और इन महात्माजी का यह हाल है कि एक-एक से पूछ कर मेले ले जाते हैं, चलो, चलो, वहां बड़ी बहार है, खूब आतिशबाजियां छूटेंगी, गुबारे उड़ेंगे, विलायती चर्खियां भी हैं, उन पर मजे से बैठना, और तो और आप लड़कों को हाकी खेलने से भी नहीं रोकते, यहां अंग्रेजी खेल भी कितने जानलिवा होते हैं, प्रिकेट, फुटबाल, हाकी एक से ए होगा, हाथ पाँव टूट गए, तो बेचारों की जिंदगी कैसे पार लगेगी, पिछले साल कन्या का विवाह था, आपको जिद्थी की दहेज के नाम कानी कोडी भी न देंगे, चाहे कन्या आजीवन ख्वारी बैठी रहे, यहां भी आपका आदर्श्वा दाकूदा, स चार ऐसे व्यक्ति भले ही निकल आवे जो दहेज के लिए हाथ न फैलावें, लेकिन इसका परिस्थिती पर कोई असर नहीं पड़ता और कुप्रथा जियों की तियों बनी हुई है, पैसों की तो कमी नहीं है, दहेज की बुराईयों पर लेक्चर दे सकते हैं, लेकिन मिल जहां संदेश भेजा दहेज का प्रशन उठ खड़ा हुआ और आपने प्रतियक अफसर पर टांगड़ाई, अब इस तरह पूरा साल गुजर गया और कन्या को सत्रहवा लग गया, तो मैंने एक जगह बात पक्की कर ली, आपने भी स्वीकार कर लिया, क्योंकि वर्पक्ष प्रशन उठाया ही नहीं, हाला कि अंतहकरन में उन लोगों को पूरा विश्वास था कि अच्छी रकम मिलेगी और मैंने भी तै कर लिया था कि अथा शक्ती कोई बात उठा न रखूंगी, विवाह के सकुशल होने में कोई संदेह न था, लेकिन इन महाशे के आगे मेरी ए जरा सोचिये इस परिस्थितिकों की बारात द्वार पर पड़ी हुई है और यहां बात-बात पर शास्त्रार्थ हो रहा है, विवाह का मुहूर ताधी रात के बाद था, प्रथानुसार मैंने व्रत रखा, किन्तु आपकी टेक्थी की व्रत की कोई जरूरत नहीं, जब ल आप इसे निशिद समझते हैं, कन्या क्या दान की वस्तू है, दान रुप्य पैसे जगह जमीन का हो सकता है, पशुदान भी होता है लेकिन लड़की का दान, एक लचसी बात है, कितना समझाती हूँ, पुरानी प्रथा है, वेदकाल से होती चली आई है, शास्त्रों में इ पीचे न गए, और मजा यह है कि आपने ही तो यह अनर्थ किया और आप ही मुझसे रूच गए, विवाह के पश्चात महीनों बोचाल न रही, जख मार कर मुझी को मानना पड़ा, किन्तु सबसे बड़ी विदंबना यह है कि इन सारे दुरगुनों के होते हुए भी मैं इ सेह सकती, इन सारे दोशों पर भी मुझे इन से प्रगार प्रेम है, इन में यह कौन सा गुन है, जिस पर मैं मुगध हूँ, मैं खुद नहीं जानती, पर इन में कोई बात ऐसी है, जो मुझे इनकी चैरी बनाए हुए है, वह जरा मामूली सी देर में घर आते हैं, तो प्र पी नहीं, प्रतागत पतिवरत भी नहीं, बलकि हम दोनों की प्रकृती में कुछ हैसी क्षमताएं, कुछ व्यवस्थाएं उत्पन हो गई है, मानो किसी मशीन के कल पुर्जे घिस किसा कर फिट हो गए हो, और एक पुर्जे की जगह दूसरा पुर्जा काम न दे सके, चाह रास्ते पर चलना कितना कश्ट प्रद होगा, शायद आज में इनके दोशों को गुनों से बदलने पर भी तयार नहूंगी, मानसर ओवर भाग एक, रसिक संपादक, राइटर प्रेंचंद, नवरस के संपादक पम, चोखेलार शर्मा की धर्मपत्नी का जब से देहांत हु आपको स्त्रियों से विशेश अनुराग हो गया है और रिसिक्ता की मात्रा भी कुछ बढ़ गई है, पुरुशों के अच्छे अच्छे लेक रदी में डाल दिये जाते हैं, पर देवियों के लेक कैसे भी हूँ, तुरंत स्वीकार कर लिये जाते हैं और बहुधा लेक की रसीग के साथ लेक की प्रशंसा कुछ इन शब्दों में की जाती है आपका लेक पढ़कर दिल थाम कर रह गया, अतीच जीवन आखों के सामने मूर्तिमान हो गया, अथवा आपके भाव साहित्य सागर के उजवल रतन हैं, जिनकी चमक कभी कम न होगी। और कविताएं तो गुजरे तो मुझे न भूलिएगा, जिसने ऐसी कविता की सृष्टी की है, उसके दर्शन का सौभाग्य मुझे मिला तो अपने को धन्य मानूंगा। लेके काए अनुराग्मय प्रोटसाहन से भरे हुए पत्र पाकर फूली न समाती, जो लेक भागे भिक्षुक की भाती कितने ही पत्र पत्रिकाओं के द्वार से निराश लोट आये थे, उनका यहां इतना आदर। पहली बार ही ऐसा संपादक जन्मा है, जो गुनों का पार्खी है, और सभी संपादक अन्मन्य हैं, अपने आगे किसी को समझते ही नहीं हैं। जरा सी संपादकी क्या मिल गई मा कोई राज्य मिल गया। संपादकों को कहीं सरकारी पद मिल जाए तो अंधेर मचा दें। वह तो कहो कि सरकार इन्हें पूछती नहीं। उसने बहुत अच्छा किया जो आडिनिंस पास कर दिये। और स्त्रियों से द्वेश करो। यह उसी का दंड है। यह भी संपादक ही हैं, कोई घास नहीं छीलते और संपादक भी एक जगत विख्यात पत्र के। नवरस सब पत्रों में राजा है। चोखेलाल जी के पत्र की ग्राहक संख्या बड़े वेग से बढ़ने लगी। हर डाक से धन्यवादों की एक बार सी आ जाती और लेकी काउं में उनकी पूज होने लगी। पिया, गौना, मुंडन, छेदन, जन्म, मरन के समाचार आने लगे। कोई आशिरवाद मानती। कोई उनके मुख से सांतवना के दो शब्द सुनने की अभिलाशा करती। कोई उनसे घरेलू सक्टों में परामर्श पूछती। और महीने में दस-पांच महिला उन्हें दर्शन भी दे जाती। शर्माजी उनकी अवाई का तार या पत्र पाते ही स्टेशन पर जाकर उनका स्वागत करते, बड़े आग्रह से उन्हें एकाद दिन ठहराते, उनकी खूब खातिर करते। सिनिमा के फ्री पास मिले हुए थे ही, खूब सिनिमा दिखाते। महिलाएं उनके सद्भातव से मुगध होकर विदा होती। मशहूर तो यहां तक की शर्माजी का कई लेकिकाओं से बहुत ही घनिष्ट संबंध हो गया है। लेकिन इस विशय में हम निश्चय पूर्वक कुछ नहीं कह सकते। हम तो इतना ही जानते हैं कि जो देवियां ए धुर्यका रस्पान कर रहा है। संपातकर जी के जीवन में जो कमी आ गई थी उसकी कुछ पूर्ती करना महिलाओं ने अपना धर्म सा मान लिया। उनके भरे हुए भंदार में से अगर एक शुधित प्रानी को थोड़ी सी मिठाई दी जा सके तो उससे भंदार की शोभा ह पूर्षों से तो शर्माजी को हमेशा तीव रालोचना ही मिलती थी। श्रधा में सहनुभूती का आनंद तो उन्होंने स्त्रियों ही में पाया। एक दिन संपातकजी को एक ऐसी कविता मिली जिसमें लेखिका ने अपने उग्रप्रेम का रूप दिखाया था। पहले गूंद की तरह शुषक और कठोर आर्द्र होते ही चिपक जाने वाली। उन्होंने कविता को दो-तीन बार पड़ा और हर बार उनके मन में संसनी दोड़ी। क्या तुम समझते हो मुझे छोड़ कर भाग जाओगे। मैं तुम्हारे गले में हाथ डाल दूँगी। मैं तुम्हारी कमर में कर पाशकस दूँगी। पाउंग पकड़ कर रोक लूँगी। तब उस पर सिर रख दूँगी। क्या तुम समझते हो मुझे छोड़ कर भाग जाओगे। छोड़ सकोगे। मैं तुम्हारे अधरों पर अपने कपोल चिपका दूँगी। उस प्याले में जो मादक सुधा है। उसे पीकर तुम मस्त हो जाओगे। और मेरे पैरों पर सिर रख दोगे। क्या तुम समझते हो मुझे छोड़ कर भाग जाओगे। शर्माजी को हर बार इस कविता में एक नया रस मिलता था। उन्होंने उसी क्षण कामाक्षी देवी के नाम यह पत्र लिखा। आपकी कविता पढ़कर मैं नहीं कह सकता, मेरे चित की क्या दशा हुई। फ्रिदय में एक ऐसी तृषणा जागू थी है, जो मुझे भस्म किये डालती है। नहीं जानता, इसे कैसे शांत करूँ। बस, यही आशा है कि इसको शीतल करने वाली सुधा भी वहीं मिलेगी। जहां से यह त्रिशना मिली है, मन मतन की भाती जंजीर तुड़ा कर भाग जाना चाहता है। जिस रिदय से यह भाव निकले हैं, उसमें प्रेम का कितना अक्षय भंडार है, उस प्रेम का जो अपने को समर्पित कर देने में ही आनन पाता है। मैं आपसे सत्य कहता हूँ, ऐसी कविता मैंने आज तक नहीं पड़ी थी और इसने मेरे अंदर जो तूफान उठा दिया है, वह मेरी विधुर शांती को छेंपिन किये डालता है। आपने एक गरीब की फूस की छोपड़ी में आग लगा दी है। लेकिन मन यह स्वीकार नहीं करता कि यह केवल बिनूत क्रीरा है। इन शब्दों में मुझे एक ऐसा हृदय छिपा हुआ ग्यात होता है, जिसने प्रेम की वेधना सही है, जो लालसा की आग में तपा है। पून शब्दों में कृतग्यता प्रकट की थी और अपने आने की तिती बताई थी। दो, आज कामाक्षी का शुभागमन है। शर्माजी ने प्रातह काल हजामत बनवाई, साबुन और बेसन से स्नान किया। महीन खदर की धोती, कोटी का धीला चुन्नतदार कुरता, पर गुर्दस्ते सजा दिये गए थे, गारी नौ बजे आती है, अभी साड़े आठ है, साड़े नौ बजे तक यहां आ जाएगी। इस परेशानी में कोई काम नहीं हो रहा है, बार-बार घड़ी की और ताकते हैं, फिर आइने में अपनी सूरत देखकर कमरे में तेहलने लगते हैं, मूंचों में दो-चार बाल पके हुए नजर आ रही हैं, उन्हें उखार फेकने का इस समय कोई साधन नहीं है, कोई हरज नहीं, इससे रंग कुछ और ज्यादा जमेगा, प्रेम जब श्रद्धा के साथ आता है तब वह ऐसा महमान हो जाता है, जो उपहार लेक केवल आशिरवाद से जमा लेते हैं, खीक साड़े नौ बजे चपरासी ने आकर एक काद दिया, लिखा था कामाक्षी, शर्माजी ने उसे देवी जी को लाने की अनुमती देकर एक बार फिर आइने में अपनी सूरत देखी और एक मो पुस्तक पढ़ने लगे, मानो स्वा केवल इतना बोले संपादकों का जीवन बिलकुल पशुओं का जीवन है. सिर उठाने का समय नहीं मिलता. उस पर कार्याधिक्य से इधर मेरा स्वास्थ्य भी बिगर रहा है. राथ ही से सिर दर्ज से बेचैन हूँ. आपकी क्या खातिर करूँँ? कामाक्षी देवी के हाथ में एक बड़ा सा पुलिंदा था. उसे मेज पर पटक कर, रुमाल से मूम पोंचकर मृदू स्वर में बोली यह आपने तो बड़ी बुरी खबर सुनाई. मैं तो एक सहिली से मिलने जा रही थी. सोचा, रास्ते में आपके दर्शन करती चलूँ, लेकिन जब आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, तो मुझे यहां कुछ दिन रहकर आपका स्वास्थ्य सुधार ना पड़ेगा. मैं आपके संपादन कार्य में भी आपकी मदद करू आपका स्वास्थ्य स्त्री जाती के लिए बड़े महत्व की वस्तू है. आपको इस दशा में छोड़कर मैं अब जा नहीं सकती. शर्मा जी को ऐसा जान पड़ा, जैसे उनका रख प्रवाह रुप गया है, नाडी छूटी जा रही है. उस चोडेल के साथ रहकर तो जीवन ही नरक हो जाएगा. चली है कविता करने और कविता भी कैसी. अश्लीलता में डूबी हुई. अश्लील तो है ही. बिल्कुल सडी हुई, गंदी. एक सुंदरी युवती की कलम से वह कविता काम बान थी. इस डाइम की कलम से तो वह परनालेका की चड़ है. मैं कहता हूँ, इ इसे ऐसी कविता लिखने का अधिकार ही क्या है? यह क्यों ऐसी कविता लिखती है? क्यों नहीं किसी कोने में बैठ कर राम भजन करती? आप पूछती है मुझे छोड़कर भाग सकोगे. मैं कहता हूँ, आपके पास कोई आएगा ही क्यों? दूर से ही देख करना लंबा हो ज जाएगा. कविता क्या है? जिसका न सिर न पेर, मातराओं तक का इसे ग्यान नहीं है. और कविता करती है. कविता अगर इस काया में निवास कर सकती है, तो फिर गधा भी गा सकता है. उंग भी नाच सकता है. इस राण को इतना भी नहीं मालूम की कविता करने के लिए रू और चुडल इतना बड़ा पोथा लेती आई है, इसमें भी वही परनाले का गंदा की चर होगा, उस मूटी पुस्तक की ओर देखते हुए बूले नहीं नहीं, मैं आपको कश्ट नहीं देना चाहता, वह ऐसी कोई बात नहीं है, दो चार दिन के विश्राम से ठीक हो जाएगा आपकी सहेली आपकी प्रतीक्षा करती होगी, आप तो महाशेजी संकोच कर रहे हैं, मैं दस-पांच दिन के बाद भी चली जांगी, तो कोई हानी न होगी, इसकी कोई आवश्यक्ता नहीं है देवी जी, आपके मूँ पर तो आपकी प्रशंसा करना खुशामद होगी, पर मैंने इतनी कविताएं रच डाली, आप इन में से जो चाहे रख ले, मैंने एक ड्रामा भी लिखना शुरू कर दिया है, उसे भी शीक्र ही आपकी सेवा में भीजूगी, कहिए तो दो-चार कविताएं सुनाऊं, ऐसा अफसर मुझे फिर कब मिलेगा, यह तो नहीं जानती की कविताएं कैसी हैं, पर आप सुनकर प्रसन होंगे, बिल्कुल उसी रंग की हैं, उसने अनुमती की प्रतीक्षा न की, तुरंग पोथा खोल कर एक कविता सुनाने लगी, शर्मा जी को ऐसा मालूम होने लगा, जैसे कोई भिगो भिगो कर जूते मार रहा है, कई बार उ अच्मुच दर्ध होने लगा, वह गधी टलेगी भी, या यूँ ही बैठी सिर खाती रहेगी, इसे मेरे चेहरे से भी मेरे मनुभावों का ज्यान नहीं हो रहा है, उस पर आप कविता करने वाली हैं, इस मूम से तो महादेवी या सुभद्रा कुमारी की कविताएं भी ग् कामाक्षी ने दयाद्र होकर कहा आप इतना दूर्बल स्वास्थ्य होने पर भी इतने व्यस्त रहते हैं, मुझे आप पर दया आती है, आपकी कृपा है, आपको कल अवकाश रहेगा, जरा मैं अपना ड्रामा सुनाना चाहती थी, खेद है, कल मुझे जरा प्रयाग जाना ह तो मैं भी आपके साथ चलूँ, गाड़ी में सुनाती चलूँगी, कुछ निश्चय नहीं, किस गाड़ी से जाऊं, आप लोटेंगे कब तक, यह भी निश्चय नहीं, और टेलीफोन पर जाकर बूले हलोग नम, सतहतर, कामाक्षी ने आधा घंटे तक उनका इंतजार किय मगर शर्माजी एक सज्जन से ऐसी महत्व की बाते कर रहे थे, जिसका अंती हुने न पाता था, निराश होकर कामाक्षी देवी विदा हुई और शीकर ही फिर आने का वादा कर गई, शर्माजी ने आराम की सांस ली और उस पोथे को उठा कर रद्दी में डाल दिया, और जले हुए दिल से आप ही आप कहा ईश्वर न करे की फिर तुम्हारे दर्शन हूँ, कितनी बेशर्म है, कुल्टा कहीं की, आज इसने सारा मजाकिर किरा कर दिया, फिर मैनेजर को बुला कर कहा कामाक्षी की कविता नहीं जाएगी, मैनेजर ने स्तंभित होकर कहा फार्म त बेंच पर गहरी मींग में सोई पाई जाए, यह चौका देने वाली बात है, सुन्दर या पाकों में हवा खाने आती है, हस्ती है, दोड़ती है, फूल पौधों से खेलती है, किसी का इधर ध्यान नहीं जाता, लेकिन कोई युवती रविश के किनारे वाले बेंच पर बे जाते हैं, युवकुरंद रहस्य भाव से मुस्किराते हुए, वृधजन चिंता भाव से सिर हिलाते हुए और युवतिया लज्जा से आँखे नीचे किये हुए, दो, बसंत और हाशिम निकर और बनियान पहने नंगे पाउंग दोड रही हैं, बड़े दिन की छुटियो की जगह ही नहीं मिली। हो सकता है, मगर केवल यहां सो जाना यह प्रमानित नहीं करता कि यह वेश्या है, इसकी मांग में सिंदुर है, वेश्या यह अफसर पढ़ने पर सौभा गिशाली बन जाती हैं, रात भर प्याले के दौर चले होंगे, काम क्रिराएं हुई होगी, अफसाद के कारण पाकर सो गई होगी, मुझे तो कुलवधू सी लगती है, कुलवधू पाक में सोने आईगी, हो सकता है, घर से रूट कर आई हो, चल कर पूछ ही क्यों न ले, मिरे अहमक हो, बगेर परिचय के आप किसी को जगा कैसे सकते हैं, अजी चल कर परिचय कर लेंगे, उल्टे और एहसान जताएंगे, और जो कहीं जिरक दे, जिरकने की कोई बात भी हो, उससे सौजन्य और सदयता में दूबी हुई बाते करेंगे, कोई युवती ऐसी बाते सुनकर चिड नहीं सकती, अजी गत योवनाय तक तो रस भरी बाते सुनकर फूल ही उठती हैं, यह तो मैंने रूप और योवन का ऐसा सुन्दर सयोग नहीं देखा था, मेरे रिदय पर तो यह रूप अब जीवन परियंत के लिए अंकित हो गया, शायद कभी न भूल सकूं, मैं तो फिर यही कहता हूं कि कोई वेश्या है, रूप की देवी वेश्या भी हो, उपास्य है, यही खड़े-खड़े कवियों किसी बाते करोगे, जरा वहाँ चलते क्यों नहीं, तुम केवल खड़े रहना, पाश्तो मैं डालूंगा, कोई कुलवधू है, कुलवधू पाक में आकर सोये, तो इसका इसके सिवा कोई अर्थ नहीं कि वहा कर्शित करना चाहती है, और यह भी तो फौवध होने लगी है, फौवध युथिया युवकों से आँखे नहीं चुराती, हाँ, लेकिन है कुलवधू, कुलवधू से किसी तरह की बातचीत करना मैं बेहुगी समझता हूँ, तो चलो फिर दौर लगावे, लेकिन दिल में तो वह मुर्ती दौर रही है, तो आओ बैठें, जब वह उटकर जाने लगे, तो उसके पीछे चलें, मैं कहता हूँ वेश्या है, और मैं कहता हूँ कुलवधू है, तो दस-दस की बाजी रही, तीन, दो वृध पुरुष धीरे-धीरे जमीन की और ताक्ते आ रहे हैं, मानों कोई जवानी ढून रहे एक की कमर जुकी, बाल काले, शरीर स्थूल, दूसरे के बाल पके हुए, पर कमर सीधी, एकरा शरीर, दोनों के दान्त तूटे, पर नकली दान्त लगाए, दोनों की आँखों पर एनक, मूटे महाशे वकील है, छरहरे महुदे डॉक्टर, वकील, देखा, यह 20-वी सदी की करामात, डॉक्टर जी हाँ देखा, हिंदुस्तान दुनिया से अलग तो नहीं है, लेकिन आप इसे शिष्टता तो नहीं कह सकते, शिष्टता की दुहाई देने का अब समय नहीं, है किसी भले घर की लड़की, वेश्या है साहब, आप इतना भी नहीं समझते, वेश्या इ जवानी रुकसत हो गई, जिन्दगी जहनुन से बत्तर हो जाएगी, मगर आँख तो नहीं रुकसत हो गई, वह दिल तो नहीं रुकसत हो गया, बस आँख से देखा करो, दिल जलाया करो, मेरा तो फिर जवान होने को जी चाहता है, सच पूछो तो आजकल के जीवन में ही जिन्दगी की बहार है, हमारे वक्तों में तो कहीं कोई सूरत ही नजर न आती थी, आज तो जिधर जाओ, हुसन ही हुसन के जलवे, सुना, व्युवतियों को दुनिया में जिस चीज से सबसे ज्यादा नफरत है, वह बूरे मर्द हैं, मैं इसका कायल नहीं, पुरुष का जोहर उसकी जवानी नहीं, उसका शिक्तिसंपन होना है, कितने ही बूरे जवानों से ज्यादा कडियल होते हैं, मुझे तो आए दिन इसके तजर्बे होते हैं, मैं ही अपने को किसी जवान से कम नहीं समझता, यही सब सही है, पर बूरु का दिल कमजोर हो जाता है, अगर जह बात नहोती तो इस रमनी को इस तरह देखकर हम लोग यो न चले जाते, मैं तो आँखो भर देख भी न सका, तैर लग रहा था कि कहीं उसकी आँखे खुल जाएं और वह मुझे ताक्ते देख ले तो दिल में क्या समझे, खुश होती की बूरे पर भी उसका जादू च मैं तैयार हूँ, हाँ, यह मेरा जिम्मा, मगर भाई हमारा हिस्सा भी रहेगा, अर्थात, अर्थात यह कि कभी कभी मैं आपके घर आकर अपनी आँखे थंडी कर लिया करूंगा, अगर आप इस इरादे से आएं तो मैं आपका दुश्मन हो जाऊं, ओहो आप तो मंकी ग् में एक-एक चितवन में, एक-एक मुस्कान में, एक-एक विलास में जवानी भरी हुई है, न सौमन की ग्लेंड न एक रमनी का बाहुपाश, अच्छा कदम बढ़ाये, मुवक्किल आकर बैठे होंगे, यह सूरत याद रहीगी, फिर आपने याद दिला दी, वह इस तरह स रही है, हम जिस तरह दिल से प्रेम कर सकते हैं, जवान कभी कर सकता है, विल्कुल ठीक, मुझे तो ऐसी औरतों से साबिका पढ़ चुका है, जो रसिक बूरों को खोजा करती है, जवान तो छिचोरे, उच्रिंखल, अस्थिर और गर्वीले होते हैं, वे प्रेम के बदले म कुछ चाहते हैं, यहां नी, स्वार्थ भाव से आत्म समर्पन करते हैं, आपकी बातों से दिल में गुदगुदी हो गई, मगर एक बात याद रखिये, कहीं उसका जवान प्रेमी मिल गया तो, तो मिला करे, यहां ऐसों से नहीं डरते, आपकी शादी की कुछ बात चीत थ हां थी, मगर अपने ही लड़के जब दुश्मनी पर कमर बांधें, तो क्या हो? मेरा बड़ा लड़का यश्वंत तो मुझे बंदूप दिखाने लगा, यह जमाने की खुबी है, अक्टूबर की धूप तेज हो चली थी, दोनों मित्र निकल गए, चार, दो देविया एक व्रिद्धा दूसरी नवयोवना पाक के फाटक पर मोटर से उतरी और पाक में हवा खाने आई, उनकी निगाह भी उस नींद की माती युवती पर पड़ी, व्रिद्धा ने कहा बड़ी बेशर्म है, नवयोवना ने तिरसकार भाव से उसकी ओर देखकर कहा ठाट तो भले घर की देवियों के हैं, बस ठाट ही देख लो, इसी से मर्ग कहते हैं स्त्रियों को आजादी न मिलनी चाहिए, मुझे तो कोई वेश्या मालूम होती है, वेश्या ही सही, पर उसे इतनी वेशर्मी करके स्त्री समाज को लजजित करने का क्या आधिकार है, कैसे मजे से सो रह मानों अपने घर में हैं, बेहाई है, मैं पर्दा नहीं चाहती, पुरुषों की गुलामी नहीं चाहती, लेकिन औरतों में जो गौरवशीलता और सलज़ता है, उसे नहीं छोड़ना चाहती, मैं किसी युवती को सड़क पर सिग्रेट पीते देखती हूं, तो मेरे बदन म में आग लग जाती है, उसी तरह आधी चाहती का जन्फ भी मुझे नहीं सोहता, क्या अपने धर्म की लाज छोड़ देने से ही साबित होगा कि हम बहुत फौवड हैं, पुरुष अपनी चाहती या पीत खोले तो नहीं गूंते, इसी बात पर बाई जी, जब मैं आपको आ धीनता का ढूंद करती है, जो बलवान हैं, वे अकड़ते नहीं, जो दुरबल हैं, वही अकड़ दिखाते हैं, क्या आप उन्हें अपने आसु पोंचने के लिए इतना अधिकार भी नहीं देना चाहती, मैं तो कहती हूं, स्त्री अपने को छिपा कर पुरुष को जितना नचा सकती है, अपने को खोल कर नहीं नचा सकती, स्त्री ही पुरुष के आकरशन की फिक्र क्यों करे, पुरुष क्यों स्त्री से परदा नहीं करता, अब मूम न खुलवाओ मीनू, इस छोकरी को जगा कर कह दो जाकर घर पर सोये, इतने आदमी आ जा रहे हैं और निरलज चांग फैलाये पड़ी है, यहां इसे नींद कैसे आ गई, रात कितनी गर्मी थी बाई जी, थंड़क पाकर बेचारी की आँख लग गई है, रात भर यहीं रही है, कुछ-कुछ बगती हूँ, मीनू युवती के पास जाकर उसका हाथ पकड़कर हिलाती है, यहां क्यू सो रही हो देवी जी, इतना दिन चड़ाया, उटकर घर जाओ, युवती आखे खोल देती है, ओहो, इतना दिन चड़ाया, क्या मैं सो गई थी, मेरे सिर में चक्कर आ जाया करता है, मैंने समझा शायद हवा से कुछ लाब हो, यहां आई, पर ऐसा चक्कर आया कि मैं इस कामनात को जानती होंगी, वह मेरे ससुर हैं, युवती ने आश्चरय से कहा अच्छा, वह तो अभी इधर ही से गए हैं, साच, लेकिन मुझे पहचान कैसे सकते हैं, अभी मेरा गौना नहीं हुआ है, तो क्या आप उनके लड़के वसंतलाल की धर्म पत्नी हैं, युवती अच्छा, लेकिन मुझे उन्होंने देखा कहा है, तो मैं दोड़कर डॉक्टर को खबर दे दूँ, जी नहीं, मैं थोड़ी देर में बिलकुल अच्छी हो जांगी, वसंतलाल भी वह खड़ा है, उसे बुला दूँ, जी नहीं, किसी को न बुलाएं, तो चलो, अपने पा होगी, किस मुहले में, वेगम गंज मी, जेरामदास के घर, मैं आज ही मी, वसंतलाल से कहूंगी, मैं क्या जानती थी कि वह इस पाक में आते हैं, मगर कोई आदमी तो साथ ले लिया होता, किसलिए, कोई जरूरत न थी किसलिए, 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 किसलि